मेरे प्यारे साथियो वीडियो को इसके मत करना, साथियो अगर आप सेलेक्शन अपना पक्का करना चाहते हैं और आपका भी तक जो है कोर्स पूरा नहीं हुआ है, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, कम्प्लीट पैकेज जो की होने वाला है, GK, GS, मैं 3D Link का, मैं आपके सेलेक्शन की गारेंटी लेता हूँ, बस आपको क्या करना है, आज यहीं पर रुख जाना है, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, वो सारी चीज हैं, जिसकी आपको आज़िस्टा है, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, कि आज के बाद आपको किसी भी चैनल पर, किसी भी सब्सक्राइब का बटन नीचे है उस पर आप जाकर किलिक करिए और आपको आपको पहुंचने की जरूरत है आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहा है चाहे पर वो यूपीस्ट हो स्सक्राइब तो चलिए पर आपका पूरा आपको पूरा आपको आपको बड़ते हैं और मैं आपको पूरे आनन दिलाता हूं जो आपको आपको आपसे किस्ट करण स्टेडी काूरत है यह कंप्लीट पैकेज है आपका पूरा GS का जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं यहां पर हिस्ट्री, पॉलिटी, जिवर्फी, साइंस, एकॉनिमी, इसमें कुछ बॉनस सब्जेक्ट्स भी होंगे जैसे कि आपका आर्ट और कल्चर, साइंस और टेक, इन्वार्मेंट और एकॉलोजी, तो अगर बात करूं इस के बारे में तो यह वीडियो जो है आपका complete GS का package होने बाला है, और मुझे उम्मीद है कि इसके बाद आपको कोई भी वीडियो यानि कि कहीं पर भी भटकने कि आपका नहीं होगी, साथी मैं एक पूरा complete GS का आपका एक क्या दे दूँगा, एक notes दे दूँगा, या PDF दे और मैं इस बात की guarantee लेता हूं कि इस वीडियो से आपका कोई भी exam हो, वो इससे निकल जाएगा, इस बात की में guarantee लेता हूं, तो यहाँ पर मैं आपको देने जा रहा हूं, complete package, package नहीं, इसको packet बोल सकते हैं, इस package जो है, बड़ी company या देती है, इस पैकेट है, इसमें सब भी चले जाना मिलने बाला नहीं है, एक भारती की तरह मैंने पढ़ाया है, teacher बनके मैं नहीं पढ़ा पाता हूं, मैं एक भाई, एक दोस्त बनके पढ़ा पाता हूं, मुझे उम्मीद है कि आपको आनंद आ जाएगा, यह मैं अपनी तरफ से छोड़ नहीं रहा हूं, बस आप जब इस वीडियो को देखेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, इसके बाद यहां पर हम quality देखेंगे, जो की शुरू से लेके end तक होगा, उसके बाद जिगर्फी हो जाएगा, उसके बाद जिगर्फी में आपकी बात करें तो इंडियन और वर्ल्ड जिगर्फी दो आप जाएगा, जो की वीडियो में ज्यादा बड़ा नहीं बना सकता, क्योंकि ज्यादा बड़ा वीडियो जो है, यूटूब हमें अनुम्ति नहीं देता, इसके बाद बॉनस सब्जक्ट की बात करें, तो आर्ट एंड कल्चर देखने को मिल जाएगा, साइंस एंट टेक एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए एक काम आ जाएगा, चाहें फिर वो आपका IAS हो, PCS हो, MPPCS हो, RPCS हो, RAS हो, TET हो, UPTET हो, SSC हो, UGC, NET, JRF हो, कुछ भी हो जिसमें आपका GS आता है, आपका UPSC हो जाएगा, Rainway हो, RRB हो, RRVJE हो, NTPC हो, आपका UPSC हो, UPSI ह APPCS है, MPSC है, UKPCS है, BPSC है, KBS है, DSSB है, CGL है, IDPS है, PO है, SBI है, KILARC है, LIC है, MPSI है, UPSC है, आपका TGT है, PGT है, CPO है, PULIS है, आपका GMAT है, आपका CLAT है, BBA है, CET है, MPPCS है, या फिर किसी भी एक्जाम की आप तयारी कर रहे हो, जो की आपका competitive exams है, आप उसमें इसका इस्तमाल कर सकते हैं, और इस बात की मैं यकीन और guarantee भी लेता हूँ, कि आज के बाद आपको किसी वीडियो की तरफ जाने की आविश सकता, नहीं होगी, इस वीडियो को देखने के बाद आप notes बना लेना, notes नहीं बनाना चाते हैं, तो आप खरीद guarantee लेता हूँ, ये का तो कभी-कभी छूट जाता है, और आप उसकी जो PDF दूँगा, उसका प्रिंट आउट निकल वाले ना, प्रिंट आउट निकल वाने के वाद उसको आप पढ़ सकते हैं, आप book की तरह इस्तमाल कर सकते हैं, तो आप पूरा आनन्द लीजिए और डटे रहिए इस वीडियो पर, और मुझे उम्मीद है, आपका पूरा GS में हम पर complete कराने वाला हूँ, सबसे पहले जो मैं कराऊंगा, वो आपका economy होगा, तो चलिए economy की तरह बढ़ते हैं, और शुरू बात करते हैं, आपका Indian economy, तो ये Indian economy का पहला वीडियो होगा, यानि की part 1 सबस्ता, शुरू करने से पहले में आप लोगों को पता दूँ और इस बात की guarantee लेता हूँ, कि ऐसा वीडियो और इस तरह का material आपको किसी book में मिल जाए, तो आपको मैं 5 रुपए इनाम में दूँगा चाहें, वो आपको किसी भी माध्यम से ले सकते हैं, और 5 नहीं मैं इ इस बात की guarantee लेता हूँ, कि अगर जो मैंने इसमें पढ़ाया है, वो किसी एक book में मिल जाए, किसी ऐसी book में मिल जाए, तो आपको क्यों चाहिए, मैं वो आपको दे सकता हूँ, क्योंकि जिस तरह से मैंने देखा है, ना तो किसी मैं बुक को कोई book पढ़ी, वो नोट्स तयार किये, इसके जरीए से मतलव काफी इदर उदर से भंडारा जो करते हैं ना, उस तरह से सब चीज को मिला के एक मैंने नोट्स तयार किया, मैं आपर मैं देखाता आपको नोट्स, उसके बाद मैंने उसको टाइपिंग करवाया, तब कहीं जाकर ये बना, उसक आपको कहीं मिलने बाला है, इसके साथ आपका ये जो जीए सोगा वो कंप्लीट हो जाएगा, एकोनमी के बाद, आपको मैं कोई भी सब्जेक्ट और पढ़ाने बाला नहीं हूँ, साय चार पांच छे महीने, क्योंकि हम मैं ठोड़ा आजाद होना चाहता हूँ, उड़ना चाहता हूँ, ठोड़ी सी आजादी, चाहता हूँ क्योंकि काफी समय हुआ जा रहा है, मैंने कुछ नहीं किया है, ये एक बीमारी लग गई है, मुझे, जीची सोचाए कि किसी की जिम्मेदारी ले लिए तो उसको कंप्लीट कर दी जाए, क्योंकि मैंने कहा था कि जीएस क लिए आपको करवा दूँगा, जो कि दुकानों पे या फिर यूटूब पे दो चार वीडियो डालते हैं, तो बाद में फिर उनको कुछ न कुछ बीमारी या आपको पर नहीं मिल पाता है, एक दो सब्जेक्ट वहले पूरे मिला हैं, लेकिन मैंने आपका पूरा जीएस क महीने बाद मैं तयारी थोड़ा वाद, थोड़ा वाद कभी करता रहा करूँगा, लेकिन अब मैं ज्यादा समय नहीं दे पा हूँगा, अभी मैं करीद 10 से 12 घंटे, 10 से 12 घंटे यूटूब पर दे देता हूँ, आप लोग के लिए, अपनी भी पढ़ाई करने पड़ती ह वही ये टाइम चला जाता है, तो अब आपका ये एकॉनिमी के बाद कोई वीडियो नहीं आएगा, तो आपको लगता है कहीं और किसी चैनल पर जाके हम अपना प्यास बोजा सकते हैं, तो आप चासकते हैं, खुलम खुला आपको छूट हैं, जो भी आप चाते हैं, आजा को जब नाम दिया है, वो नाम दिया है, grandfather of all वीडियो यानि कि पापा नो कर क्या होगा, सभी वीडियो का दादा जी होगा, कब होगा, जब आप इसको देख लेंगे, और नोट्स तयार कर लेंगे, और जब आप solve करने बैठेंगे, यानि कि पेपर जो है, या कहें, question paper आप लगाने बैठेंगे, तो आपको लगेगा, कि हमने हाँ कुछ पढ़ा है, और इसको मैंने इस तरह से design किया है, कि आप लोग current ways जो है, topic जो है, उसको मैंने अलग से इसमें add किये हैं, और जो जो चीज़े हैं, उसको मैं बताता जाओंगा, कहां कौन सी चीज, हर दूसरे त तीसरे महीने बाद बदलती रहती है, हर छे महीने बाद बदलती रहती है, या फिर उसमें संसोजन होने के बाद बदलती रहती है, तो उसमें आपको सुधार करना पड़ेगा, बस इतनी चीज़ें बतानी है, तो चलिए फिर सुरुबात करते हैं, मैं सबसे पहले मैं आप को इसके बाद में आप लोगों को बता। लोग को बताँगा इसमें growth टप्लमेंट एन happiness के बारे में इसके बाद इसी में जो मैं आप लोगों को year इंडियन economy economic planning इश को में हिंधी में भी बताऊगा planning in इंडिया के बारे में आप लोगों पूरी जानकारी दोंगा economic reforms के बारे में बताऊंगा इसके बाद में इसमें ही बताऊंगा inflation and business cycle के बारे में agriculture food management के बारे में industry and infrastructure के बारे में आप लोगों बताने वाला हूँ service sectors के बारे में बताऊंगा आपको banking इंडिया के बारे में बताऊ ही बताओंगा ट्रॉक्ष इंडिया के बारे मतांगा और यह बहुत सारी चीजे यहां पर आप लोगों को लिखी है पबलिक्स फाइनिस इन इंडिया यूमें डवलब्मेंट इन इन इंडिया इस तरह की सारी चीजें में आप लोगों को बताने वाला हूं वर्णिंग सोसल एकॉनमिक इस्यूज के बारे में इसके बाद एकॉनमिक कॉंसेट एंड टर्मनलोजी जो होती है यानि कि जो सब्द होते हैं जिनके बारे में हलकी सी मैं आप लोगों जानकारी दूँगा उसके बार लास्ट में ये वीडियो जब खतम हो जाएगा तो मैं इसमें करीब पारे में बताओंगा बारे मरें चाहिए आर्थिस्व वीवस्था क evaluationedy के बारे में इसलत बाद मैं को सामाजिक और आर्थिक विकास सुचकांग के बारे में, सतत विकास के बारे में बताऊंगा, भारती अर्थिविस्ता के बारे में बताऊंगा, उसके बाद राष्टी आए के बारे में इसके में चर्चा करेंगे, ठीक है, यानि कि पूरे 40 घंटे का ये मैं बता रहा हूँ, राष्टी आए कि का मतलब होता रहां है awi में राष्ट राय की गढ़ना का इत्यास क्या यानि को कौन-कौनसे लोग थे कहा कहा कैसे कार करते दें राष्ट्यासइस संबंद्र अवधारण के बारे में बात करेंगे इसके बाद इसी जो हम बात करेंगे वो होगा आपका हरिता अर्थिविस्ता क्या होती है आर्थिक संब्रद्दी अर्थिक विकास क्या होता है आर्थिक नियोजन क्या होता है भारती अर्थिविस्ता में नियोजन के बारे में जानकारी दूंगा मैं आप लोगों नीत आयों के बारे में बता भारति किया गया थैंकर मार्च के बारति ने बोठ सेता अगले चालिस घंटू रहों के अंदर ठीक है इसको अपनीच में बताऊगा भारती कांवा संपदाउ macam syndrome किरसी के बारे में मैं आप लोगों को जोड़ कर वन आप समझ ता जो विस्टेंग के साथ हुए। इसके बारे मुशाओं गा इसavic भ्लूब फैना की बात करेंग वो होगा उद्यों के नीतियों के बारे में बारतियों से विस्ता में उद्यों के बारे में बताऊंगा और दियों के बारे में महारतन नवरतन और मिनी रतनियों के बारे में बताऊंगा और दियों के रुगड़ता के बारे में और द्यों किस्तरम क्या होता है जन संग्या देदोंगा जहां आपके आ सकते हैं ठीक इसके राइन निर्धंता ये सामाजु की कार करहीं,, करेंगे मेला ससकती कारकरम के बारे में स्वास्ती के बारे में हमें इसी में बात करने हैं इने वाले चालिस घंटों के अंदर ठीकर इसके बार लोक बित से क्या मतलब होता है राज कुसी नीत क्या होती है संगी वजट क्या होता है बारती वजट का इत्यास का है बित्ति ये घाटे क्या होते है सारवजनिकाय की सुरूत क्या ह के बारे में बात करेंगे जिसको हम GST के नाम से जाते हैं उसके बारे में बात करेंगे इसके बित आयुक के बारे में बात करेंगे के बारे में बात करेंगे भारते में मुद्रा इस्वीति गढ़ना कैसे की जाती इसके बारे में बात करेंगे इसके बारे में बात करेंगे बिदेशी ब्यापार का आर्थ होई प्रकृति के बारे में जानेंगे भारती आयात के बारे में जानेंगे भारती निर्यात के बारे क्या मतलब होता है क्या है यह क्या है एक पर तो यह हूग गया मैं विकास एतनी जानकारी में आप लोग को देने वाला हूं ठीक है तो अब मैं बात करता हूं कि इस वीडियो में आने कि यो पार्ट वन है इसमें क्या बात करेंगे तो आईए फिर देखते हैं कि भारती अर्थवस्ता है नहीं इंडियन एकोनमी का पार्ट मन में हम क्या-क्या पढ़ने बा करेंगे ना कि अर्थ सास्त के बारे में तो फिर भी हम अर्थ सास्त के बारे में हलका सा जानेंगे इसमें हम अर्थ सास्त में जो हम जानेंगे वो होगा आपका एक सेकिंड अर्थ सास्त में जो हम जानेंगे वह आपका हम पढ़ेंगे ब्याश्टी अर्थ सास्त के बारे म के बारे में बात करें सामय बादी अर्थिविस्ता कैसी होती है समाज बादी अर्थिविस्ता कैसी होती है पूजी बादी अर्थिविस्ता कैसी होती है खुली अर्थिविस्ता कैसी होती है बंद अर्थिविस्ता कैसी होती है आर्थिक विकास के आधर पर देशों का बरगी क ठीक है तो आई यह गांच को पता हैं यानि कि मैं जो आप लोग ऊनगे बहल पर्तमान का जो इस ति यह थैसके बारे में चर्चा करने से पहले हैं हम लोग जानेंगे कि भानत की ब्रट स्कालीर अर्थवस्ता के बारे में क्योंकि हम इसको इसलिए जानेंगे बिटिस काली नर्च विस्ता के बारे में कि हम जो हैं इससे ये पता चलेगा कि हमारा जो देश था बिटिस काल में हमारा किस तरह से सोसड किया गया हमारा किस तरह से खूंचूसा गया हमारा कौन सा जो छेतर था उस पर सबसे जादा जु निर्वर नहीं हो पाएं ऐसी चीजों को हम बिटन कालीन अर्थववस्ताजी connect करकर जानेंगे तो क्या रहेगा हम आज की अर्थववस्ता को बहुत अच्छे से क्या कर पाएंगे connect करते हुए समझ पाएंगे कि हम जान पाएंगे कि सच में इन कार्डों से हमारा आज का ये छेत्र जो है वो कमजोर है या कहें हम आज भी उस छेत्र में पिछड़े हुए हैं इस कारण से हमें बेट जो पिछड़ा कहा जाता है ठीक है इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे मौरेकाल के आर्थिक विवस्ता के बारे में जानेंगे मौरेकाल के बारे में हम इसलिए जाने हैं कि अंग्रेजों ने हमारी जो अर्थिवस्ता है वो क्या कर दिया है सोसर करकर चूस कर खत्म कर दिया है तो हम इसमें ये जाननी कोशी करेंगे 2-4 पॉइंट में कि क्या सच में अंग्रेजों के आने से पहले भारती जो अर्थवस्ता थी, वो इतनी अच्छी थी, उसके बारे में हम जानेगे किया हम सच में अच्छी तरह से खाते पीटे थे जैसे कि हमारी अम्मा जो है, वो हमारी पडूस वाली आंटी से ये कहती हैं कि हमारा जो लोंडा था, उस लड़की के आने से पहले क्या था बहुत सरीव था यानि की इसका मतलब यह है कि हम यह जानेंगे क्या जो वो लड़की है मेरे जीवन में आने से पहले क्या में सरीव था यह जानेंगे तब हम पता करेंगे कि हमारा जो लड़का था उस लड़की के आने से पहले ही बिगड़ा हुआ धो तो खामी खाम में इल्जाम लगाया जाता है बैसे ही हमारी जो इंडियन एकॉनमी य है या नि भारती अर्थवास्ता जो है अंग्रेजों के आने से पहली भूंत इसकी फटे हाल थी तो अंग्रेजों पर हम खामी खाम में क्या करते हैं अपना बिल फार देते हैं क्या ऐसा था इसके बारे में हम जानेंगे तो इसके लिए हम हलकी सी प्राचीन काल के और थोड़ी सी मद्यकाल की और फिर थोड़ी सी मुगल काल के बारे में हलकी हलकी सी तैरेंगे उपर से डूपकी नहीं लगाएंगे डूपकी हम कब तब हम उसमें से थोड़ा सा दुब की लगवा लेंगे ठीक है इसके बाद हम इसमें मोरिकाल की आर्थिक विवस्ता के बारे में पढ़ेंगे मोरियतर काल की आर्थिक विवस्ता के बारे में हलकी सी जानकाली लेंगे गुप्त काल के बारे में जानेंगे सल्तनत काल के बारे में अंग्रेजों के काल में ऑप निवेसिक आर्थिक नीतियां कैसी रही अंग्रेजों की भारती अर्थ व्यवस्ता के लिए ठीक है तो उससे हम अपने देश की बरतमान की स्थिति को हम अच्छे से समझ पाएंगे ठीक है इसके राध हम इसमें जानेंगे किस तरह से जो अं स्विस्ता के समय ठीक है इसके बाद रेली बिकास हुआ उससे क्या लाब हुआ हम भारतियों को हल्क किसी जानकारी लेंगे इसको बेंकिंग प्रणा लिगा कैसा विकास किया गया था इसको बेटेस पूजी आई भारत में उसका भारत पर क्या शर पड़ा यानि कि आई और कौन कौन इसमें प्रवुक्टे ठीक है ठीक है उसके बाद उसके बाद हम जानेंगे कि अपनिवेसिक जो आर्थिक नीदियां थी यानि कि अंग्रेजों की या कहें बिटिस काली जो आर्थिक नीदियां थी अपनिवेसिक आर्थिक नीदिया ने उसका भारती अर्थ्व ववस्ता पर क्या प्रवाब पड़ा इसके बाद हम यह जानेगे कि भारत का या कि भारत पर 200 वरसों तक जो अंगरे जो ने सूसर किया हलका सा उसका भारती अर्थ ववस्ता पर क्या प्रवाब पड़ा या कहें उसका निस्कर्स क्या निकला यानि कि उस से भारती अर्थ सवस्ता है वहाँ पर जाएंगे जियो की बहुत ही इंपर्टेंट है वह ही हमारा मेन बेस रहेगा ठीक है यानिकि उसी पर ही हम सबसे ज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि हम अभी आपको क्या करेंगे इस तरह से ले जाएंगे कि आप लोग अन्नी सब्जेक्ट में कभी कभी हम इसके बारे में जब हम पढ़ते हैं तो हमें बोरिंग न लगे हिस्टी में जब economy टाइप question आते हैं तो हम घवराट में क्या करने लगते हैं पसीने हमारे छूटने लगते हैं ठीक है चलिए इसके बाद हम क्या करेंगे इसमें हम जो जानेंगे भारती अर्थवस्ता के प् इसके बारे में जानेंगे बिकासिल अर्थवस्ता क्यों है इसके बारे में भी जानेंगे भारती अर्थवस्ता क्रसी आधारत अर्थवस्ता कहीं जाती है क्यों कहीं जाती है इसके बारे में जानेंगे भारती अर्थवस्ता एक मिस्रित अर्थवस्ता भी कहीं जाती है य सब्सक्राइब करने आई एन यह वीडियो नंबर बन में इसके बाद इसी में हम जो बात करें वह होगा आपका राच्टिया यानि कि national income के बारे में जो कि बहुत important और बहुती डराबना और बहुत उल्जाने वाला topic है इसके बारे में हम बहुती सादर भासा में समझेंगे इस तरह के इस तरह से समझेंगे कि हम कभी भी भूले जैना हों और confusion तो बिल्कुल भी होना ठीक है इसके बाद इसी में हम जानेंगे चिस बारत में राच्टिया की करना का इथ्यास राच्टिया की क्या क्या साबधानिया बरतनी चाहिए राच्टिया की गढ़्ना की बिधियां कौन-।ौन उत्पाद गड़ना विधी के बारे में जानेंगे आय गड़ना विधी के बारे में जानेंगे उपभोकता बचत विधी या फिर बैय विधी या कंजमसंस मेथड या एकस्पेंडिचर मेसड के बारे में इसमें जानेंगे इसके बाद राश्ट्रियाय को दर्साने वाली बिदियों के बारे में जानेंगे जिसमें आपका सकल घरेल उत्पाद क्या होता है यानि कि GDP क्या होता है सुद्ध घरेल उत्पाद यानि कि NDP क्या होता है सकल राश्ट्रियायन कि GNP क्या होता है सुद्ध राष्टी उत्पाद यानि की NNP क्या होता है इसके बाद GDP के प्रेकार के बारे में जानेंगे निवल घरेलू उत्पाद यानि की NDP क्या होता है इसके बाद सकल राष्टी उत्पाद यानि GNP क्या होता है बाजार की इमतों पर सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है साधन लागत पर सकल गरेलू उत्पात के बारे में हम इस में बात करने को हिसी में हम जाने के साधन लागत पर राष्ठ राष्ठ के अगत है करते हैं तो इसका क्या परक पढता है तो इसके बाय किया होती है ठिक है आए और की प्रिकार क्यों खालत है याई क्यों से होती यानि कि प्रायो जी औरहे क्या ह convention 2017 कि बास्तिक इक कमरें हम इसे में बात करेंगे इसके बाद पर केपिटा इंकम के बारे में बात करेंगे बास्तिक प्रतिव्यक्ति आय क्या होती है यानि कि दियल पर कैपिटा इंकम के बारे में बात करेंगे राष्ट्याय को मा अपने की कुछ प्रमुख विधियां कुछ प्रमुख सीमाएं और कुछ प्रमुख पिस्यस्ताओं के बारे में हम इस जाता है क्यों घटाया जाता है ठीक है इसके राए राश्ट्याय से संबंदित कुछ प्रूख संगठाने जैसे कि आपका CSO केंद्री स्थांखे की संगठन के बारे में हम इसमें बात करने वाले हैं राश्ट्याय के लिए आधार वर्स क्या होता है कौन सा आधार वर्स चल कि आए राश्ट्याय में च्छेत्रवार युग्दान के वारे में जानेंगे देनेंगे यानिकी की सेक्टर य utilized यानिक Спराव् ख्रवुचिक अधे खुगन भी क्या होती है इस से मतलब नहीं है यहां पे अगुंटिंग करने Хरिस सकल राष्ठ उत्पाद उत्पाद क्या होता यान Näकिन जी एंपी क्या होता है ठीक है? इसके बारे में इसमें बात करेंगे इसके बात सबसे important आर्Suक प्रगति 야ने की economic progress आर्थिक संवर्द्री यानि की economic ग्रोथ और आर्थिक विकास के बारे में हम इसमें बात करेंगे यानि कि एकॉनिक प्रोग्रेस ग्रोथ और डबलमेंट यानि कि तीनों क्या होते हैं इन में कौन-कौन से कारक होते हैं कौन-कौन सी चीजें इसमें होती हैं इस तरह के चीजें हम इसमें बात करने वाले हैं विकास को कैसे मापर जाता इसके बारे में जानेंगे आर्थिक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में बात करेंगे आर्थिक प्रग्रत्यू को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में इसमें बात करने बाले हैं इसके बाद आर्थिक घटक कौन कौन से हो आर्थिक संग गटक क्या होते हैं इसके बारे में हल का सा जानेगे सामाजी गटक, राजनेते गटक, अंतराची गटक, इसके बाद दार में गटक, इसके बाद हम इसी में जो हम बात करेंगे बहुगा हिंदू ब्रदी दर क्या होती है, ठीक है, ये जानेगे होती है, इसके इसके बाद इसमें हम बात करेंगे भारत में आर्थिक सुधार economic reform in India के बारे में इसकी सुरुवात कैसे हुई किन कार्डों से हुई कौन-कौन से कार्ड थे जिनकी कार्ड ये करना ही करना पड़ा अगर न करते तो क्या होता और नहीं किया था इससे पहले क्या इस्तिती बन है इसके कार आपकी नई आर्थिक निती लादू कि वारत सरकार ने तीन नितियों की शुरुबात की थी जिसमें ता आपका ढखका है इसको प्राइब यांट करेंगे है इसको आर्थिक नियो जन यानि की रिखना मिलेट्टी गया हम इसक एक समी को टाट प्वेक आर्ट गौनानिव它 होता है तीक यह ह्योंने मिलेनिग की चुर्वाथ गाँ है कहां से कहां से हुई मानी जाती देश में भारत देश में और विदेश में ङांका किशी अन्य देशbakार करने होते हैं यानि यानि टाइप आफ प्लैणिंग भारत में फ्लैनिंग हो गया आठी अपथ वारत में किस तरह से वंगे और कहां पर कैसे की गई 23 उसका हम इत्यास जाने के इसके बाद इसी में हमका आप हमारी जोजना ज्रीन के बारे में में हलके हलके दोटो पॉइंट समझ जोइंगे इसके बाद योजना के बारे में इसमें बात करने वाले इसकी सिस्ताओं के बार में जाने जाने है योग की युजना आयो के कार से लागों की या बात करेंगे एक जी तत्व क्या होते हैं उसके आजिता पर नोती है उसके बाद बारत की पंच वर्स्य यूजना के के बारे में बात करने वाले इसके बाद केंद्री योजना इनी सेंट्रल प्लेंस के बारे में इसमें बात करेंगे इसके बाद जो योजनाइट यानी पंचवर्सी जो योजनाइट इसमें उसमें सभी पंचवर्सी योजनाओं में निवेश के बारे में हल्की बात करेंगे यह इसके बाद एखाने कि यहां प्रद्धियो चिनल और के वाλη इसके बाद किया होटी है इसके बाद अनुभण योजिना क्या दो क्या होता है यानि कि planning holiday क्या होता है इसके बाद इंडिया बीजन के बारे में हलकी इसी जानकारी हम इसमें लेने बाले हैं ठीक है इसके बाद इसी में जो हम बात करेंगे बहोगा नीति आयोग यानि कि नेशनल इंस्ट्विशन इंस्ट्विशन फॉर ट्रांस्वार्मिंगल की नीति आयो गांड की बीसेश्टा क्या है नीती आयोग के उद्देश्टी क्या है नीती आयोग के कार क्या है नीती आयोग की संदचना क्या है नीती आयोग तता योजना आयोग में अंतर के बारे में हम इसमें बात करने हैं ठीक है इसके बारती क्रसी के बारे में हम बात करेंगे बारती अर्थिववस्ता में क्रसी का मेहत्व क्या है क्रसी संबंदित कुछ क्रांतियां है जैसे कि हरित क्रांति होगे जिसको हम क्रीन revolution के नाम से भी जानते हैं हरित क्रांति के आगत यानि कि उसमें inputs of green revolution यानि कि उसमें किन-किन चीज़ों की आज़ सेकता पड़ी कौन-कौन से तत्र थे उसमें समय थे आकर उसमें जरूरत पड़ी थी किन-किन चीज़ों की जैसे कि आपका उन्नत किस्म के बीच इसको हम high yielding varieties of seeds यानि की हच वाई वीवी भी कहते हैं इसके बार रासायनिक खास की आवी सकता पड़ी जिसको हम chemical fertilizers भी कहते हैं रासायनिक कीट नासक और खर-पतवार के बारे में भी बात करेंगे इसको हम थोड़ा से टिटेल में भी जानेंगे ठीक है इसके बाद सिचाई के बारे में बात करेंगे इसके बाद साख बंडारड विपढ़न वित्रड जिसको हम credit यानि की साथ इस टोरेज यानि भंडारड मार्केटिंग यानि विपढ़न और डिश्टेविशन के बारे में भी बात करेंगे यानी की जो करसी थी उसके लिए कितना के विवस्ताइं की गई हैं उसके बाद बिपड़ने यानि की मार्केटिंग के बाद उसको पित्रड कैसे किया जा जा यानिक distribution के बारे में हम इसमें बात करेंगे इसके बाद हरित क्रांती तो लाई गई थी यानि revolution तो लागू किया गयता है या हुई थी लेकिन उसके कुछ प्रभाब भी पड़े थे जो की कैसे थे बुरे प्रभावते जिनको हम किसके नाम से जानते हैं दुस्प्रभाब कह सकते हैं तो हरित क्रांती का दुस्प्रभाब के बारे में बात करेंगे समाजिक आर्थिक प्र करने पड़े थी यानि की हरित क्रांती का ही बर्जन टू पॉइंट ओ यानि की हरित क्रांट दिती या हरित क्रांटी या सेकेंड ग्रीन रेविलीशन की शुरू बात कि गई थी ठीक है इसके बाद इसी में हम जो बात करेंगे कि संबंदित अनिकरंतियों के बारे में बात कर कि आ आपके गुलावी करांती लाल करांती ठीक है इनके बारे में हम जानेंगे इसके बारे में जलैंद कि घह चाया दो नगया प्रकष्चा मिस्टेट 115 करणै ले में धाने गे घ countless एक NEW यान हम fcicic naam जानते fcicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicic बित्रड प्रिनाली रख दिया गया था किसको PDS को PDS को क्या रख कर दिया गया था TPDS ठीक है इसके बाद इसके बाद इसी के संसोधन के तहरे इसके तहरे जनसंक्या को दो भागों में बाढ़ थी आगे इसके बारे में हम बात करेंगे जिसमें आपकी एक जो जनसें क्या थी गरीवी रेका से उपर यानि कि वो गरीवी रेका से नीचे यानि कि व्लो पावर्टी लाइन बीपी एल के नाम से हम जो जानते हैं दूसरा था गरीवी रेका से उपर जो आप पढ़ेंगे जब मैं आपने गरीवी बढ़ा हुआ तब आपको हसी आईगी कि हम जब भारतिय लोग है जो सरकार के बिरस्ट जो लोग है और जो मुटा छाफ है जो उसमें सामिल हो जाते हैं वो जब अपनी बारी आती है तो तो अपने आपको बड़ा चला कर समय प प्रकसा तो मेरा खुद का परिशान ही है इसके बाद हम इसमें बात करेंगे मेगा फूट खार मेरे को तीसके बारे में नासीर के बारे में नेशनल कमिशिन फॉर और पार्मर्स इसके बार राष्ठ ए गवर्नेरस् योझना के बारें बात करेंगे प्रधान-मंत्री करसी योजना के बारे में हम इसिमेपistas करेंगे ठीक में किरसी से जुड़ी कोछ नई तक्निकें लाई जाती है और ध्यान रहे इन सभी के बारे में मैं आपनों करेंट विश्च कर दूँगा करेंट से जुड़ा हुआ बिलकुल और उसके बाद आने बारे समय में इनको करेंट पे आप लोगों को बनाए रखूंगा ठीक है इस किरसी मोबाइल एप कुछ हैं उनके बारे में जाने एक फिर ये करेंट को च लब्रिश पहस को me crown और गफठा रहूंगा क्रॉड इंस्योरन्स एक पाता उसके बारे में मिमिल आनेंगे एग्री मार्क्ट और भी कैसा रहरे हं शshore उनके के बारे में Commission for Agricultural Cost and Fray. के बारे में बात करेंगे हल्किसी, उसके बारद के बात करेंगे Newton समर्थन मूलियानई राद के बारे में एमस्प के नाम से जिसको जाना चाता है प्रापण मूली क्या होता है, उपलबदी मूली क्या होता है, ठीक है, इसके बाद इसी में हम व्याप 바로 संग्ठन तता भारती किरसी के बारे में यानि कि WTO and Indian Agriculture के बारे में इसमें हम जो बात करेंगे वो होगा निर्यास सबस्री के बारे में कुछ प्रमुक छूट की पेटिया हैं उनके बारे में बात करेंगे जिसमें आपकी नीली मेरी कोठी वो सरी नीली पेटी होगी आपकी ब्लू बॉक्स हो जाएगा आपका पीला जो कलर होता ना मुथी की जो वह अता है नयक चरूबर में आप को दिखाऊंगा हर्च पेटी किया होती है ग्रीन बॉक्स क्या होता है इसके बारे में हम जानेंगे इसके और पद्समें जो जानेंगे वह घयर इसी बस्तूँओं की बाजार तक पहुंच के बार ए ऐगरी कल्चिरल क्रेडित के बाद हम इसमें बात करेंगे किस तरह से जो किरसी साथ कौण को उपलब्त कराते हैं जैसी कि आपका संस्तागत जरोद जोगत है जैसे कि आपका इसके तरह सरकार देती है संस्तागत एनिकी चूटी ओर्गनाईज है जिसकी अपके सरकार जो हो के बात करेंगे जैसे कि कोई किसान है वो किस तरह से ग्रामीड के जो लोग है उसे उधार बगएरा ले लेता है साहुकार होते हैं महाजनुते हैं सब्सक्राइब करेंगे इसके बात करेंगे इसके बात करेंगे इसके बात करेंगे किसान रिड़ यानिकी एक्री कल्चिरल ल क्या होती है लीड बैंक क्योजना क्या होती है इसके बारे में हम इसमें पात करने बादे इसके बाद इसी में जो हम बात करेंगे वहोगा क्रसी विपड़न यानि की एगरी कल्चर मार्केटिंग जो कि बहुत ज़रूरी है ट्राइफेड क्या है इसके बारे में जानेंगे न राष्टी क्रसी योजना बस राष्टी क्रसी बीमा योजना के बारे में बात करेंगे राष्टी क्रसी बीमा कंपनी लिम्टेर के बारे में बात करेंगे जिसको एक्रीकल करेंगे इंस्यरेंस कंपनी ऑफ इंडिया लिम्टेर के बारे में बात करेंगे ग्रामिडी अब संव रचना बिकास निदी के बारें बात करेंगे रूलर इंफ्राइस्ट्रक्चर डबलमेंट फंड ठीक है और वरकों का उपयोग के बाले में हलका से जानेंगे और इसके बाद हम इस चैप्टर को जो है यानि कि इस जो वीडियो को क्या कर देंगे समाप्त कर देंगे और जब समात करूंगा मैं वीडियो उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वीडियो नंबर टू यानि कि इसका जो पाट वाएगा उसमें हम क्या पढ़ने बाले हैं क्योंकि मैंने इसका जो 90 परसेंट जो पाट है इंडियन एकॉनमी का वो कंप्लीट कर लिया है पीपीट बन में इस वीडियो नंबर बन में क्या पढ़ाऊंगा और पूरे 40 गंटे में क्या पढ़ाऊंगा ठीक है तो चलिए शुरूब बात करते हैं साथियो इंडियन एकॉनमी के बारे में तो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों फिर से एक बार याद दिला दू कि यह जो कोई भी कोश्शन छूटने की गुण जाइस ना के बराबर होगी क्योंकि यह जो बनाया है वह आपको कहीं पर भी ढूंडने से भी नहीं मिलेगा क्यों मैं आपको बताऊं क्योंकि मैंने कई सारी कोचिंग की कई सारी कोचिंग सेंटर पढ़ा लेकिन मुझे कभी भी स्पधिंट ही नहीं मिल पाई इंडियन एकॉनियों के मामले में लेकिन हुआ क्या मैने दू बार में की तो एक यह cavity में and me history से रही और दुसरी जो में थी वह economy से रही तो जब मैं पढ़ रहा था ऐनिकी जब त्यारी कर रहा था तो उस समय मेरा दो स्टेमिक से उसके बाद वह जो अंदर से फील नहीं आ पाता था तके हम वे अच्छे थे cintı क면 में उस्से कहा रहा उसके कि आ यह रहा कि देखने का मेरा लिजा और तरीका जो था अब बदल गया और मुझे जितना ग्यान हुगा वह मैं आप लोग 건 को दिये दे रहा हूं economy को समझाने के लिए ठीक है तो इस बात की guarantee है कि अगर ऐसा वीडियो आपको मिल जाए कहीं पर भी और इस तरह का material मिल जाए तो मैं आज से आज से क्या में कोई सी यूटूब पर पढ़ाना बंद कर दूँगा जिस तरह से मैंने आप लोगों को दिया ह क्योंकि 40 गंटे का वीडियो जो है वो उसमें बहुत मेहनत लगी है और मुझे ही पता है कि मैंने किस तरह से तयार गिया है और कहां कहां से यह material लाया हूं तो चलिए फिर सुरुबात करते हैं यह आपकी Indian economy की बो भी अपने तरीके से करूँगा कहां पर कैसे किस book में देना देना नहीं है लेकिन Indian economy भी महर subject की तरह मेरे तरीके से ही शुरू होगा तो चलिए फिर सुरुबात करते हैं मैंने आप लोगों को बताया था कि यह मनुस होता है यह कहें इस दुनिया में जो इंसान है वो अपने जीवन काल में क्या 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 करता है बहुत सारी गत गत्विदिया करता है उससे पेट पूजा की करता है पूजा भी करने जाता है मंदिर में पूजा भी करने जाता है अपनी पड़ोस में बीवी के साले है नहीं बीवी के नहीं पती के साले है तो बीवी का जाता गंदा जैब भाई होगा उसको कोई परिसानी तो उसकी सेव बात करेंगे तो ठीक है मैं फिर से बोलते था हूँ कि कोई भी मनुष्य कोई भी इनसान अपने जीवन काल में कई तरह की गतिविदियां करता जिन से किसी को भी दन की प्राप्ती होती है या कहें जिस से हमें पैसा मिलता है जैसे कि आप किसी स्कूल में पढ़ाने जाते हैं तो आपको पैसा मिलता है मंतली किसी हॉस्पीटल में आप काम करते हैं तो आपको पैसा मिलता है आप किसी पंक्चर की दुकान पर काम करते हैं तो आपको पैसा मिलता है यानि कि मजदूरी की रोप में आपको पैसा मिलता है कहीं पर भी आप घर बन रहा है तो वहां पर आप जाकर पत्थर उठवा रहे हैं तो आपको पैसा मिल रहा है यानि कि आप सिच्छक हैं आप डॉक्टर हैं आप मजदूर हैं आप यूटूबर हैं, आप सिंगर हैं, आप ब्यापारी हैं, आप कोई भी काम करते हैं, जिससे आपको पैसा मिलता है, तो आप इस वो किस में रखी जाएंगे, वो आर्थिक गट विदियों में आपकी गटी आर्थिक किरियाएं कहलाएंगे, दूसरी जो किरियाएं हैं, उनको हम कहते हैं अन प्रुबात की और मैंने अपना नाया दोया, मुफी पहले मतलब फ्रेस होने गया, उसके बाद नाया दोया, सारे काम करने के बाद इस्वर को प्रडाम किया, प्रडाम करने के बाद मैं थोड़ी देर के लिए पूजा करने पहुचा, तो वो मेरी कैलाई धार्मिक किरिया, मै पिर कहीं पर कोई और कार है वो मैं उसको फंपन करवाता हूँ तो वो मेरी एक सामाजी क्रिया हो गई उसके बाद मैं बहुत ही खुश दिल इंसान हूँ और मुझ में जोस को जादे है और कुछ जादे ही है मैं जानता हूँ तो मैं क्या हूँ मैं नेता बनना चाहता हूँ और नेता बनने के लिए आपको नेताओं का चमचा भी बनना पड़ता है तो उसको क्या है मैं नेता जी की सेवा में लगा हूँ हाँ जोड के जाता हूँ नेता जी कोई काम हो मेरे लिए तो बताएं तो नेता जी ने कहा ऐसा करना हमरा पिरचार होना है तो जाना और वहाँ पर क्या करना लेकिन हम उनका प्रिचार करते हैं निताजी का क्यों कर रहे हैं उनसे हम ने पैसा नहीं लिया क्योंकि हमें उनके लिए काम कर रहा है हम उनकी पार्टी को सपोर्ट करते हैं तो हमारी एक राजनेते क्रिया और युगा सारी हो सकते हैं राजनेते क्रिया उसमें इन दोनों के लियाओं के यह आधर पर मैं economy की सुरूबात करूँगा और इनी को ही उठक पटक करते हुए पूरा का पूरा economy मैं आपको transfer कर दूँगा एकदम साधार बाता में ठीक है तो फिर से बोल दूँँ इनी के लियाओं के आधर पर इस subject यानि की Indian economy की मैं सुरूबात क करूँगा ठीक है तो सबसे पहले किसी भी subject को जानने से पहले उसके लिए क्या करना जरूरी एक साधार सा ज्यान लेना बहुत ही जरूरी है ठीक है इसके बाद हम लोग साधार सा जब जयान लेंगे इसके बाद अर्थ सास्ट और अर्थ विवस्ता में अंतर जानेंगे यानि कि दोनों में फर्क पेंचानेंगे यानि कि एकॉनिमिक्स और एकॉनिमी के बारे में यानि कि एकॉनिमिक्स क्या होती है और एकॉनिमी क्या होती है तो चलिए फिर साधर ग्यान हमारा वाला आपको मैं पेल दे तरीका मेरा कुछ भी हो आपको मैं माल जो है वो इकदम टना टन और एकदम फ्रेश दे रहा हूं किसी भी दुकान पर किसी भी यूटूब चैनल पर नहीं मिलने वाला है क्योंकि मैंने ये एक्स्पिरेंस के साथ ही दिया है मैंने पहले इस तजर्वा लिया है अपने जीवन पर उम्मीद लगाते हैं कि सर हमारे जो हैं सर हमारे जान से प्यारे में हमेशा कहता हूँ मैं किसी का भी सर नहीं हूँ मुझे टीचर न माने मैं मुझे एक भाई की तरह मानकर अपना काम निकालने उसके बाद भूल जाए क्योंकि टीचर जब रहूंगा जब मैं आपको वीडियो बनाने का पैसा लेने लगूंगा तो उस दिन से मैं टीचर कहलाने लगूंगा अभी मैं टीचर नहीं हूँ टीचर हूँ जिस जगह ऐसे मैं सेलरी लेता हूँ पढ़ाने जाता हूँ वहाँ पर मैं teacher कहलाता हूँ आप लोगों के लिए छोटा या बड़ा जूबी मान सकते हैं वहाई ही रहूंगा जब तक कि मैं किसी वीडियो के लिए कोई पैसा paid नहीं करता हूँ अब रहा बात PDF का तो वो PDF नहीं है वो मैंने अपनी उसमें जान डाल दी है PDF में समझे रहे ना वो उसको डाल दिया है तब मैंने वो उसको बनाया है वो मैंने आपको चीज दी है वो इतनी खतरनाक है कि आप उस PDF से notes बना लेंगे ना तो मैं चाओ इस बात की guarantee लिता हूँ कि अंदर आपके अंदर जो चोस आएगा ना अब मैं कहता हूँ चोस के साथ वो फील होगा कि लगेगा कि हाँ हमने कुछ लिया है समझे रहे ना तो चलिए कि सुरुबात करते हैं economics economics यानि कि अर्थ सास्त्र मैं आपको अर्थ के बारे मताऊँ अर्थ मतलब होता है पैसा, मनी, धन या पूझी तो अर्थ जहां पर भी आता है उसका मतलब ये होता है कि अर्थ संबंदी तो जैसे कि जब मैं आप लोग हिंदी पढ़ाऊँगा हिंदी में मैं काफी ग्ञान पेल लेता हूँ जब मैं आपको हिंदी पढ़ाओंगा तो आपको पताओंगा कि जब मैं आपको पताओंगा तो आपको बढ़ाओंगा मैं पृतिया पढ़ाओंगा तो पृतिया जो होता है एक पृतिया होता एक एक होता है न ऐसे करके मैं आपको दिखाओं एक होता है एक जब हिंदी पढ समाज प्लस एक कर देंगे ना तो क्या बन जाएगा सामाज एक समाज से संबंदित राजनीति प्लस एक लगाएंगे तो राजनेतिक बन जाएगा तो उसको कहलाएंगे राजनीति से संबंदित इसी तरह से अर्थ सास्त्र जो होता है आर्थिक आर्थिक क्या मतलब है आर्थ बाफ्र पाल distinct in a अर्थ से संब्दि यानि की पैसे से संब्दित अपूझी से संब्दित तो चलिए तो बिचिन बात करते हैं nee और सासर सैने की economics ठीक है तो सेने कुओछ मैं आर्थिक काफी इसमें पारिवासा देख लेते हैं तो अर्थ अर्थ सास्र में मनुस्य जो होता है आर्थिक गत्विद्येयों यानि की Economic Activities का क्या किया जाता है मैं अध्यन किया जाता है यानि की मैं एक मनुस्य यूं एक मानव हूँ, एक इंसान हूँ, मैं अपनी, जो भी आर्थिक गत्विदियां, अभी थोड़े तेवर पहले मैंने बताई थी, आर्थिक गत्विदियां कौन सी हुए, जिन से हमें धर्न की प्राप्ति होती है, तो आर्थिक गत्विदियां जो कर रहा हूँ, उसका अध्यन क् पता है था, कि किसी मनुस्तुदारा की जाने वाली ऐसी सारी किरियां या गत्विदियां जिन से आर्थिक लाव यहानी हो, यानि कि आप कहीं पर भी आर्थिक गत्विदियां करते हैं, तो यह गारंटी नहीं है, कि उसमें लाव ही हो, अब आप कहें, कि किसी छेत्र में, आप मजदूरी करने गए आप नहीं करने आप तो बहुत पैसे वाले होंगे मुझे उम्मीद है मैं मजदूरी करने के कुछ लोग कहते हैं कि मैं नहीं जाता मजदूरी करने बुरा लग जाता है कि मैंने कई वर कमेंट में देखा कुछ लोग अपनी तारीब करके कुछ गाल हम आर्थिक गत्विदिया कैते हैं कैसे होते हैं जैसे मैं किसी छेतर में मजदूरी करने गया तो मैं मजदूरी मतलब एक आर्थिक गत्विदी साम को मुझे भाँ से डेड़ सो या दो सो रोपई प्राप्त होते हैं या मिलते लेकिन क्या हुआ मैं ठोड़ा मंचला प्रकृ तो पड़ोस में एक आंटी जा रही थी, उन पर मैंने क्या कर दी, कमेंट कर दी, जब मैंने उन पर कमेंट कर दी, तो मेरा साम का समय था, और मुझे मिलने वाली जी सेल्री, तो सेल्री जो मिलने मारी जी 100 से 200 रुपए, वो हमें नहीं मिली, और हमें उन आंटी पर कमेंट कर के कोशी की तो हमें वहां पर लगाया तो हमने यह सुद्देशे से लगाया कि वहां से हमें लाब होगा कभी लाब हुआ तो कभी हानी हो गई तो इस तरह के जो तत्व होते हैं इसके अंदर मौझूद होते हैं उसको हम आर्थिक गतिविदी कहते हैं ठीक है समझ में आ गया चलिए या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि अलग-अलग बैक्ती धने आप प्यूंजी कमाने के लिए अलग-अलग की कार्यों में लगे रहते हैं उसको हम आर्थिक गतिविदी कहते हैं जैसे की मजदोरी करना हो गया रोजगार प्राप्त करना कोई सा भी हो सकता है आपक कि गतिविद्य अने जोड़े हुए बेक्ती क्याला? ठीक है तो मैंने थोडिए दिर पहले बताया की आर्थिक का मतलब क्या होता है तो अभी मेरे बताया है अर्थ का मतलब होता है धन या पैसा या फिर रुप्या जो भी आपको अच्छा लगे आप तीनों में से कुछ भ तो इक प्रतिया है जो लगने के बाद बाद में लगता है दो जब लगता है तो क्या हो जाता है वह एक से क्या बन जाता है आर्थ एक बन जाता है चलिए तो आगे देखते हैं आगे समझते हैं तो इस तरह से किसी भी मनुस्री की सभी आर्थिक गत्विदियों को अर्थ सास्त्र में क्या करते हैं अध्यन किया जाता है जैसे कि मनुस्री की राजनेतिक गत्विदियों को हम किसमें अध्यन करते हैं हमारी जो राजनेतिक गत्विदियां होते हैं उसको ह हम राजनीती सास्त्र में करते हैं या फिर हम जब हम किसी भी तरह का प्रसासनिक गत्विदियों के जो मनुस्री प्रसासनिक गत्विदियों का जो अध्यन करते हैं वो हम किसमें करते हैं हां उसको हम प्रसासन में अध्यन करते हैं ठीक है इसके बाद समाज से जुड़ी लेने त dBssä أنா कौन जानम मनुस्यों के बार मी होते हैं ठीक है समस्ण में तो अर्थ सास्त्र के जनक जो है या पापा जो है या फादर ओफ एकोनमी जो है économics जो आ उनको हम इसमित कहते हैं ठीक है इतनी जयानकारी है काफी है चलिये हम लोग थोड़ सा जानकारी ले ले और्थ्यु को साथा्र रूप से थिए किसी एक पिरिवार से दोटे द्योक से यानि कि एक על होता था है क्छोटे इसके बारे में बात करते हैं जब कि समष्टी अगर बात कि की मिलाकर क्या होती है वो आपकी समिस्ठीम आजाती है तो बहुने फिरते बोल नुहों मान लीजिये मैं हुँ किछी। मैंन पूरी जैसे मान लीजिक चोटा सा सहर है बहाँ पर रहता हूं तो मेरे बारे में अगर मेरे बारे में अगर बात होती है और सिर्फ मेरे बारे में बात होती है कि अनुराग कितना रुपया कमाता है माली जी ये 5,000 रुपय कमाता है ठीक है तो अनुराग कहीं काम करता है तो कितना उतपादन करता है तो करीब अगर माली जी किसी फैक्टरी में करता हूं तो करीब महीने पर यह 50 गेला जनाज़ बाता है तो पाँस ग्लासबना था अच्छा ठीक है तो यह ज़कल मेरी क्या कहला लोग कमाते हैं ऐसे करके करी तीन चार्ट लोग इनके घर में काम करते हैं तो वो लेकर आते हैं ठीक है तो लोग उसमें काम करते हैं उनका च्छोटा सा फर में तो उसके बारे में कितना production करता है प्रकितना कमा लेती है एक प्लक कीन sn कहां कर लेती है कि करी 150 साथ एसे कितनी देंटर बीएं करा है तो ये किटने के बारे में किस किक्ते चरके ठीक है तो एक के बारे में हुई अब घथा वे साफ ये जो अन्डर बालाने कितना खर्चा करती है तो है सब्सक्राइब करेब करीब 200 रुपय आता होगा थिलक है तो कर्षा कितना होगा इतना 200 रुपे अच्छा तो अच्छा यह अब इसकी आये कितनी हो जाती है कि एंडर बीर मना तो ले देख सो उसमेशन थे करीब 100 बेच पाती है यह समझना राध को मेरा आये मेरा ब्यक्तिगत आये हो गया या मेरे एक परिवार की ब्यक्तिगत आये हो गई या फिर क्यों वहीं समश्ठी की अगर बात की जाए तो समश्ठी में क्या आता है था मिझी में पढ़े इस तर की अर्थ विवस्ता के बारे में जानकारी ली जाती है, जैसे कि मैं हूँ, मैं पूरी सेर में रहता हूँ, वहाँ पर मेरे जैसे हजारो लाखो परिवार होगे, सबी की मिलाकर जो भी इंकम करते हैं, जितने भी कमाई करते हैं, जितना भी जो भी करते हैं, तो उनकी सबी को मिलाकर आन उस राज के जितने भी खमाई करते हैं वहों के पूरे फैक्टरी है App Laude अदर है की बात कराएं तो क्या है वो। तो वह आपकी समिष्ठी में आएगी आप पूरे सहर की नीचल मानो लिजिए उत्तर प्रदेस राजी की निकालनी है तो सारे सहर में जितने भी सहर हैं जितनी फैक्टरी है सबीक का जितना भी उत्पादन है वो पूरे राजी का कहलाएगा अब या मुझे राजी का वो पूरे राश्टिक का उत्पादन कहलाएगा उसको हम राष्टी उत्पादन या राष्ठी आए भी कह सकते हैं तो क्या समझ में आया एक फ्रम या एक precaut high या एक परीवार की अरवारें बात करहें तो वह बेरिख की में आएगा जबकि एक देश, एक राज्य, एक जिले में जितने भी जो लोग हैं, उनकी जो हार्थिक गत्विदिया हैं, चाहे वो उत्पादन से संबंदित हो, चाहे वो खर्च से, यानिकि, expenditure से संबंदित हो, या फिर income से संबंदित हो, यानिकि, I.C. संबंदित हो, समझ में आ गया, सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि कोई विष्यस प्रकार की बस्तू हो गई कोई दूकान हो गया किसी घ्रीकत आये के बारे में मिश्चरा बात करते हैं । अब वहीं आते हैं समिश्टी में तो इसमें बड़े इस तर पर अर्थ ववस्ता और उसकी संभाबना है और उसकी समथ्याओं से जुड़ी हुई जो बाते होती है और जो तत्थ नहीं आपका समिस्थि अर्षास्त कहला है कि किसी छेत्री है जैसे कोई राज है या राज मान लिजीय या फिर कोई मांन लिजीय गआ है है Case पर जो भी लोग हैं जो भी करते हैं उसके बारे में तो छेतरी इस्तर का या राष्टी इस्तर का या अंतर राष्टी अर्थिववस्ताओं के बारे में हम अध्यन करते हैं तो इसको हम समिष्टी अर्षास्त कहते हैं इसमें किसी एक ब्यक्ति के आए के बारे में या किसी ए आय या फिर expenditure यानि की खर्च के भारे में अध्यन करते हैं किसमें समिष्टी में इसके तायत आप बजट के बारे में बात कर सकते हैं तो आपका किसे संबंदित होगा आपका समिष्टी से जो बजट होता है वो किसी एक ब्यक्ति को target करके या उसको लच्छित करके नहीं बना बनाए जाता है बल्कि हजारों और लाखों और करोडों लोगों को क्या किया जाता है कि आधार पर बजट बनाए जाता है पूरे देश का ठीक है पूरे देश का हो सकता है किसी राज्जी का हो सकता है बजट किसी जिले का बजट हो सकता है किसी खरगा अगर बजट की बात करें में मान लिए मैं हूँ दूसर रुपे रोज कमाता हूँ तो दूसर रुपे रोज कमाता हूँ तो मैं अपने परिवार के बारे में छोटे स्थर का बजट बना सकता हूँ कि दूसर रुपे कमाता हूँ तो बीस रुपे का आटा पांच रुपे का चाबल या दो रुप तो रोजगार मैं अकेला वीरोजगा हूं तो कोई मतलब नहीं उसारे लोग कितने वे रोजगार लोग है कितने लोगों को मिला हूब कितना किकै Sol कपने सब्सक्राइब को जैसे कि कुल रोजगार हो गया, कुल राष्टी आये हो गई, या फिर कुल राष्टी उस्पादन हो गया, इसके बारे में हम बात करेंगे, तो वो आपका समझठी अर्थ सास्त्र में आ जाता है, ठीक है, यह इतना ही जानना काकी है, अर्थ सास्त्र के लिए आए, आगे बिल्कुल साधा समझ में आए, बिल्कुल साधार आप लिखना चाहते हैं, तो लिख सकते हैं, बिल्कुल आसानी से, चलिए, इससे सरल साइद मैंने कभी पढ़ा भी नहों, क्योंकि जितने मेरे दिमाग में फरिवासा बन सकती थी, मैंने उनको कनवर्ट करके यहां पर रख जाए, क्योंकि तरीका तो सारे आसानी हैं, लेकिन समझ का खेल है कि कौन सा को पसंदा रहा है, समझ रहा ना, तो आई यह देखते हैं, तो अर्थ सास्त, किसी अर्थ सास्त जो है, वह है, क्या है, एक बिसे है, फिर से मैं बोल दूँ, अर्थ सास्त क्या है, एक बिसे है, फिर से दूसरे तरीके से बोल देता हूँ इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अर्थ व्यवस्ता अर्थ सास्र के से धानतों का ब्यभारिक रूप है इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं तो अर्थ सास्र अर्थ व्यवस्ता किसी विशेश छेत्र का क्या है अर्थ सास्र है जिसे मान लि और सब्सक्राइब करते हैं तो इससे धान तो होता है और अर्थविवस्ता क्या होता है और या फिल को एक और तरीका में समझाऊं मैं हूँ Adam Smith Adam Smith हूँ मैंने एक book लिखी जिसको नाम दिया गया The wealth of nation जो की अर्थ विवस्त सास्तरी की एक book थी तो wealth of nation नाम एक book लिखी तो इसमें कुछ नियम कुछ काईदे कुछ तरीके लिखे गए हैं जो की Adam Smith की दिमाग की उपस थी उन्होंने किसी छेत्र पर जाके क्या नहीं किया था कहीं पर apply नहीं किया था उन्होंने सिर्फ वसिफ क्या किया था एक सिधान्त लिख दिया उसको जो apply किया गया है वो क्या कहलाता है अर्थ विवस्ता कहलाता है तो जैसे कि भारत की अर्थिववस्ता, पाकिस्तान की अर्थिववस्ता, रूस की अर्थिववस्ता, बिहार की अर्थिववस्ता, मद्रदेश की अर्थिववस्ता, दिल्ली की अर्थिववस्ता, किसी गाउं की अर्थिववस्ता, बिकसित देशों की अर्थिववस्ता, ग इससे सीधी सी बात ये समझ में आ रही है कि अकेले अर्थ विवस्ता का कोई तुक ही नहीं बनता कोई अर्थ नहीं निकलता अगर उसके सास साथ किसी विशेश छेत्र का नाम या किसी विशेश देश का नाम या किसी विशेश राजी का नाम न जोड़ा जाए यह पिर से बो जो दुए हैं आप अर्थववस्ता जब बात करेंगे तो आप वहां पर किसी भी भी से शेत्र का नाम जरूर लिखना पड़े गा तभी अर्थ व्यूंसता का क्या रहा है एक तुक बैठेगा क्वाशिया यह कि अर्थ यह उन्होंने लेक्ट दी है अब उससे होगा क्या अगर शुर्प देंगे तो उसका असर क्या पढ़ेगा वो ने नहीं पता था वह तो एप्लाई होके पता चलाए ना जब उसका बिवारिक रूप देखा कि भाई या निजी छेत्र को अगर किसी देश में अगर पूर्ट स्वाइट्रा देए तो वो बहुत सोसर करती है तो हमें यह कब पता चला जब वो एप्लाई किया गया हमेंने बाद में देखा कि यार एप्लाई किया गया और उसका जो निसकर्स निकाला गया उसकी आदार पर फिर उन्हें अलग-अलग रूप से बर्गिय करत कर दिया गया तो इसी तरह से क्या था अर्थ ववस्ता के साथ अगर कोई देश का नाम कोई राजी का नाम न रखा गया तो क्या है वो निर नहीं निकल पाएगा अर्थ ववस्ता मैंने कहा कि अर्थ ववस्ता अर्थ ववस्ता आप क्या कहीं कि अर्थ ववस्ता कहां की अर्थ ववस्ता क्योंकि अर्थ ववस्ता गाना गाउंगा तो उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि उसके मैं भी थोड़ी द्रपेले मैं आपको पता चकता हूँ कि अर्थ परणाली यान निकी धन के लिए जो काश परणाली बनाई जाति यह उसमें जो सक्री होती है उसको हम अर्थ क्या है चलिए अर्थ व्ववस्ता के प्रकार देख लेते हैं अर्थ व्ववस्ता के थोड़ते प्रकार देखते हैं अर्थ व्ववस्ता कितने प्रकार की होती है यह टाइप ऑफ एकॉनमी आई यह देखते हैं एकॉनमी सबसे पहली अर्थ व्ववस्ता देखते हैं इसका नाम ह पूंजी बादी अर्थ व्यवस्ता यानि की इसको हम उदारवादी अर्थ व्यवस्ता भी कह सकते हैं ठीक है उदारवादी अर्थ व्यवस्ता भी कह सकते हैं इस अर्थ व्यवस्ता खासिया देखते हैं आई यह समझते हैं इस अर्थ व्यवस्ता में सरकार का नियंत्र न के बराबर होता है इसकी तहित जो निजी छेत्र होता है वह बहुत ही ताकतवर और बहुत मजबूत होता है यह विवस्ता एडम इसमित जो नामें के ब्यक्ति थे इनकी एक भुक थी जिसका नाम था wealth of nation तो मैं फिसे बोल दूँ अर्थ विवस्ता कौन सी अर्थ विवस्ता मैंने बताया भी किसी देश की या फिर कौन सी पूझी बादी या उदारवादी अर्थ विवस्ता ठीक है तो पूझी बादी अर्थ विवस्ता में सरकार का नियंतर न के बराबर होता है या होता ही न विवस्ता कई बिवबस्ता के बारे में लिखा हुआ था एड़मी bist ने कहा था कि यो सरकार होती है वह किसी भी अर्थ व्यवस्ता में ज्यादा हस्थजेव करती है तो अर्थ व्यवस्ता का जो पिकास है उसकी जो गती है या उसकी जो स्पीड है वो क्या होती है उतनी नहीं होगी जितनी वह कर सकती है यानि कि जो एडम इसमें थे उन्होंने ये कहा कि किसी विदेज की अर्थ विवस्ता में सरकार को जो हस्थचेव है वो नके बराबर करना चाहिए या फिर सरकार उसमें हस्थचेव बिलकुल भी ना करे अगर सरकार किसी विदेज की या किसी विराजी की अर्थ विवस्ता में अगर हस्थचेव करती है यानि कि उसमें उंगली बा हो सकता जितनी तेजी से वो कर सकती है क्योंकि उस में उस अर्थ्य ववस्ता में बेकास में जो सार्वनी छेत्र है या कर सरकार है वो क्या करती है बाधा उत्पन करती है समया गया तो आपके जो एड़म इस में थे इन्होंने बाजार ही अर्थ ववस्ता या पूजी बादी अर्थविस्ता है उदार बार्दी अर्थविस्ता के लिए का था इन्होंने कहा कि बाजार की जो सक्तियां होती हैं उनके दो अद्रस हाथ यानि की इन्विजबल हैंड हैंड से यानि की ऐसे हाथ जो की हमें दिखाई नहीं पड़ते वो की वो अपने आपको क्या करते हैं मै निजी शित्रहाई भी होगा उससे ये पता रहेगा कि हमें किसीज की जरूरत है तो हम उसको अपने आप उसका विकास करेंगे तो इससे क्या रहेगा अर्थ विवस्ता में वो अपने आप ही कोई ठीक कर लेगी जो कमी होगी वो अपने आप सुधार कर लेगी तो इन्होंने ये भी कहा कि बाजार में प्रति इस परदा होनी बहुत जरूरी है इससे अर्थ ववस्ता का विकास होता है यहां में असक्राइब सकते हैं कि इससे अर्थ ववस्ता का विकास बहुत तेजी से और बिल्कुल सही दिसा में होता है या जाता है जो किस ने कहा था एडम इसमित ने कहा था कित्नी सच्चा यह उसके बारे में हम आगे धीमिंदी में करके समझ जाएंगे कि जो होते हैं वह सच में होते हैं या फिर यह फिर एक अफवा उड़ा रखी है तो इन्वे कहा था कि होते हैं जैसे कि मानने जीए इन्होंने ये का प्रति-रिसПрदा होनी हो प्रति इर्सपर्दा क्या होता है कि जैसे मान लिजिए सरकार कर देगी तो जब सरकार बना रही है तो सरकार के सामने तो वहिए किसी का प्रति इर्सपर्दा मतलब दो सकूर्ट कि यह होता है तो बुक्षा करते हैं ज्यादास राधाउ एड लोगों को बेचने कि एक या खाए अच्छे ऒछे ऑपार करने की कोशिज करते हैं जो कि क्या होते हैं इनिविजिवल हैंट की तरह काम करते हैं और अपने आपको ये सही करती है रहती है चलिए इसके बाद बात करते हैं दूसरी अर्थिवस्ता जिसका नाम है समाजबादी अर्थिवस्ता इसको हम राज अर्थिवस्ता भी कह देते हैं इसको हम इस्टेट उकॉनमी भी कह देते हैं इसके इसमें क्या होता है यानि कि समाजबादी अर्थिवस्ता में क्या होता है इसमें सरकार या फिर राज की जो भूमिका होती है वह सबसे महतपूर होती है या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इसमें सरकार की या राज की भूमिका सबसे अधिक होती है इसके तहट सरकार किसी भी राष्ट की सभी आर्थिक गत्विनियों क्या करती है नियंतरत और निरदेशित करती है यह मैं फिर से बोल दूँ समाज wymadi आर्थव अर्था में सरकार ही करता-धरता होती है सरकार ही लोगों को बारती है यहनगी सरकार ही उत्पादन करवाती है और जिसको जितनी जरूरत है सरकार ही उनतक माल अपना कि ट्रांस। पर करवाती है जब कि पूझीवाधीक massively क्या था सरकार नके वाराबर होती है या फिर होती ही नहीं है लिएख पर फ्राफिट ऐसा दिया ते है हाफ पर क्या था सब कुछ सरकार की हाथ्वे होता है जितना व्यूद्पादन करने है चाहें आप एक साबन बनाएं चैने दस बनाएं वो सारा का सारा सरकार का होगा समझा ना सारा का सारा सरकार का होगा यानि की आर्थिक गत्विदियों की सभी पर नियंतृत और निर्देसित भी करते हैं निर्देसित मतलब बताती है कि वैसा वैसा है कि यह जो धनिया और मिर हमाई रहे सेटो बगेरा बुनाई शुरू कर दो इस ने दिया सरकार में दिया बन तो अब इस दी तोец चेत्र में दो चार जल्दी बेज़ देना वहाँ पर तो क्या किया नियंतरत किया कितने कहां जाने हैं कितने किसको देने हैं कहां पर कैसी वेवस्ता रखनी है यह सारी चीज़ है क्या होता है इस पर दौनों पर हक किसका होता है उस पर सरकार का होता है यानि कि सभी आर्थिक कि होगी और जो भी उत्पादन हो रहा है ना वो सरकार का ही माना जाएगा समझाए इसके साथ ही इस में चे सकतिए होती है यानि कि जो फिर भी कुछ तो नहीं छित रोगा ना उस पर भी सरकार का पूरी तरह से क्या हुता है नियंत्रड होता लिए इस विवस्ता का से दान्स जो देने वाले वैक्ती थे वो थे आपके कार्ल मार्क्स पुझीवादी के बारे में किसके ने दिया था दबेल्ट आपनेशन से लिया था किसकी द्वारा लिखी गई है एडम इसमिस से इसमितन के दौरा यह जो समाजवादी अर्थिववस संग में देखी गई थी यानि कि समाजवादी व्यवस्ता थी वह पहले लो पूर सोव्य संग्या का है यू एस एस आर जो था इसमें अब तो यू एस सार का जो था वो टुकड़ी टुकड़ी हो गए है और आपके अलग लग दिस बन गए जैसे तुर्क्यमेनिस्तान करिक थी जो पूर सोव्य संग क्या सकते हैं चलिए नेक्स देखते हैं इस व्यवस्ता के जो आपके समाजवादी अर्थ व्यवस्ता थी इस व्यवस्ता के दो रूप सामने आते हैं जिसमें एक तो था सोव्य संग की अर्थ व्यवस्ता को कहते हैं ठीक है सोव्य संग की अर्थ और अर्थिव्ववस्ता थी यह एक और प्रणाली थी जिसको हम साम्मेबादी कहते हैं यह समाजबादी के समाजबादी अर्थिववस्ता के दो रोप देखने को भी तो समाजबादी होता है और दूसरा होता है उसका ही बिगडा हुआ रूप जिसको हम कहते हैं कुछ भी हो रहा है सारे के सारे साधनों पर किसका अधिकार होता है सरकार का होता है किस्त में समाज बादी अर्थ व्यवस्ता में जबकि साम में बादी अर्थ व्यवस्ता में सभी संपत्यों पर सरकार का अन्येंतर होता है आपका उत्पादन पर अधिकार नहीं होता है यान मैं किसी दिन और समझाऊंगा लेकिन मैंने हलकी सी यहां जानकाली लिख दिया साम में बर्सिस समाजबाद तो आगर आप एक दो लाइन इसमें से नोट करना चाते हैं तो आप नोट कर सकते हैं वैसे इससे टेटेल में जाने की ज़रूत नहीं है फिर भी कोई जानना चाता ह है तो मैंने आप लिख दिया है फिर भी दो चार सब यहां से बोल दे रहा हूं फिर आगे बढ़ते हैं साम्मेबाद और समाजबाद इसमें साम्मेबाद जो होता है वो खतरनाक होता है तो साम्मेबाद एक ऐसी विचारदा रहा है जो किसी भी बिसमता का एक बर्ग विही समाज इस्थापित करना चाहते है कौन साम्मेबाद है नहीं कि इसको मैं आप सारवासन पंगाऊं जो साम्मेबाद होता है वो ये नहीं चाहता कि जो समाज है बस सोसक और सोसित सोसक और सोसित में बटा हुआ हो इसमें सोसक और सोसित क्या होते हैं मैं फिर से बोलूँ सामेबादी विचारधारा के अंसार जो राष्ट होता है या फिर जो राज होता है वो दो भागों में बटा होता है एक तो होता है सोसित सोसित होता है जो की सताया हुआ होता है जिसका सूसर्ड हो रहा होता है जिसे मैं हूँ मुझे कई पिटाई लग रही है कोई मार रहा है तो मेरा सूसर्ड हो रहा है तो मैं क्या क्या लाया मैं सूसित हूं भाईया मैं बहुत सूसित हूं मेरा बहुत सूसर्ड किया जा रहा है कोन हुं होता है जो मेरफ है तो क्या कर रहा है तो वह कर रहा है तो किया minute वाला सोसक और चुसवाने वाला सोसक ठिक तो सोसक भे होते हैं यानि की खुंचूसने वाले उन लोगों को का जाता है जिनके पास संसाधनों का क्या होता है आधिप्रक्त होता है या हम ऐसे कह सकते हैं कि सोसक बो लोग होते हैं जिनका संसाधनों पर पूर नेंतरड होता है जैसे कि मैं कोई factory चला रहा हूँ करीब उसमें 300-400 लोग काम करते हैं तो मैं क्या हूँ उस साधन का या संसाधन का क्या हूँ मालिक हूँ या उस property का क्या हूँ मालिक हूँ मैं उस factory की देख रहे करता हूँ सब कुछ मेरे एंडर में रहता है तो मैं उन लोगों को क्या दे र वो मेरे आशरती तो है जब तक फैक्टरी चल लए तक चल दए बंद करना चाहूं मैं दूसरे मजदूर लाना चाहूं दूसरे लियांगा अगर टाल मटर करते हैं तो इसमें क्या हुआ बोट तो सोशित हो गए और मैं हो गया सोशड करने वाला तो मैं फिर से बोल दूं कि स मजदूर मालिक के आज बोट सरी फैक्टरी का मालिक मैं हूं इस पर आस्रत है जब तक फैक्टरी का मालिक देगा तब तक विचारे हम लोग लेंगे अगर कर फैक्टरी बंद हो जाती तो क्या होगा मुझे मालिक को कोई फरक ने पड़ेगा क्योंकि उसकी दो-तिन तो जो पूझी बाद है पूझी बाद और जो समाज बाद है यानि कि यहां पर देख सकते हैं पूझी बाद और यह जो समाज बाद है तो पूझी बाद और समाज बाद क्या है हमेशा से एक दूसरे के क्या रहे हैं कटर दुस्मन माने जाते हैं हम इसको एगर से कहते हैं क जो पूजी बाद है और समाज बाद है वो एक दूसरी की हमेशा क्या करते आए बुराई करते आए या आलोचना करते आए हैं क्योंकि जो समाज बादी है वे पूजी बादी को क्या कहता है जो समाज बादी है वे पूजी बादी को क्या कहता है कि पूजी बादी जो होता है पूजीवादी जो अर्थ्यववस्ता है वह आम लोगों का या हम इसको कह सकते हैं कि जो समाजवादी है वह पूजीवादी अर्थ्यववस्ता को सोसड की अर्थ्यववस्ता कहते हैं क्योंकि यह कहा जाता है कि जो आम लोग है उनका बाजार की जो सक्तियां है वह खून है वह सूसड की अर्थिववस्ता होती है और जो पूझी बादी अर्थिववस्ता है उसमें जो आम लोग होते हैं उनका सूसड बाजार की सक्तियों के द्वारा किया जाता है ठीक है जब की पूझी बादी जो अर्थिववस्ता होती है वह पूझी बादी जो अर्थिववस है कि जो पूझी बाधि उर्त वास्ता की जो लोग है है वो यह कहते हैं कि सम्द bottoms audit सरकार ही सोज सकोती है यानी सरकार ही आपसलों का खूँटी है जिससे तरे संब्स्fat है यह एक दूसरे केघ्राय करते हैं si the body कहता है कि जो पूजिवादी कहता है कि तो सरकारी इसमें खूंचूसने वाली होती है और समाजवादी कहता है कि आम लोगों की बाजार की सक्तियां क्या करती है खूंचूसती है इस तरह से कुछ परिसानिया आती है दोनों की इस तरह से आप देख सकते हैं चलिए बेख्रानद लोगों को पता चलिए समाजवादी अर्थ विश्ता लोसे में इसमें राज का पूर नेत्रुत ता है निजी अर्थ विववेश्टा इसमें निजी चे चेत्र का निकी बाजार की सक्टिओं का पूर नेत्रव होता है इसी तरह से यहां पर समझते हैं मिसरित अ है खिचडी खाक बना शुरू करते हैं यहां पर आप देख रहे हो यानि की छेत्र यहां पर देख रहे हैं इक ब्राइइन की बहुता रख्यों पबिक चेत्र की तो पबलीक और प्राइबीट को जब मिला देते हैं तो उससे एक नई जन्मुता है जिसको हम कहते हैं मिस्ट्रित या मिक्स्ट एकॉनमी तो हुआ क्या था मैंने आपको बताया था कि जब मैंने आपको थोड़ी दिर पहले बताया कि पूंजी बादी अर्थवश्ता होती है उसमें आपके जो क्या ना मिनका एडम इसमें थे इन्होंने का था कि इन्होंने बताया था कि बाजार की सख्वियों के पास अध्रव तहथ होते हैं आपने थे कर लेते हैं जिसको जतनी हमोती होती है उसके आदार पर Nejप को थे उनको कोई देखकर चुपचाप उनको काट देता है और जैसे ही हाथ कटते हैं बैसे ही उन्नीस सो उन्तिस में आर्थिक की महामंदी आ जाती है 1929 में आर्थिक महामंदी आ जाती इसके कार अमेरिका तथा पस्चमी यूरोप के जो देश थे उसमें पेरोजिगारी, मांगो रापूर्ती में कमी और बड़े बड़े कारखानों में तारे पड़ जाते हैं और इस मंदी से निकलने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा था समझ नहीं आ रहा था कि जो इन्विजिवल हैंट्स हैं वो गए तो गए कहां, कौन उन्हें भगा कर ले गया सेट नहीं वैट रहा है, तो बाद में पता चला कि इन्विजिवल हैंट्स जो थे, वो एक दूसरे के साथ ही वाग जाते हैं उन्हें कोई भगा कर नहीं ले जाता है, इसलिए वो काम नहीं कर पा रहे थे उन्हें आपस में ही प्रेम हो जाता है, तो ये क्या था एक परिशानी वाली बात थी कि भाई साब, ये इतनी बड़ी गलती कैसे हो सकती है, ये तो जो एड़म इसमित थे, ये तो बहुत बड़ी तोप थे, नोने वेल्थॉप नेशन में ये बात, वो बात, तमाम चीज़ें लिख दी, तो ये फेल हुआ तो हुआ क्या, अब जाएं तो जाएं कहां, हम उसम कह सकते हैं, या कींस कह सकते हैं, तो मैं फिर से बोल दूँ कि किसी कार्ड से जो अद्रस हाथ थे, उनके कट जाते हैं, और 1929 में आर्थिक महामंदी का दोर आ जाता है, इससे क्या होता है, अमेरिका वो पस्च्वी ये ये देश थे, उसमें बिरूजगारी, बहुत मात्रा में आ जाती है, हजारो हजारो लाको लाको करोडो करोडो लोग क्या थे, एक बार में जॉप से निकाल दिये गए, ठीक है, मांग और आपूर्ती में कमी आ जाती है, मांग और आपूर्ती के बारे में हम आगे बात करेंगे, कमी आ जाती हैं, बड़े बड़े कारख को ढूड़ के लाए अब यह अद्रस का मतलब ही होता है कि इन विजिवल यानि कि जो हमें देखता ही नहीं तो भाई आप देखेगा कौन समझना ना तो यह हमें देख नहीं रहे तो एक व्यक्ति निकल कर आए जिनका नाम था कींस तो लोगों ने आलोचना करनी सुरू करती आपके कींस भी उसमें सामिलते कह रहे थे कि अगर यह अद्रस हाथ होते भी हैं अगर संतलन बना भी देते हैं तो यह जो संतलन होता है वो लोगों का गला गोंटकर बनाया जाता है क्योंकि अद्रस हाथ हमें दिखते रहे हैं तो हमें पता ही नहीं चल रहा है कि गरदन द करना शुरू कर दिया कि अगर ये अद्रस हा संतुलन पैदा कर भी देते हैं किसी कार्ड से तो लोगों का ये गला खोंट कर ही कर सकते हैं इसलिए कींस नामा के एक बेक्ति थे इन्नों ने सुझाब दिया कि अर्थ ववस्ता में सरकार का जुद्धा खल है सरकार का दो हस्थ हस्थ चेप है वो इनिविजवल न होकर कैसा हो विजवल होना चाहिए तो सरकार के जो विजवल हैं उसमें थोड़ा-थोड़ा हस्थ चेप करना चाहिए मैं फिरसे बोल दूं कि कींस नामक एक बेक्ति थे उन्होंने सुझाब दिया कि अर्थ विवस्ता जो है उसमें सरक के जो दिखाई देने वाले जो हाथ हैं उसका क्या किया जाए उसका दखल देना बहुत जरूरी है तो इस तरह से कींज के अनुसार नई अर्थिविवस्ता का विकास किया गया जिसमें समाजवादी के भी और उदारवादी यानि की पूझी बादी के दौनों पिरकार की वि जिन अच्छी जी गोँक किया गया तौनों को यानि कि पूझी बादी की विए अच्छी बात दी इसायता होती है ब क्या होती है निजी छेत्र सरकार की क्या करती है सहायता करती है जबकि निजी छेत्र का सहाय कौन होता है सरकार होती है यानि कि एक दूसरे से ये प्रेम करते है यानि कि सरकार इनकी मदद करता है और निजी छेत्र इनकी मदद करता है ऐसे एक दूसरे से प्रेम बना रहता है और इसी प्र प्रेम संबंदू को हम कहते हैं सरकार उनीजी छेत्र का दोनों की अच्छी अच्छी जो बाते होती हैं क्योंकि हमेशा ध्यान रखें अब हमेशा विश्यस्ताओं से ही प्रेम किया जाता है अच्छी अच्छी बातों से ही प्रेम करते हैं तब यह जाजतर आप लोग देखे शारवादी से भी तब एक नई अर्थिववस्ता बनती है जिसका नाम रखा गया mixed economy जैसे की भारत देश में आपकी मिच्च्रित अर्थिववस्ता है ठीक है चलिए नेक्स्ट बात करते हैं खुली अर्थिववस्ता क्या होती है यह देखते हैं खुली अर्थिववस्ता तो बे अर्थिववस्ता जिनर के आयात और निर्यात पर नियुंतम प्रित्वगंद रहता है अनि कि उसमें आयात और निर्यात पर क ऐसे कि आपका होंग कॉंग हो गया आपका सिंगापूर हो गया यह जो होते हैं छेत्र क्या है यहां पर जो निजी छेत्र हैं इन छेत्रों में बोल बाला रहता है और यहां पर आयात और निर्यात क्या होते हैं बुर्णा के पराबर प्रित्वंद लगा तो खुब माल इदर से उदर ले जाओ इसी अर्थविवस्ता को हम खुली अर्थविवस्ता या open economy कहते हैं वहीं बंद अर्थविवस्ता की बात करें तो बंद अर्थविवस्ता आपकी बे अर्थविवस्ता होती हैं जो कि बाहरी दुनिया से या बाहरी यानि कि बाहरी नहीं बाहरी अर्थवि आते हैं और नहीं किसी देश में अपना माल बेस्तिक मिन पिर Some बोल। नहीं की सभी गतविदिया निल बटे सन्नाता मैनि की छीरो होती है यहां पर निची खेत्र की भूम का अपना और जो हमारा च्छेतर है उसका विकास कर सकें समझना ना बंद में क्या होता है बिलकुल आयात और निर्यात क्या होता है बिलकुल जीरो होता है और खुली में क्या होता है आयात और निर्यात पर नके बरावर प्रतिबंद लगा होता है जैसे कि आपका जो नौर्थ क और यह नहीं और पर कोरिया बाद अच्छत देख रहे हैं इसमें क्या है आपका क्लोज्ट एकॉनमी ठीक है चलिए चलिए आर्ठिक पिकास के आधार पर देशों का बर्गी करड़ देख लेती हैं यानि कि कॉन से बिकासील देश कही जाते हैं कॉन से विक्सी देश होते हैं कौन से नए औध्यों की करड़ देश होते हैं कौन से इस तरह की आओजे देखते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं पिकाची किसी किया जाता हैं तो बे देश यानि की में भारत है यह पिर यह आपका अफ़ीगा है अफरीका में मादिव को कुछ देश है या फिर निखी हां अमेरिका में रहने वाला कोई व्यक्ति है उसकी आएसे एक चोथ्यािसे कम अगर होती है तो उसको हम अल्प विक्सित अर्थ विवस्ता कहते हैं यानि कि least developed economy हम उसको कहते हैं जी मान लीजिए यह अमेरिका है मेरिका में कोई व्यक्ति है चार डॉलर मंतली कमाता है या करें सालाना उसकी प्रत्व्यक्ति जो आए है उसकी चार डॉलर है तो अगर उसकी मालिजे भारत देश है भारत में अगर एक डॉलर से कम अगर किसी व्यक्ति की आए है तो उसको हम क्या कहते हैं लीष्ट या कहें अल्प विक्सित अर्थ कह सकते हैं कि किसी देश की जो बास्तिक प्रतिव championship है 400 दॉलर है और भारत देश में या कहें अफरीका का कोई krauta या कहें डख्षड का कोई देश है उस देश की जो आए है वो 100 डॉलर से यानरीक एक वते चारें निकालेंगे 400 का तो 100 डॉलर आएगा 100 डॉल बिकसित अर्थ विवस्ता मानेंगे लेकिन जो संयुक्त राष्ट था या कहें यूएन था यूएन ने जब अपनी रिपोर्ट का प्रिकासन किया तो इनोंने क्या किया इन देशों को इज़त देने के लिए यानि कि जो अल्प बिकसित देश थे या कहें जो लिस्ट दो रा ने लगे उनको अल्प विकसित ने कहकर क्या कहा बिकासिल देश कहा क्यों बिकासिल क्यों कहा क्योंकि इनका ये मानना था कि बिकासिल इनको इसलिए कहा जाता है या इसलिए हमने कहा क्योंकि ये बर्तमान में भले ही अल्प विकसित हो यानि कि इन में जो बास्तिक यह जो देश हैं नीचे के जो देश हैं बले ही अभी अल्प विक्सित हैं लेकिन इनमें जो बिकास हैं इनका जो पिछड़ा पन है वो धीमे धीमे इनका दूर हो रहा है या इनमें अभी विकास की जो पिरक्रिया है वह सुरू हो चुकी है और यह डबलप से यानि कि यह अल इन्हें अलप विक्सित न कह 2007 क्षा किसके द्वारा प्रकासीत की गई थे रिपोर्ट यूएन के द्वारा तो मैं एक वार फिर से पता दूं के अलप विक्सित देश यूद विक्सित विक्सित फिर की जो प्रक्रिया है विकास की वो इन देशों में शुरू हो चुकी है जैसे भारत देश है वो पिकासील देश है चाइना विकासील देश है और यो अफरीका के जो देश है वो उनमें क्या है विकास की जो प्रक्रिया है जैसे कि मैं हूँ तो मैं अभी मानने मेरे पास खाने की बिवस्ता नहीं है लेकिन खाने का कभी कभी एक दो दिन खा लेता हूं कभी दो तीन नहीं खाता हूं लेकिन यह है कि भिल्कुल ठलुआ नहीं बैटा हूं कभी कभी काम मिल जा तो कर लेता हूं तो मेरी विकास की परक्रिया हो सकता है कल मेरी जॉब लग जाए हो सकता है क इसरे मेरे साथ हो जाए जिससे मैं पैसे बाला हो जाओं और विकास तो ही रहा है तो मैं अभी अल्प विक्सित नहीं ज़ा है इसको एक, दो, तीन, चार करके चड़ रहा है और कभ ये विक्सित देशों की सूची में आ जाए पता नहीं इस तरह से हम इनको बिकसित देश कहते हैं इसके बाद बात करते हैं बिकसित देश के बारे में तो बिकसित देश कौन से होते हैं वहिया तो बिकसित देश बेदेश होते हैं जहां पर बड़ी मात्रा में और द्योगी करड़ हो चुका हो इसके अलाबा इन देशों की अर्थिवस्ता में तरतियक छेत्रों की जो बुन का होती है या तरतियक छेत्रों का जो योगदान होता है वो बहुत अधिक हो चुका होता है यह हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि जो अध्योगी करड़ होना था विक्सित देशों में उनमें अध्योगी करड़ की जो चरड़ था वो पूरा हो चुका है अब अद्योगी करड़ हमारा हो चुका है हमारा जो भी द्योग बगएरा जो भी इंडिस्ट्री बगएरा लगनी थी वो लग चुकी उनमें अच्छा खादा बेकास हो चुका है हम अब बेकास करने की उनमें आविश सकता नहीं है अब हम इंडिस्ट्री से किसकी और जा हैं सेवा छेतर की ओनि फ्यक्ति ओने इंडेस्ट्री तो हमारा जो भी दे रहा है वो तो दीर आरह आप हम सेवा भी प्रदान करते है तो हमारे देशों में क्या है कि हमारे नहीं मतलब विक्सित देशों में क्या है और द्यों कि रड़के साथ ही योगदान सबसे ज्यादा किसका होगा त्रितियक छेत्रक का या सेवा छेत्रक का क्या होगा योगदान ज्याद होगा ऐसे देशों को ही विक्सित देश का आ है साथ ही इन देस् squeezedosh Hai यानि कि राश्च्य आये उच्चि स्तरका होगी प्रति प्रतिव्यक्ती आये जो की उच्चि स्तरका होगी जीवन इस्थ जो होता है अहनने के बाद यह अपना विकास का यह साथ वो पूरा कर लेते हैं और किस में आ जाते हैं बीकसित देशों की सूची में आ जाते हैं समझ में आ गया चलिए से छलिए एक बार फिर से देखते हैं पिकास सील देश कौन से होते हैं किसके अंसार विस्ट बैंक के अंसार थे यहां अलका साथ देख लिए थे विस्ट पहले मैं आप लोगों कि यहां पर देखा दूँ यह है मैप वुरा विस्ट का यह आपका जीरो डिगरी देश अंतर जीरो डिगरी देश अंतर का यह पूर बाला भाग और यह पस् देशों बैंक के अमसार बिकासिल देश बो देश होते हैं जिन में पश्चमी देशों की तुलना में या कहा है पश्चमी देशों की तरह है लोक्तांत्रिक सरकार मुक्त ब्यापार अर्थिमेबस्ता और अद्यों की करता था मानवा दिकारों की प्राप्ति नहीं हुई है य केनेडा हो गया आपका क्या बोलते हैं चेनेडा हो गया यू है उसे हो गया उत्तिलेंट अमेरिका की बात कर रहा हूं यहां पर यूरूप में आजा है तो आपका उनाइटेट लिडिया हो असे कि विकला हो जैएंगि लेकिन इन देशों की तोलना में अगर आप पर ये चीज़े नहीं है तो आप विकासिल देश कहलाते हैं ठीक है नए विकासिल की तरब तो जाई रहे हैं यानि कि विकासिल तो थोड़े से आगे बढ़ गए हैं लेकिन विकसित देश के करीब पहुंचे नहीं बाले हैं तो इन दोनों के बीच का एक स्रेड़ी होती है उसको हम न्यूली इंडरस्टलाइड कंट्री कहते हैं यानि कि इन में ओद्योगी करड़ जो है वो नए शुरुवात हो चुकी है और एकदम उच इस तर पर पहुंच नहीं बाला है और ये बाला जो चरड़ है वो पूरा करने के बाद ये किसमें पहुंच जाएंगे ये बिकसित स्रेडी से थोड़ा सा आगे बढ़ चुका है यानि कि वहाँ पर विकसित की स्रेडी में कुछ समय बाद पहुंचने की संबावना है जैसे कि मेक्सिको है आपका विराजील है आपका भारत है आपका चाइना है यानि कि चीन है आपका तुर्की हो गया इस तरह कि साउथ अ की स्रेडी में पहुंच सकते हैं यदि इसी तरह से विकस की स्रेडी में नहीं आये हैं तो फिर फिर उपसे एक वार बता दूँर्थ बिस्व बेंक के अमसार वे देश कौन से होते हैं जो कि पच्छमी देशों की तुलना में लोगतांतिरिक सरकार, मुक्त वियापार, अर्थविस्ता, ओद्यों की करड़ और मानमा दिकार की प्रापती नहीं होई हैं तो वे अमसार वे देश जिन देशों में अमेरिका की कि युटे हैं जो की विकास सील से थोड़े से विक्सित हो चुके हैं लेकिन अभी विक्सित देशों की स्रिड़ी मैं या बर्ग में नहीं पहुंचे हैं ऐसे देश नए और दोगी करड़ देश कहलाते हैं चलिए भारती अर्थविस्ता के बारे में बात करते एं इंडिय में जो इस्तिती है वो किन काड़ों से हम उसमें पिछड़े हुए है और कौन से ऐसे काड़ थे जिनकी वज़े से ये हमारी दुर्दता हुई है ठीक है आईए देखते है तो जो भारती अर्थववस्ता है यानि कि बरतमान की जो भारती अर्थववस्ता है उसकी इस्तिती क की चिडिया कही जाने वाले देश को इतनी बुरी तरह से इन लूटा का सोटा कि एक सम्रद और खुसाल देश से एक कैसे गरीब और अल्प विक्सित देश बन कर रह जाता है हमारा एक ये जो भारत देश है तो उसको बारे में हम यहाँ पर जानेंगे तो सबसे पहले हम समझ जानेंगे वो कौन से कार्ड थे जिस कार्ड से हमारा जो देश था वो अल्प विक्सित हो जाता है या गरीब हो जाता है तो हम ये जानेंगे कि जो अंग्रेज थे उन पर हम अपना बिल फार देते हैं कि जो अंग्रेज आये उन्होंने हमें लूटा, खसोटा, मारा, दु साल वन्होंने हमारा सोस्र किया उसके तैट जो भी हमारा सोस्र करने के बाद जो हमें छोड़ गए थे वो अपनी जिस इस्तिती में फटे deeply जिन्दगी जीना के लिए वो जो छोड़ गए थे तो ये जानेंगे क्या सच में हम उस इस्तिती में थे, क्या हमारी इस्तिती ऐसी थी, क्या हम सच में सोने की चिडिया थे, इसके बारे में हम हलका सा जाने लेंगे, तो जानेंगे क्या अंग्रेज आने से पहले इस्तिती ऐसी थी, जैसी आज है, या हम हमेशा से ही ऐसे थे, फटे हाल, गरीब और अलफ विक्सित तो आईए उसको समझते हैं, तो सबसे पहले हम जानेगे वो कौन से कायड थे, जिस काइड से हम अंदरे जोंपर ये बिलफाड देते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं मौरिकाल की आर्थिक व्यवस्ता के बारे में, तो मौरिकाल के समय में, जो हमारा लिखा था कि भारत की इतनी अच्छी इस्थिति है या भारत इतना खुसाल और इतना बिक्सित है कि वहाँ पर अकाल नहीं पड़ते कभी भी इस समय के उद्योग दंदे के वारे में आपके मेगा इस्थिति इंज ने दिखा था कि यहाँ पर सूती कातने तथा बुनिने का प्रमुक यहाँ पर उद्योग था और देश बित्योषों में यह क्या किया जाता था निर्यात किया जाता था समझ रहा है ना इस काल के उद्योग दंदे थे वो पूरी तरह से बिक्सित थे इस समय आपका जहाज रानी उद्योग जिसको हम जो सिप होता है ना जहाज रान उद्योग चमड़ा उद्योग सराब उद्योग यहां के कुछ प्रमुक उद्योग थे जो कि हमारे देश से यानि की भारत देश से या भारत बर्स से अन्य देशों में क्या किया जाता था निरयात किया जाता था ठीक है इस समय सोना तथे चांदी की कोई भी कमी नहीं थी औ और अच्छे कासे सोने के सिक्के और चांदी के सिक्के चलाए जाते थे ये हमारे मेगस तरीज ने लिखा था कि हमारा जो भारत देश था प्राचीन काल में अल्प विक्सित नहीं था वो गरीब नहीं था वो किसी भी तरह से किसी से भी भीक मांगने की कंडिशन में नहीं थ हम लोगों को भीक दिया करते थे जबकि आज की इस्तिती ऐसी थी मतलब अब तो थोड़ी स्तिती सुदर गई जब हमारा देश आजाद हुआ था जब अंग्रेज हमें छोड़ कर गई थे तो हमारे लिए खाने तक के लिए नहीं था हमारे पूरे पूरे सहर की आदे से अधिक जनसंक्या सिर्फ भुख मरी से मर जाती थी हमारे पूरे पूरे राज्य की आदे से एक एक तिहाई जनसंक्या भुख मरी के काड़ मर जाती थी इस तरह की चीज हमारे देश में थी, ठीक है, तो चलिए, नेक देखते हैं, बात करते हैं मर्योतर काल के बारे में, इस दो दो पॉइंट जाने की जाना नहीं, डिटेल में को कि ये मैं प्राशियो मद्धिकाली में मैं आप लोगों को पढ़ाने बाला हूँ, ये इसलिए, ठीक है, तो मर्योतर काल में भी हलकी सी जानकारी ले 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 थे, एक प्यक्ति थे, जिनका नाम था पेरिपलस, पेरिपलस के अमसार, मर्योतर काल में भी भारत सम्रद्ध था, यानि कि खुसहाल था, उसके पास अच्छा पैसा था, उसके पास अच्छा विदेशी ब्याप माना जाता था या कहें स्वड काल माना जाता है एक ब्यक्ति और भी थे जो कि मौरितर काल में ही लिखते हैं जिनका नाम था प्लिनी यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लिनी नाम के एक ब्यक्ति थे प्लिनी ने कहा था कि भारत में पीतल का उत्पादन तो होता भी नहीं था ये इस्तिती थी हमारे यहां इतना सोना था और आर्सपास के देशों से इतना सोना आता था कि उसकी कोई सीमा नहीं थी पलीनी ने भारत को रतनों का एकमात्र जननी कहा यानि कि रतनों को पैदा करने वाला देश कौन सा था वो सिर्प और सिर्प भारत देश था कब मौरितर काल के बारे में इन्होंने बात की थी इस समय भारत में लोहा, सोना, चांदी, हीरा, मसाले और भी बहुत सारी चीजन थी इनका अच्छा खासा क्या किया जाता था उत्पादन किया जाता था साथ ही इनका भारत से अन्नी देशों में क्या किया जाता था ब्यापार किया जाता यानि कि balance of trade जो था यानि कि व्यापार संत्रलन जो था वो भारत के पस्च में था यानि कि भारत जो था बिदेशों में माल ज्यादा बेजता था और वहां से ज्यादा पैसा कमाता था और यहां से क्या करता था बिदेशों से बारत ज्यादा कोई चीज बेची तो क्या करेग ज्यादा पैसा आएगा और भारत में लोग अपनी चीज़ें कम वेजते थे यानि कि हमें ज्यादा लोगों की जरूरत नहीं पड़ती थी हमारे देश से लोगों को क्या पड़ती थी जरूरत पड़ती थी हमारे देश से माल ज्यादा वेजा जाता था इसी को हम जब हम balance of trade पढ़ेंगे तो वहां पर हम जीस के बारे में जानेंगे तो भारत का जो ब्यापार संतुलन था वा क्या था भारत के पक्ष में था इसी काल में रोम से भारत से अच्छा खासा क्या किया जाता था ब्यापार किया जाता था यानि कि यहां जो छेतर था भारत से ब्यापार किय कहते थे उसको हम यवन पिरी कहा करते थे किसको काली मिर्च को यवन कौन थे आपके रोम के जो बाची थे उनको यवन कहते थे यवन पिरी किसको कहा जाता था काली मिर्च तो काली मिर्च जी इसकी इस्तिती ऐसी थी कि काली मिर्च सिर्फ भारस से ही निर्यात की जाती थी भ रत्न हीरे मोती ये सारी चीजे काई से आया करती थी आपकी काली मिर्च से ही आती तो आप अंदा लगा सकते हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ लकडी के टुकड़ों से यानि कि ये जो काली मिर्च होती हैं लकडी यानि कि पेड़ पौदों से ही प्राप्त एक उसका ही एक होता है उससे हम सोना चांदी बनाते थे। समझ मैं रहा ना tuh रोम के लोग मसालों को आयात करते थे। और इसके बदले में भारत के लोगों को सोने की मुत्रा, हीरे मुति दिया करते थे। रोम बासियों को काली मिर्च इतनी जादा पसंद थी कि इस कार काली मिर्च को यवन प्री कहा जाता था यवन प्रिय कहा जाता था प्रिय मतलब प्यारी समझ रहा ना यवन के लोगों को जो प्यारी लगती थी उसको हम यवन प्री कहते थे और यवन प्री का मतलब काली मिर् इतना सोना और इतना चांदी और इतना रत्न और मोती हो गया था कि इसके आने वाले समयकाल में कुसाड़ों ने सबसे अधिक सुद्ध सोने के सिक्के चलवाई थे क्योंकि हमारे पास सोने की कोई कमी नहीं थी मतलब सोना मतलब गोल्ड की सोना मतलब स्लिप वाला सोना नहीं हमारे पास gold की कोई भी कमी नहीं थे, समझ जना न? तो ये हमारा moral karl की इस्तिदी हो जाती है हमारे भारत देश की अर्थ विबस्ता के बारे में हलकासा एक दो point, इसके बास गुप्त काल के बारे में अगर हर्ट कीसी 2-4 point जाने तो गुप्त काल के बारे में भी हमारी इत्यास काल लिखते हैं कि हमारा जो गुप्त काल था वो भी ब्यापार संतुलन में क्या रहता है काफी कुछ अच्छा बना रहता है लेकिन गुप्त काल में कुछ परिस्यानिया हो जाती है उसके बाद भी हमारा बैलेंस ओप ट्रेड से खत्म हो जाता है लेकिन दच्चड पूर्वी छेत्र दच्चड पूर्वी कौन सा होता है यह दच्चड पूर्वी जो छेत्र था वहाँ दच्चड पूर्वी इस या जो था वहाँ पर ब्यापार तथा चीन के साथ अच्छा कासा हम लोग ब्यापार कर लेते थे इस काल क ही रे मोती किसी भी तरह की कोई कमी नहीं थे इसके बाद आ जाते हैं हलका सा सल्तनत काल की बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि जब प्राचीन और मद्यकालीन को बारे में जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तम मैं आहां पर आपको इसको डेटेल में समझाऊंगा ठीक है इसके सलतनत कान की अगर बात की जाए तो इस समय भी हमारा लोहा लोहिक के हत्यार अनाज सूती बस्त्र जड़ी बूटियां मसाले दूसरे देसों में भेजी जाती थी और आयात की बात की जाए तो आयात के लिए हम कुछ घोड़े मगा लिया करते थे यहां कुछ आपके गुलाम गुलामों का आयात करते थे और मेवा मगाया करते थे जैसे कि इन छेत्रों से हमारा मेवा आया करते जैसे यहां कॉटन गोर्स हो गया यहां से कुछ मेवा बगएरा जैसे कि सूखे मेवे हो गया च्वारे हो गया इस तरह कि सूखे मेवे बगएरा हो गए ठीक है दूसरों तो इस तरह से ये वाद हमारी सावित हो जाती है कि हमारा देश य था जब अंग्रे जाते हैं तो उस समय तक क्या था खुशहाल था किसी से भी क्या था कमी नहीं थी अन्य देशों की तुला में जैसे कि आम ये यूरो पोगिया या फिर कोई अन्य देश या अन्य महानीइब था तो उसकी तुल्णा में किसी भी तरह से पिछड़ा नहीं था यानि कि इस तरह से ये वात थाबित हो जाती है कि भारत की आर्थिक स्तिति की बात की जाए तो वो किसी से भी कम नहीं था सीधी से बात ये थी कि चाहे पूर्व हो यानि कि चाहे पूर्व हो चाहे पश्चिम हो चाहे उत्तर हो चाहे दच्चड हो जहां पर इस्तिती जैसी थी यानि कि जो भी सबसे अच्छा खाता पीता था उससे हम अच्छा ही खाते पीते थे और उसकी यह हम ऐसे भी कह सकते हैं जो भी अर्थ विवस्ता थी जैसे कि यूरूप की थी या फिर अमेर्का की थी तो भांके जो देश थे उनके समक्च चीही थी जानी कि जैसा बो करते थे वैसा ही हम लोग करते थे हम किसी से भी पिछिडे नहीं थे ठीक है तो जैसा अंगरेज खाते पीते थे उससे कही अध बाल पर बैठते थे और चुपरी रोटी खाया करते थे किसी से भी कोई कमी नहीं थे चलिए नेक्ट लेखते हैं समझते हैं तो अब समझते हैं कि भारत देश की ये जो दुर्दसा थी इस दुर्दसा का जिम्मेदार कौन था यानि कि हमारा बैलंस ऑप ट्रेड बैलंस ऑप पेमेंट या फिर जितने भी तरह के बैलंस थे वो सारे हमारे पच्छ में थे हम बहुत मस्त रहते थे जीवन के स आनन्द लिए जा रहे थे तो भाईया हमारे जो आनन्द हमारे रातों की नीज हमारे दिन का चैन उड़ाने वाला था तो था कौन तो ये जो दिन का चैन और रातों की नीज उड़ाने वाले और हमें फटेहाल बनाने वाले जो लोग थे वो अंग्रेज थे यानि की बिट अर्थिक्टियां थी तो जिसमें से कुछ हम आर्थिक नीदियों के यहां बाद कर लेंगे हलका vos daher Same कभड़। montage चालेंगे यह क्विंक बताने वाले Taylor अब आपको वा सब 2 अब बतार तरहीं वRat तो आईए देखते हैं तो मैंने क्या बताया कि भारत जो गरीब, बदहाल और ये भूखे नंगों वालू जी इस्तिती थी वो अंगरेजों की आर्थिक और पिर्सासनिक नीतियों की देन थी जिन में से सिर्फ और सिर्फ यहां पर आर्थिक नीतियों के बारे में बात हैं तो आजये देखते हैं ओपनि बेशिक आर्थिक नीतियों के बारे में हम सबसे पहले हाँ पर बात करते हैं तो आप लोग को मैं पढ़ा चुका हूँ बैसे तो कि किस तरह से भारत अंग्रेजी में आते हैं, एक कटोरा लेकर आते हैं कि मम्मी मम्मी तो नहीं थे यहांपर अक्वर और ये मतल मुगलकाल का सासन था था यानि कि हाँ पर मुगलकाल का समय था तो मुगलकाल के समय वो उस समय पापा थे इन लोगों के लिए कि पापा जी हमें यहाँ पर बिजनिस करना है में ब्यापार करना है क्या आप हमें अनुमती रहेंगे अनुमती लेने के बाद हाँ जोड़कर बिंती की पिडाम किया तंड एकदम लोट के सलाम करते थे उसके बाद धीमेदी में जब भारत देश में ये लोग अंग्रेज आ जा जाते हैं आने के वाहनाया पर ब्यापार करते हैं ब्यापार करने के बाद ये नोकर बन कर आते हैं और हम लोगों को बिकारी बना कर ये मालिक बन बैठते हैं यान इसी बोलते हैं वो ऐसे करके चिपका लेते हैं और बहुत मुश्किल थे हम भारतियों इन्हें निकालकर भार फैक पाया था जिसके बारे में आधनिक भारत के इतियात में आप लोगों को विस्तार से बता चुका हूं तो आईए आर्थिक नीतियों में सबसे पहले हम भूरा थे भारत के जो आम जन थे उनका जीवन एकदम खुसाल था क्योंकि उनको फसल उगानी होती थी उसका जो भी उसमें से एक हिस्सा ताजा को दे दिया जाता था यानि कि एक हिस्सा सरकार को देने के बाद जो भी जाय जुगा करता था वो दे देते थे और देने के बाद ब किसानों का जीवन खुशाल था क्योंकि उनको फसल उगानी होती थी और उनमें से एक हिस्सा किसानों को सरकार को करके रूप में नहीं टेक्स की रूप में देना होता था बाकी का जो बचा हुआ माल था अपने पास रख लेते थे और जीवन की पूर आनंद लिये जाते थे उसी माल से जितने भी वो ले सकते थे लेकिन होता क्या है कि भारत देश में एक कलंक लग जाता है या कहें एक काली छटा चा जाती है या हमें से कह सकते हैं भारत देश पर ग्रड़ की सुरुबात हो जाती है उन 1764 में एक युद्ध होता है जिसका नाम था बकसर का युद और बकसर के युद्ध के बाद भारत में अंग्रेज जो होते हैं एक बहुत बड़ी सक्ती के रूप में उबर कर सामने आते हैं और इसी युद्ध के बाद जो अंग्रेज होते हैं हर भारती के हाथ पर या हर भारती के हाथ पर क्या लिख देते हैं हर भारती के हाथ पर गु लिख देते हैं कि मेरा बाप गुलाम है और मेरा देश गुलाम है और उस महदी को कब छुटाया जाता है क्योंकि हमें लगता है कि ये जो हमें लोग ये कहते हैं महदी मैं इसलिए बता रहा हूं कि ये जो अंग्रे जाते हैं वो भारत में अंगुस्तो जाते हैं और मारते भ थी और उसको ही इन्होंने तहस रहस कर दिया और आप लोगों को पता ही है कि किस तरह से एक कोड नामक बीमारी दे देते हैं जिसको हम आज भी पाकिस्तान नामक देश के नाम से जानते हैं वो हमारे देश का ही एक रोग था हमारा जो एक अंग था वो सड जाता है खराब हो है और उसको हमें काट कर अलग करना पड़ता है लेकिन देश है जमीन है प्रत्वी से जुड़ा हुआ है तो हम उसको काट नहीं सकते तो हमारा वो आज भी कोड की तरह कारी कर रहा है और आप लोग देखते हैं ये अंग्रेजों की नेतियों के कारी ही था जो की उन्हें ये ह में दिया गया था ठीक है समझ में आ गया तो किस तरह से भारत जिसको गुलाम बनाते हैं तो भूराज इस विवस्ता के बारें बात करना है तो जब भारत में बकसर का युद्ध हुआ था सत्रेसो चोंशट में तो बकसर की युद्ध के बाद एक संदी की गई थी हम लोग मतलब दीवानी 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 वाला दीवानी नहीं यहां पर दीवानी का मतलब जो होता है टेक्स कलेक्ट करने का यानि की करव असूलने का याक है टेक्स जो सरकार लेती है इसी तरह से करव असूलने का जो अधिकार था वो किसको मिल जाता है वो अंग्रेजों को मि और इन छेत्रों से टेक्स बसूलने का या कर बसूलने का अधिकार मिले जाता है तो बंगार बंगार और इसा कहां पर है यह आपका दिख रहा होगा यहां पर बिहार बंगार और इसा यहां से कर बसूलने का अधिकार अंगरेजियों को मिल जाता है तो आपको यह वाद पता होगी कि भारत जो देश था वो हमेशा से ही किरसी प्रदान देश रहा है किरसी ही किरसी से प्राप्त होने वाली आये ही भारत की आमदनी का प्रमुक सुरोत रहता था यह हम इसको कह सकते हैं कि भारत में किरसी ही आमदनी का प्रमुक साधन था तो अंग्रेजों ने किसानों स सबसे पहले सोसड करना सुरू कर दिया या उनका ही सबसे पहले खून चूसना अंग्रेजों ने सुरू कर दिया था तो अंग्रेजों ने किसानों से अधिक से अधिक कर बसूलने के लिए क्योंकि भाईया अंग्रेजों को जब कर बसूलने का अधिकार मिल गया था तो अंग मा के पास यानि की बेटिस में यानि के बेटिस की महरानी के पास सारा माले हां से ले जाएंगे तो हमारी उनसे कोई खास रिष्टेदारी थी नहीं और हमें किसी भी तरह की हमारी वो बलाई चाहते नहीं तो जब हमारी कोई बलाई चाहने वाला नहीं है और उससे हम जैसे मा चाहे उतना खूण चूसने का कोशिस करेगा यह ही हुआ आपकी अंग्रेजओं के दारह और हम भारतियों का खून चूसने लगे और उसकी कोई सीमा नहीं थी क्योंकि उनको कोई जवाब नहीं देना था क्योंकि भाहिया वो मालिक बने बैटे थे और उनकी औकात नहीं थी कि वो मालिक बन सकें उनकी कोई छमता नहीं थी कि वो मालिक बन सकें फिर भी हम मारे वो मालिक बने तो भाईया जब जेब कत्रे मालिक बनते हैं तो वो क्या करते हैं सबसे पहले आपकी जेब काटते हैं जेब काटने के बा इस्थाई बंदोबस्त के अभायरा में हलकी सी जानकारी ले लेते हैं तो इस्थाई बंदोबस्त क्या होता है कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि अंग्रेजों को बंगाल यहाँ पर मैं आपको दिखा दूए एक सेकंड अंग्रेजों को यहाँ पर बंगाल बिह को 22 मई 1793 में लॉड कार्निवाल इसने बंगाल बिहार और उडिसा में लागू किया था इस विवस्ता के तहित होता क्या था कि जमीदारों को जमीन का मालिक मान लिया था और जमीदारों को करकी क्या करनी होती थी बसूली करनी होती थी और इस करको क्या करते थे अंग्रेजो को जमीदार दे देते थे यानि कि यहाँ पर किसानों को मालिक न मानकर क्या कर दिया था किसी भी छेत्र की जमीदार जो थे उसको उस जमीन का मालिक बना देते हैं और अंग्रेजों ने कह दिया कैसा कर मेरा मुन्ना यानि कि क्योंकि जमीदार अंग्रेजों के हमेशा से पाल गरेज़ों की चापलूसी की और इन्होंने भारतियों को खूण, भारतियों का खूण की उसने में अंग्रेजों की पूरी भी, पूरी की पूरी मदद की, समझ रहा न ये बात, तो ये जमीदारों का ही देन था पूरा सपोर्ट किया, इन जैसे कुछ बीमारी थी, इसके रहते हैं गर। आप में से आपके साथ कूछ ऐसा गलत करते हैं. उसके बाद हम यह कैcza ref भाई साब आज इसको माप कर देते हैं, सब इन जैसे नहीं होते हैं, अगर कुछ लोग होते हैं ऐसे बुरे, तो यह जो सब्ध हम इस्तमाल कर देता है, यह ठोड़ा खतरनाक होता है, अगर संख्या जादा हो बुरे लोगों की, तो वो हमेशा बुरा ही कहलाएगा, क्योंकि आप जैसे मान लिजीए, मोधी सरकार मनी, तो बौरे लोगों के, तो वो चेतर कैलाएगा, बुरा कहा जाएगा, समझे लादााना, सरकार किसकी बन गएग बुरे लोगों की, बैसे होती है, तो यहाँ पर क्याता है, यह जमीदार जो थे, बीमारी का काम कर रहे थे, पूर सपोर्ट कर रहे थे ठीक है तो इस वेवस्ता किता है जमीदारों को जमीन का मालिक माल लिया जाता है और जमीदारों कर वसूल कर किसको देना होता था अंग्रेजियों को देना होता था इसके तहत बुमी जो कर था यानि कि जो भी टेक्स कलेक्ट करते थे उसका एक दस वटे ग्यार्मा भाग ये क्या करते थे कम्पिनी को देना होता था 10 वटे ग्यार्मा भाग ये कम्पिनी को देते थे बाकी का बचा भाग क्या करते थे जमीदार अपने पास रखते थे इसके तहट यानि कि इस्थाई बंदोवस के तहट सूर्यास्त का कानू लागू किया गया था जिसके तहट अगर सूर्य डूबने से पहले तक अगर आपने राजस्व नहीं पहुँचाया तो आपकी जो जमीन थी वो नीलाम कर दी जाएगी और किसी अन्य जमीदार को वो दे दी जाएगी जो की अच्छा खासा टेक्स कलेक्ट करके दी जैस्दे कहोता क्या था मान लिजिए किसी भी छेतर है मान लिजिए वो X या Y या Z जो भी आप उसको नाम देना चाहेए या Falana Demka या Tamka जो भी आप उसका नाम देना चाहे उस छेतर का एक जमीदार है उसने क्या कर दिया उसको वही अंग्रेजों से कहा वही सब ऐसा है तो हमारे खासाद में लग रहे हैं तो हमें पूरे वह घुड़े हैं जो की एक खुंच चूसने वाले ब्यक्ति में होते हैं तो आप हमारे बहुत काम के ब्यक्ति हैं तो आपको मैं मालिक बनाए दे रहा तो आपको वहां का टेक्स करना है ठीक है भी सा हम कर लेंगे लेकिन इन्हों ने वहां पर क्या किया जमीदार ने भई इस साल क्या हुआ फसल जो हो थी नस्ट हो गई किसी गाड़ से तो खेती अच्छी नहीं हुई अब भईया टेक्स लें तो लें कहां से अब जमीदार ले आपने टेक्स नहीं दिया आपकी जमीन जो थी वो नीलाम कर दी जाएगी और जब जमीन नीलाम कर दी जाएगी तो आपका क्या होगा आपका जो जमीन है आपके हां से चली जाएगी वो किसी अन्य जमीदार के हाथों में पहुँच जाएगी इसको ही हम सूर्यास्त का कान कहते हैं इस विवस्ता को यानि कि इस्थाई बंदोवस्ता को जमीदारी विवस्ता इस्तमरारी विवस्ता मालगुजारी विवस्ता या बीसवेदारी विवस्ता भी कहते हैं यहां पर आपको दिख जाएगा इस विवस्ता को किस विवस्ता को जमीदारी विवस्ता इस्तमर करनाटक में लागू किया गया है, यहाँ पर दिखा दूँँ, मैं आपका चूम कर देता हूँ, एक सेकंड, और आपको देखी जाएगा बंगाल, बिहार और उडिशा, और यहाँ पर उत्तर प्रिदेस का, इहाँ पर एक जगे देखी गई आपको देखीएगा, उत्तर प्र भारत का क्या था फूर नाइंटीन परसेंट था यानि कि यहां पर दिख रहा होगा आपको यह जो छेत्र है यह जो डार्क कलर दिख रहा है इस तरह से यह जो छेत्र था यह पूरा का पूरा क्या था बेटिस वारत कहला था यानि कि पूरे भारत पर बेटिस का कबजा नहीं नेक्स जेखते हैं रईयत बाड़ी विवस्ता रईयत मतलब होता है किसान रईयत मतलब किसान रईयत किसानों के लिए विवस्ता की गई थी इस विवस्ता को 1792 में 12 महल में रीड ने लागू की थी 12 महल कहा था यहां पर है मदरास मदरास में एक जगे पढ़ती थी 12 महल तो 12 महल में रीड ने कैप्टन रीड नामक एक बेखती थे इन्हों ने 1792 में लागू की थी यह करनाटक मदरास और बंबई के अनेक छित्रों में लागू किया था भईया करनाटक मदरास और यह बंबई कहा है यह मैं आपको दिखा दूँ यह आपका मदरास यह आपका बंबई जिसको हम बंबे के नाम से जानते हैं ठीक है और यह करनाटक ठीक तो इन छेत्रों में इस वेवस्ता को लागू किया गया था इसके तहत यानि रयत बाड़ी वेवस्ता के तहत किसानों को जमीन का मालिक माल लिया जाता है यह कुल बेटेस भारत के 51% भाग पर लागू किय लागया था इसमें भी अगर किसान कर रिया राजस्त या फिर माल उजारी या लगा नहीं चुका पाता था तो उसकी जमीन को भी नीलाम कर दिया जाता था इसमें क्या रहता था इसमें क्या रहता था इसमें किसानों को जमीन का मालिक माना जाता था अगर कोई किसान था व फिर राजस्पता वो अंग्रेजियों को नहीं चुका पाता था तो वो उसी जमीन को अंग्रेज क्या करते थे नीलाम कर देते थे इस रैयत बाड़ी विवस्ता को कुल बेटेस वारत के 33% भाग पर लागू कर दिया जाता है समझे न कितने बाग पर 33% भाग पर लागू कर तो इसका मतलब यह हुआ कि राइयत बाड़ी जो विवस्ता थी वह है क्या थी सब 30 किस्ते इस्टस्ताइब लिश्फिद से ज्यादा चेत्र पे आप का क्या तो पूरे महाल, महाल होता है, एक छोटा सा समधाय या ग्राम छेत्र जो होता है, उसको महाल कहते हैं, तो महाल को पूरा मालिक मान लिया जाता था, इसके तहरे तो हुआ क्या करता था, मान लीजिए, कोई छोटा सा ग्रामी डला का है, वो उसको महाल कहेंगे, ठीक है, उसमें ज करना आपको मालिक मान लिया जाता है आप अपने जितने लोग हैं सबसे जमीदार हो चांग किसानों जो भी हो आप अपना टेक्स कलेक्ट करेंगे और सब लोगों से घट्टा करके आप टेक्स जो है वो हम अंग्रेज को जमा करेंगे यानिकि बिटिस सरकार को आप चुकाई तो इसके तायद किसी गाउं के गाउं की मुखिया या फिर प्रमुक को मालिक मान लिया जाता है या मुखिया या प्रमुक पूरे गाउं के लोगों से क्या करता था राजस बसूल करता था और बो ले जाकर किसको दे देता था वो अंग्रेजों को दे देता था या कंपनी को देता था यह है ठीक है समझ में आ गया ना तो इसमें लगान जो थी उसकी मात्रा निश्चित नहीं थी कभी 30% होता था तो कभी 55% के 35% तक हो सकता था आपकी कुपूरी फसल का यानि कि आपने जो 100 रुपए कि अगर कमाई की है तो आपको या तो 30 रुपए देने होंगे मिन का लिए तो किरसी का बार किकल के बारी में मिबात कर लेते हैं तो होता क्या या है खुछ करने और अपनी ममी से यानि की विटेल की महराणी उन से पैसे मखवाते तह भासे जैसे न्ग्रेlor यह यह आपका बिटेल तो कहिने पर को आपको उसे बिटयाट लेकिने देज़ें के बीना रूपए के ब्रयाप हो जाएगा तो आप क्या करते थे अपने यहां से पर करने के लिए इस दिर्स में क्या करते थे बुलियन का इयात करते थे बुलियन Mack minut स्वाब जो किम्ती होती है जैसे सोना चांदी इसके क्या करते थे आयात करवाते थे तो मम्मी से यानि कि बिटैन की महरानी से ज्यादा दिन तक पैसा नमंगमाना पड़े इसके लिए अंग्रेज उने किरसी का वाड़ जी करवाया यानि कि यह कैसे हुआ उसको भी देखते ह कि हुआ क्या जब अंग्रेज करों को बढ़ाते थे तो क्या होता थे किसानों को परिशानी होती थी किसान क्या करते थे करों को नहीं दे पाते थे तो खाद्यान फसलों से उतना लगान नहीं मिल पा रहा था जिससे जिससे वो किसान लगान चुका सके तो इसलिए क्या करत किसानों के बीच में जा कर ये बात पहलाते देखे कि यूजना बद्र तरीकए त्यायी कि किस तथा है इस जाल में किसानों को फसाए जाए और उससे क्या आए मुखमरी की trekate चरा देर कि जो इन्हों को इसे मैं किसान है जिसे में किसान हूं है तो अभी चास अगोगाता हूं मैं कमेर्सियल जो फसल होती है जो वाडजी कि वाट के दूट सैं इनको वेहाने लगू तो मेरे पास क्या आएगा ज्यादा पैसा आएगा लेकिन यहां पर क्या हुआ यहां पर उल्टी पड़ गई यहां पर मैंने क्या बताया कि बैसे बात की जाए तो किरसी का बारजी करना कोई गलत बात नहीं है क्योंकि इससे तो अच्छा कासा पैसा आएगा उससे किरसी और किसान दोनों को भ इसको मिल रहा था अंग्रेज्जों को मिल यू back-ds सान को नहीं मिल पाया किस Serport अंग्रेज्जों को मिला जैसे चाय की models प्रेज्टी इसरो कर भाई तो इससे जो भी प्यता है तो थोढ़ा बहुत पचा लेता था इससे इस्तिती और बुरी हो गई क्योंकिते व्यूक्त परोग्रायी अगर तो BHayyam चाए क्या रही है Yep कर चाए नहीं क्या रहता था दो जिस्ताने पूर अलगा नहीं रहता था इस से स्तिती क्यारी भारत की और देनी हो गई क्यों हो गई क्योंकि पहले अनाजुगाते थे तो addressed हो जाता था समझे है नब तो करशी का बाड़ी जिगर किया इस से भारत के लोग और गरीब होते चलेगे भुकमरी की स्तिती बन गई बड़े अकाल पढ़ने लगे क्योंकि पहले अना जुगाति चो इससे यह रहता था कि अगर हम टेक्स नहीं भी दे पाएंगे तो कम से कम थोड़ा बहुत बचा लेंगे खाने पीने के लिए तो उससे क्या रहेगा हमारा पेट तो कम से कम भरी जाएगा समझने ना तो इससे क्या रहा पेट नहीं वर सका और हम कपास खानी सकते क्योंकि अंग्रेज तारा ले गए फसल खराब हो गई तो कपास अगर अधिया से माली जिये हमने के खेती की ग्याउं चाब ले अगर किसी की भी तो क्या हुआ अगर फसल खराब हो है तो कई दिखाओ तो हमने क्या कर लिया दिखाया बूसमें ते कितना निकलेगा हम निकला थोड़ा भाझ थो हमने बचा ली अपने खाने के लिए अब मान लीजी हमने कपास खादी फसल खराब हो गई कपास का जितने उत्पादन ओना था उतना हुआ नहीं अब हम यह कह कि कपास खराब हो गई तो अब थोड़ी बहुत निकली है अब हम किसानों को ड़ूर 키 आइं सरकार को यह हम अपने पास रखते हैं उससे क्ळक्uffण फर्क फड़ता ही नहीं है कि बहुत खराब हो गई टेक्स तो हम दे नहीं पाएंगे उपर से हमारे लिए खाने के लिए नहीं कुछ बचा को खराब कपास है तो लेगा भी कौन समझ नहीं कि सारी चीज़ें तो इस तरह से क्या था इस तरह से बुकमरी की स्थितियाई बड़े बड़े अकाल पड़े और इस तरह से वाड़ी कर से कंपनी को लगान तो आसानी से मिलने लगा और इंग्लेंट के कार खानों के लिए कच्चे माल का भारत एक अच्छा साधन बन जाता है लेकिन भारत की अगर बात की जाए अंग्रेजों का तो फाइदा हो गया लगान आसानी से मिलने लगा इंग्लेंड को कच्छे मालक की विवस्ता हो गई लेकिन भारत की अगर बात करें तो भारत की जो अर्थ विवस्ता थी बिर्थ विस्व की अर्थ विवस्ता थे क्या थी जुड़तो जाती है लेकिन भारत को कोई खास लाब नहीं हो पाता इससे होता क्या है कि इससे गाउं क कें, जो लोग हैं, उससे हम क्या करते थे, कर्ज ले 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 थे, care, जब ले ले थे तो, कर्ज तो ले लिया, इस साल का तो हमने, टेक्स दे दिया, अब हम जब अगली वाली फसल आईगी, तो अगली वाली फसल से, ऊब हला कर्ज नहीं निकाल निकाल पाया कर्ज नहीं निकाल पाया हमने कीवल टेक्सी चुका पाया अब हमारे खाने के लिए क्या करेंगे हम खाने के लिए हम फिर कर्ज लेंगे ठीक है इस तरह की चीज़ी होती है तो हम कर्ज के जाल में फस्ते चले गए और हमारी फर्चेसिंग पावर यानि के कि जाए तो अंग्रेजों ने भारत में कभी भी औद्ध्यों की विकास नहीं किया या हो भी रहा था तो उसको भी क्या किया होने नहीं दिया मैं फिर से बोल दूं अंग्रेजों ने भारत में औद्ध्यों की विकास बड़े-बड़े उद्ध्यों की लगाना भारत में वो वह सारे लागु करवा दिया कि क्या इंग्लेंड वासी कोई भी इंग्लेंड वासी आपका इंग्लेंड में नहीं जाएगा तो इसका मतलब है अब भाई यह कहां ले जाएंगे बिदेसों में अब भारत देस में कितना बेच लेंगे तो इस तरह से चीज़ें इन्हों ने जो भी यहां पर उद्योगते हैं उनको भी समाप्त करने की पूरी कोशित की और आखिर में यह सफल भी हो जाते हैं समझना ना इसके बाद रेलबे का विकास भी किया था थोड़ा बहुत तो उससे क्या लाब हुआ भारत देस को तो भारत में रेलबे का विकास लौड डलोहजी के काल में किया गया था यह पिरमुक रूप से यूरोपियों को लाब पहुँचाने के लिए या अंग्रेजों क कि किनारे समुद्री समुद्र किनारे यानि पत्तन वाले सेरों तर तो क्या कर दिया था रेलवे का विकास किया वहां से माल उठाओ और पत्तन वाले से किनारे सेर तक पहुचा दो जैसे कि दिल्ली से कलकत्ता लाना है कलकत्ता में जाज में ले जाकर और इंग्लेंड भेज तो इसके लिए इन्हों ने क्या किया अपने लिए रेल बे का बेकास किया क्योंकि इनका प्रुमुक देश के बीतरी भागों से लाकर बंदर गाहों तक ले जाना होता था इसके लिए 1853 में लॉड डलोजी ने बंबई से थाने तक के लिए एक रेल चलवाई थी जिसका से या इस रेलेवे से फाइदा हुआ था वो किस तरह का फाइदा हुआ था वो मैं आप लोगों को बता चुका हूं आदुनिक भारत के इथियास में ठीक है इतना काफी है चलिए नेक देखते हैं बैंकिंग पढ़ानी का बिकास क्या से किया कुछ इससे लाग हुगा क्या बारत देश में अच्छा का सा पैसा कमा रहे थे अंग्रेश तो हर को यह चाव रहा था कि भारत को अच्छा का सा लूट का सुट की जाए हमारे कुछ लोग भी है तो इसलिए यूरोपी लोगों ने क्या किया या कहा बिटेन के बड़े-बड़े लोगों ने बड़े- इन बारत कि यह चाहिए तो रेलवे में लगाई गई थी क्योंकि इन्हें अपना पैसा आया भारत में उसके बारे में हलका साथ देख लेते हैं कि भारत को कुछ लाब होगा कि नहीं तो सबसे ज़्यादा विटेस पूजी की अगर बात कि जाए तो रेलवे में लगाई ग खुद का फाइदा था तो यहां तक की जो कंपिनी थी विटेन की जो कंपिनी थी उसने विटेन की जो सरकारती उससे कर्ज तक ले लिया था तो सबसे ज़्यादा विटेस पूजी रेलवे में लगी थी इसके बाद सरकारी खर्च में उसके बाद बागवानी किर्सी में ज गर मोटा मोटी जोड़ा जाए तो लगबग लगबग 150 million pond sterling जो पैसा था वो भारत में लाया गया था बिटेन से ठीक है चलिए साथियो बात करते हैं धनकी निकासी के बारे में तो धनकी निकासी का मतलब क्या था यानि कि निकास का मतलब होता है निकल जाना यानि कि मान ली अरे यार वहां रास्ते में निकल गए समझ रहा ना तो यहां का निकासी मतलब निकल जाना गिर जाना या कोई चीन ले चुरा ले तो आपका निकासी हो गया चलिए तो देखते हैं धनकी निकासी का मतलब क्या है इसका सीधा था मतलब होता है खून का चूस लिया जाना य उसका बास्तिविक लाव उस छेत्र को या उस देश को या उस ब्यक्ति को न मिल पाना यही धन की निकासी कहलाता है यानि कि हमारा देश है ये भारत देश भारत देश में जो भी जमापूजी है जो भी उत्पादन हुआ जो भी प्यापार हुआ जो भी लाब हुआ उसका जो भी पैसा आया वो हम भारतियों को न दे कर किसको दे दिया जाए अंग्रेज अपने देश में ले जाएं या सारा का सारा लाव या सारी की सारी पूंजी अपने पास अंग्रेज रख लें यही धन की निकासी कहलाता है यानि कि इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि हम पूरे महीने अपना पिछवारा रगड कर काम करते हैं और उसके बाद हमें जो मंतली या महीने पर जो सेल्दी प्राप्त होती है या जो तनखाल मिलती है उसको जब हम घर की तरफ ले के जाते हैं तो रास्ते में या तो हमारी कोई चेब काट रहे या फिर वह है रास्ते में ही गिड़ जाए घर पहुँचने से पहले ही और हम जब घर पे पहुँचें तो अपनी चेब में हाथ डालें तो वहाँ पर हमें कुछ न मिले तो हमारा यहाँ पर क्या होगा हमने पूरे महीने काम किया उसकी जो क्षीज कैसे दी जाएगी हम खाएंगे पीएंगे क्या क्योंकि मेनत तो मैं करके आया हूँ कि थोड़ा एक्स्टा पैसा मुझे भी चाहिए था थोड़ा सा बीमार रहता हूँ कभी कभी कुछ बोखार बगएर आ जाता है तो इलाज के लिए भी जरूत पड़ती है तो ज कि आग की लपटे हमारे घर में भी आ जाती है हमारे घर का भी सामान चल जाता है उसमें कीमती चीज़ें थी बो भी चल जाती है तो हमें क्या थी हमारा पूरा महीने का तो बस सेल्दी चली गई उपर से हमारे उपर एक और बिपत्ती आ गई तो अब हम कहां से लाएंगे पैसा हम मान दीजिए कहीं से लेब के भी आ जाते हैं तो हमने पड़ों से किराय मान दीजिए एक दूसरे घरवालों से क्या ले लिया करजा ले लिया करजा ले लिया हमने ये कहा कि वैसा अगले महीने सेल्दी मिलेगी हम उसमें से आपको कोछ जो करज है वो आपका चुकता कर देंगे लेकिन जब हमें अगले महीने फिर से सेल्डी मिली हमारी फिर से जेब कट गई अब हमारा बोतो करजा होई गया अब हमारे इस महीने की सेल्डी भी नहीं आई तो हम आगे का चीवन कैसे वेतीत करेंगे यही हमारे भारत देश के साथ हो रहा था, जो भी कमाई हो रहे थी, जो भी धन था, सोना था, चांदी था, जो कुछ भी था, वो सारा का सारा उठा कर बिदेश में यानि बेटेन में पहुचा दिया जाता था, समझे आ गया गया ना, तो आपको ये बात पता होनी चाहिए, कि अंग्रे की संदिय उती उसके बाद दीवानी के आधिकार मिल जाता है तो प्लासी के युद्ध के यानि कि जब व्यापार करने आए तो प्लासी के युद्ध तक लगो पचास साल तक कि अगर बात की जाए तो अंग्रे जोंने अपने विदेशी विदेश से यानि कि अपने देश से यानि कि वेटेंज से अंग्रेजों ने दो करोड़ पॉंट का क्या किया था पॉंट का सोना चांदी सिर्फ इस ब्यापार करने के लिए ही मंगवाया था कहां से वहां से कहां से वेटेंज से मंगवाया था समझ रहा ना मैं फिर से बोल दूँ कि अंग्रेज भारत में जब ब्यापार करने आए तो प्लासी के युद्ध तक लगवा पचास साल तक की बात की जाए तो अंगरेजों ने दो करूर पॉंट का सोना चांदी सिर्फ इसलिए अपने घर से मगवाय था ताकि वो ब्यापार भारत के साथ कर सके या भारत में रहकर ब्यापार कर सके लेकिन ज बंधी कर देते हैं साथ ही यहीं से ही पैसा लेते हैं यहीं से ही लूट खसोट करते हैं और यहीं के पैसे से ब्यापार करते हैं और यहीं के लोगों को उनी के द्वारा बनाएंगे चीज़ें उनी को ही बेच दी जाती हैं और उससे जो लाब पर आप दुआ वो उठा के वो जेव काटने के बाद उसी चीज़ से आप हमें बनाकर एक नया माल तयार करके देते हैं और उससे जो भी फाइदा होता है वो आप अपनी जेव में डाल लेते हैं तो समझ में आ रहा है न तो यह ही आपका धन की निकासी कहलाता है समझ मैंगा लेकिन पिलासी के युद्ध के जाने कि अंग्रेज की मां का समझते हैं, कौन लोग यह जो हमारे भारत मां की कपडे तो छोड़ो, खाल को भी उतार कर बेच कर उससे ब्यापार कर लेते हैं, और इतनी पुरी और इतनी तहीनी इस्थित हमारे भारत देश की कर दी जाती है, समझ में आ गया तो यही हमारी धन की निकासी कहलाता है धन की निकासी की बात अगर की जाए तो धन की निकासी का सबसे पहले सिधान्त देने वाले जुबेक्ती थे उसके बारे में बात करने वाले जो बैकती थे उनका नाम था दादा भाई नौरो जी ये एकदम जाते थे और एकदम हमला कर देते थे उन्हीं लोगों पर जिनके बीच में ये रहते थे पहले तो ये खास आदमी थे अंग्रेजों के इन्हों ने काफी अपना जीवन ये नो होने 2 माई 1857 को इंगलेंड टेप टू इंडिया नामक एक पत्र लिखा और उसमें धनकी निकासी के बारे में बताया था इसके बाद एक और व्यक्ति आते हैं जिनका नाम था रमेश चंद्रदत्र रमेश चंद्रदत्र और एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था बिलियम ड इसे हमारा माल खाकर हमारे उपर ही हम से व्यापार करके हमारे उपर ही ठूक कर चले जाते हैं ये हमारे डातवाई नौरूजी ने बताया थे कि किस तरह से हमारे भारत का सोसड किया जा रहा है किस तरह से बारत देश का सारा माल बतूर कर ये उठा कर अपने बेटेन में डाल देते हैं ये हमारे दादा भाई नौरुजी ने बताया और इसका सयूग करने वाले इनके बिचारों को सयूग करने वाले दो ब्यक्ति और थे रमेश चंद्रदत और विलियम डिक भी ठीक है इन्होंने समर्तन किया इसके बाद दादा भाई नौरुजी ने सबसे पहले प्रतिव्यक्ति आय के बारे में गड़ना की थी इन्होंने 1867 में बताया था कि 1767 में ये बताया कि भारत देश की जो प्रतिव्यक्ति आये है वह 20 रुपए आका था कितनी इसमें सच्चाई थी ये बात की बात है लेकिन इनों ने जानकारी देते कि 20 रुपए थी कब 1867 की बात हो रही है ठीक है चलिए अकाल नीती के बारे में बात करते हैं अकाल नीती तो अकाल नीती क्या थी अंग्रेजों ने हमारी कितनी मदद की अकाल के माद्यम से तो आईए देखते हैं भारत देश के किस तरह मदद की मैंने थोड़ी देर पहले आप लोगों पताया कि भारत में धनकी निकासी के माद्यम से किस तरह से भारत देश की जो पूझी थी भ अंग्रेजों ने हमारी मदद की और उसको हम कहते हैं अकाल के नाम से जानते हैं अकाल का मतलब होता है बे मौत मर जाना यानि कि हमारी मौत नहीं आई है उसके बाद भी हम मर जाएं तो इसको हम कह देते हैं अकाल अकाल यहां पर हम समझने के लिए हलकी सी जानकारी लेंगे क अकाल का मतलब होता है कि अंग्रेजों ने हम भारतियों का खून इस तरह से चूसा कि हमारे लिए खाने के लिए नहीं कुछ पीने के लिए नहीं कुछ पहनने के लिए नहीं कुछ यानि कि हमारी इस्तिती इतनी दैनी थी कि हम बिना मोत के मर जाते थे तो भी मरते कैसे थे यानि कि खाने पीने को नहीं था तो भूख से मर जाते थे महीनों महीनों सालों सालों तक कुछ नहीं खाने को मिल रहा है एक मर रहा है पूरा का पूरा परिवार मर जाता था इस तरह से इस से थी उन्हें कोई सुख सुबिदाए नहीं थी उनके लिए को कोई भी सुविदा नहीं थी अगर बीमार हैं तो उनकी कहानी खत्म ही होनी थी तो मैंने क्या बताया जब भारत अंग्रेजों का जब अंग्रेजों ने भारत का खून चूसना शुरू किया आखिर में इस्टिती ऐसी आ जाती है कि भारत को चुसे हुए आम की तरह ये अंग अकाल पढ़ते हैं ये तो एक देमो था बड़े बड़े अकाल पढ़ते हैं इन अकाल के काड़ जिसमें कई सारे लोग मारे जाते हैं और कई सारे लोग बेमौत मारे जाते हैं इसमें अगर हलका था उधार ले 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 तो हमारा एक बंगाल नामक एक राज था बंगाल की एक तिहाई जन्संक्या अकाल के माद्यम से ही समाप्त हो जाती है इतना भेंकर भेंकर अकाल पड़ते थे और ये अकाल किसी के दोरा नहीं दिया गया था बलकि अंग्रेजियों के माद्यम से और अंग्रेजियों की जो नीतियां थी आर्थिक राजनेतिक और जो उनकी नीति में आदिनिक भारत के इतियास में बता चुका हूँ ठीक है चलिए नेत देखते हैं आर्थिक नीतियों का भारती अर्थिववस्ता पर क्या पिर वहाँ पड़ा था यानि कि मैंने बताया था किस तरह से राजस्तु बसूलने के लिए उन्होंने किस तरह से भूराजस्तु मे बूरा जैस्तु के लिए कांसे नीतिया मनाई इस्ताइबन दूबत से इस तंबरारी और यह वह सारी ऐसी नीतिया ने उनको बनाया था और उन नीतियों का यानि कि उन आर्थिक नीतियों का भारती अर्थिववस्ता पर क्या प्रिभाब पड़ा तो पेटिस की सोसरकाली नीतियों ने भारत की अर्थ विवस्ता को बहुत दैनी इस्तिती में पहुचा दिया था यानि कि हम कहां पर थे और वो कहां पर पहुचा दी जाती है यानि कि हम आसमान में थे और वो हमें जमीन पर लाकर पठक देते हैं रोता विलकता भूका प्यासा और हम ऐसे ही तडपत तडपे तडपते तडपते मर जाते हैं और यही इस्तिती हमारी अर्थ व्यवस्ता की यानि की भारत माता की कर रखी थी वो तडप रही थी रो रही थी चिला रही थी उनकी नीतियों के काड़ किस की आर्थिक नीतियों के काड़ ठीक है तो भारती ब्यापार पर कंपनी का एकादिकार था समझे ने नितियों का क्या प्रवापड़ा भारती ब्यापार पर कम्पनी का एकादिकार हो जाता है कम्पनी ने भारत के संसादनों का मन मर्जी दोहन किया जब की भारती ब्यापारियों की इस्तिती बहुती करावती क्योंकि उन्हें तरह तरह के कर देने होत थे उनके लिए खुलम खुला छूट दी गई थी जो आपकी मर्जी है वो बेच है जिसम कीमत पर बेचना है आप बेच सकते हैं लेकिन बात आती थी जब भारती लोगों की भारती ब्यापारियों की तो उनके लिए तरह तरह के कानून के द्वारा तरह के सुल्क के द्वारा हैं तो आपको क्या करना होता था अंग्रेज उस पर इतना टेक्स लगा देते उस पर इतना सुल्क लगा देते थे या कस्टम ड्यूटी इतना ही लगा देते थे कि जो पैन था उसकी कीमत अगर दो रुपए थी तो वो दस रुपए हो जाती थे तो भाई वी दो रुपए ब हम 8 रुपे हम एक्ष्टा देकर उसको 2 रुपे का अगर हम बेचेंगे तो हम अपनी जेप से ही पैसा देंगे तो इसका मतलब यह है कि हम ब्यापार जैसी चीज कर ही नहीं सकते जबकि अंग्रेजों का 2 रुपे का पैन है तो वो आपके अंग्रेज क्या करते थे भी बिन लाएं तो भी वो डवल कमाई कर लेते तो इस तरह से क्या था अंग्रेजों का यहाँ पर पूरी तरह से खुलम खुलना सारी छूटे आनि की सारी स्विदाएं सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों को मिल रही थी ठीक है मैंने क्या बताया जबकि भारती व्यापारियों के इस्ति बहुत कराब थी क्यों उन्हें तरह तरह के कर देने होते थे और तरह तरह की कश्टम ड्यूटी से गुजरना होता था अंग्रेज जो थे अंग्रेज भारत से ही कच्चा माल खरीद कर अंग्रेज जो थे भारत से कच्चा माल खरीद कर उसी कच्चे माल का एक गम विसुद रूप से तैयार माल को फिर से भारती अर्थववस्ता में भारत में मन माने रेट पर भारतियों को बेज दी थे और इसके बाद इस से जो लाब मिलता था या जो भी लाब कमाते थे वो अपनी मम्मी के हाँ यानि की अपनी महरानी यानि की बिटेन के पास बेज दिया करते थे मैं फिर से बोल दूँ यानि की भारत का माल भारत से ही खरीदते थे और उससे माल लीजी कपास करीदी और कपास से खरीदने के बाद उससे कपड़ा तयार कर लिया और कपड़ा तयार हम भारती लोग अगर इस घड़ी का निर्माड भारत में कर सकते हैं तो हम इस घड़ी को किसी दूसरे देश से क्यों करीग दें हम अपने भारत में ही उसका निर्माड क्यों न करें इससे हमारा क्या रहता है हम इस घड़ी के लिए दूसरे देश पर आसिरत हो जाएंगे अगर घड़ी का विदेशी अगर इसको कीमत 10 रुपे की माल है उसको अगर 20 रुपे बेचना चाहे तो भी हमें ये बेखरीदनी पड़ेगी क्योंकि हमारे देश में इस घड़ी को यानि कि इस घड़ी को नहीं होने देगा गया तो इस तरह से हमारे देश के लिए बहुती खराब और गलत बाती इससे क्या था भारती अर्थिववस्ता का सोसड किया गया मनमाने डंग से इसके बाद क्या हुआ इससे भारती मजदूर भारती किसान भारती ब्यापारियों की इस्तिती बहुत खर कोई उद्ध्यों का विकास ही नहीं हो पाया और छोटी छोटी चीज जैसे कि मैंने बताया कि अभी कपास जो है उससे सूती बस्तर बनाई जा रहे तो भारत में सूती बस्तर जो है बनाई जा सकते हैं जब भारत में सूती बस्तर बनाई जा सकते हैं तो उनका विकास ही नही जब खाने पीने के लिए पहले अपनी फसा लोग आते थे लेकिन उन्हें बाड़जी करड के तहत उन्हें उसमें फसा दिया जाता है और बिचारे अपने लिए कभी कुछ नहीं कमा पाते बल्कि उससे केबल वो टेक्स ही आनक है राजस्विया सिर्फ कर को ही दे पाते थे और जब खाने की बारी आती थे तो उनके पास खाने के लिए फूटा डेला भी नहीं बचता था इससे किसान भी विचारे बहुत परिसान होते थे इसको ब्यापारियों की अगर बात की जाए तो ब्यापारी जो होते थे भारत के उन विचारों को मैंने बताया कि किस तरह स मान लीजिए कोई भी चीज है तो उसके लिए मनमाने ये टेक्स लगाते थे मनमाने जो जब मान लिजिए भारत में कोई चीज है भारत में बेचना है चलो मान लिजे भारतीयों को तो हम बेच देंगे तो ज़्यादा में दिक्कत नहीं आईगे जब हम भार बेचने के लिए बात आएं थ söकर बहरती लोग पिचार है कि इसने इतनी नहीं थी की चिनले वहां पर चैता है तो वहां पर क्या था हम भारतियों की जो वियायों थे उनकी भी इस्थिती बहुत खराब याक है दैनिय हो गई थी ठीक है चलिए तो बात करते हैं अंग्रेजों के 200 बर्स का जो सोसड किया अंग्रेजों उसका निसकर्स क्या निकलता है भारती अस्वेस्था के लिए आई देखने हैं तो जब भारत देश का आजाद होने के बाद जो अंग्रेजों ने भारत का सोसड किया था जो भी सोसड किया था उस सोसड के माध्यम से अंग्रेजों ने जो नीतियां बनाई थी उस सोसड कारी जो नीतियां थी अंग्रेजों की उसका अर्थ विवस्ता के हर छेतर में उसने अपना जहर फैला दिया था जैसे कि अगर बात की जाये आधारि संद्द चідनाक के बारे में या विवसाईक शंद चे बारे में उसका परभाव उसका जहर आपको देखने को मिल जाए गा यानि कि भारती अ पहस कर दिया यानि कि निल बटे सन्नाटा थी जब भारत देश आजा दुआ था यानि कि भारत बिकारीयों से बत्तर जिंदगी थी जब भारत देश आजा दुआ इतनी बुरी तरह से छोड़ कर चले गए थे क्योंकि अब यह कहेंगे कि नेता जी जो हमारे जो बड़े बड नहीं था पहनने को नहीं था उड़ने को नहीं था उस विचारे का दवाई का साधन नहीं था कोई डॉक्टर नहीं था यह सारी चीज जो थी दवाई की विवस्ता पैसेवारी लोगों के पास थी यह जो स्विविदाय थी वो सारे पैसेवारी लोगों के पास तो थी यहा प्रतिव्यक्ति आयका कभी भी आकलन नहीं किया इससे क्या रहा था अंग्रेजियों की जो सोसरकारी नीतिया थी उनकी पूल करते थे तो तो पर्ते च्रूप से थे या फिर उसके उस पर क्या थे नि बहुत करके माद्य हम से इसको बहु क्री क्रसी को वी क्या कर दिया था तरुबितर कर दिया या उसको भी समाप्त कर दिया था इन्होंने किरसी की तरह उद्योगों का भी विकास भारत में नहीं होने दिया या पहले से जो उद्योग में उजिते उनको समाप्त कर दिया और आधनिक उद्योगों का विकास नहीं होने दिया जैसे कि इंग्लेंड में क्या होने लगा था उद्धियोगी क्रड होने लगा था वहाँ पर बड़ी बड़ी इंडिस्टी लगाई जाने लगी थी वो भारत में बिकास नहीं हो पाया तो इसका मतलब यह था जब उद्धियोगी नहीं किरसी का भी समाप्त कर दिया सारे एर्थविवस्ता के जो छेतरत्य उनको समाप्त कर दिया तो भाया अब भारत देश बेकारी से अलावा बेकारीयों के अलावा कुछ नहीं बचाता है इतनी बुरी इस्तिती छोड़ के गई थे अंग्रेज समझ रहा ना इसको तो इस तरह से भारत देश का ये इतनी बुरी तरह से जहर फैल चुका था भारती अर्थविवस्ता पर किसका अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों का इससे अंग्रेजों को तो जो लाब मिला अंग्रेजों को क्या हुआ अंग्रेजों को दो लाब मिले यानि कि अंग्रेजों ने भारत देश को सिर्फ दो ही आधर पर विक्सित किया था एक तो कच्छे माल के साधन के रूप में यानि कि यहां से कच्छा माल उठा कर ले जाए जाए वहां पर और उस कच्छे माल से जो माल तयार हो विसुद्ध रूप से उसको यहां पर बेचन नहीं किया समझना न अंग्रेज्जों को केवल को केवल दो लाग करने थे तो कच्छा माल और दूसरा यहां पर अपना दुकान का जो माल तयार होना था उसको वेजना था ठीकर चलिए इसके बाद अगर कोई आधनिक उद्ध्यों की अगर भारत में कोई आधनिक उद्ध स्थापना होने भी लगी थी तो उस विद्ध्यों की विकास की रफ्तार बहुत ही धीमी थी जैसे कि आपका 1907 में चिएयन की दिख deposit स्थापना की ourルク इंकी गती क्या थी बहुत ही धीमी थी जितनी स्पीट से इनको विकास करना था उतना यह नहीं कर पा रहे थी और इनहें वह माहुल भारत देश में प्राप्त नहीं हो पाया था इननका सकल घरी लूथ पाद में il can बिलकुल ही न के वरावर था या बिलकुल नहीं दहा या फिर बहुत ही कम था अगर बिदेशी बियापार की अगर बात की जाए दो मैंने आपको बताया भी था कि प्राचीन काल के समय में भारत का भारत एक बहुत महधपड बियापार एक देस था यानि कि एक ल्होगों को गर्व मैसूस होता था भारत के ताथ ब्यापार करने से समझे लेकिन इस समय अंग्रेजों की जो आर्थिक नीतिया थी उन्होंने क्या किया उन्होंने उस ब्यापार का जो गर्व था उस गर्व को फाड़ के क्या कर दिया गर्व वती बना दिया इतनी इस्तिती कर दी थी उ इतनी बुरि स्थिति भारत देश की कर्दी मैंने क्या बताया है राचीं काल कि समय भारत एक महित्पूड व्यापारिक केंद्र माने जाता है जो की यूरोप हो gynा अमेरिका हो गया चीन जैसे देशओं से आयात और निर्यात करता था उससे भारत का ब्यापार संतुलन क्या था हमेशा ही भारत के पस्च में रहता था जो कि आपनिवे से सरकार के द्वारा बनाए गए नीतियों जैसे मनमर जी का आयात निर्यात पर सुल्क लगाना या फिर मनमर जी का उन पर रोक लगा देना कि तुम उस दे आयत निर्यात पर रोक इस तरह की चीज़ें से क्या था भारत का जुप्यापार था वो बिलकुल ही समाप्त हो जाता है जिससे भारत केवल चीनी का पास और नील का केवल क्या रह गया था निर्यात तक बन जाता है यानि कि दूसरे देशों में इनको भेजने का ही काम इनको स देशों से क्या किया जाता था आयात किया जाता था जैसे कि रेशमी बस्तर हो गए सूती कपड़े हो गए इनको भी क्या किया जाता था आयात किया जाता था दूसरे देशों से कोई तुक ही नहीं बनता है अब भहिया कपास है कपास हमारे देश में पैदा होती है और कपास स से हम सूथी बस्तर मना सकते हैं रेसम था हमारे देश में ही पैदा होती थी तो रेसम से बस्तर मनाए जा सकते थे लेकिन इनको भी छोटी मोटी टुछपुन या टाइप की चीजों को भी हम विदेशों से क्या करते थे आयात करते थे इससे क्या था भारत पर एक्स्टा टैन में ही किया जाता था बाकी के जो देश थे उन पर इतने पावंदी लगा रखी थी इतने रोक लगा रखी थी इतने सुल्क लगा रखे थे कि उन देशों से ब्यापार होना बहुत ही मुश्किल था इसके अलावा हलका फुलका ब्यापार जैसे चीन के साथ कभी हो गया थोड़ा बहुत स्रीलंका के साथ कर लेने देते थे कि चलो वो भी कुछ किनी चीनी चीजों का बस यही तक्सीमित था हमारा भारत देश ठीकर चाले इसके बाद हुआ क्या कि अठारे सो उनहतर में स्वेज नहर ने भी अपना काम करना क्या कर देती है स्वेज नहर अपना काम करना सुरू कर देती है क्योंकि इसका इससे पहले जो अंग्रेज थे यहां से आते थे ऐसे विटेरन से निगले इस तरह से के अफरीका होते हुए के पाप गुड़ होते हु में धन कमाते थे उसको अपना समराज विस्तार करने में अंग्रेज उस धन का या उस पैसे का इस्तमाल करते थे यानि कि बार से कमाई की और अगल वगल में हमला करने के लिए अगल वगल में मां जो भी काम करने थे उसका इस्तुमाल भारत के पैसे के करते दे इसके अलावा जब पहला विस्यूद हुआ यानि कि पर्थम विस्यूद हुआ और दूसरा विस्यूद हुआ तो उसमें जो भी खर्चा आया वो भी हम से ही निकाला यानि कि हम भारतियों से ही पर्थम और देती है विस्यूद के लिए निकाला अगर जनांकी की बारे में अगर बात की जाये तो इन्होंने कभी भी जनगरना करने की नहीं सूची और एक बार गलती से हम्मत भी पड़ी तो 1881 में इन्होंने पहली जनगरना सुरू की इसके बाद कुछ चुटपत सामने आए जैसे की साच्छरता दर्की अगर बा उसमें कुछ छोटे मोटी जो जानकारी हमें प्याप तुई उससे यह पता चला कि 1881 में साच्छरता जो दर्थी भारत देश की भारतियों की वो 15% थी वहीं मैलाओं की अगर बारे में बात की जाये तो उन्हें की साच्छरता दर यानि की पड़े लिखे लोगों की संक्य अगर बात की जाए सब की तुफंद्र अगरवार की जाये तो सिर्फ ऑसिर्फ साथ पर जर्थ से बी कम थी रोगों बचने के लिए कोई साधन नहीं ता अगर कोई बीमार पढ़ता था तो उसकी म्रत्यों 100% पकी थी इनि की कुछांसी भी हो गई तो उसके लिए कोई डॉ पूटिया, खालो, कोई डॉक्तर बगेरा नहीं था, तो उनकी कहानी हन्डेड परसंट खत्म होनीए होनी थी, इसके बाद सकल मिरत्य दर की अगर बात की जाए, तो भो भी बहुत उची थी, सकल मिरत्य दर बच्चे क्या होते थे समाप्त हो जाते जैसे कि मैं अभी मैं जैसे कई पर साधी करता हूं और साधी करने के बाद मैं कोई बच्चा मेरा प्यादा होता है तो वो क्या हो जाए मैंने एक अजार बच्चे प्यादा किये उसमें से दो सो अठारे क्या हो गए मर जाते हैं तो य जीवन प्रतियासा की अगर बात की जाए तो पूरी जन्संक्या में केवल 44 साल ही तक जीवित रहता था 44 साल तक ही कोई भी ब्यक्ती जीवित रह सकता था 44 साल से जाद है नहीं रहता था वो भी कैसे average निकाला रहे जाता है कोई 60 साल का है कोई 50 साल का है कोई 50 का है कोई 61 का है तो उन सबी का average निकाल लेते थे तो उसको ही जीवन प्रत्यासा बोला जाता था तो कितनी थी, 44 साल ही थी, गरीवी की बात अगर की जाए, तो गरीवी की बात पूँचो ही मत, बेरोजगारी की बात की जाए, तो बेरोजगारी की बात पूँचो ही मत, किसी और सुक्स्विवदा की बारे में अगर बात की जाए, तो उसके बारे में पूँचो ही मत, क्यों आप एक अंग्रेज नहीं है इस समय अंग्रेजों का जब साथनकाल था अगर आप अंग्रेज नहीं है या फिर आप उच्छ बर्ग के नहीं है या फिर आप पैसे बाले नहीं है तो आप भारत में कीड़े के अलाबा कुछ नहीं थे समझ रहा ना आप बात को मैंने क्या बत करते हैं व्यापारिक संद्रेटना के बारे में गर बात की जाए उसके बात की जाएं तो इस समय कोई भी ऐसा उद्ध्यों गया पिर कोई विशाय नहीं था जिसमें किसी का किसी व्यक्ति का जीवन यापन हो सके क्योंकि यहां पर चितने भी कारसी जनसंग क्या थी उनमें से 70 से 75 परसेंट जनसंग क्या जो थी वो सिर्फ और सिर्फ किस पर जुड़ी हुई थी क्रसी पर ही अपना चीबने आपन क्या करती थी अपना गुजारा करती थी कोई भी उध्योग नहीं था कोई भी यहाँ पर किसी भी तरह का देने वाला साधन नहीं था जबकि बिनिर्मार की बात की जाए तो केवल 10% लोगी बिनिर्मार छेत्र में लगे हुए थे यानि कि उद्योग बगेरा में लगे हुए थे आधारिस सनचना के बारे में अगर बात की जाए तो आपनिवे सिकाल में जैसे कि ट्रेन हो गई यानि कि रेल पत्तन हो गई यानि कि जैसे नाव या जहाज हो गए जल परवन हो गए डाक हो गए तार हो गए इस तरह की जो चीजे थी इनका विकास नके बराबर हुआ था लेकिन अगर इनका विकास किया भी गया था तो उसका उद्देश भारती जंता को लाब पहुचाना नहीं था वलकि ऑपनिवेसिक नीतियों को लागू करने में आसानी हो इसलिए ही इन इन चीजों का क्या किया गया था बिकास किया था तो जैसे कि मान लीजिए इन्होंने अपनी सड़क मनाई तो इसका मतलब यह नहीं कि भारती लोग उस सड़क का आनंद लेंगे भारती लोग उस सड़क पर चलेंगे बलकि उस सड़क का सिर्फ और सिर्फ इसलिए विकास करवाया इस सड़क इसलिए बनवाई ताकि उस पर उस पर क्या हो ताकि बिटे सेना कहीं पर जाना चाहे तो आसानी से जा सकें या बिटे जो माल है तैयार हो गया है उस पर उस रूड पर माल क मेन सहर तक पहुचाया जा सके वो आम जनता के लिए नहीं खुली थी कहीं पर अगर रेल की पट्री बिचपा रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि उससे बेटे सर आम लोगों को फाइदा हो बलकि इससे यह क्या था माल को एक पत्तन से या एक जगे से दूसरी जगे आसानी से पहुचाया जा सके यहां पर कहीं कोई बिद्रों हो गया तो वहां पर बेटी सेना को उस त्रेन में बैठाल कर तुरंत वहां पर भेजा जा सके ठीक है इससे कुछ फाइदा भी हुआ भाहिया बारत देश को तो भाहिया इतने बड़े बड़े फाइदे हुए सबसे सakis要 है जिनके यहां पर हमें जरूरत नहीं है चले बात करते हैं बर्तमान की अर्थ्योष्था के बारे में यानि कि 2020 की इसको एक अलफ विक्सित अर्थ विस्ता तरह कहते हैं क्यों कहते हैं उसको भरती अर्थ हुष्म से इसलिए जो क्योंकि बिकास स्थील देशों की तुलना में भारती अर्थी विवस्ता भी क्या है थोड़ी सी पिछड़ी हुई है क्योंकि किर्सी का योगदान भारती अर्थी विवस्ता में अधिक है प्रतिव्यक्ति आयका इस्तर जो है भारती अर्थी विवस्ता का अभी कम है क्योंकि जनसंक्या की बिरद्धी दर है यानि की थोड़ी अधिक है बेरोजगारी दर थोड़ी अधिक है गरीवी थोड़ी अधिक है इनी कारणों से भारती अर्थिवस्ता भी क्या है अल्फ बिक्सित है अब भाया बिकासील अर्थिवस्ता क्यों कहते हैं क्यों क्यों कहते हैं क्यो सुधार किया जा रहा है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भारती अर्थ वर्षता बिकास की रहा पर क्या है बहुत तेजी से दोड रही है और ये दोड़ते दोड़ते किसकी और पहुंच रही है बिकास बिकसे देशों की तरह पहुंच रही है और एक समय ऐसा आएगा कि दोड उसी देश है जिसको हम कहते हैं पाकिस्तान वो दोरते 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 इतनी आगे निकल गई कि भिकसित देशों को भी पार कर गई और एक ऐसे पड़ाब में आ गई कि आज उसको भीक मांगनी पड़ रही है और उसका एक नया नाम आ गया है उसको कहते हैं बिखारी अर्थविवस्ता तो हमारे पेकारी अर्थविवस्ता का अगर नाम आता है तो उसको हम पाकिस्तान कहते हैं चलिए आगे बात करते हैं किसी वहाई को बोरा लग जाए उसके रिस्तेदार वहाँ पर रहते हूं तो उसके लिए सौरी ये ठीक है चलिए अब देखते हैं कि भा जंक्या का लगबख 68% तक गाउं में निवास करती है क्योंकि उद्योगों को कच्छे माल के लिए किरसी छेत्र पर निर्वर रहना पड़ता है क्योंकि किरसी छेत्र के काड़ बहुत सारी विदेशी मुद्रा हमें आज भी प्राप्त होती है इसलिए हम भारत की अर्थ तो भाइया निसृत अर्थ व्यस्ता कियो हैं तो आये उसको भी देखते हैं भारत की अर्थ relied विय्वस्ता में निजी चेत्र और चार्विनिक चेत्र या फिर राज्य टथा यूं की सक्तियों का समान रूफ से क्या करते हैं एक भूमिका निवाते हैं इसका अड़ हम भारत की अर्थ व्यवस्ता को मिस्रित अर्थ व्यवस्ता या मिक्ष्ट एकॉनमी कहते हैं अब यह हुआ कैसे कब से हमारी जो एकॉनमी है या कि भारती अर्थ व्यवस्ता है मिस्रित अर्थ व्यवस्ता बनती है तो हुआ क्या जब भारत देश जहरीले पंजों से याने की अंग्रेजों के चंगोल से आजाद जब होता है याने कि हमें खून के खून से सनिय हुई जब हमें आजादी मिलती है तो होता क्या है हमारे भारत के जो गडमान लोग होते हैं उन्हें एक ऐसी विवस्ता बनानी थी जिसमें किसी भी तरह की कोई कमी या खामिया नहों क्योंकि हम जब 1929 के समय में जब हम लोग थे जब हम भारत की आजाती की लड़ाई ले रहे थे तब क्या हुआ कि अमेरिका में ये कहा गया था कि पूझी बादी अर्सिय बविस्ता का क्या है बोल बाला है और यानि कि पूझी बादी अर्थिविस्ता होती है उसमें बाजार की सक्तियों के अद्रस्यात होते हैं जो की अर्थिविस्ता को क्या करते हैं अपने आप ही ठीक कर लेते हैं अपने आप ही सही कर लेते हैं तो मैंने क्या बताया मैं फिर से बोल दूँ कि भारत जब आजाद होता है तो भारत के जो गड़मान लोग थे वो एक ऐसी अर्थिवस्ता बनाना चाहते थे या एक ऐसी विवस्ता लाना चाहते थे जिसमें कमियां नके बराबन हो इसी के चलते हमने थोड़ा सा जो कमी थी जैसे कि हमारी पूझीवादी अर्थिवस्ता तो पूझीवादी मंदी आती है तो देखा गया कि जो पूझी वार्धी अर्थीविस्ता झाते हैं समाजबादी की हमारे महामहीम पंडित जवाला लहरू ने क्या किया कि पंडित जवाला लहरू ने हमारे भारती लोगों से सला मसवरा किया सोच बिचार की इसलिए भारती लोगों ने एक ऐसी अर्थववस्ता बनाई जिसमें पूझी बादी अर्थववस्ता तता समाज बादी अर्थववस्ता दोनों के दोनों के क्या थे गुड़ों अच्छी अच्छी बातें भारती अर्थववस्ता में सामिल कर दी या फिर हम की जो गंदी चीज थी उसको हमने डश्ट विर में यानि की कूड़े दान की पेटी में फैक दिया इस तरह से महा महीं हमारे पंडित जवाला लेरूर जो की हमारे के प्रथम प्रदान मंत्री थे उन्होंने भारती अर्थ विवस्ता में पूजी बादी तथा समाज बादी द समझ रहा ना यहां हम ऐसी भी कह सकते हैं कि पूजी बादी अर्थ विवस्ता के गुड़ और समाज बादी अर्थ विवस्ता के गुड़ दोनों को मिला दिया और एक नया मेटेरियल तयार किया जिसको मिस्त्रिट या मिक्स्ट एकॉनमी नाम दे दिया हां ये बात अलग कि शुरूबाती अर्थ्योज्वरस्ता में, सारभजिनिक जो छेत्र था, उसकी बूमिका थोड़ी सी जाधी भारती अर्थ्योज्वरस्ता में लेकिन 1991 के बाद जब दूसरी ओर 1991 में, जब उदारी करद का दोर आया तो निजी छेत्र की बुमिका जो है भारती अर्थ वहस्ता में क्या हो जाती है बढ़ जाती है ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं आके देखते हैं अंतराष्टी मुद्रा कोश की अन्सार सकल घरेलू उत्पादन में भारती अर्थ वहस्ता बिश्टू की छटी सबसे बड़ एक संस्था थी उसने अपनी रुपोर्ट में कहा कि अगर विकास की दर भारती अर्थ वहस्ता की इसी आधार पे अगर चलती रहे तो बिनमयदर के आधार पर दो जार पर 50 तक अव्जिभारति अर्थिववस्ता जो है बेशी की दूसरी सबसे बड़ी अर्थुववस्ता बन जाए एक जब किरे सकती के आधार पर यह अधारे की टॉनिस में इतनी तो इस तरह से आप देखते चलिए डिए निए लित इन के बारती अर्थि व्यवस्ता के छेत्रक के बारे में बात करते हैंए सेक्टरस ओफ इंडियन एक्वान्मी ठिक है आई यह देखते है कि सब्सेटाए भारती अर्थिवस्ता की से छेत सेक्टर या प्राइमरी सेक्टर ठीक है इसके तहत बे छेत राते हैं जो सीधे प्रकृती से जुड़े हुए होते हैं यानि कि अगर इतम साधर बासा में समझें तो इसको हमें ऐसे भी कह सकते हैं इसके तहत प्रकृती से जुड़ी ही चीजें आती हैं जिनका निर्माड हम कार खाने में या फैक्टरी में नहीं कर सकते हैं हम उसको सिर्फ और सिर्फ प्रकृती के द्वारा ही ला सकते हैं और ये एक बार समात्त हो गए तो उनको हम किसी फैक्टरी में नहीं बना सकते हैं, समझ में आ गया, इससे जुड़ी ही किरियाएं हैं, जैसे कि आपका क्रिसी हो गया, खनन हो गया, दूद हो गया, सबजी हो गया, लकडी हो गया, आँखें वंद करके आप महसूस कर सकते हैं, कि प्रक्रती से हमें क्या-क्या प्राप्त होता हैं, उन चीजों को हम primary sector या प्रात्मिक्स छेत्र में रखते हैं जैसे कि आपको पता होना चाहिए दूद जो है वो प्रकरती के द्वारा एक चीज होती है या एक जन्तु होता है जिसको हम गायब है स्वक्री उंट पगेर हम क्या सकते हैं तो उससे हमें प्राप्त होता है जो दूद होता है वो किसी फैक्टरी किसी कार खाने में नहीं बनाया जा सकता हाँ यह वात अलग है जब दिवाली होली दिवाली आती हैं तो भारत देश्त में आप देख सकते हैं कि दूद जो है वो कार खाने में या किसी जो हलवाई और उसका नकली खोया बगारा बना लेते हैं तो जो की फिर मारती भी बहुत बुरी तरह से लाथी फुलिस इसका मतलब होता है तो यहां वह गरकानी लुदा एसा नहीं होता है तो अभी मैं दिवाली का समय था तो लेने गया पनीर एक किड़ो उसको काटा उसको जब दवा मत्र हाए ना तो ऐसे लग रहा कुट्ते की सफंज्ञा रहे हैं समझेगे तो उस उस समय क्योंकि दिवाली टाइम पर इतना मारा मारी रहता है तो पनीर था 네 असली नहीं थे नकली पनीध था। उसको जब सुझा तो फिर फील भी वैसा या रहा था फिर में दुबारां लेने गया दूसरी जगे से तो वो असली पनीध़ था। तो वह क्या था ? वह उन्हुत नकली कारखाने में बनाई ता कैसे बनाय उसके बारे रहे सबजी है किसी फैक्ट्री में नहीं बन सकते हैं यह नहीं कि हम आदा किलो वो, आदा किलो वो, आदा किलो वो करके ऐसी डेढ़ किलो गोवी की सबजी बना ली, उगाली, ऐसा नहीं, वो फ्रक्रिती को द्वारा ही में प्राप्त होती है इस तरह से चीज होंगा जो कि हमें प्रक्रति से सीधे प्राप्त होती है खनन की बात कर लिए सोना आप फैक्टरी में नहीं बना सकते सोना क्या होता है खुदाई करने के बाद में प्राप्त होता है लोगा जो होता है हमें खुदाई करने के बाद खनन सेक्टर के बारे में बात कर लेते हैं यह क्या होता है मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि प्रात्मिक छेत्र क्या होता है जो प्रत्वी से यानि कि प्रत्वी नहीं जो प्रकृति के द्वारा है जो हमें चीजे मिलते हैं जो कि फैक्टरी में नहीं बनाई जा सकती है उसको हम क्या कहते हैं प्रात्मिक छेत्र क्या प्राइमरी सेक्टर कहते हैं लेकिन दितियक छेत्र क्या होता है दितियक छेत्र वो छेत्र होता है जिसमें हम प्रात्मिक छेत्र से प्राप्त बस्तूं को हम फैक्टरी के माद्यम से या कहें किसी अन्य साधन के माध्यम से हम उसको क्या करते हैं दूसरी बस तुमें या संपत्ति में क्या करते हैं उसको हम परवर्तित कर देते हैं जैसे कि मान लीजिए आपका आलू है प्रकृति गुदारा प्राप्त होता है मैं गयू है प्रकृति गुदारा प्राप्त होत प्राइमरी सेक्टर थी तो हमने उसको फैक्टरी में ले जाके क्या करवाया एक मिल में हमने उसको पिसवाया पिसवाने के बाद उससे मैदा बनवाई मैदा बनवाने के बाद हमने उसमें क्या बनवाया ब्रेड बनवाया तो वो जो ब्रेड बनवाया गेहूं से ब्रेड ब इस पराप उए या अलू निकालने की वो स cast में लेकिन आलू को हमने अंकला चिंसाइन वाल उनकल नुवले ऑंकलाँ बीच डिया उनकलंगे क्या किया कुष्ञक को सगड़ां यह यह आलू सोगर फिरी यानी की मीठा अलू named नहीं होना चाहिए müsste चिपस होना आलू बोलते हम उस वह आलू होना चाहिए मैं हमने चिपस चाहँ हमने रहीत है में चिय बनबोस्त का यह उसमें से हमने क्या निर्माड करवाया, इस्टील निर्माड करवाई, तो लहो ऐसके जो इस्टील बनी, उसको हम क्या क्या क्यते हैं, सेकंडरी सेक्टर का भाग हो गया, आलू से जो चिप्स बना सेकंडरी सेक्टर का भाग हो गया, इस तरह से ये आपका क्या क्या लाया, द पखा जाता है जिनको परवर्चित करके उनका मूल बढ़ा दिया जाता है परवर्चित करके नए संसाधन का निर्माण कर दिया जाता है जैसे कि ग्यहों से आटा आटा से रोटी और रोटी की जगे हम आटा से ग्यहों से मैदा और मैदा से हम ब्रेड बना सकते हैं लोह से ल निर्मार्चित्र निर्मार्चित्र इसमें किसी इस्थाई पर संपत्ति का क्या होता है निर्मार करते हैं जैसे की प्रकृति से हमें क्या प्राप्त होती है इंत प्राप्त होती है जैसे बालू गिट्टी यह सारी हमें प्रकृति के द्वारा माल प्राप्त होता है उससे हम क बिनिर्मित क्या होता है बिनिर्मित दूसरा जो इसका भाग है वो होता है बिनिर्मित तो इसको हम कहते हैं इसकी तरह किसी बस्तू का उत्पादन किया जाता है जैसे कि हम ने चिप्स बने तो चिप्स को खाया और सुबे निकल गए समझते हैं वो हमारे जो मसीन अंदर लग च्छेत्रक में यानि कि इस च्छेत्र में उद्योगों से जुड़ा हुआ काम होता है यानि कि जो सेकंडरी सेक्टर जो होता है इसमें उद्योगों से जुड़ा हुआ काम होता है इसलिए हम इसको और द्योगिक च्छेत्रक कहते हैं क्योंकि उद्योगों से जुड़ा है इसे तो बन के आ रहे होगी अहमान लगी कोई गाड़ी बनी तो किसी उद्योग से मर में फुरिज वगैरा बन कि आते है तो इसको कहते हैं इसको इंडब सेक्टर में do truths प्हेते हैं जैसे कि मैंने आप गाई कि भी यह हमने जय निकल वाया, प्रात्मिक छेत्र के माद्यम से, तो गेहूं जो हमें प्राप्त हुआ है, उसे निकालने वाला कौन, एक मजदूर होगा, समझे ना बात को, उसमें निकालने वाला कौन, मजदूर होगा, काम करने वाला कौन, उसमें, ठीक है, उस से गेहूं निकला, अब गेह जो निकला उस गेहुं को उस गाहों से जहाँ पर उसका उत्पादन हुआ उससे इतलब उत्पादन कर लिया है थिरे सर्व अगेरा से कटवा लिया है वो पहुंचना है हमारी फैक्टरी में तो उसको हमने किस्सेफवाबात की फोन से उसको हम क्या कहेंगे दूर संचार या संचार व्यवस्ता कह सकते हैं ठीक है भई या यह तीनों चीज होंगी तो यह क्य करते हैं यह चीजें क्या कर रहे हैं सहीो कर रहे हैं भई यह ट्रक वाला आ गया ट्रक वाला आते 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 पहुंचा और उसने अपना सामायन ट्रक में लाद के फैक्टरी के लिए चल दिया रास्ते में पड़ोस में क्या हुआ ट्रक थोड़ा वो उन्होंने तागत वाल और उन्हें जैसी चक्कर मार दी वैसे उस लड़की को आ गया चक्कर जो जैसी चक्कर आया वो लड़की गिर गई और जैसी लड़की गिरी वैसे महा पहुच गया वैसे मैंने पहुचा और वैसे क्या किया उस ट्रक वाले की ड्राइवर को लोग लिया और एक दो मैंने उसम स्वास्ति सेवा दी गई स्वास्ति सेवा दी गई तब बोले कि भाई साथ उसने मुझसे कहा कि आप जो भी उसने बताया तो इसमें क्या-क्या चीजे इस्तमाल हुई देखो किसान ने ट्रक बाला बुलाया यातायत की विवस्ता हो गई उसमें रख जब रोड पर जा रहा चला एक हुए तो वो वह एक ड्राइबर था तो वहां पर सेवा देने के लिए और तो वो क्या क्या भालाया है आपका बो भी तिर्तियक चेत्र हम आ गया जब बहूरे आई तो एंबुलेंस भी एक यातायत की तरगा है यातायत की तरगा हिसे विखार बीतियाद लहां ऋगाई तो भुग तो Mr. आज्छाजी जैसी इसमें कुछ चीजेन आती है समझ में आ ग्या ना ना जैसरे कि आम मानली कोई घर बनवाना चाथे हैं तो संपत्ति तयार करुजा ने वा चांज मेने निरुमाड बताय न तों घर बनमना चांथे उसके लिएसे किशनी पड़ेगी एक mystery की जरूत पढ़ेगी एक आपका मजदूर अगीरा की जरूत पढ़ेगी ये सारे क्या है ये सेवाएं देने आपको आये हैं, समझ में आ गया सेवाएं देने आपको आये हैं तो मेरे भी थोड़े चैनरपहले बताये था के जो track था, track बाले को बहुत मारा है तो उससे क्या कर दे पुला ली तो पुलिस जयसे बुलाई तो पुलिस बहुत से चलाना जाने याधा इस लिए वह एक Share sotrk के रूप में जाना जाएगा ठीक है समझागे ना तो इसके काड़ ही तिर्तियक छेत्र को सेवा छेत्र कहते हैं अब भया सेवा छेत्र कैसे होता है जैसे की मैं हूँ मैं अपने घर में खेल रहा हूँ तो मैं अपने घर में अपनी भेंड के साथ खेल रहा हूँ छोटा हूँ मैं अभी बड़ा नहीं हूँ अपनी भेन के ताथ खेल रहा हूँ तो मेरे बहन ने क्या किया कोई छीज खा रहे जी मैंलीज़ी कोई टॉफी वागैबर तो मैंने उसते छीनने की कोशिश की और वो चिला दि जैसे ही वो चिल लाई है तो क्या हुआ कि कोई बात नहीं मैंने उसकी नहीं चीनी तो उसने क्या किया नहीं दोबारा मैंने क्या किया उसकी टॉफी मैंने चीन ली और जैसी उसकी मैंने टॉफी चीनी है और बैसे ही उसने मेरे क्या कर दिया एक गुंसा दिया एक गुंसा दिया न जैसी तो मेरी नाक से क्या था नाक से खून निकलने लगा तो जैसे उसने गुंसा मारा तो उसने जो गुंसा दिया ना मेरा वो क्या हुई मैंने कहा ममी से मैंने कहा कि ममी इसने मारा है तो उनने कहा कि मारा कहा दिखतो रहा नहीं है तो खून नहीं निकला है चलो तो कैसे मारा तो उन्होंने भी मुझे कोई चीज का उत्पादन तो किया नहीं मेरे कहीं कोई पुर्जा बगारा तो लगा नहीं दिया उन्होंने भी क्या किया मेरे सेवा दे थी थोड़ा से इंजेक्शन बगारा थोड़ी दवाई बगारा अब सेवा लेने के बाद हम चलेगा तो यह ज सामझ रहाँ ना इसको हम सेवा वर्ग कहे देते हैं तो इसमें कोई किसी भी बस्तू या चीज का उत्पादन नहीं होता इस में केबल यह हमें अपनी कार को सलता से लोगों की सेवा करने हो चैजिन यहां पर नर्स देख रहा है पूश्ट मैन हो रहा है टीचर हो रहा है डॉ च्छेतरक में आ जाती है संभल मैं आ गया कि इस तरह से चलिए अनिज्चे रहा कि बारे में बात करते हैं चतूर्थ च्छेत रहा है या या फ़र इसको हम फ़ोट सेवाई दी जाती है लेकिन अपर प्रतियाच रूप से नहीं कैसे दी जाती है अपर्तेच जरूप से सेवा ने में दी जाती है कि मैंने भी बताये time इटömि जाइशी बात है वो अपर्तेच जरूप से मुझूद थी और जब उसने मेरे गुंसा मारा है तो मुझे टेच किया मैसूस हुआ कि उसने मेरी नांक में बहुत तेज घुसा मारा है तो वो क्या हुआ प्रत्य चुरूप से जब कि अप्रत्य चुरूप से सेवा कैसे दी जाती है मेरी जो डॉक्टर है तो वो भी मेरे सामने था उसने भी मेरे सुई लगाई तो उसने भी प्रत्य चुरूप से सेवा दी माली जीये कोई लेखाक है जैसे माली जीये बुक है आधुनिक भारत का इत्यास विपिन चंद्र ठिक अब यहां पर आधुनिक भारत का इत्यास विपिन चंद्र हटा के क्या कर दें अनुराग मिस्रा की एक बुक है अनुराग मिस्रा इसके लेखाक है आधुनिक भारत का इ अब मैं आपको सेवा कैसे दे रहा हूँ अब परतिय चरूप से दे रहा हूँ तो इसको हम कहेंगे फूर्ट सेक्टर रहा चतुर्थक छेतरक क्यों तो कि ये अपरतर चबा दे अभी आप सबी लोग पढ़ रहे हैं मैं आपके साच्छा तमाज़िद हो नहीं लेकिन अभी म मैं आपको पढ़ा रहा हूँ न तो आप मुझे देख पा रहे हैं तो आप मुझे देख पा रहे हैं तो ये भी आपकी चतुर्थक छेतरक हो जाएगा क्यों कि आप जब मेरे सामने हैं मेरे सामने आएंगे मुझसे क्लास लेंगे न तो होगा वो तृतिय चेतरक लेकिन आ आप मेरे कोचिंग सेंटर में आके मुझसे पढ़ते हैं, तो मैं वहाँ पर आपको क्या करूँगा, साक्षात आपको पढ़ा रहा हूँगा, तो वो तिरतियक छेत्रक में आएगा, लेकिन मैं यूटूब पे वीडियो रिकॉर्ड करके आपको दे पा रहा हूँ, तो इसका मैं किसी से बात करता हूँ, मैं किसी लड़की से अभी बात करता हूँ, ठीक है, ऐसे ऐसे करके उससे बात करते करते, उसने मुझे गाली दी, उसने मुझे कही कि आज से हमारा तुमारा नाता, रिस्ता जो भी बोलते हैं, रिस्ते नाते सारे खतम, और मैंने उसकी जो रिक क्या है वो चल रहा है क्योंकि वो बात हो रही ना तो डाइक साथ चात हो रही है ठीक है बात हो रही ना उसके बाद वो मैंने रिकॉर्ड कर ली रिकॉर्ड करने के बाद उस रिकॉर्डिंग को मैंने दुबारा सुना याद ताजा करने के लिए तो मुझे वही दर्द मैसू हुआ तो इसका मतलब है कि आप बोस चतुरत चौथे सेक्टर में पहुंच चुका है क्योंकि अब मुझे सेबा नहीं दे रही है फिर भी मैं उसको देख रहा हूँ मैं उसको सुना मुझे वही फील आया रिकॉर्डिंग हो इस समझ में है कि न इस तरह से यानि कि आप सेबा हो गए शंगी इतकार हो गए आप बैग्यानिक हो गये कोई पुस्तकाले हो गया क्योंकि पुस्तकाले में क्या होता है व अपध्रते चुरूप से सेवा देता है क्योंकि महाँ पर जो अलग-alग लेखाक होते हैं अलग-alग लेख रहा हूँ ना उसके बाद मैं आपको किसी को दूंगा निए वो फाड़ के पहिंगा तो ये इस तरह से नहीं होता है समझ में आ गया चलिए एक चीज और देख लेते हैं बस्तु छेतरक तथा गयर बस्तु छेतरक ये दोनों क्या होते हैं आईए समझते हैं बस्तु छेतरक होता है पिरात्मिक तथा दितियक छेतरक को बस्तु छेतरक कहते हैं क्योंकि यहां पर हमें चीज़ें जो बनती हुई मैसूस होती हैं गयहू पैदा हुआ, गयं उसे bread बनी, तो हमें ये दिख रहा है, कि भाई साल ये बहुत तेक बस्तु नहीं का हो रहा है, उत्पादन येशन मार हो रहा है, कोई मकान बना, कोई ट्रक जा रहा है, तो ये सारी चीज़े क्या हैं, हमें दिख रहे हैं, लेकिन गैर बस्तु छेत्रक क्या होता है सेवा छेत्रक को हम गैर बस्तु छेत्रक कहते हैं क्योंकि अभी आप यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं आपको बहुत तिक बस्तु नहीं प्रात हो रहे हैं क्योंकि जो मैं ग्यान दे रहा हूँ न वो बहुत तिक बस्तू नहीं है वो कैसी है और बहुत तिक है क्योंकि आपके पास घ्यान पहुंच रहा है हो सकता है आपके पास कम जा रहा है ज्यादा जा रहा है लेकिन बहुत तिक बस्तू से क्या होता है कि मैं आपके थपड मार दूँ या आप मजे थपड मार दें इस इस तरह से कोई चीज खाने खुद हैं यह जैसे थपन अमारे थे करके तो यह हमें दिखी नहीं लेकिन हमने अभी कुई कि हमारे लगी तो है नहीं लेकिन आप खाने के लिए फल रहें तो वह बहुत तिक होगी ठीकर इस तरह से चलिए नेक्स देखते हैं चलिए साथ अंतरकत वे उद्धम आते हैं जहां पर रोजगार की अवदी नियमित होती है यानि की संग्ठित छेत्रकत के अंतरकत सरकार के द्वारा पंजी किरत उदम या धंदे या फिर पेसा आते हैं इन्हें सरकार के नियम और काइदों पर ही चलना होता है जैसे कि कौन-कौन से नियम काइदे हैं जैसे कारकाना अधिनियम सब के बारे में किलिए कर दूँगा कारकाना अधिनियम नियुनतम मजदूरी अधिनियम सेवानुदान अधिनियम दुकान तता प्रितिष्ठा अधि को बहुत सारे अधिकार मिले होते हैं जैसे कि सब एतन चुटी होती है चिकसी अधिकार होते हैं साब पानी होता है सुरक्षित परयावड होता है इसके अलावा जब ये से ना निविरत होते हैं निकि जब इन्हें नोकरी इनकी समापत हो जाती है अपने एक समय बाद समय सीम अब जब आपको चुट्टी मिलती है या किसी चुट्टी मिलती है तो आपको आपका बेतन नहीं मिलेगा ऐसा नहीं आपको संडे की चुट्टी मिली है तो आपका बेतन भी यानि की सेलरी भी मिलेगी उतने ही जितने ही आपको मिलती है समझना ना चिकिसी अधिकार कैसे होत करते है काम के टाइम पर तो आपको सरकार पूरी मदद करती है साफ पानी की विवस्ता करेगी जैसे कि आप किसी छेतर में काम करते हैं तो आप बैठे हैं माप बड़ी अप पानी की विवस्ता होगी एक दम ठंडे एसी बगएरा चल रहे हो गम साप सुत्रा महाल होगा ठीक है इस तरह कि यहां पर विवस्ता होगी उसके वजब आप छुट्टी ले लेते हैं जीवन भर की तो आपको क्या मिलती है पैंसन बगएरा मिलती है वहीं दूसरी तब क्या होता असं संग्टेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पूछना पड़ता है सर आपके त्वाइलिट की बिवस्ता है सर आप लेवर है तो आप मेरे घर में तो नहीं कर सकते हैं उधर खेत है ना उधर किनारे जाना अब हम भाईया पहुंचे तो वहाँ पर जैसे ही पहुंचे बहां पर लिखा था गदे के कूप यहां बनमूत यानि की आप गोल गपे बैशते हैं या पर अमरूत के ठेला लगाते हैं या पर सब्जी बैशते हैं भाया हम सब्जी बैशते बीशते गली में लाझे ingersth भाली में जा गया अब 我们 का देख के निकली जा। आरी ज़ोफे नाली की किनारे बैठ गया है यहां प एसकि पीछ घर पर जाते जाते निकल जाती इस तरह कीजिए तो मैंने क्या बताया संग्डे छेत्र के यह है बिलकुल उल्टा होता है इसके तहते छोटी छोटी और बिखरी इकाईयां होती है जो की सरकारी नियंतर के क्या होती है बिलकुल बाहर होती है इस छेत्र में भी वही नियम काईदे लागू होते हैं लेकिन इनका पालन नहीं किया जाता यानि कि सरकार के माध्यम से इन में भी सारे नियम काईदे लागू होते हैं लेकिन इनका पालन नहीं किया जाता इसमें कम बेतन मिलता है काम नियमत नहीं होता यहाँ पर किसी भी तरह की चुट्टी का होता है तो उससे लोगों को बुलाए जाता है और काम कम पड़ गया तो क्या है भाई साब ऐसा है आज तो थोड़ा काम कम है तो आपको दो लेवर जो है उनकी जरूरत नहीं है लेकिन हम तो भाईया लेवर वाले आदमी है तो काम करते हैं तो हम तो घर से यही छोड़ सोच क आईते चलो मेहनत करेंगे तो पैसा तो मिले गई लेकिन आज मालिक ने मना कर दिया कि आज थोड़ा काम कमें इसलिए मैं आपको छुटी दे देता हूं लेकिन छुटी तो मिल गई भाई आप पैसा नहीं मिलेगा इतना ध्यान रखना काम किया है उसी का ही पैसा मिलता है इसके ताहित लोग आते हैं आप किसी भी तरह की कोई भी विवस्ता नहीं की जाती है तो चाहिते हैं यह सोचते ना उकात नहीं है कि इनके घरवाले ने खिला सकें यह सोच बना लेते हैं कुछ हराम खुल टाइप की जो प्रिजातिया होती हैं तो वो भग परेशा नहीं हो जाती है महलाओं के लिए उनके साथ गलत विवार गलत तरह से बत्तिमीजी कहीं टोयलेट पगेरा कि गर आती है तो वह बवस्ता hadain करने अभ़ेया कहीं महला है तो वह अब ट्रीलिट करने जाती है तो बहुत सी दिक्कات आती कहां कर देंगे विचारी खुले में तो इस तरह की चीजें उनके लिए किसी भी तरह की कोई ववस्ता नहीं होती है ठीक है इसके बाद चलिए छेत्र बार योगदान देख लेते हैं अनिकि जो भी सेक्टर से उनका GDP में किस तरह का कितना योगदान है हलका से देखेंगे इसके ब लगवग पचास पर से अधिक आज भी किरसी से क्रिसी से जुड़े हुए लोग है यानिकी किरसी छेत्र जो है वह आज भी सुप्चास पर से अधिक लोगों को रोजगार प्रदान करवाता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं चलिए सात्यों राष्टियाए के बारे में बात कर लेते हैं राष्टियाए यानि कि नेशनल इनकम थोड़ा सा अब आज थोड़ी भरवरा जाती है कभी भी बोलते बोलते तो टेंसन ना लें सेट कर लूँगा पानी यानी पीके में कर लिता हूं सेट तो उम्मीद है राष्टियाए यानि कि नेशनल इंकम के बारे में बात कर लेते हैं ठीक है तो आईए देखते हैं तो राष्टियाए होती क्या है तो राष्टियाए मान लेजिए कोई देश है किसी भी देश की अर्थिववस्ता है तो उस अर्थिववस्ता में एक साल के अंदर या फिर विदेश की अर्थिवबस्ता में एक निश्चिस समय में उत्पादित अंतिम बस्तू होता था सेवाओं के मूली को हम राष्ठी आय कहते हैं अंतिम बस्तू है यानि की फाइनल गुर्स कह सकते हैं इनको या हम इसको पूरी तरह से निर्मित बस्तू है कह सकते हैं या इसको ह अंतिम नहीं माना जाएगा जब तक ये उपभोग के लिए तयार नहीं हो जाएगी यानि कि किसी को देने लाइक या बेचने लाइक नहीं हो जाए तब तक इसको अंतिम नहीं माना जाएगा मान लीजिए ये पैन है पैन को तब तक अंतिम नहीं माना जाएगा अंतिम बस त कटोरी है तो कटोरी बनकर तयार होतो गई है लेकिन तब तक इसको अंतिम नहीं माना जाएगा जब तक ये उपभोग के योगिन न हो जाए जब तक ये उपियोग करने के लिए न हो जाए यानि कि बेचने लाइक न हो जाए तब तक इसको अंतिम नहीं माना जाएगा समझ रहा ना अभी मैं आप लोगों के लिए जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वीडियो बनाते बनाते में इसमें कोई कमी रह जाती है अभी मान लिजिए 20 गंटे का वीडियो 20 गंटे का 18 गंटे का वीडियो बनता है तो मैं उसको जब तक YouTube पर न डाल दूँ तब तक इसको अंतिम बस्तू नहीं माना जाएगा, यह अंतिम कब माना जाएगा, जब मैं इसे अपलोड कर दूँगा, अपलोड करने के बाद जब आप इसे देख सकते हैं, आप इसका उप्योग कर सकते हैं, तब इसको अंतिम बस लीजिए कई बी जो भी मुझे अभी हां तो कुछ नहीं धık空या भी शीमालीजिए मालीजिए ये ये आपका ये मनी के ये है ये क्या बोते हैं ये य enforce के लिए का इगा इसक इसको अंतिम तब तक नहीं का जा आएगा जब तक ये किसके ये नोचाएगा सुम्हें करने के लिए न हो जाए तब तक इसको अंतिम नहीं माना जाका सम्झ मैं रहा ना तो इस अंतिम बस्तुर और सिवाओं के मुल्य को हम क्या मानते हैं किसी भी देश की राष्ठि आये मान लेते हैं उसके मुद्रिक मुल्य को यानि कि यह आपका जो निविया का है इसकी जो भी कीमत है 200, 300 या 500 जितनी भी है मान लिजे इसकी कितनी है मान लिजे इसकी 340 रुपए हैं तो इसका जो भले ये नबे के लेकिन इसका जो मुद्रिक मूल है इसको हम ले लेंगे और उन सबी को ऐसे 1000 लाको करोड़ो जो उत्पादित किये गए हूंगे उनके मुद्रिक मूल को हम क्या मान लेंगे राष्टी आये मान लेंगे समझा रहा ना तो फिर से मोल दू किसी भी देखी अर्थिवगस्ता में एक निश्य समय में उत्पादित अंतिम बस्तूओं तता सेवाओं के मूली को हम क्या मानते हैं राष्टि आय मान लेते हैं अंतिम बस्तूओं को मैंने बताया क्यों लेते हैं क्योंकि अगर अंतिम बस्तूओं के मूली को हम नहीं लेंगे तो हम क्या होगी उसके मूल की गड़ना दो बार हो जाएगी जैसे कि माल लीजिये ये आपका अंतिम मूल की अगर गड़ना नहीं करेंगे अंतिम बस्तू के मूल की गड़ना नहीं करेंगे तो आप कहेंगे कि हमने पैन का धकन बना लिया उसको अलग रख लो एक रुपे का पैन की जो ये माल लिजी ये उपर का डखकन हो गया इसको अगर हम माल लेते हैं पचास फैसे इसके वाद इसकी रिफिल माल ले हैं दो रुपए इसके उपर वाला भाग माल ले हैं एक रुपया तो हमने क्या किया इसको भी किया ऐसे करके एक उर्पया इसके ऐसे करके तो हमने बताया कि ये सब के अलग अलग जोड लिए ये पचास पैसे इसके एक उर्पया इसका ऐसे करके धाई रुपय दे अब पैन तयार होके आया तो हमने पैन कि अलग से मान ली यानि कि इसकी रिफेल का ये सब तो जोड लिया अब हमने बा यह आपका मान लीजे यह यह रिमॉट है तो रिमॉट के जो भी यह जो इसकी केवल आई जो यह केवल आई तो हमने क्या किया जब के रिमॉट बनाने की तयारी हुई तो इसकी जो केवल थी उसके पहले हमने केवल देखी कि 50 रुपे की केवल आई है तो हमने क्या किया 50 रु रिमोट बनकर तयार नहीं हो जाएगा तब तक ये अंतिम बस्तु नहीं माना जाएगा क्योंकि हमें बेचना क्या है रिमोट बेचना है इसका ये नहीं बेचना है हमें इसके वटन जो लगे हुए ये नहीं बेचना है समझना है तो इसलिए हम अंतिम बस्तु तथा सेवाओ के मुल्की गढ़ना करते हैं अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा? किसी भी बस्तु की दो दो बार या तीन-तीन वार उसके मुलकी गढ़ना हो जाएगी, तो जब राष्टी आए को मापते हैं तो उसमें बेदेशों से प्राप्त आए को भी जोड लेते हैं क्योंकि हम भारती लोग अगर किसी दूसरे देश में जाकर क्या करते हैं काम करते हैं काम करने के बाद हमें जो सेलरी मिली उस सेलरी को हम राश्टी आये में जोड देंगे जो भी मुझे सेल्डी मिलती है तो वो क्या होगा भारत की राष्टी आये में जूड़ी जाएगी क्योंकि मैं भारत का नागरे कूँ मेरे पिता जी कहीं और काम करते हैं माली जी सौधी अरम में काम करते हैं तो वो वहां से जो भी महिने पे 10-10,000 जितने भी हो वो जो उनकी की सेल्डी होगी वो भारत देश में जोड़ी जाएगी समझ ला ना तो मैंने क्या बताया भारत राष्ट्याय को मापते हैं तो उसमें विदेशों से प्राप्त आये को भी जोड़ दिया जाता है ठीक है तो भारत में राष्ट्याय की करना करने वाले संगठन का नाम या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि भारत में राष्ट्याए की गड़ना करने वाला जो संगठन है उसका नाम क्या है केंद्रिय सांखी की संगठन या CSO तो CSO के द्वारा राष्ट्याए की गड़ना या राष्ट्याए का अनुमान लगाया जाता है ठीक है चलिए भारत में राष्ट्याए की गड़ना का थोड़ा सा इत्यास जान लेते हैं कि इसके बारे में किस ने पहले बताया कौन-कौन से ऐसे लोग थे किस तरह से जानकरीजी जादा डीपे नहीं जाएंगे हलका सा उपर तेरहेंगे कि जादा ज़रूरी नहीं है हमारे एक ब्यक्त था 1868 में तो भारत में सबसे पहले राष्ट्याए का अनुमान लगाने वाले ब्यक्ति दादा भाई नौरो जी थे इन्होंने 1868 में राष्ट्याए का अनुमान लगाया इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था अन्वेटिस रूल इन इंडिया अन्वेटिस क् क्योंकि उन्होंने कहा कि जो अंग्रेज हैं वो सब भी लोग होते हैं और जो भारत देश में जो अंग्रेज हैं वो बेटेस नहीं है क्योंकि उनके काम उनका जो कर्म है भारत में लूट खसोड करना है तो ये किसी भी तरह से बेटेस नहीं हो सकते क्योंकि दादावाई अनपंडित जी हूँ और मैं कहीं पर भी जाकर मुर्गा खा लेता हूँ तो मुझे अनपंडित कहा जा सकता है मतलब बता रहा हूँ वैसे हो ऐसा तो नहीं होता है अनपंडित नहीं होता है लेकिन फिर भी बता रहा हूँ इन्होंने कैसे कहा अनवेटिस कहा क्यों कहा क्यों कि इन्होंने कहा कि जो बेटिस लोग होते हैं आनि कि जो बेटेन के रहने वाले जो लोग होते हैं वो अच्छे लोग होते हैं जो भारत में लूट का सुट मताएं वो कैसे हैं अनवेटिस हैं बैसे ही मैंने बगल में जाकर मुर्गे की धावत कर ली तो मैं अनपंडिजी हो पर बताई थी ठीक है इसके बाद जब भारत देश आजाद हो जाता है तो एक व्यक्ति और निकल कर सामने आते हैं जिनका नाम था पिरसांत चंद महाल नोविस या फिर हम इसको कह सकते हैं पी-सी महाल नोविस ठीक है? समया गया है? तो इसके बाद जब भारत दिस आजा दुआ तो प्रसांथ चंद महाल नोविस ने क्या किया? कि इनकी अदेशिता में एक समिती बनाई गई जिसका नाम था राष्ट्री आय समिती ठीक है? तो राष्ट्री आय समिती की स्थापना गठन 1949 में किया गया था और इस समिती ने इस समिती की सिफारिस पर ही 1951 में केंद्रिय सांखे की संगठन की इस्थापना की गई थी मैं फिर से बोल दूँ प्रसांत चंद महाल 29 नामक एक व्यक्ति थे इनकी अदेश्था में राष्टिया इस समिती बनाई गई इस समिती ने अपनी रिपोर्ट पेश की और उसके बाद 1951 में इसी रिपोर्ट के आधार पर केंद्रिय सांखे की संगठन की स्थापना की थी जो कि क्या काम है इसका काम कई सारे हैं उसमें आपका राष्टिया की गढ़ना करना भी इसका प्रमुक काम है जी डीपी के प्रकार देख लेते हैं एक एक करके चले जी डीपी के प्रकार देख लेते हैं एक नजर डालते हैं जी डीपी के प्रकार उससे प्रकार को समझने से पहले एक हलकी सी नजर डाल लेते हैं पहले तो रिविजन कर लेते हैं कि सकल गरेलू उत्पाद क्या होता ह सुद्ध घरेल उत्पाद क्या होता है राष्ट्री उत्पाद क्या होता है इसको अलका समझाँगे इसलिए कि मैं आगे करके समझाँगा तो आगे आपको थोड़ा सा अच्छा लगेगा और क्योंकि डिवीजन हो जाएगा तो ज्यादा दिमाग में फोटो कॉपी हो और सेवाओं के मौद्रिक मुल को सकल घरेलू उत्पाद केते हैं सुद्ध घरेलू उत्पाद की अगर बात की जाए तो सुद्ध घरेलू उत्पाद में से जब उत्पादन में प्रियोक्त मसूनों और पूंजी की किसावट को घटा दिया जाता है तो सुद्ध घरेलू उत्पाद हमें मिल जाता है यानि की GDP माइनस मूलहरासी क्या होता है जब मैं आपको बताऊंगा NDP तब आपको पता चल जाएगा वो भी बहुत आसान भासा में इसके बाद तीसरा देखते हैं सकल राश्य उत्पाद तो GNP Gross National Product तो किसी विदेश के उधारा एक वर्स में उत् इस से प्राप्त जो आय होती है उसको चोड़ दिया जाता है ठीक है तो अगर हम GNP निकाले हैं तो सकल राश्य उत्पाद यानि की GDP सकल राश्य उत्पाद यानि की GDP प्लस विदेशों से आय जो हमें प्राप्त हुई जब चोड़ देंगे तो हमारा यह निकलाएगा सुद राश्य उत्पाद निकल आता है इसको मैं आगे बताऊंगा किस तरह सी मूल हरास होता है और कौन-कौन से कैसी मसीने क्या प्रियुक्त होते है ठीक है तो इसमें एन एन पी नेट नेट नेशनल प्रोड़क्ट तो सकल राश्य उत्पाद माइनस मूल हरास चलिए देखते ह तो यहाँ पर इस टॉपिक में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं आगे का जो है नेक्स टॉपिक हम लेने वाले हैं और शुरू करने से पहले नेक्स टॉपिक को शुरू करने से पहले बता दूँ कि नीचे जो है मैं इसका आगे का जो वीडियो है वो नीचे comment box में मैं दे दूँगा क्योंकि मैं वीडियो जो है यहां पर मैं आपको इक तरह से demo की तरह दे रहा हूं comment box में आपको ये वीडियो का link जो link मिल जाएगा आपका पूरा जितना भी course है वो आपको नीचे comment box में मिल जाएगा economy आपका world जोगर्फी इंडियन जोगर्फी इंडियन एकॉनमी इंडियन पॉलिटी कुछ भी हो नीचे में comment box में और नीचे description में मैं आपको दे दूँगा बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की वीडियो उच पर आप आनंद लीजिए और आगे next topic के शुरू करने से पहले बता दूँ कि आप जब चैनल पर जाएंगे तो आप उसको subscribe तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन वीडियो जो मिल जाएंगे ugc net के आपके 18 वीडियो वर्ल्ड जोगर्फी के आपके वीडियो मिल जाएंगे आपका इंडियन economy के इंडियन polity के इंडियन economy की बात करें तो लगवक 302 वीडियो हैं आपका complete journal history की बात करें तो 9 वीडियो मिल जाएंगे आपका इंडियन ज्योगर्फी की बात करें तो 109 वीडियो मिल जाएंगे जिब बिग्यान की बात करें तो 118 वीडियो हैं पॉलिटी की ब बात करें तो आपको सतानी वीडियो मिल जाएंगे तो इस तरह से मैंने सारा का सारा जो है कोर्स में ने आपर डाल दिया है इस से आप आनंद लीजिए तैयारी करते रहिए तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं और शुरू करने पहले मैं आपको बता दूँ कि य भायोजी देखें तो इंग्लिस और हिंदी दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा वर्ड जोगर्फी मिल जाएगा दोस्तो 99 में भारत का बूगल आपको 99 में जी विग्यान आपका internet में यहां पर देखने को यह नोचट इन्यान आपका इसमें पूरा जैस जो कि अगर सारा जोड़ते हैं खरीते हैं जी इसका तो हमें बढ़ेगा 10,000 रुपे में जो कि मैं सिर्थ पर यहां पर 900, 900, 900 निनानुमिव दे रहा हूँ यह है आपका सारा में नहापर दे दिया है आप किसी को भी डाउनलोड कर सकते हैं फिर ही और फिर दोनों आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए नेक्स टॉपिक सुरू करते हैं और मुझे उम्मिद है इस वीडियो को देखने के बाद आपको आनन्द आया होगा तो चलि कि भी एकजाम से जुड़ होए किसी भी पत्र को लाएंगे जिसमें विष्व के भूगल से जुड़ होए क्या होंगे पिर्श नाखर होंगे और आप उसको जब सॉल करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इनको सॉल बयानी की हल कर सकते हैं तो मुझे इस बात की वी उम्मि से जादे का वीडियो नहीं डाल सकता, इसलिए उम्मीद है कि बारे से नीचे ही ये वीडियो होगा, दूसरा जो होगा वो भी बारे घंटे के आसपाद सी रखूंगा ताकि मैं चैनल पे दो वीडियो के रूप में इसको डाल सकूँ, तो इसमें जो पहले मैंने पुराने वीडियो जो world geography के डाल रखे थे उसमें जो कमिया थी वो कमियों को यहाँ पर दूर किया गया है उनको सुधारा गया है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं इसमें नई डाली गई हैं तो चलिए पर सुरुबात करते हैं एक नई सुरुबात के साथ और बढ़त या फिर किसी के बारे में हमें एक जानकारी पहले से जब हमें मिल जाती है कि हम इनके बारे में क्या-क्या पढ़ेंगे या फिर हम इस दावत में क्या-क्या खाने वाले हैं तो हमें एक मीन्यों जब मिल जाता है तो हमें अच्छा लगता है तो हम वहाँ पर देख सकते हैं जो इसका introduction है वो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है यानि कि जो वीडियो है इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे हो सकता है एक गंटे में बता पाँ हो सकता है तो आप जो वीडियो है आप आगे बढ़ा सकते हैं जिसको interest लेना है वो और ध्यान रहे इस वीडियो का 100% लाब नेने क होगी और जो आप दो पीडियाप होगी आपर एक तो पेड़ वाली होगी और एक फिरी होगी क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि मेरा जो चैनल है मोनिटाइज नहीं होगा जीवन पर वो मैं आपको इसकी इंसार्ट बेज़ दूँगा यूटूब की तरह तो जो आया है त तो इसमें दो तरह की पेड़ यभ दी जाएँगी एक तो होगा पेड़ वाला और एक होगा फिरी वाला तो फिरी वाला जो है वो आप चैलिग्राम के गुरुप से डाउनलोड पर सकते हैं कि देदूगा कमेंट बॉक्स में हो सकता है हो सकता है दिसकृप्सिं जो होता है उसमें हो सकता है तो चलिए एक नज़र डालते हैं कि हम इसमें क्या-क्या बात करने हैं वाले हैं तो इसमें हम जो बात करेंगे बहुगा ब्रह्माइंट के बारे में ब्रह्माइंट की उत्पत्ती के बारे में आकाज गंगाओं के बारे में तारों के बारे में सूर के बारे के बारे में जानकारी लेंगे प्रत्वी की दूरी के बारे में बात करेंगे इसके बात करेंगे इसके बाद हम यापर बात करें इसमें आपकी आजाती हैं अच्छांस रेखा हैं और इस तरह से तो तो मैं बताऊंगा यह मैं भी आँ पर दिखाऊंगा, तो देशांत रो आचांत रेकाऊंपर क्या है कि पुर्मुक देश्यो इस्ते थे उनके बारे में यहां पर बात करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट जो हम चलेंगे बोगा समय का निज़ार कैसे किया जाता है, उसके बाद हम बात करने शुरू करेंगे भूह अकरती बिग्यान के बारे में भूह अकरती बिग्यान में कुछ प्रमुक टॉपिक हैं जैसे कि प्रत्विए अनिदिक सनक्ना के बारे में बात करेंगे चट्टानों के बारे में बात करेंगे बूह कंप के बारे में बात करेंगे और क्यौला मु के बारे में आपर बात करेंगे इसके बाद जो हम बात करेंगे वो होगा जल मंदर यानि की समुद रुपिक्यान के बारे में महा सागरी कटक के बारे में महा सागरी नितल के उचावत के बारे में महा सागरी तापमान और लवरता के के बारे में महासागर के बारे में बात करेंगे सागरी लबरता के इस त्रोथ देखेंगे इस त्रोथ इसको पड़ते हैं महासागरी धाराओं के बारे में बात करेंगे यानि की ओशियन करेंट क्या होती है एल नेलो धारा के बारे में बात करेंगे या हैं और उसके बाद हम हम इसमें लाली नो धारा के बारे में भी यहां पर बात करने वाले हैं इसके बाद जो हम बात करेंगे वो होगा आपका वो होगा आपका यहां पर मासागरी धारों का प्रिभाब क्या पढ़ता है इसके बाद ज्वार भाटा के बारें बात करेंगे जल संधियों के बारें बात करेंगे कौन सी जल संधि कहां से किन किन दो धारों को अलग करती है या फिर दो धारों को जोडती है ठीक है उसके बाद प्रवाल तता प्रवाल कि तत्वों क्या क्या होते हैं यानि कि elements of weather and climate के बारे में आप पर बात करेंगे उसके बाद बायू मंडल का ताप मानिया तापन या बायू मंडल का ताप मान के बारे में आपर बात करने वाले हैं या हम इसको कह सकते ही transfer in atmosphere के बारे में आपर बात करेंगे next जो बात करेंगे बायू मंडल में जन यानि कि water in atmosphere के बारे में बात करेंगे, जिसमें आपका आधरता के बारे में बात करेंगे, संगनन यानि कि जिसको हम condensation के बारे में बात कर सकते हैं, बायू मंडल में हम बादलों के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम मेग भी कह सकते हैं, class vision को बोला जा स करता है संग्रन की रूप देंगे यानि की फॉर्म ऑफ कंडेंसेशन के बारे में बात करेंगे नेक्स यहां पर बात करने वाले में बहुगा बरसा के बारे में बरसा के प्रिकार देखेंगे यहां पर बातागर तता चक्रपात के बारे में यहां पर बात करेंगे ठीक है पर तीस से चालिस मिर्ट का इंट्रोडक्शन होने बाला है नेक्ट हम जो बात करेंगे बहुगा आप सी तोड़ी सी जानकारी लेते हैं कि हम यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में जाने कि हम पढ़ने क्या बाले हैं टोड़ा सा लबा होका तो आप अगे बढ़ते चली तो नेजाड डालते हैं क्या क्या हम यहां पर पढ़ने बाले तो हयांपर जो हम बात करेंगे बेहुगा ब्रहमा States के बारे में प्रवायंट की उत्पत्त्य की दो सिद्धानत्स जो सर माने जिसमें आपका महाविस्पोर्ट सिद्धानत आ जाता जिसकोवक बढ़ान की नाम से जानते हैं और दूसरा जो है कोसमिक ठ्रेय खिर्व के बारे में यहाँ पर बात करने हैSt죠 आधा था यहाँस करें आकास गंग करेंगे दूरी के लिए चार हिकाई को जानेंगे यहां पर जिसमें आज जाती है आपकी खगोली काई किसके लिए इस्तिमाल करते हैं पिर कास वर्स किसके लिए आकास गंगा के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेंगे जिसमें आपकी देवियानी के बारे में थोड़ी सी बांत कर लेंगे और एक और होती है जिसको हम बामन आकास गंगा कहते हैं जो फूंचा जाता है जितना important उतना ही यहां पर रखोंगा ज्यादा हम यहां पर ड्र नहरका क्या होती है और यह नहरका के बारे में बात करेंगे नेक्स यो बात करेंगे वो होगा डार्ग मेंटर या आंदुर्पदार्थ जो कि बहुत इंपोर्टन्ट होगा इसके बारे में थोड़ी सी यहां पर जानकारी लेंगे उसके बार नेक्स यहां पर पढ़ने वाले है वो होगा आपका तारे यानि कि स्टार्स तारे का रंग उसके तापान का सूचक होता है इसके बारे में बात करेंगे जैसे कि आपका नीला रंग क्या दर्साता है सफेद रंग क्या दर्साता है पीला रंग क्या दर्साता है नारंगी रंग क्या दर्साता है नेक्स जो बा आपका सोर मेंडल , यानि की सोलर सिस्टम के बारे मीं बहुत इंप्युट है मों प्रेम के साथ पढ़ैंगे इसको नेक्ड मिदिना बात करेंगे ग्रैही मेंडल की बहुत इंप्युटंट होने वाला है획 मिदेल यानि की प्लेनेट ॹिस्टंब के बारे में सूर के पडिवारा काई आप पीछा शोर जो को कि पेताजी आनि कि पापा है मुख्या हम इसको इसके बारे में बात करेंगे हैं nь क को इसको आख गरहले है इनके बारे मैं हापär बात करेंगे । और वह से के बारे हम about करें' डलो अ जाता है और ओम्मिक य CT avant minor planets जो होते हैं बहुत हैं को भी कहते हैं ठीक है चली next यो इसमें हम बात करेंगे उसको भी एक नज़ा डालते हैं इसमें हम जो बात करेंगे बहुत होगा आपका सूरय वोग की कबर करने वाले समय हम यहां पर आके बढ़ जाएंगे वह मुंगे के बारे में यहां पर बात करेंगे गोड़न के वारे में जिसमें आप आ जाता है पर या देनिक गती भी हम इसको कहते हैं इसके के बारे में बात करेंगे दिन रात की गटना किसके काड़ होता है इसके बारे में बात करेंगे पर किर्मण गति यानिकी यचा प्रत्वी से सूर की दूरी के बारे में जिसमें हम कह सकते हैं, संक्रांटि क्या होता है ? निक्स हम यहाओ पर बात करेंगे रितुं के बारे में tomorrow or सबस्क्राइब me की नीक्स बात करेंगे में प्रिठ्वी पर जो काल्पने क्रेका हैं उनके बारे में बात करेंगे जिसमें आपका आ जाता आचांस रहाएं और देसन्तराइं रहा हैं तो आचांस रहा हूं से जुड़े हैं कि आपका मकद रेखा हो गया करका हो गया विश्वत रेखा हो गया और अंटार्टिक प्रत्त हो गया नेक्स हम देस आंतर रेखा से जुड़ी हुए तथियों के बारे में अगर बात करने तो यहां पर हम जानने वाले यह समय का निजार कैसे किया जाता है प्रमारे क्या मानक के बारे बात करेंगे यानि means layers of pathraph the earth के बारे में आप सationyani यहापर सबसे पहले बात करेंगे क्या ढाता है सिया मखिया निफे इसके बार नेक्स जो आता है तरगों के आधार पर आपर बात करें तो आ जाता है वू बूव बतल या जिसको किरस्थ बूपरपटि कहते हैं, मेंटल आ जाता है, क्रोड आ जाता है इनके बारे में हाँ पर बात करने वाले है। जिसमें आपका सबसे पहला जो आता है, कुनाड असंबत्ता, मुहरोबिक असंबत्ता, रैप्टी असंबत्ता, गुटेनबर्ग असंबत्ता, लेमन असंबत अ arbeitet है। प्रत्वी पर पाए जाने वेले तत्वों के बारे में बात करेंगे यानि कि प्रत्वी पर पाए जाने वेले इस तत्व प्रिपटी के ऊपर देखेंगे और एक पूरी प्रत्वी पर देखेंगे इसके बाद नेक्स जो हम बढ़ जाएंगे वो आ जाता है आपका चट्टान करने किनी कि बारे उनके बारा में अन पर नहीं बात में जो क्रियां होती हैं उनके बार में ऐती हैं तों कि वाले में दूद करने के वाले बाहर होती है धृज़िया वारे में दूसरी आट बाहर होती है यहांड पर दौनों कि वाइन बाहर की अगर रख करेंगे तो छासों तो अब जो जो खुँखा आग कोई किसुख को जया गाता है जाता है जालो मकी का नली पदार्थों पर बदार्थों के बारे में आपर बात करेंगे जिसमें आ गैस की अगर बात की जाए, गैसों के बारे में बात की जाए, तो गैसों में आपका सल्फर हो जाता है, हड्रूजन हो जाता है, कर्मेडरी अक्साइड हो जाता है, और जल्वास हो जाता है, ठोस में अगर बात करें, तो पत्थर के टुपड़े निकलते हैं, राक निकलते है से लावा निकलता और ज्छाग निकलता है नेक्स कात करते हैं यहाँ पर लावा पर इंप्पोर्टेंट हो जाता है यहाँ पर तो लावा के बारे में यए थुढ़ी सगाल लेंगे जिसमेlor जो है लाबा के प्रकार देखेंगे यह निकि लाबा जो होते हैं दो प्रकार की होते हैं जिसमें आपका आता है anh net sense यह बारे में आपर बात करेंगे next वायमें जो आत आ जाएगी इसमें जॉना मुखी महीं पढ़ाएंगे June कि पrafकाद अंसी सकते हैं दूसरा जो udah जाना मोखी के परकाद है तिसरा जो यो मतलब और आर्थक्र खुतकूर के wplik Honey Girl के बारे में हाँ पर बात करेंगे और मेरी सां जानेगे और मेरे जानेंगे और आप को मेरा जो तरीका होगा वो आपने कहीं पर भी कुछ भी देखा हो उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता है मैं अपने style में पढ़ाऊंगा जो कि आपको उम्मीद है इस तरह से मैसुत होगा जैसे कि आपका भाई या पिर आपके चोटा या बड़ा भाई आपको ज्यान पेल रहा है समझ रहा ना तो कोई भी style वाजी मैं नहीं जानता हूँ वा साधार रूप से जिस तरह से आप किसी भाई को छोटे भाई को या बड़े भाई को ज्यान दे रहें इस तरह की आपको मैं पताऊंगा भूकंप के काड़ भी प्रकार्की कह सकते हैं ठीक है जिसमें पहला प्रकार जो है बूगारव के टरंगं भूकंप का या अच्छाय च्छेतr के बारे में बात करेंगे जिसमें रिक्टर पैमाना के बारे में बात करेंगे और मर्केली के बारे में यहां पर बात करने बाले हैं नेक्स्ट जो हमें आपर बात करेंगे वो होगा आपका परवतों के बारे में परवत किसे कहते हैं क्या होते हैं परवतों के पिरकार जैसे कि इसिया के परवत हो जाते हैं हिमालय हिंद कोस जैग्रोस एलगोर तीयनसांग वर्खिनस अल्टाई काकेस काकेस और तम्चटका स्रेडी नेक्स जो आता है था ओसी निया दच्छिड आलफस के बारे महां परवाजय के बारे में बात करेंगे नेक्स जो आजाता है व उर्वप के बारे में जहांपर आपका अलफस्न देख लेंगे धच्टव एस सबसे लंबी परवसे बारे में बात करेंगे आधर पठार के से कहते हैं ठीक है पठारों के बारे में बात करने वाले हैं यहां पर पठार यानि की जिसको प्लेटू भी कह देते हैं तो यहां पर हम पठारों के बारे में बात करेंगे पठारों के प्रिकार देखेंगे पठार क्या होता है लाबा का पठार क्या होता है उसको हम थोड़ा सा बारत का जो प्राज़ी पर पठा रहा है उसको हम स्वेसा बांटा गया है और किसमें बाटा गया है और बाटा गया है आपका पठार के रूप में आप छोटी-छोटी जो पाड़ियां उसके बारे में तो यहां पर हम उनको जो बाटा गया है उसको हम देखेंगे यहां पर तो अराभली स्रीडी हो जाती है पूरवी राजिस्तानी की उच्पूमी हो जा जो आ जाएंगे वो आ जाएगा मैदान यानि कि प्लेंस के बारे में आपर बात करेंगे मैदान कैसे कहते हैं मैदानों के परकार देखेंगे जिसमें आपका गिर्पाज जनलोर मैदान हो जाता है डेल्टा का मैदान हो जाता है लावा का मैदान हो जाता है पबंद वारे नि पंपास का पठार देखेंगे सारा का मैदान देखेंगे सारा का मैदान देखेंगे सारा का मैदान देखेंगे सुन्दु का मैदान प्रमुपत्र का मैदान अरब का मैदान और पश्मी साहिविरिया का मैदान के बारे में आपर बात करेंगे नेक्स जो है बावर खादर और बारे में थोड़ी सी जानकारी लेंगे लेकिन इंडियन जोगर्फी में उसको डेटेल्स ने पढ़ेंगे नेक्स जो हम बात करेंगे वो होगा आपका दीप दीप क्या होते हैं दीप किसे कहते हैं इसके बारे में आप थोड़ी सी जानकारी लेंगे दीप इस्तलकन के ऐसे बागो थे ही जिनके चार को पानी होता है इसके बारे में बात करेंगे, जैसे ग्रीन लेंड हो गया, मिटाज पर हो गया, सिरलंका पर बात करेंगे, जिसमें आपका हो जाता है, बिसकी प्रबुख जीलों है, के बारहें जहाई में आपा हैं जाता है बहरें बात करेंगे बात करेंगे वह पड़ेंगे तो यहां पर हम ज़्यादा नहीं पड़ेंगे ठीक है तो चलिए नेक। संभा क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे सामाने क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे और बित्क्रम क्या होता है इसके बारे में यह पर बात करने बाद करने नेक्च टॉपिक देखेंगे बहु हो जाता है आपका डेल्टा डेल्टा क्या होता है डेल्टा के प्रिकार द करेंगे जसकोms wonderful क्याते हैं विसको कुछ अ रपात हैं उनके बारे में बात करेंगेने नोग्रहा पर देखेंगी इस्तिला करतेह है यानि कि land for created by rivers तो जिसमें आपका आजाता नदी विसरपा जो की बहुत important है चाड़न जील गुंपित नदी गौर्ज के नियंद भी आकारिकाटी जल गर्तिका और छेपिगा इनके बारे में हमें यापर बात करने हैं बाले हैं next जो हमें आपर बात करेंगे एक सेकनित कहां जाओ एक तरह से कह सकते हैं जैसे कि बहुत अद्य थंड पड़े तो वहां पर भी कुछ नहीं होगता है कोई किसी तरह पेड़ पाउदे नहीं होते हैं ठीक है तो चली देखते हैं मरु मतलब होता है जो एक तरह से खतम हो जाता है ठीक है चली तो इसमें इनको दो जाता है इस तरह से पूचे भी जाते हैं तो इसमें आपका जाता गोभी और टकला मकान इसके बाद काराकम और काईजिल कुमी यह कुछ प्रवक हो गया आपके ठंडी मरुस्तर इनके बारे में यहां पर बात करेंगे डिटील में लेंगे जल मंडल के बारे में याह》 कह सकते हैं समुधर ब्रत्विपर जल का बित्रड या महासागरी के चीटों इंग्रिम से का कॉंटिनेंटल सेल्फ स्लोप डीप सी प्लैंस एन ओस्यनिक डीप ठीक है नेक्स यहां पर बात करेंगे बहुगा आपका प्रमुक गर्थ जिसमें आपका आजाता है इसको हम ट्रेंच भी कहते हैं तो जिसमें आपका आजाता है मिरिया महासागर आजाता है और आर्किक महासागर आजाता है नेक्स यहां पर बात करेंगे बहुगा महासागरी यह तापमान तो था लवरता के बारे में यह हम कह सकते हैं महासागर में जो तापमान होता है उसके बारे में और महासागर में जो लवरता है यानि कि जो खारापन हो जिसमें संहान्ति इपावनों के हम सकते हैं महसागरी धारा सिंहां की बाद करेंगे जो की जलके महाँ करूह की तान को प्रभावित करते हैं इसक लिवरत में आता है मेगा डेकर बेड़िय हूँ पर क्लावड भाड सक्ए महाँ सकते और मेगनिसियम सलफेट के बारे में आपर वो मेगनिसियम ब्रुमाइट के बारे में आपर थोड़ी सी चानकारी लेंगे नेक्स जो बात करेंगे जो सागर है लबड़ता पूछी जाती है कि कौन से जील में या कौन से सागर में लबड़ता बहुत आदिक है या कौन से में क है या कितने परसेंट है इसके बारे में पूछा जाता है तो जिसमें आपका आ जाता बांजील में मिर्स सागर में ग्रेट साल प्लेक में सांबर जील में कैस्पीन सागर का दच्छी भाग में कितनी है कैस्पीन सागर के उत्तरी भाग में कितनी है इस तरह से लाल सागर में क करेंगे नेक्ट हम बात करेंगे महासागरी धाराओं के बारे में या उस जिनीक करेंट के बारे में जो की बहुत इंपोर्टेट हो हमें कंफ्यूज भी करती हो हमें परिशान भी करती है इनके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी लेंगे इन धारों की जिसा गति हमें प्रभा कुछ प्रमकारों से होती है ऐतलान्तिक मासागरी के बारे में लब पारे में बात करेंगे तरहीं की आपर जलतारों के बात बारे सत्य की कार्ण के इहां पर देखने वाले हैं उत्पति कुछ बरीकार कार्ण जह आता है है जब घुंद धरिव तबा discrete के कार्ण सुर का प्रकास के गार बातावर्ड पर प्रिभाब देखेंगे, मचली उतपादन पर प्रिभाब देखेंगे और बर्सा पर प्रिभाब देखेंगे यहाँ ठीक है, नेक्थ हम जो बात करेंगे जल संधीयों के बारे में, जोटते हैं इनके बारे में बात करेंगे भोगोली यहीं स्थिती वह का सब्सक्णा पक्रशन की जलत्थी किस्तर है में इस तरह कुछ आपकी जलत्खरन की है लुइन किसे कहते हैं जौर भाटा आने के काड़ देखेंगे जौर भाटा आने का समय देखेंगे उच्छ जौर क्या होता है निम्र जौर क्या होता है उसको जौर भाटा के लाव क्या हमें मिलते हैं जौर भाटा जो होते हैं वो कव कव आते हैं इस तरह से मिहां पर देखेंगे इस उनका भोजन क्या होता है प्रवाल के विकास की तुस्ताइं क्या होती है उनके लिए कितना तापमान होना चाहिए कितनी गहराई होना चाहिए इसके बारे में यहां पर बात करेंगे प्रवाल वित्ति के परकार देखेंगे तर्टी प्रवाल वित्ति के बारे में बात नेक्स्ट जो हो जाता है आपका वायू मंदल के बारे में आपर बात करेंगे तो वायू मंदल क्या होता है वायू मंदल की बिसेस्ताइं देखेंगे वायू मंदल का संगठन देखेंगे ठीक है संगठन देखेंगे वायू मंदल में कई गैसे मौजूद होती है और इन गैस हमें कौनसी गैस जो हैं बहुत ही हमारी लिए महत्पूर हैं और कौनसी हमारी लिए बहुत नहीं है कौन-कौन से वो काड़े इनके बारे में आपर भात करेंगे नेक्स जो हमें आप पर बात करेंगे बहुगा बायू मेंडल की संद्रतना के बारे में जिसमें structure of atmosphere हमें इसको एक कह सकते हैं साले बाता हमें समझे तो बायू मेंडल की चार परते होती है कौन बाते होती है? छो मेंडल, संटाप मेंडल, मद्य मेंडल और उस मेंडल बारे में जानेंगे मौसम तता जलवायू के नियंत्रत के बारे में बात करेंगे यानिकि कौन-कौन से ऐसे जो तत्व हैं जो कि मौसम को नियंत्रत करते हैं या जलवायू की नियंत्रत करते हैं मौसम तता जलवायू के तत्वों के परवर्तन को प्रभादित करने वाले कार कौण कौण सी तत्म हैं जो कि मुशन तता जलवाई में सामिल कि जाते हैं जैसे के आपका तापमान हो गया भायदव हो घया हवाए होगई पपने अद करेंगे और बरसा के बारे में यहां पर बात करेंगे आपको प्रवाध करने वाले तटम हमें ही आपका सूर Eh क्रण आता है कि यह तो करेंगी उस्हार को क्या करती है है कैसे करता किस तरस से काउम करता है इसके यह बारे में आपकर आपार बात करने वाले किरियाओं को यह बारे बाद करेंगे जिसके बाद करने वालेムें जलकी मातरा जिसमें आपका आज़ाता आदरता तो आदरता के बारे में आपका बात करेंगे हम इसको कह सकते हुमिलिटी पाइवने आदरता का क्या मतलब होता है गुप दूसमा क्या होती है आदरता तीम पर कर की होती है इसके बारे में बात करेंगे जिसमें आपका बादलों का बर्गी कर देखेने देख लेंगे क्लासिफिकेशन और क्लाउड के बारे में जिसमें आपका उच में क्या होता है मद में क्या होता है निम्न में क्या होता है नेक्स देखेंगे बरसा के प्रकार भी यहां पर देख लेंगे जब बादल के प्रकार देखें तो जिसे बातर बेख सिक्रवाद के वारे में इस चक्रवाद करने बाले हैं जिसमे का उत्तर जिए वाता जीवन चक्रवाद का उतरी गोलाँ प Mooji वातागक यह पास सब्कुराइब AG पात करेंगे जिसे अलीजियु सिन देवसंगू के पास आइसे लेंंड के बास वहूमाद-द्यcha की चक्रवाद की के छह क्रम सता हमती है निके बार वाहत बात करेंगे करेंगे दो तीन चार पांच शे के बारे में बात करेंगे स्थोकृष्पंदि चक्रवाथ के समय पर मौसम के समय पर रहे हैं पर क्या प्रभाब पड़ता है लिए कि तब पर किसेаешь करssä मधियर्ण जाता था कि-थे च3, सीटोस कटबंदी ये चक्रबाद से प्रभावित छेत्र के बारे में यसमें आपका उत्री अट्लांटिक आ गया भूमत सागर आ गया भूमत सागर आ गया उत्री प्रिसांद महा सागर आ और चीन सागर इसके बारे में आपर बात करने बाले नेक्स बात करेंगे उत्री देखेंगे चक्रवाद को लग-लग चेत्रों में अलग-अलग नाम dentist चक्रवाद है उन करेंगो कुछ यहां पर प्रस्न है उनके बारे में यहां पर बात करने बाले हैं तो यह चोटा था पर्च होगा जिनके बारे में यहां पर इस जियोगरफी के पार्ट वन में पढ़ने वाले हैं जिसको हम कहेंगे इस वीडियो को देखने के बाद आपका को भी परस्न जो चुगरफी से जुड़ा हुआ वह नहीं चूटेगा और आपको सुरू करने से पहले एक बात और पता दूँ कि अगर आप इसकी पीडियाप चाते हैं तो आपको नीचे लिंक मैं आपको दे दूगा महाँ पर दो तरह की पीडियाप होगी और दूसरा होगा फिरी वाला फिरी वाला आप कर सकते हैं टेलिग्राम से डाउनलोड और जो पेड होगा वो आपको फुल बर्जिन मिलेगा औ को नीचे WhatsApp नंबर दे दूँगा मैं अपना मतलब जो लगेगा नहीं WhatsApp आप मैसे गरेंगा कि किसी भी तरह की किसी भी तरह का आप कुछ भी पूंचना चाते हैं तो आप WhatsApp पर मैसे करके आप दे सकते हैं मैं आपका उत्तर देने की कोशिस करूँगा तो चलिए पर सुरुबात करते हैं आपका वर्ल्ड योगरिफी का पार्ट वन जो की है दादा जी वीडियो चलिए सुरुबात करते हैं सबसे पहला टॉपिक चिसको हम कहते हैं ब्रहमांड यानि की ता स्प्ड immense कि थोड़ा सा कुछ एक्ष्टिच्ट् अब करने आप को और आपको आनंद एही आनंध महसुसराव तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं तहाई यूझी वर्स को यानि की ज़ाख को तो ब्रह्मांड क्या होता दो सब्थों में समय तो आकास गंगाओं को समिल तुरूप से ब्रहमांड कहते थे अब आएए आते हैं यहाँ पर एक्षटा ग्यान की तरफ इतना तो आप लोग चानते होगे तो ब्रहमांड में सभी गिर है तारे आकास गंगाओं और इन आकास गंगों के सभी पिंड, सभी पदार्थ, सारी उर्जा को सामिल करके क्या कहा जाता है, ब्रहमांड कहा जाता है, यानि कि हम ऐसे कह सकते हैं कि आकास गंगों के सभी पिंडों को सम्मिलत रूप से ब्रहमांड कहते हैं, हम इसको ये भी कह सकते हैं कि एक छोटे से कड से लेकर विसाल आकास गंगाओं को सम्मिलत रूप से हम ब्रह्मांड कह देते हैं भाई या सबसे छोटा सा कड कंसा होता है तो मान लीजिए इस ब्रह्मांड में या हमें ऐसे कह सकते हैं हम यहां पर मौझूद है और यहां पर एक सुतंत्र जो कड है उसको कहते हैं सबसे छोटा जो कड माने जाता है वो यहां पर परमाडू होता है जो की इलेक्ट्रोन न्यूट्रोन और प्रोटोन से मिलकर मना होता है तो एक छोटे परमाडू से लेकर विसाल आकास गंगाओं की सम्मिलत रूप से हम ब्रह्मांड कहतेते हैं यानि कि इस ब्रह्मांड में एक छोटा सा परमाडू भी है वो भी आपका ब्रह्मांड का हिस्सा है एक उससे बड़ा अरू जो है वो भी ब्रह्मांड का हिस्सा है अरूं से मिलकर तत्व जो बनता है वो भी ब्रह्मांड का हिस्सा है योगिक चोहताय ब्रोवी ब्रह्मांट का हिस्सा है कोश्चिकाय ब्रह्मांट का हिस्सा है हम जीब ब्रह्मांट के हिस्सा है हमारे सारे अंग ब्रह्मांट के हिस्से है पूरा जनसंक्या ब्रह्मांट का हिस्सा है पूरा समधाय ब्रह्मांट का हिस्सा है सारा समाज ब्रह्माण का हिस्सा है, सारे राष्ट ब्रह्माण के हिस्से है, सारा गिरह ब्रह्माण का हिस्सा है, सारे स्वार मंदल ब्रह्माण के हिस्से है, सारे तारे ब्रह्माण के हिस्से है, सारी आकास गंगाय ब्रह्माण के हिस्सी है, तो क्या समझवे आया, कि एक छो जो आपके बहुत सारे पर्माडू जो होते हैं नीट्रों प्रोट्रों और इलेक्ट्रों के बने होते हैं और बहुत सारे पर्माडूं से मिलकर एक तत्व अडू बन जाता है और बहुत सारे तत्मों को मिलाकर एक योगिक बन जाता है बहुत सारे योगिकों को मिलाकर अगर जीब की तरप आए सरीब की तरप आए तो एक कोशिका है और बहुत सारे कोशिका। से मिलकर एक उतक बन जाता है और बहुत सारे उतकों को मिलाकर एक अंगतंत्र बन जाता है और बहुत सारे अंगों को मिलाकर एक अंगतंत्र बन जाता है और बहुत सारे अंगों को मिलाकर एक सरीर बन जाता है और बहुत सारे सरीरों को मिलाकर एक जंसंक्या बनता है बहुत स बहुत सारी गिरहों के मिलाकर क्या बनता है एक सौर मंडल बन जाता है बहुत सारी सौर मंडलों को मिलाकर एक आकस गंगा बन जाती है और बहुत सारी आकस गंगा को मिलाकर हमारा ब्रह्मांड का निर्माड होता है तो सबसे पहले इस ब्रह्मांड का अध्यन करने वाले जो नाम था Clydeus Tolumy, यह Clydeus Tolumy जो अंकल थे, इन्होंने 1420 में इस ब्रह्मांड के अध्यन की सुरुबात की थी, तो यह चोटा सा पर्चे होगे, आपका ब्रह्मांड के बारे में, नेक्स हम समझते हैं, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में, ब्रह्मांड की उत्पत्ति, जिनके बारे में आपर बात करेंगे, चुकि एक्जाम की दरिश्टी से, यान की परिच्छाओं की दरिश्टी से भी क्या है, बहुत महत्पुर में से तो बहुत सारे जो सिध्धानते हैं, जिनको ब्रह्मांड की उत्पत्ति का कार्ण आनगा था, तो आईए सबसे पहला नी क्या है, जिसको ब्रह्मांड की इत्यच्फर्एऔर चीस को इस तो सबसे पहला दoney love से जानेगे, तो सबसे फैले में यह कास्मिक थ्रेड उत्ति हंकर्यूं सिध्धानत, хो क्या है? एक व्यक्ति ते जिक रहरों कि धाक नमा करती से क्या है एक दूसरे से इस तरह से आपस में जुरा हुआ है सिद्धान्ध को देने वाले जो व्यक्त्री थे उनकाण था सोक सेन और सोक सेन को इस si-da-ant को देने के लिए असोक सेन को इस सिद्धान्द को देने के लिए असोक सेन को पिर्थाम यूरी मिलनर पुरुसकार दिया गया था मैं फिर से बता दूँ कि इस सिद्धान्द के अंसार यानि कि कौस्मिक थ्रेड सिद्धान्द के अंसार ब्रह्मान जो है एक धारे धागे जैसी संदचनाव से क्या है आपस में गुथा हुआ है यानि कि मिला हुआ है इस सिद्धान्त के लिए हमारे भारती मूल के एक बैग्यानिक थे जिनका नाम असोक सेंथा तो यह इंपोर्टेंट इसलिए जाद हो जाता कि इस से जुड़े बेज़ो बैग्ती थे वो भारती मूल के थे इनको फिर्थम यूरी मिलनर पुरुसकार दिया गए तक्या नाम था हमारे भारती मूल के बैग्ती जो थे आपका असोक सेंथा हैं यहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से उस तरह से यह आपका गुथ्थम गुथा इसमें हो रही है आपस में एक दूसरे से किस तरह से यह यहां पर देख जाएगा चालिए नेक्स देखते हैं दूसरा जो है most important जो कि है big bang theory या कहें महा बिस्पोर्ट सिधान्त जो की सरमान और सबसे ज़्यादा मानता प्राफ सिधान्त है और यह माना जाता है ब्रह्मान की उत्पत्ती के लिए ठीक है तो आईए सबसे पहले हम देखते हैं इसको देने वाले या इसका पृत्वादन करने वाले जो ब्यक्ति थे उनका नाम था जॉर्ज लेमेंत्रे इसको हम जॉर्ज लेमेंत्रे भी आपको कहीं कहीं देखने को मिल जागा क्या जॉर् लेमेत्रे इस सिध्धान्त की अगर बात की जाए तो इस सिध्धान्त के अनुसार ये माना जाता है कि आज से लगवग तेरे दसमलाव सात अरब बरस पहले जितना ब्रह्माण था ब्रह्माण का हर एक तत्व इस्पेस आलू परमाण जो गूछ भी था वो एक सगन पिंड के रूप में या फिर एक आखे गोले के रूप में इतना सगन की बिल्कुल जो हम माली जीए यह है ना माली जीए यह उंगली है उंगली को बीच में हलका सा इस्पेस होगा ना इस्पेस होगा यानिक बिल्कुल कहीं पर भी कोई इस्पेस नहीं हर एक चीज जिसे माली जीए माली जीए यह आपका यह माली जीए आकास गंगा है यह माली जीए आपका क्या ब पिर से बता दूं आज से तेरे दसमलाव साथ अरब बर्स पहले जितने भी जो कुछ भी तायान की इस पूरे प्रहमान भी जो कुछ भी तत्व था वो एक इस्थान पर एक गोले की रूप में रखा हुआ था और किसी कार्ड से इस आग के गोले में या इस सगन पिंड में कि कार्ड से क्या होता है विस्पोर्ट हो जाता है और विस्पोर्ट होने के बाद जब यह विस्पोर्ट होता है तो इस प्रिक्रिया कोई हम या इस कटना कोई हम महां विस्पोर्ट कहते हैं या कहें इसको हम बेग बैंक कहते हैं तो आए किताबी बासा में हम एक नेज़ा डाल आए तारे गिर है जैसे कोई भी पिंड नहीं था यानि यह सब एक जग का समय इस प्रह्मांड बना था लेकिन प्रत्वी पर जीवों की उत्बत्ति के बारे में यह नहीं कि आफ प्रिक्रिया ब्रह्मांड के बनने के बहुत भाद में शुरू हुई थी, तो क्या समझ में आया, कि आपका जो भी तारे थे, जो आकस गंगाए थी, जो कुछ भी मालता, सब कुछ एक जगए एक खटा था, एक गोले की रूप में था, सगन पिंड के रूप में था, और किसी भी नहीं था, तो ना तो समय था, ना इस पेस था, समझ रहा ना, ना तो समय था, ना इस पेस था, तो कुछ भी नहीं था, जब ये बहाँ भी स्पोर्ट होता है, या का बिग बैंग होता है, तो उसके बाद ही आपका समय, उसके बाद ही आपका स्पेस, उसके बाद ही में का निर्मार होता है समझ में आ गया तो इस ब्रह्मांट को बनने में एक दसमलब चार तीन सेकंड का समय लगा था यानि की जैसे ही महाविस्पोर्ट हुआ बैसे ही एक दसमलब चार दो सेकंड के अंदर ही पूरा ब्रह्मांट चार और फैल कर बन के तयार हो जाता है और आज के बारे में थी इतना काफी है next हम बात करते हैं आकास गंगाओं के बारे में यानि के गलैक्सिस के बारे में तो अभी मैंने थोड़ देर पहरे जब मैंने आपको ब्रह्माण बताया तो ब्रह्माण में मैंने बताया था कि आकास गंगाओं को सम्मिलित रूप से हम ब्रह्मा करते हैं माली जी ये बहुत सारे तारे हैं और बहुत सारे तारे मिलकर यहां पर इखटे हो जाते हैं एक आकस गंगा का निमाड हो जाता है माली ये दूसरी आकस गंगा ये है बहुत सारे तारे मिलकर एक आकस गंगा के यहां पर निमाड करते हैं तो एक जो आकस गंगा है व हम इसको clear करते हैं कितावी बासा में थोड़ा समझते हैं मैंने क्या बताया कि एक केंदर के चारोर भाई या केंदर कहां पर है आपको यहां पर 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 आपको दिखा दूँ एक केंदर के चार और चकर लगाते हुए तारों दूलकडों और गैसों के बिसाल सम को हम आकास गंगा कहते हैं मैं फिर से बता दूँ मान लिजे ये आपका इकोला है या फिर एक केंदर है या फिर ये बल्ज है इसके चारों और तारे गैसों और बिसाल धूलकडों को समलित रूप से हम क तो जो पिंड थे अरवो खरवो आकास गंगाओं में बट जाते हैं और ब्रहमांड में करीब करीब सो अरव से भी अधिक आकास गंगाएं हैं पिर ये एक आकास गंगा में सो अरव से अधिक तारे हो सकते हैं या फिर अनंत तक भी हो सकते हैं ये आकास गंगाएं क्या कर रह तो वो इस जगह इस्तित नहीं है बलकि क्या है एक आकास गंगा क्या कर रहे है एक दूसरे से दूर जा रही है आने कि अभी भी एक दूसरे से दूर जा रही है अब जब एक दूसरे से दूर जा रही है तो यह क्या हो रहा है खाली जगह का निर्माड हो रहा है तो इसका मैं कहूं आपसे कि मालीजी यह आपका कोई देश है मालीजी अमेरिका है और यह क्या आपका मालीजी इंडिया है तो भारत और अमेरिका के बीच की अगर मालीजी अभी क्या करते हैं मालीजी इतने दूर है ठीक है अभी देखने इतने दूर है तो अब मालीजी हम क्या करते ह बीच का गैप भड़ाया इस तो कोछ तो कोछ तो होगा यानि कि हबा में कह सकते हैं जिस तरह से मैंने ब्रह्माण को समझा कि आकास गंगाओं के सम्हूं को हम सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं या सम्मिलित रूप से हम क्या कहते हैं हम ब्रह्माण कैसे हैं इसी तरह से तारों के सम्हूं को हम क्या कहते हैं आकास गंगा कहते हैं तो मैंने क्या ब लेकिन क्या कर रहा है एक दूसरे से दूरी चार हैं यह इस तरह से चुटा सा जानकारी दे तो क्या मतलब आया इसमें समझ मैं कि जो आकास गंगा है या कर जो प्रहमाड है उसका क्या हो रहा है बिस्तार हो रहा है आकास गंगा का ब्यास दो लाख प्रकास बर्ग है ठीक है एक प्रकास बर्स में एक प्रकास बर्स में नो तसमलग चार सो साथ पान्सो अठाइस चार्सो सार पान्सो अठाइस गुणा दस की पावर 15 मीटर होता है आकास गंगा के केंदर को यानि कि यहाँ पर आपको देख जाएगा चमकीला जो छेतर है याकास गंगा के केंदर को हम बल जी कहते हैं फिर से बता दू आकास गंगा के चमकीले भाग को ब सहब तो यह क्या कर रहा है यह क्या करता है इसे बहुत आतिक गुर्टवा वा पर दो जो आध की ता इसको बांढ़े रहता है और यह दूर नहीं जाने देता आपस में बांढ़े रखता है तो दूर मैडाकनी में नहीं कि मowa लेजिए याली मंधागनी याक हम यह माली तो एंड्रोघ समय है नहीं जब यह बलज में इतनी सूंकिल क्लॉझ उसको बलज में 되면 ठीकिल यहόςको बढ़ी तो इस जा और ये सारे पिंडों को, सारे माल को, सारे दूलकड़ों को, सारे सारों को, सारे गैसों को आपस में बांदे रखता है, ताकि ये एक दूसरे में क्या न जाए, एक दूसरे से दूर न चले जाए, जैसे मालीजी कोई तारा ये है, और कोई तारा ये है, तो क्या है, कि ये पर चुछ नहीं कि यहाँ पर किसी तरह का दल वदल नहीं हो क्यों कि जो बाल होता है इस कार्ड क्या होता है वो सभी माल को अपने पास ही बाहदे रखता है यह चोटा सा पर्चा हो के दो सब्डों में। परिवासा हो जाती है। गों के परकास सब्सक्राइपा आका है, spiral हम इसको कह सकते हैं, दूसरा है दीर ब्रत्ताकार, तीसरा जो है अब विवस्तित, अब हम इनको त्यूनों को अगर हम एक वार आकार देखें, तो माल लिए कोई आकस गंगा है, जिस तरह से शुरूआत होती है, इस तरह से, इस तरह से, क्या है, यह सरपल आकार किय बहुत बड़ी चेत्र में फ्हkayला हुए, एक दीर ब्रत्तबनाता है, यह बहुत बड़ा, क्या बनाता है? विरत्यानी के गोला बनाता है, तो इसको हम कहंगे दीर ब्रत्ताकार आकास गंगा है, तीसरा जो पर कर्कारमानीञीन कोई आकास है, उन्हों क्या करती है? इसobeं या इर्रेगूलर ठीक है तो चलिए हम क्लियर करते हैं तो मैंने एक बाग फिर से बता देना है इसको मैंने क्या बताया आकरती गंसार इनको हम तीन वागों में बाट के देख सकते हैं सबसे पहला जो है तो क्या हो गया यह तरह कुंडेली मार कर बैटा है इस तरह से करके करता है तो we मार कर बैठ दूसरा अब को आपको यहां पर यहां पर सिरू होती है और याँард की बहुत बड़ा गुला बनाते है तीसरा जो है यहां से सुरू हो रहे इस तरह से यह इस तरह से कोई इसका irregular है कोई किसी भी तरह का कोई खास ब्रत नहीं बनता दिक रहा है तो यह तीन प्रिकार हो गए नेख देख लें ने दूरी के लिए चार एकाईओं को जान लेते हैं जिसके बारे में आगे चर्चा होत कैंड़ने के लिए करते हूँ एंधर से बता दो खगोली-एकाई सुर से गिरहों के बीच की दूरी यहांठ एक गिरह से दूसरी यानि मालीजीय मालिजीये सुरू का बुद्ध के बीच की दूरी सुर से प्रत्वी की या पिर मान लिजी ये बुद्ध से सुक्र की या फे बुद्ध से भिरस्पत की या फिर बुद्ध से अरुड या बरुण皮 की धूरी मापनिया तो भगोली ये एकाई का इस्तुमाल करते हैं दूसरा यहां पर पिरकार देखते हैं दूसरा देखते हैं पिरकास फर्स पिरकास फर्स जो होती है बड़ी हिकाई होती है और इसका जो मार होता है बहुत अजिक होता है तो पिरकास फर्स क्या होता है पिरकास फर्स आकास गंगाओं से दूसरी आकास गंगाओं के बीच की दूरी की माख के बारे में जब हम इस्तुमाल करना हैं, तो हम किस का इस्तुमाल करते हैं? मालीजे, ये है आपका मंदा की ने आकास केंड़ा और ये आपका इंडुमेडा, या पिर मालीजे, ये मंदा की नी ह cám ये है आपकी वाय डॉर्फ गलेक्स ही है तो क्या करना है इस दौनों की बीच की अगर दूरी निकाल लें तो हम प्रकास वर्स से ना पेंगे या लाइट ही है जिसको हम भोल सकते हैं तो प्रकास वर्स से या फिर मान लिजे इसके दौनों की बीच की अगर मानते हैं तो तीन जार साथ सोल प्र यार साथ सो प्रकास वर्स प्रकास वर्स का मतलब होता है जो प्रकास होता है एक मिनट में मतलब एक साल में जितनी दूरी तै करता है उसको हम प्रकास वर्स कहते हैं जैसी मा लिए सूर से प्रतिवी पर आने में सूर से प्रतिवी पर आने में सूर का प्रतिवी पर आने में क कितना समय लगा लगवग आठ मिनट बाईस से लगा हो बहां से और यहां तक की बीच की दूरी कितनी है लगवग लगवग 15 करोड किलो मीटर कितना है 15 करोड किलो मीटर तो क्या समझ में आया तो अब 15 करोड किलो मीटर जो है पिरकास को तेह करने में कितना समय लगा आठ मिन में कितना निकालेंगे तो हम multiply divide करके निकाल सकते हैं तो एक साल में पिरकास कितनी दूरी ते करता है उसको ही हम कहते हैं पिरकास पर से हां light year next देखते हैं nautical million nautical mile तो समुद्र की समुद्र की सतय पर दूरी की मापने के लिए nautical mile का प्रियोग करते हैं समुद्र के लिए हम इसका प्रियोग करते हैं समुद्र के बीच की या फिर एक गरह से दूसरे गरह के बीच में light year मतलब एक आकास गंगा से दूसरी आकास गंगा के लिए ठीकर चलिए नेक्स बात करते हैं चलिए साथियो उस अपनी मंदा की नी आकास गंगा के बारे में भी बात कर लेते हैं मंदा की नी आकास गंगा मतलब वह आकास गंगा जिसमें हमारा सौर मंदल या हमारा सूरज या हमारा गिरह है या हमारा देश है या हमारा सहर इस्तित है तो आए कि आकास गंगा में हमारा देश से इस्टित है तो को हो जाएगी मंदाकिनी आकास गंगा ठीक है चलिए मंदा आकास गंगा कितनी है सो अरब से भी अधिक उन में से एक आकास गंगा अपनी भी है चलिए तो देखते हैं मंदाकिनी आकास गंगा तो ब्रहमांड में मैंने क्या ब हमारा सूरज किस आकास गंगा में इस्तित है तो मंदा की नहीं है हमारा गिरह किस आकास गंगा में इस्तित है तो कहेंगे मंदा की नहीं समझ में गया तो हमारी जिस मंदा की नहीं आकास गंगा को हम दुद्ग मेखला क्योंकि यह दूद की तरह सफेद और उजली है तो हम इ एक लेक्सी भी कहते हैं क्या कहते हैं दुद्गमेकला- Пон cyngia आक्सइब हैं हम इसको कहते है हमारी यह Ocker ग Aiです क्या है में थे में इसक पूचा जाता कि हमारी आकासइब किस परकार है तो हमारी आकासइब सर्पेल आकार की है जो हमारी आकासइब है कि तीन भुजैये हैं सूर जो है मंदाकनी आकास गंगा का अपने सौर मंडल के साथ क्या कर रहा है चक्कर लगा रहा है और मंदाकनी आकास गंगा में हमारा सौर मंडल जो है सौर मंडल में क्या क्या सामिल किया जाते हैं उस केरा जाते है कुछ विःए गिरह आ जाते है कुछ तर गिरए आ जाते हैं विश्क बारे में आके बात करने रूए फ़र से बता दूँ मन आकासगंगा का अपने पिंडों के साथ क्या कर रहा है जगर लगा रहा है ठीक है तो सूर्य जो है यानि कि यहां पर आपको देखे जाएगा सूर्य मैं आपको जूम करके देखा दूँ सूर्य जो है मंदाकनी आकास गंगा का सूर्य जो है मंदाकनी आकास गंगा का यहां पर देखे जाएगा का केंदर जिसको बल्ज कहते हैं तो सूर्य इसक केंद्र का या का बाईस से 25 करोड बरसों में एक चकर पूरा कर लेता है इस समय को यानि की 22 25 करोड बरस को हम गंगे बरस या गेलेक टेक एअर कहते हैं मैं फिर्से बता दूँ सूर जो है मंदाकनी आकास गंगा का अपने पिंडों के साथ क्या कर रहा है चक्कर लगा रहा है और वो चक्कर जो है वह है पच्छीस या बाइस से पच्छीस करोड बर्सों के मत brush 25 करूण बरसों के अंदर और बरसों में लगा लगा लेता है पूरा कर लेता है और इस क्या कह देते हैं हम करे l-, आपको लिख से राएगा कह रणें से यह कैसे लिख देए हैं किसे कहते की चलिए तो हमारी जो आकास गंगा है हमारी जो मंदाकिनी आकास गंगा है इसकी पडोसी आकास गंगा की अगर बात की जाए तो इसकी जो पडोसी आकास गंगा है उसका नाम जो है वो है आपका एंड्रो मेडा फिर से बता दूँ मैंने क्या बता है हमारी इस पडोसी आकास गंगा की जो वो सर केते हैं या दुद्गु मेकला आकास गंगा कहते हैं ब्रमाण में पाई जाने वाली जाने वागते हैं, प्रमाण में क्लेक्सि के बादे में नेक्स्ट बात करते हैं आगे हम थोड़ा सा जानकाली ले ले लेते हैं डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट के बारे में थोटा छोटा सा टॉपिक है दो सब लाइनों का इसमें है तो वैसे इसका नहीं है लेकिन मैंने हलका सा इससी डुड़ी कुछ बाते आ रही थ हैं तो डॉपलर विस्तापन या डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट क्या होता है तो इस इसका क्यों यहां पर रखा गया उसको भी आपको समझ में आए जागा तो इसके तहते यानि डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट के तहत जो इस्पेक्ट्रम होता ह है स्पेक्ट्रम में जो सात रंग होते हैं सात रंगों में से यह दी बैंगनी रंग का क्या होता है विस्तापन होता है तो आकास गंगाएं क्या कर रही होती हैं आकास गंगाएं एक दूसरे के पास आ रही होती हैं इस तरह से यानि कि मल यह देवयानी और यह आपका मिलकी बे या फिर मंदा की नहीं तो एक दूसरे के पास आ रही होती हैं कब जब आपका बैंगनी रंग का क्या होता है विस्ता हमारा क्या है कि आपको पता होगा मैंने क्या बताए था कि आकास गंगाई जो है एक दूसरे दूर जा रहे हैं तो इसका क्या मतलब हुआ कि स्पेक्ट्रम में जो रंग है उसमें से जो लाल रंग है उसका क्या हो रहा है विस्तापन हो रहा है तो यह है यह काड है कि हम यह कह या इसी को ही हम क्या किया देते हैं Doppler effect या Doppler पर हाँ क्या क्या देते हैं तो को हमें फिर से बता दू इसके back spectrum में ति बैंगनी रंका प्विस्था बन होता है ता आकास गंगा एक दूसरे Griffin के पास आ रही होता है अगर लाल रंका बिस्थापन होता है थर और यह भर आपक dob को मंदम्राउच तो मंदम्रा इनि आपका प्रतिवी स्थेत है ह्या प्रतिवी से दूर जा रही है किए फिर सर से दूर जा रही है दलता जारह ऐ कि अगर एक ने बर फिर इत स्वकंगे तो चलिए फिर शुरुबाद कर लेते हैं निहारिका रिए तो आकास गंगाओं में इस तित बहुत ही चमकीले धूल और गैस के बादल होते हैं मैंने आपको बताया था कि ब्रह्माड जो होता है ब्रह्माड जो होता है आकास गंगाओं के समु को हम समिलत रूफ से ब्रह्माड कहते हैं तारों के तारों धूलकड़ों और गैस के बादलों को समि किसमे हैं आकास गंगा काई भागें निहारिका होती है उसमें क्या होता है दूल और गैसों के ये बादल होते हैं क्या कहलाते हैं निहारिका कहलाते हैं किसमे होते हैं ये आकास गंगा में ही होते हैं तो आकास गंगा में इस तित बहुत ही चमकिले और दूल के दूल और गैस helium gas तता अन्य आयनी करत जो प्लाजमा होते हैं वो मौझूद होते हैं और इसी प्लाजमा से क्या होते हैं या करें जो निहारिका हुट रहे हैं निहारिका से ही क्या करते हैं तारे जन्म लेते हैं हम कह सकते हैं निहारिका से ही तारे तता अन्य आकासी पिंड जन्म लेते हैं निहारिका को ही हमारे सौर मंडल का जनक भी माना जाता है निहारिका बहुत चमकीले होते हैं और इमने अगर सबसे चमकीले निहारिका की बात की जाए क्योंकि निहारिका चमकीले होते हैं साथ ही सबसे चमकीला निहारिका है उसका नाम है औरियन औरियन निहारिका या औरियन जन्म हुआ माना जाता है तो आप से अगर यह पूचा जाता है क्या निहार का आकास गंगा का भाग है तो हाँ है क्या सौर मंडल का भाग है नहीं है चलिए यह हो गया आपका निहार का के बारे में छोटा सा पर्च है नेक्ट बात करते हैं छोटा सा टॉपिक जिसको हम कहते दार्क मेंटर या आंदर पताथ ठेक है आंदर पताथ इसको छोटए दो लाईनों में समझते हैं, किलियर करते हैं बैग्यानिकों का मानना है कि यह हमारा जो ब्रहमांड है, इसमें जो चीज़ां हमें दिखाई देती हैं, उसका तो दिरभ्व्यवान आप करी लें किनारे, और जो हमें चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं, उसका भी द्रभ्यमान एक तरफ निकाल के रख लें, तो जो न दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, और जो दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, तो दोनों का अगर अंतर निकालें, तो 90 से 95 परसेंट तक निकलता है, अब कि इन का इन ब्रहम इन बैग्यानिकों का ये मानना है कि ब्रहमांड में अनेक ऐसे भी पदार्थ मौजूद है जो कि हमें दिखाई नहीं देते उसके बाद भी ब्रहमांड का 90 से 95 परसेंट दिरभ्यवान इन ही न दिखाई देने वाले पदार्थ के कारणर होते हैं मान हमारा ये पूरा ब्रहमांड है मान लीजिए हमारा ये पूरा ब्रहमांड है और इस ब्रहमांड मान लीजिए हम बहुत सारी चीजें इकटी कर लेते हैं ये वाला और ये वाला ये वाला और क्या कर लेता हूं ये और ये और ये और ये मान लीजिए हमारा पूरा ब्रहमांड है इस तरह से हम इसको कर देते हैं माल लीजिए हम इस च्रहार मैंने कर दिया तो लेकिन हमने क्या कर दिया यह उठाया एक यह उठा दी तो कर रुड़ कर दिंगा इंगा यह निकाल दी तो ऐसे करके मां लीजी यह सारी आकास दिना निकाल दी जितनी वी आकास दिना सब को मिला मिलू कर क्या कर लिया हमने आकास गंगा किनारे रख लिए तारे सारे उठा कर रख लिए तो सब का जो दिरभ्यमान निकला वो कितना निकला सो में से सौ में से कितना निकला हमारा दस किलो गिराम या हम कह सकते हैं साथ किलो गिराम या कहा सकते हैं कि सौ में से पूरा ब्रह्माड है उसका दिरभ्य मारे सौ किलो उसमें से कितना निकला सारी आकस गंगाओं को निकाल करो सारे जितना भी गिर है उप गिर है सब हैं उनको निकाल तो कितना निकला हमारा सिर्फ और से साथ किलो निकला बाकी का अब यह पूरा है माली जी यह पूरा हमारा आकास यह पूरा जो हमारा काली देख रहा है यानि कि इस पेस इस पेस देख रहा है एक दम काला काला देख रहा है चार और चार और एक दम काला काला देख रहा है उस के बाद ही बाद भी इस काले काले यानि कि जो खाली जगह है जो जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है उसका द्रभ्मान पूरे जो माल है यानि कि आकास गंगा है तारे सभी को मिलाकर उन सभी को मिलाकर केवल साथ या आठ परसेंट ही होता है और जो हमें नहीं दिखाई देने वाला पदार्थ है उसका दिर्विमान नब्बे से पिच्यानवे परसेंट तक होता है यह मानना है समझ में आ गया ना मैं फिर से बोल दूँ बैग्या निकों कमाना है ब्रह्माने की कल आकास गंगा है तारे ग्रहमें और क्यों वज़े से इतना दिर्विमान नहीं है बलकि इनका यह मानना है कि ब्रहमान ने कैसे पदात्मी जो हमें दिखाई नहीं देते और दिखाई नहीं देते उसके बाद भी इस ब्रहमान नब्बे से पिच्याने परसेंट दिर्विमान इनी न दिखाई देने वाले पदार्थों ने घेर रखा है तो यह ओगया एक चोटा का छो वीडियो है वो नीचे कमेंट box में तरह के दे रहा हूं comment box में आपको ये वीडियो का LINK मिल जाएगा आपका पूरा बी को कि मिल जाएगा economy आपका world जोगारफी इंडियान जोगारफी इंडियान the quality कुछ भी हो नीचे में और नीचे disruption में में आपको दे दूगा बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की वीडियो उच पर आपको आनंद लीजिए और आगे नेक्स टॉपिक के सुरू करने से पहले बता दू कि आप जब चैनल पर जाएंगे तो आप उसको सब्सक्राइब तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अ इंडियन जियोर्फी की बात करें तो एक सब्सक्राइब मिल जाएंगे जीब इग्यान की बात करें तो एक सब्सक्राइब करते रहे तो चलिए नेक्स टॉपिक शुरू करते हैं और पहले मैं आपको बता दू हैं कि यहाँप र जो है आप नोट्स यो खरी सकते नहीं तो आप 900 99 वाला गर लेना चाहें तो बोले सकते हैं नहीं तो आपको फिरी भी यहाँ पर मिल जाएगा physics आपको देखने को मिल जाएगा आप नीचे क्लिक करना physics मिल जाएगा chemistry की बात करने तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो इंग्लिस और हिंदी दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा वर्ल्ड जोगर्फी मिल जाएगा 200 99 में भारत का भूगोल आपको 99 मेंobile जीब जोगर्फी जो एक पीपर फिरी मिल जाए इंगा यहांपर देखने Ctrl आपका इसमें पूरा जी ऐसा जोकी अगर सारा जोड़ते हैं खरीकते हैं जीस का तो हमें बढ़ेगा दस जाररें में जो कि मैं सिर्फ पर यहां पर दे रहा हूं यह है आपका सारा मैंने आपर दे दिया है आप किसी को भी डाउनलोड कर सकते हैं फिर ही और फिर दोनों आपको देखने को मिल जागा तो चलिए नेक्स टॉपिक सुरू करते हैं और मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखन को ढो जो मुझे जानते हैं पुराने समय से मुझे जानता हूँ कि हमेशा मैं बड़ा ही वीडियो बनाता हूँ ठीक है और इस वीडियो का एक छोटा सा पर्चे में दे देता हूं अपने बारे में मैं अनुरा मिस्तर हुँ और लगब बहुत 3-4 साल में पढ़ाता हुई इंडियान जोगर्फी का history, जोगर्फी, worldview एंडियान एकॉनमी और बायो का मैं वीडियो और हिस्ट्री बगीर का मैं दे चुका हुँ आपको जिससे लोगों को लाग हो रहा है आनंद ले रहे हैं जो कि मैंने सीरीज बनाई है जिसका नाम रखा है zero to hero guaranteed zero to hero कैसे होगा कि आप माल लीजिए कि आपको किसी भी तरह से आनि कि आप पढ़ने बैठे हैं और पढ़ने के बाद आपको जुगरफी का चीवी नहीं आता है तो मैं आपको इस बात की गार्ण्टि लेता हूँ कि आज जगर्फी के लिए आप क्या बन जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद आप hero ben जाएंगे, hero बनने के लिए शर्ट सरफ इतनी होगी कि आपको इस वीडियो को देखना होगा इसे बात की गारंटी लेता हूँ, बस सर्त मैंने बता दी कि आपको वीडियो देखना हुगा, जो लोग मुझे जानते हैं, पहले से जो मेरे वीडियो देखते हैं, उनके बारे में, उन्हें कुछ बताने की जरूथ नहीं है, मैं बस इतना जानता हूँ कि मैं कहके ले लेता हूँ, मैं subject की कहके ले लेता हूँ, क्या ले लेता हूँ class लेता हूँ, मैंने history की class जोगरफी बैसे ही जब आप इस वीडियो को देख लेंगे, तो आप जोगरफी के जितने भी person होंगे उनकी कहके ले लेंगे, तो यहाँ पर ले ही रहे हैं हम क्लास भी ले रहे हैं उसके बाद हमें एक जम में जाके वहां पे सॉल्व करना है तो चलिए फिर आज इस वीडियो को शुरू करते हैं और सर्थ मैंने बता दी कि आपको इस वीडियो को बड़ा धहर के साथ देखना पड़ेगा क्योंकि हम नए व्यक्ति से कनेक्ट नहीं हो पाते हैं नए व्यक्ति से कनेक्ट होने के लिए सर्थ सिर्फ इतनी होती है कि आपको कुछ समय देना पड़ता है क्योंकि मैं आपको और आप मुझे नहीं जानते हैं तो जब नहीं जानते हैं तो जानने के लिए हमें कुछ समय देना पड़ेगा तो इस की गारंटी देता हूँ, कि आप सिर्फ 10 से 15 मिनट का वीडियो देख लेना, उसके बाद आप मुझसे connect हो जाएंगे, और मैं इस बाद की सर्त लगाता हूँ, कि आप 12 से 20 गंटे का वीडियो देख लेंगे, तो आप बोर नहीं होंगे, आपको पूरा आनंद आएगा, पूर थोड़ा सा अलग style में यहां पर हम देते हैं, हम teacher बनके नहीं पढ़ाते हैं, हम यहां पर बच्चा बनके और एक आम भारती बनके पढ़ाते हैं, एक आम भारती जो होता है, वो आप लोग समझे जीते हैं किस तरह का होता है, तो चलिए फिर आपका यह जो इंडियन बनकारी लेंगे कि इस वीडियो में हमें क्या-क्या पढ़ना है, और शुरू करने से पहले बता दूँ कि आपको यदि वीडियो पसंद आता है, तो like, share, subscribe करना ना भूलें, साथी comment करके थोड़ा सा बता दिया करें, छोटे-मोटे comment डाल के बता दिया करें कि वीडियो कैस लगा, ठीक है, और चलिए, तो नेदर डालते हैं आपका इस वीडियो में हमें क्या-क्या पढ़ना है, इस वीडियो में संपूर अध्यन होगा, आपका एक-एक फिरसन जो आप हल कर पाएंगे, ठीक है, सबसे पहले इसमें बात करेंगे, आकरती, इस्तिती, विस्तार के बारे में, इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे, सीर्स पांच, छेतर वाले राज्यों के बारे में, पड़ेसी दोसों की सीमा पर अवस्तित राज्यों के बारे में, भारत के अंतिम सीमा बिंदूओं के बारे में, प्रमुक अंतराश्टी सीमा रेखाओं के बारे में, चर्चा करेंगे बारती संग था इनके राज्यम के इंसादर प्रदेसों के बारे में बात करेंगे बारत की समुद्री सीमा के बारे में बात करेंगे जिसमें प्रयादिसिक समुद्री सीमा जाती है अविछिन मंडल समुद्री सीमा जाती है अनन आर्तिक छेत्र भी आ जाता ह बारत की चक्टानों के बारे में बात करेंगे जिसमें आपका गौंडुमाना किरम की चक्टाने, कुडपा किरम की चक्टाने, बिंधेन किरम की चक्टाने, दाड़बार किरम की चक्टाने, आरकिन किरम की चक्टाने, दक्कन ट्रैप के बारे में चक्टा करेंगे इसके बाद हम आगे आजाएंगे भारत का भागुलिक प्रिदेश जिसमें हम भारत का भागुलिक प्रिदेश जो है हम इसमें छे प्रिकार से पढ़ने वाले हैं जिसमें आ जाता है उत्तर, उत्तरी परवती छेत्र, उत्तरी मैदान, प्राज़ी पी पठा, रेगिस्तान, टटी यह मैदान और दीप समुः ठीक है? तो इसको हम एक एक करके समझे कैसे हम पढ़ने वालें तो हम यहाँ पर देखेंगे हैं भारत की भूव आकृति यानि की पूरा भारत देश है, उसकी भूव आकर्तियों को हम साधार रूप से छे भागों में यहां पर देखकर पढ़ने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला जो आता है, उत्तर का हिमाले, परवल सिरंखला, दूसरा जो आ जाता है, प्राई दीप ये पठार, तीसरा जो आ जाता है, त्टवर्टी ये मैदान, उसके बाद आ जाता है, उत्तर भारत का मैदान, उसके बाद आ जाता दीप समू, उसके बाद आ जाता भारती मरिस्ता, जिसको हम रेग इस्थान भी कहते हैं, उसके बाद हम यहां पर सबसे पहले बिवाजन करेंगे, हिमाले का बिवाजन, जिसमें सबसे पहले पढ़ने वाले हैं, ट पंजाब हिमाले आ जाता है, कुमायू हिमाले आ जाता है, नेपाल हिमाले आ जाता है, और असें हिमाले आ जाता है, हिमाले के प्रमुक हिमनत के बारे में बात करेंगे, जिसमें आपका सियाचिन, हिस्वर, व्याफो, वाल्टोरो, बातुरा, खुर्दोपिन, जेमू, गंग करने वाले, उसके बाद उत्तर भारत का मेडान में हम देखें कि इसमें आपका खादर, भांगर, भावर तरही आ जाता है, इसके बाद हम हिम्नदो के बारे में हम तोड़ी स्टर्चा करेंगी जिसमें देखेंगे ससाइनी या फिर स्याचिन बढ़ी है, यानि कि क्यों बढ़ी है, तो हम यहाँ पर कुछ टोपिक्स जो हैं, जैसे की कुछ बंदे जो थे बंदे नहीं बच्छे कह सकते हैं, तयारी करने वाले लोग बो जाते हैं, कोर्ट में और महाँ पर केस करते हैं, कैसे ऐसे हमने मालवा का पठार, बुंदिर blogs का पठार, बियानिज इने अधार. पहाडियों के बात करें दर्रों के बारे में बात करें जैसे थाल गाट भूर गाट पाल गाट और शेहन कोटा दर्र इनके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं नेक्स हम बात करेंगे तटवर्ती मैदानों के बारे में पश्मी तटी मैदान, पूर्वी तटी मैदान के बारे में, दीप संहू के बारे में चर्चा करेंगे, बंगाल की खाड़ी के दीप देखेंगे, अरब सागरी ये दीप हम बात करने वाले हैं, इसके बाद हम आगे पड़े जाएंगे अपवाद अंत्र के बारे में या निगी ड्रेनिंग सिस्टम के बारे में बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है यह इसके बारे में आपर चर्चा करने बारे में इसके हम बात करेंगे जल गिरड छेत्र यानिगी कैच्चमेंट एरिया के बारे में बात करे हैं जिसमें आ जाता है हिमाले अबपात नतर में सिंदु नदीत अंतर गंगा नदी तंतर भ्रृत नदीतं ठीक दूसरा जो आजाता है तो इसमें हम आगे बात करने वाले हैं इसके बाद हमें बारे में सतलज, व्यास, रावी, चिनाब, छे लंग, छे नदियों के बारे में आप पढ़ने वाले हैं, इसमें बाइं तट से मिलने वाली नदियों के बारे में बात करें, जिसमें चासकर, सियांग और सियगार हो जाती है, दाइं तट से मिलने वाली नदियों के बारे में श्यूय काॉपूर से कंशius काॉबं कुलाप seul के वारे में बहुत दर्म वाहाउनी के बारे में नीज भी वाईंख सब्सक्रांगी रफे गiteit के बारे में तोड़ी से चानकारी लेंगे इसमें आप का हो जाता हैं चंबल नतीबित बेटवा नतीगे तुसमें आज़ता था है भामै कामिंट निक बात करेंगे बर्भपतक अरबर संख सिहता हिवाद सिपटा heading Yanti यृ गंस जो सिले बारें साहिक बात करेंगे भंगाल कि खाडी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में दामुदर, स्वड़देखा, बैतरडी, व्रामडी, वंस्तारा, महानदी, गुदावरी, कावेरी, किष्णा, पेनार्ग पहगई पढ़ने का तरीका बता दू, इसकी लंबाई, उद्गमिस्तान, किस तरह से ये सारी की जमिया पर पढ़ने वाले हैं कुछ अन्य नदियों के बारे में बात करेंगे जो बंगाली खाड़ी में अपना चल गिराती हैं लूनी नदी, सामर्वती नदी, माही नदी, घगर नदी, नर्मदा नदी, तापी, सतरंजी, भादर, मांडवी, जुआरी, सावरती, पेरियार, बरत, पुझा और बेमानाद नदी इसके बारे में हमें याँ पर बात करने वाले हैं नदाब बात करेंगे राज टता केंसाजी प्रदेशसों की जीलों पारे में जम्मु कुरजमी, बुलर जील, डल जील, गाडसर जील, सेसनाग, वैरिनाग, कौसर Nummer, तेसमरी, गंगावल और मानस बारे में इमाचल प्रिदेश की नदियों के बारे में बिरंगु, मच्छी ताल, रेडुका, सूरज ताल, चंदर ताल, उत्रागंड की बात करें तो न्यनी ताल, डोडी ताल, भीम ताल, साथ ताल, देप ताल, हे ताल, खुर्पा ताल, रक्ष ताल, नौक. नेक्ट बात करेंगे पंजयल की सुखना जील, राहस्तान की बात करें तो रायसामण, जैसमण, नकि, सांभर, फते साग, लूण-करसर, डीडवठव, फाहुला, आना सागर, डेवर, कुचला अन, उसकर जील, महरास्य की बात करें चरनाट की तो वेलांदूर जील, केरल की की बात करें तो कोडाई कनाल काली वेली जील आंत्र प्रतिस की अगर बात करें तो कोलेरू जील पुलकर जील तेलंगाना की बात करें तो हुसें सागर जील नागार जुन सागर जील नेक्ट बात करें उडीसा की तो उडीसा में आपका चिलका आ जाता है मड़ीपूर में आ चले थे हैं य। शुलिया जल्पृप्रात, मेधाले के जल्पृप्रपा, जहार खंड के , उड़ी शाद के, माहराष्ट के, मध्पर्दिस के, तमिल नाडू के, केयरल के, कनला का तके , जिसकी आप कहो चुलिया जल्पृप्रपात , क राजर जल्पृपात , वारही पानी इसके बार डूडूमा बजराही अमबोली ठीक है इस तरह को खुछ जरब पर पाते हैं चले आई सबसे पहला टॉपिक देखते हैं भारत की आकृती इस्तती एवंबिस्तार से पोजीशन एंड एक्स्टेंशन फिर से बोदू पहला टॉपिक आकृती इस्तती किसके उपर गिलोब की उपर यानि कि जो हमारी क्रत्वी है इसके उपर भारत कहां पर इस्तत है इसका विस्तार कितना है इसकी लंबाई कितनी है इसकी चोडाई कितनी है इस तरह से आई ये सबसे पहले सुरू करते हैं हमारा एक छोटा सा परचा ले देते हैं फिर हम आग दाग से लेकर नीचे चलते चले आएंगे कन्या कुमारी तक कितना है फैला हुआ है लगवग 3200 किलो मीटर तक फैला हुआ है पूर से लखे पश्चिम तक की अगर जाएं पूर से पश्चिम की और जाएं इस तरह से देखें तो यहाँ पर जो फैल लंबाई है इसकी है कितन 3200 किलो मीटर और चोडाई की अगर बात करें तो 2900 किलो मीटर इसकी चोडाई है मोटा मोटी बता रहे है ठीक है इस्टिती की अगर बात करें तो उत्तरी गोलार्थ में यह इस्टित देश है ठीक है करकर रेखा जो है हमारे भारत देश से बीचो बीच से गोजरती है जो क की मुक्य भूमी का बिस्तार जो है नीचे से देखें यहां से शुरू होता है आठ डिग्री चार मिनट उत्री आचांस से लेकर चलते चले हैं नो, दास, ग्यारा, वारा, तेरा, चौदा, पंदा, सोले, सतर रठार हैं 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 तर यानि कि दक्षिट से उत्तर क्यों अगर हम जाएं तो आठ डिग्री चार मिनट से लेकर 37 डिग्री छे मिनट उत्री आचांस के बीच में यह फैला हुआ है डिटेल में हम जानेंगे ठीक है पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें यहां से पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें तो यहां पर यह है आपका पश्चिम और यह है पूर्व तो पश्चिम से पूर्व की अगर बात करें तो यहां पर 68 डिग्री 60 मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर चलते चले हैंगे दच्छेट से उत्तर कितना देशांत्रों का विस्ता कितना आच्छांसों का विस्ता रहे हैं? 30 आच्छांसों का प्रतियेक एक अच्छांस को पार करने में प्रतिवी को कितना समय लगता है? समझ रहना ना भारत साथ देशों के साथ इस्तली सीमा बनाता है जिसकी कुल लंबाई की बात करें साथ देश कौन से हो जाते हैं यहां से पाकिस्तान से गुजरात का चलता चला जाता है इस तरह से चलता जाता है पाकिस्तान पाकिस्तान के बाद यह इस तरह से अफगानिस्तान अफगानिस्तान के बाद यह चीन आ जाता है चीन के बाद फिर यहां पर नेपाल आ जाता है नेपाल के बाद फिर यहां पर भूटान आ जाता है की कुल लंबाई जो है कितनी है मपंद्रहजार दू-सो किलो मीटर है. overdose on ऐसे ज्माट い सीमा की अगर बात करें है तो तथी सीमा यहान से गुजराद से शुरू होती है इस तरह से इसके वाद हम डिशे में जाने तो कुली जो तट्रेखा हो जाती है भारत की तठी सीमा हो जाती है 7516 या मोटा मोटी जो होती है चीज यह सोले होता है लेकिन पॉइंट में कुछ करके चिसलिया आपका सत्रे लिग दिया है तो 7570 किलिमिटर है भारत में बरतमान में 2021 में अगर बात करें तो 28 राज्य तथा 8 की इंसासित प्रदेश है ठीक है तो चलिए फिर आपका शुरुबात करते हैं आगे बढ़ते हैं सबसे पहले भारती इस्तिति यह विस्तार के बाद में तो भारत की आकरती जो है चतुसकोड़ी है चतुसकोड़ी है का मतलब भारत जो है चार इस तरह से फ्यला हुआ है एक यह एक ही है इस तरह से चतुसकोड़ी यानि चार इसकी एक तरह से बोजाएं बनती आपको दिख रहे हैं भारत की इस्तिती उत्री गुलार्द तता पूर्वी गुलार्द में है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि आचांस की दरश्टी से भारत उत्री गुलार्द का देश है तता देशांतर की द्रश्टी से हमारा पूर्वी गुलार्थ का जैसे भाया यह कैसे हो गया तो आए इसको किलियर करते हैं मान लीजिए हमारा गलोब यानिकी हमारी प्रत्वी है और प्रत्वी पर केस तरह की रेखाएं होती है दो तरह की रेखाएं मानी जाती है जिसमें ख जीरो डिगरी देशांतर को हम कहते हैं, प्रधान या मुतर है, यानि कि जीरो डिगरी देशांतर जो है, बीचो बीच पे प्रत्वी के ऊपर खीची जाती है, इस तरह से, यानि खड़ी खड़ी रेखा इस तरह से खीची जाती है, तो जीरो डिगरी देशांतर के पूर बाल गोलार्द हो जाता है फूर्वी गोलार्द हो जाता है जीरो डिगरी के पस्षम बाला क्यात्र जो हो जाता है वो पस्षमी गोलार्द कहलाता है। समझ पा रहे ना तो भारत कहां पर मैंने बताया था भारत का आचांसी देशांतरी विस्तार कितना है तो भारत का देशांतरी विस्तार जो है मोटा मोटी 68 डिगरी पूर्वी देशांतर से लेके 97 डिगरी पूर्वी देशांतर में है समझ रहे ना तो पूर्वी सब्द का इ यानि कि भारग जो है पूर्वी गोलार्ट का देश ए देशांतर की आदार पे वहीं हम अगर बात करते हैं फिर से गलोब बना देते हैं इस तरह से मान लिजी तो हमने जीरो डिगरी आचांस कीजी दिया तो 0 डिगरी आचांस को हम कहते हैं विश्वत रेखा का मतलब है प्रत्वी के बीचों बीच में आने कि 2 भागों में यह बाढ़ देता है तो 0 डिगरी के उत्तर वाला भाग उत्तरी गुलात कहलाता है और 0 डिगरी के धिश्ड़ वाला भाग दच्छडी गोलार्द कहलाता है और भारत का आच्छांसी बिस्तार कितना है तो भारत का आच्छांसी बिस्तार जो है आठ डिगरी से लेकर कितना माना जाता है 37 डिगरी उत्री आच्छांस माना जाता है समझ रहा है तो पूर्वी देशांतर और उत्री आच्छांस का देश होने का मतलब सीधा सा ये हुआ कि भारत देश जो है पूर्वी गोलार्द तथा उत्री गोलार्द में इस्तित देश है तो उत्री गोलार्द में कब जब आचांस की दरश्टी से देखा जाए क्यों क्यों क्योंकि आठ डिगरी उत्री आचांस से लेकर 37 डिगरी उत्री आच अच्छांस तक इसका क्या है आच्छांसी विस्तार है मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर आठ डिग्री से लेकर यहां पर मैं जून करके दिखा देता हूं आठ डिग्री से यहां से चलता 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 आठ नो दस ग्यारा तो आठ डिग्री से आठ डिग्री पूर प्रवी देशांतर से लेकर सतानवे पूर्वी देशांतर तक इसका अच्छा देशांतरी विस्तार है तो उत्री गोलार्द तता पूर्वी गोलार्द में इस ते देश हैं पूर्वी गोलार्द में इसको मैंने क्या बताया कि आच्छांस की दरश्टी से ये बोला जाए तो उत्री गोलार्द में इस तत्त यानि कि यहां से सुरू होता है इस तरह से चलते चले जाते हैं चलते चले जाते हैं और 77 डिग्री लद्दाक में खतम हो जाता है वहीं देशांतरी बिस्तार की अगर बात की जाए तो देशांतरी बिस्तार जो है 68 डिग्री साथ मिनट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में इस्तिया से सुरू होता है अर्षट एकतर एस तरह ठीक है तो भारत जो है भारत जो है बिस्त में सेत्रबल की दिरश्टी से सात्मा सबसे बड़ा देश है वहीं जनसंक्या के आधार पे यह दी देखा जाए तो भारत जो है दूसरा सबसे बड़ा देश है उसके बारे में आगे बात क जाए देश का मानक समय जो है पूर्वी देशांतर है साड़े व्यासी पूर्वी देशांतर है जो कि भारत के उत्तर प्रदेस नामक एक राज्ज में मिर्जापुर नामक जिले से होकर गुजरता है यह ग्रीन विच समय से साड़े पांच घंटे आगे है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि किस तरह से होता है ठीक है तो मैंने क्या बताया कि भारत का मानक समय रेखा जो है वह कहां से गुजरता है साड़े व्यासी पूर्वी देशांतर माना जाता है वो ग्रीन विच से यानि कि लंदन का जो ग्रीन विच से यानि जीरो डिगरी देशांतर से क कितना आगे है, 320, जाते हैं तो क्या होता है سमιज होता है पिलस होता है, और पस्रिम क्यों रहते हैं यानिकि जिरो डिगरी डिशांतर के पूर पस्रिम क्यों रहते हैंगे, तो समय जो होगा घटेगा, ठिक, और मैंने आपको बताया था, कि किस प्रत्वी को एक डिगरी पार करने में कितना समय लगता है चार मिनट समय लगता है इसके बारे मैं आगे बात करेंगे अभी केवल आप सुन लीजिए चलिए तो मैंने क्या बताया भारती मानक समय रेका साड़े ब्यासी पूर्वी देशांतर पर इस्तित हैं और भारती मानक समय रेका भारत के पांच राजियों से होकर गुजरती है तो पांच राजि कौन कौन से हैं तो यहाँ पर सबसे पहला जो आ जाता है उत्तर प्रदेश यहां से सुरू होता है इस तरह से हम यहां पर देखा सकते हैं आपको इस तरह से कि आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश इस तरह से आता है उत्तर प्रदेश से होता है उत्तर प्रदेश से मिर्जापुर्विं प्रिविस करता है उसके बाद मत्य प्रदेश से जाता है फिर चतिसगर फिर उडिशा फिर आंध प्रदेश से होता हुआ ये गुजर जाता है सम भारतिय मानक समय और ग्रीन विच के समय के बीच में साड़े पांच घंटे का अंतर होता है यानि कि भारती समय ग्रीन विच के समय से क्या होता है आगे चलता है भारत क्यों चलता है उसको हम आगे किलियर करेंगे भारत का कुल छेत्रपल जो है 32,87 या 263 बर किलो मिटर है जो सबसे बड़ा गिस हैं भारत मैं बारत में बस्व की ज संक्या का सत्रे दसमलब पांच पर सेंट हिस्सा निवाज करतीय है और जन्तंक्या की अधर कर भारत जो है दूसरा सब से बड़ा दे से आगे हम केलिए करेंगे भारत का बस मैं चेतमरी द्रश्टी से शात्मा आजाता है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है, नमब एक पर आपका चीण, जन संक्या के आधार पर, नमब दो पर भारत, नमबर तीन पर U.C. U.S. A. नमबर चार पर इंडोनेसिया, नमब पर पर ब्राजीel, नमबर छे पर आपका पाकिस्तां, नमबर साथ पर नाइजीरिया और नमबर आठ पर जो आपका आजाता है वंगला देश आजाता है ठीक है छेत्रफल के आदार पर बात करें कि दुनिया का सबसे अधिर के छेत्रफल वाला जो देश है वो है आपका रूस नमबर एक पर रूस आता है दूसरे नमबर पर आपका कैनेडा आ आता है आपका Australिया नंबर साथ पर आपका नंबर जो आता है वह आता है भारत का नंबर नांज़ता मा जो है वह है अर्डेण्टीना ठीक है तो फेर से डाल दूं सबसे नंबर एक प्या आता है आपका रूस दूसरे नमर पर डेसे नमबर 3 पे आपका चीन, नमबर 4 पे USA, नमबर 5 पे ब्राजील, नमबर 6 पर आपका उस्टेलिया और नमबर 7 पे आपका आता है क्या भारत समझगा ना चलिए तो भारत से बड़े देशों की मैंने आपको बाद बतारी रूस, केनेडा, चीन, USA, ब्राजील, और अस्टेलिया बारत साथ में नमबर 5 पे बारत में गाउं की संख्या की अगर बात की जाए तो लगबग 6 लाख 49,000 बाहरत में गाउं हैं जो 2011 की जनगरना के साफसे 2021 की चलना है इसकी जनगरना होगी उसकी आतार पे हम बात करेंगे ठीक है चलिए आगे बात करते हैं पश्चिम से पूर की और मैंने आपको बताया था कि प्रत्वी जो है पश्चिम से पूर की और घूमती हुई प्रत्वी का लगबग 360 देसांतर रेखाए हैं और प्रत्वी को 360 रेखाए हैं या कर 360 देसांतर रेखाओं को घूमने में या फिर पार करने में 24 घंटे यानि कि 14440 मिनट का समय लगता है और प्रत्वी को मैंने आपको बताया था कि प्रत्वी जो है 4 मिनट में 1 degree देसांतर को पार कर पाती है इसलिए भारत के पश्चिमी सोर ज़ो कि आपका अर्सट डिगरी 7 मिनट पूर्वी देशांतर से लेके पूर्वी छोर जो इसका है 97 डिगरी 25 मिनट पूर्वी देशांतरक भूमने में प्रत्वी को लगबग 120 मिनट का समय लगता है यानि कि आणाचल प्रदेश को गुर्दिरात के मद्दिल लगबग 2 गंटे का अंतर होता है इसका मतलब हुआ वहा का यानि की मद्दिया का मानक समय जो मानी जाती है वहीं का जो समय होगा वहें पूरे देश का समय मान लिया जाता है तो भारत में इस समस्या का समाधान करने के लिए साड़े 82 पूर्वी देसांतर को भारत के मानक समय के रूप में निधार किया गया है याणिक साड़े 82 पूर्वी देसांतर को पर जो समय होगा भे पूरे देस का समय मानद आएगा इसका मतलब अंतर राह्ष्ट्य मानक समय रेखा जो होती है जीरो डिगरी देसांतर लंदन के ग्रीन बिच नामकिस्तान से गुजरती है और वहां से भारत जो है साड़े व्यासी पूर्वी देसांतर में तो इस्तित नहीं है मतलब साड़े व्यासी पूर्वी देसांतर जो है वो बीचों बीच से गुजरता है इसलिए उसको मानक समय यह खाम माना गया है तो जीरो डिग्री देशांतर से लेकर साड़े ब्यासी पूर्वी देशांतर किमत साड़े पांच घंटे का समय अंतराल है यानिकि साड़े पांच घंटे का अंतर है क्योंकि भारत जो है पूर्वी गोलाग में इस्तित है इसलिए मैंने आगको बताया था कि बारती ये मानक समय साड़े व्यासी ॐ पूर्वी देशांतर यानि कि गिटीन विच के समय से साड़े पांच घंटे आगे होगा इसका मतलि अग्योगा कि भारत में साम के साड़े पांच बज रहे हैं तो लंदन में कितना समय होगा लंदन में साड़े बारे बज़े रहे होंगे अगर भारत में साड़े पाँच बज़े रहे होंगे तो लंदन में इस समय कितना हो रहा होगा बारे बज़े रहे होंगे समझ रहा है ना? दोपयर के बारे बज़े होंगे भारत में साम की कितने बज़ रहें साम को साड़ पांच में एक नजर फिर से क्लियर करते हैं मैंने क्या बताया मान लीजिए आपका ये है गूलार्द गूलार्द है यानि की पूरी प्रत्वी है इसको मान लेते हैं जीरो डिग्री दे सांतर और ये यहां पर मान लीजिए ल खींचा जा सकता है तो इस गुलोब पर भी क्या है पिरत्वी जो है एक पूरा चक्कल लगाने में कितना समय लेती है 24 गंटे का 24 गंटे को अगर हम गुणा कर देते हैं 24 गुणा 24 गुणा हम मुनिट में कर देते हैं यानि कि इसमें हम 1440 में भाग दे देते हैं कितने का 360 का अगर हम भाग देते हैं वो 60 का 360 का भाग देते हैं तो निकल के आएगा बरावर कितना आजाएगा 4 तो एक डिगरी पार करने में कितना समय लगता है 4 मिनट का समय लगता है प्रत्वी को तो तो भारत का मैंने क्या बताया है भारत जो है कितना फैला हुआ है इस तरह से मालीजे भारत है भारत यहां से E ages 1907 पहरत है कितने विच्टास अंदे आगरता का हुए्ट है तो फ़ुनने देशर के निकालते का तो हम बढ़ेंगे का समय निकालते हैं तो 68 से हम बढ़ेंगे 69, 71, 73, 74, 75, 74, 77, 80, 89, 80, 80, 80 और 82 और जैसी साड़े ब्यासी होता है ब्यासी आदा हो जाता है भारत का आदा इससा पड़ जाता है तो न तेरा न मेरा यानि कि जो 82 डिगरी पूरवी दिसांतर पर जो समय होता है उसी को ही क्या मान लिया जाता है पूरे भारत का मानक समय मान लिया जाता है यानि कि शाड़े व्यासी पर अगर 5 बज़ रहे हैं तो पूरे देश में क्या बज़रे होंगे, 5 बज़ रहे होंगे, अब ये साड़े-ब्यासी साड़े पांच गंटे का अंतर कैसे आया तो उसको मुझ लीजिए हम समझते हैं एक नाजर पहले तो हम ठोड़ा सा यहाँ पर रिजर निकाल लेते हैं इसको ठटाथा कर देते हैं इस तरह से यह करते हैं इस तरह से ठीक है और हम फिर से प्रेन निकाल में पता है जीरो डिगरी से कितना अंतर है साढ़ेज चार क्या निए इक डिगरी को पार करने में कितना है चार मिनिट तो बचार बचार में तो बचार जाएगा दों तीन सो अठाईस एगा फिलस कर दें है 0.5 multiply 4 यानि कि कितना आजाएगा 2 तो 328 पिलस दो बरावर आ जाएगा कितना 330 यानि कि 0 degree से लेकर 0 degree से लेकर 85.2 पूरवी देशांतर तक कितना का मिनट का अंतर आ गया साड़े पूरवी देशांतर तक आ गया कितना 330 मिनट तो 330 मिनट एकला आए तो हम इसको क्या कर दो भाग देते है 60 का तो 330 में है गए तो च्छे पनजे तीस यानि कि 5 घंटे और तीस मिनट यांदी 5 gad गierto हो जाता है क्या गातना कि अंतर हो जा। है कितना है यहां तक कितना देशांत्री विस्तार है यहां से लेकर यहां तक 68 डिगरी 7 मिनट से लेकर 97 डिगरी 25 मिनट तक है तो यहां पर कितना हो रहा है कितना हो रहा है यहां पर जो हो रहा है वो हो रहा है 30 डिगरी तो यहां का मानेंगे तो 23 विस्तार कितना हो रहा है 30 डिग्री यानि कि 30 देशांतिर विस्तार है तो 30 तो भारत को पार करने में कितना समय लगेगा तो 4 का गुड़ा कर देते हैं 30 गुड़ा 4 30 गुणा 4 बराबर 120 यानि कि यहां से लेकर यहां तक यानि कि गुजरात और अणाचल के समय में कितना अंतर हो जाएगा 2 गंटे का अंतर हो जाएगा क्योंकि 120 मिनिट यहां पर समय हो लगेगा इसको पार करने में समझ पार है न किलियर हुआ तो अम्मीद है आपको किलियर हो गया होगा कि 80.52 पूर्वी देसातर क्यों माना है क्योंकि मानक समय मानते हैं क्योंकि मान लीजिए मानक समय जो मान लेते हैं गुजरात को मान लेते हैं तो यहां पर मान लीजिए बज़ रहे 5 तो सूरज इंतजा थोड़ी मेरा शूरज यहां पर निकल रहा है और यहां पर निकल रहा है। बज़े तो यह कौनसी बाद हो ही हम सुरू करेंगे पांच बज़े तुम कर रहे हैं सात बज़े दो घंटे का अंतरा लो रहा है तो इसलिए हम बीच का माल लेते हैं बीच का जब समय मानते हैं तो न तेरा न मेरा केलियर हुआ तो ऐसे ही मैंने क्या बता है कि लंदन में कितना बज़ रहे हैं साड़े बारह बज़ रहे हैं तो कितना समय हो रहा होगा यहां पर साम के साड़े पांच बज़ रहे होंगे अगर यहां पर लंदन में दुपैर के साड़े बारह बज़ रहे हैं तो पूरवी पूरी देसांतर में साड़े पांच हो रहे हो साम का तो पच्छमी देशांतर में कितना होगा से मुत नहीं तो हम क्या करेंगे उल्टा कर देंगे आने कि साड़े पांच घंटे घटा देंगे तो यहां पर जो समय हो रहा होगा जो कितना हो ज़रा होगा साड़े छे बज रहे होगे कितना बज रहा होगा साड़े छे बज रहे होग माजिस्तान मत्य प्रदेश महाराष्ट करना तक आंध्र प्रदेश दे लंगाना और तमिल नाडू तक की बात करें कन्या कुमारी तक चले जाएं तो लगबग बत्यस सो चौदे या मोटा मोटी देखें तो बत्यस सो किलूमेटर हैं और पूर से पश्चिम की ओर चले हैं प 300 किलूमेटर माल लेंगे तो फिर से बता दूँ फिर से बता दूँ मैंने कह बताया उत्तर से दच्छिर तक इसकी जो लंबाई जो है कितनी हैं बत्यस सो किलूमेटर हैं और पूर से पश्चिम की बात करें तो इसकी चोड़ाएं कितनी हैं उन्तिस सो किलूमेटर हैं समझ भाकी भिए अगर बात कर ली जाए तो साथ हजार पानसौसो सोले कुलोमेटर या मौटा मौट्वर्टि मानने साथ हजार पानसो सोले किलोमेटर दीप समू nå 탄 को मिला कर एं अगर दूसरे सब्दों में समझें तो भारत की इस्तल सीमा जो है 15,200 किलोमेटर है और इसके मुख्य भूमा की तटी सीमा जो है 6100 किलोमेटर इसको हम थोड़ा सा किलियर करें समझते हैं मैंने क्या बताया माल लीजिए हमने अभी बताया कि यहां से सुरू होती है इस्तल इस्तल खंड का मतलब होता है जो पानी से न लगता हो यह नहीं समुद्र से न लगता ह इस्तल खंड जो हमारा यहां से सुरू होता है कहां से आपका पाकिस्तान से जो कि गुजरात वाला चेतर पाकिस्तान चलता चला जाता है राजिस्तान से प्रिवेद किया पाकिस्तान उसके बाद पंजाब की तरफ सीमा बनाता है उसके बाद चलते चले जाते हैं जम्मू क नेपाल आ जाता है नेपाल से सीमा चलती है उसके बाद उत्तर प्रदेश विहार फिर आहां पर आ जाता है आपका सिक्किम से फिर आपका भूटान से सीमा लगती है इस तरह से भूटान से फिर सीन से प्रिवेश कर जाती है उसके बाद चलते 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 श्री नगर, लद्दा, किमाचल प्रदेश, उत्राखंड, उत्तर प्रदेश, विहार, अरणाचल प्रदेश, नागालेंड, मणिपूर, मिजूरम, तिरपरा, तो ये इस्तली सीमा की अगर बात करें, तो कितना हो जाता है, पंद्रे हजार दो सो किलियो मिटर की इसकी इस्त शुरू होती है, दादर नगर है, विली आ जाता है, महराष्ट आ जाता है, गो आ जाता है, पिर करनाटक आ जाता है, पिर केरल आ जाता है, पिर तमिल नाडू, उसके बाद ये आपका आ जाता है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के वादी, उड़ी सा, उड़ी सा जो है जबने कि जो समुद्र सीमा लगा रही है वो कितना है मुक्य वहुवाकि जो है वो है 1600遊戲, शमझ पारा ना, पान सो सोले किलो मीटर कितना पान सो सोले किलो मीटर समझ पा रहे हैं आपको तो फिर से बता दूँ कि इसकी मुख्य वहुवा की इस्तली सीमा जो है पंदरे हजार दूसो किलो मीटर है वहीं जली सीमा जो है मुख्य वहुवा की छे हजार सो किलो मीटर है और दीप समुहों स हो जाता है 15,000 वो 7,516.6 km है इसको मोटा मोटी हम 7,517 km भी बोल सकते हैं इसी प्रकार तो दौनों की अगर हम देखे हैं तो इस प्रकार भारत की कुल सीमा की बात करें कुल सीमा इस्थली और जली सीमा को मिला लिया जाए तो 15,200 पिलस 7,516 km को दौनों को जोड़े जाए तो 22,716 km हो जाती है समझ पार है न किलेर हुआ शरी देखते हैं भारत के अंतिम बिंदू या लाश्ट वोर्डर पॉइंट देख लेते हैं भारत का सबसे पूर्वी बिंदू जो है अडाचल प्रदेश में बलांगू यानि की किबुथू में होता है यहां पर आपका आजात यहां पर कहां पर है गुजरात में सबसे उत्तरी बिंदू की अगर बात की जा तो लद्दाक में इंद्रा कॉल की नाम से जाना चाता है ठीक है इंद्रा कॉल की नाम से जाता है सबसे दख्षडी बिंदू की अगर बात की जा तो यहां पर सबसे दख्षडी बिंदू जो निकोबर दीप समू में अस्तितह है इसकी घुमद रेखा से δूरी की अगर बात की जा तो 870 mm है ठीक है? इसकी बाध प्राजदीप भारत का सबसे दचरी बाध की एगर बात की जा, तो केप कोमणे नया कन्या कौमारी में इस्तितह है यानि कि प्राजदीप भारत का जा जा सबसे दच्षरतम बिंधु की अगर बात की जाए तो वो आता है तमिल लाडु में केप कोमरे निया कञ्या कुमारी में ठीक है फिर से बता दूँ सबसे उत्तरी बिंदु जो है सबसे दच्षरतम बिंदु जो है इंदरा पॉइंट जो है सीर्स पांच छेत्पल बाले राजी देख लेते हैं पांच सबसे बड़े छेत्पल बाले राजी सबसे जादा छेत्पल जो है वो आपका आजाता है राजिस्तान का राजिस्तान आपका यहां से सुरू होता है मैं आपको राजिस्तान दिखा देता हूँ जूम करके दिखा जो कि आपका एक गुजरात, दो मद्य प्रदेश, तीन उत्तर प्रदेश, चार आपका हर्याणा, पांच जो है आपका पंजाब, यहीं कि पांच राज्यों से सीमा लगाता है, दिली से टतनी करता है कहां से, पांच राज्यों से सीमा लगाता हुआ है, आपका मत्य प्रदेश की अगर बात कर ली जाए तो मत्य प्रदेश जो है तीन लाग के शेत पर के साथ बर किलूमेटर के साथ दूसरे नमबर पर आता है जो कि आपको यहां पर मैं दिखा दूँ आपका उत्तर प्रदेश एक हो जाता है उत्तर प्रदेश सीमा लगाता है नमबर द सबसे बड़ा राज है यहां से सुरू होता है आपका दमन्दीब, गुजरात, मद्ध प्रदेश, 36 गड़, इसके बाद तेलंगाना और करनाटक और गोवा से सीमा लगाता है ठीक है चोह था सबसे बड़ा राजी की बात करें तो है आपका उत्तर प्रदेश, यह भी यहां से सुरू होता है आपका नंबर एक बियार से सीमा लगाता है, नंबर दो जार खड़ से सीमा लगाता है, नंबर तीन, 36 गड़ से सीमा लगाता है, नंबर चार मत्रदेश से सीमा लगा एक आपको दिख जाएगा हिमाचल प्रदेश से भी थोड़ी सी सीमा इसकी लगती है थोड़ी सी सीमा हिमाचल प्रदेश से भी इसकी लग जाती है यानि कि आठ राजियों से सीमा लगाता है और एक इनसा से प्रदेश से सीमा लगाता है और इसके साथ ही है चौथा चौथा चेत्रपल के आदा पर चौथा सबसे बड़ा राज हो जाता है पांच में राज की अगर बात की जाए चेत्रपल की दिरस्टी से तो आपका गुजरात हो जाता है पांच में सबसे बड़ा राज चेत्रपल की दिरस्टी से तो आपका चेत्रपल की दिरस्टी से गुजरात की अगर बात की जाए तो आपका राजिस्थान से सीमा लगाता है उसके बाद मद्य प्रदेश सीमा लगाता है और यहाँ पर मद्य प्रदेश उसके महराष्ट और दमन दीप से भी सीमा लगाता है समझ पा रहे हैं तो एक बाद फिर से बता दूँ आपका राजिस्थान उसके बढ़े बढ़ेते हैं चलिए सीड स्क्रे स्वांच और किलियूमेटर में ठीक है सबसे बड़ा जो जिला है वह हमारा गुजरात का जो कि है कży का पर पढ़ता था गुजरात में कस ठिक यहां पर नमा पर पढ़़का तुस्ता जो यहली जोぎ यहां पर उसके बाद है बीख देंग लेहूँ कि दो व्हों जो है एक है गुज्रात का सबसे NB7 पर यहाँ वाद मेर यहां पर जायेगा नमबर ऐक पर आपका यहारा कश नमबर दो पर आपका लेहु लगदाक कहा नमबर तीम पर आपका जैसल मेर यहां पर न consum ऐसके बाद यहां पर दिखे HABAR भारत से गुजनlate बाली एक रेका है जिसको हम कहते है करक्रेका रेका करक्रेका जो होती है मैं आपको लिखा कहते हैं साड़े तेइस उत्री आच्छांस को करक रेखा कहते हैं महीं साड़े तेइस दच्छडी आच्छांस को मक्र रेखा कहते हैं तो जो करक रेखा है वह भारत के बीच की लगवग नहीं होता है सीधा-सीधा-सीधाार आपका गुजरात नंबर तो आ जाता है आपका राजिस्तान नमबर तीन आ जाता है आपका मद्धिप्रदेश नमबर चार आ जाता है आपका यहां पर 36 गड़ नमबर चार नमबर पांस जो आ जाता है आपका जार घंड नमबर छे आ जाता है प्रश्विंगाल नमबर साथ तिरपुरा और नमबर आठ जो है वो आ आठ जो आजाता है वो आजाता है मिजूरम नमबर आठ जो आता है वो आता है मिजूरम ठीक है फिर से बता दू नमबर एक गुजरात नमबर दो राजिस्तार नमबर तीन मद्वर्दे नमबर चाच छतीर नमबर पांच जारकर नमबर छे पश्यवंगा नमबर साथ च्रिप आचानस भारत के आठ राज्यां से होकर गुजरती है ठीक है तो कौन-कौन से राज्य है गुजरात, राजिस्तान, मद्धिप्रदेश, चातीजगर्ड, जारकंड, पच्छीवंगाल, तिरपुरा और आपका मिजुरम जूम करके दिखा देता हूं एक मिनट जूम करके राजिस्तान, मद्धिप्रदेश, चातीजगर्ड, जारकंड, पच्छीवंगाल, तिरपुरा और मिजुरम चलिए नेक्ट बात करते हैं बहरत में विदेशी छेत्रों का समादेश क्या मतलब ता इसका ऐसा था कि जब भारत देश से पंद्रेश को आजात होता है आजात ह यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इसका पर आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से इस तरह से यहां पर यहां पर इस तरह से देखने को मिल जाएगा दूम करेंके देखाऊं तो दीब दमन दादर नगर अवेलियों पुर्टगालियों के अंडर में था इसके बाद यहां पर भी देखने को आपको मिल जाएगा जाएगा दादर नगर अवेली औ और प्रोटगाल यहां पर देखने को मिल जाएगा आपको गुवाध करते हैं फ्रांसीश्यों के अधीन चेत्र जो थे आपके चंद्रगर थे पॉदुचेरी थे जिसको पॉदुचेरी के नाम से भी जाने जाता है करायकल माहे और यहनम चलिए इनको मैं दिखा देता हूं यहां पर आपको देख जाएंगे तीम यहां पर आपको देख जाएगा यहां पर नहीं दिख रहा है माहे आपको देखने को मिल जाएगा मैं जोम करके दिखाता हूं आपको यहां पर देखिए सबसे पहले यहां पर देख जाएगा यह नम फ्रांसीश्यों के पॉदुच संग तथा इसके राजयव के इंसासिस प्रदेश के बारे में union of Indian union of Indian its state and union territories देखते हैं clear करते हैं ठोड़ा सा क्योंकि अभी संसोदन हुआ इसलिए मैंने थोड़ा सा एक अलग ठोटा सा topic बना दिया है क्योंकि संसोदन होने संसोदन नहीं हुआ था 2019 में तो कितने थे 29 राज्य थे कितने थे 29 राज्य और 8 के इंसास प्रदेश थे देखेंगे पहले तो हम यहां पर देख लेते हैं क्या है in November 2019 the government of India introduced legislation to merge the union territories of दादर नगर हविली into a single union territories to known as दादर एंड नागर हविली एंड दावन द्यू एफेक्टिव फ्रॉं 26 यह वरी 2020 सीधा तो मतलब यह था कि November 2019 में क्या था भारती جो सरकार थी असने क्या किया एक प दिल पास किया जिस में पहले क्या था दादर नगर हविली अलग हुआ करता था एक दादर नगर हविली क्या हुआ करता है एक आलग केंसा ती प्रदेश हुआ चाहँ छंवभी न्यवनी 2020 को क्या हो झाता है लागू हो जाता है पूरे देस्ट में ठिक है तो बर्तमान में अगर बात की जाए तो बर्तमान की 2021 की बात कर रहें तो 28 राजजित तथा आठ केंसासिप प्रदेस्त हैं उनको भी हम किलिए करते हैं गुजरात को पंद्रमे राजी के रूप में 1960 में महाराज से अलग तरके बनाया गया था बरतमान में 28 राजजियों तथा आठ केंसासिप प्रदेस्चेत्र और राश्ट राजदानी छेत्र में विवाजित किया ग एक निरबाची सरकार है और राज यम संग छेटर के बीच का दर्जा दिया गया है चेंगर्स 2019 पहले भारत में 29 राजी तथा 7 के इंसासे प्रदेश हुआ करते थे कौन-कौन से साथ कें साथ प्रदेस हुआ करते थे 26 अगस 2019 से पहले तो आई यह दिखाते हैं कौन-कौन से तो पहले हुआ करता था आपका पूरा एक जम्मु कस्मीर राज हुआ करता था ठीक है इमाचल प्रदेस नंबर दो पंजाब नंबर तीन उत्राखंड नंबर चार अर्याणा नंबर पंज पिर दिल्ली फिर मद्ध उत्तर प्रदेश राजिस्तान गुजरात मद्ध प्रदेश ब्यार चार खंड पशी मंगाल आपका सिक्किम असम अर्णाचल प्रदेश नागालेंड मडिपूर मिजूरम तिरपुरा उड़ीशा चतिसगड तेलंगाना अंद प्रदेश करना अटक महाराष्ट्र आपका तमिलनाडू केरल लक्ष दीप अंडमा निकोबर दीप समू उसके बाद पुदोचेरी और दादर नगर अवेली और दमंदी यानि कि केंसाथी प्रदेश्तों में थोड़ा सा सुदार किया गया था तो 29 राज युगा कर करके उसको देख दो केंसाथी प्रदेश्तों में बदल दिया जाता है यानि कि पहले जम्मू कस्मिर जो हुआ करता था एक राज हुआ करता था लेकिन इसको क्या कर दिया गया था इसको क्या कर दिया गया था इसको दो राजियों में बांट मतलब इसको केंसाथी प्रदे यानि कि एक तो यह जमुकस्मी राजे अपने आप कदम हुगा और जमुकस्मी राज खतम हुगा जैसे हुगा है लेकिन नमंबर नगर में क्या हुता है दाधर दमन दीव जो हुआ करते थे उनको एक किंसासित प्रदेश में ही बदल दिया जाता है यानि कि पहले क्या थे नौ हो जाते हैं तो उसके बाल क्या होता है जो दादर नगर अवेली होता है दादर नगर वेली और दमन दीव को पहले दो थे तो एक में ही जोड दिया जाता है और इसको एक किनसासित प्रदेश बना दिया जाता इसके साथ ही 26 जनवरी 2020 से भारत देश में 28 राज्य था था आठ किनसासित प्रदेश बन गए हैं। तेलंगाना, तिरपुरा, उत्तरप्रदेश, पत्राखंड और पश्ची मंगाल आखे मंद करके हम इनको महसुस भी कर सकते हैं कि हमारा जो है कि हम यह याद कैसे हो जाएंगे याद होने का सिंपल था तरीका है आप दो चार बाई समयक की तरफ देखेंगे तो आप पहले दे समीर, हमाचर प्रदेश, पंजाब, उत्राकंड, हर्याना, दिल्ली, राजिस्तान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, महराष्ट्रा, तेलंगाना, करनाटा, गुवा, अंध्य प्रदेश, तमिलनाडू, के रख इसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे तो आपने आप मैसे सुने लेगा, का उत्तर प्रदेश के तर एधर बीच पी पढ़ जाएगा, चमुकश्मिल और लग्दाक चेत्र के तर ऊपर है, आपका असम बाला चेत्र इसोर पढ़ेगा, आपका गुजरात वाला चेत्र इसोर पढ़ेगा, आपका तमिलनाडू बाद तो थीक नीची आपके चलते चले जाएंगे गुजरात की तरफ तो नीचे गुजरात की तरफ दिल जाएंगे तो आपको देखने को मिल जाएंगे तो आपको करनाटक मिल जाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर आपको गोवा देखने को मिल जाएंगे यानि कि आप दो चार बार जब मैप को देखेंगे तो अपने आप ही आपको याद हो जाएगा ठीक है एक और फिर से बोल देता हूँ मैं इस मिन में आपका आख्या मंद करके में आख्या मंद कर लीजिए मैं बोलता हूँ सबसे उपर आपका लगदाक, लगदा के बाद जम्मु कस् अनवा चल्पिदेश नागालेंड मनिपोर मिजोरम तिर्परा और मिगाले समझ पाना ना इस तरह से हो जाएंगे यहां पर मैंने लिख दिया है विफोर ट्विफोर अगस्ष तुटाइन नाइंटीन यानि कि छे अगस्ट दोजार उन्निस से पहले उन्तिस राजी और सास क प्रदिस में क्या होता है झाम मुका समीर खतम हो जाता है राजी के लिखिए हैं ऑसके लागू कर दिया जाता है तो से पहले जो था 1960 में गुजरात बनता है बंबै से अलग करके 1963 में नागलन बनता है असंब से अलग करके 1966 में हर्याणा बनायजा था पंजाब से अलग करके 1979 में मेगाले को बनाया जाता है असमसे अलग करके 1971 में हिमाचल प्रजेस को बनाया जाता है हिमाचल प्रजेस संग राजी छेत्र था पहले 1972 में मडिपुर को बनाया जाता है मडिपुर संग राजी छेत्र था यानि केंसा से प्रजेस था पहले गुवा, संग, राजिचितर्ता 2000 में 36 गर्ण मना जाता है मंद्धिपरदी से अलग करके 2000 में उत्राखंड बनाए जाता है 2000 में जाखंड को बनाए जाता है बेहर से अलग करके उसके बाद 2014 में आपका लाष्ट जो होता है कस्मीर का आपका राज का दर्जा खतम कर दिया जाता है और लद्दाक और जमू कस्मीर दो केंसासे प्रदेशों के रूप में इसको बांट देते हैं समझ माया है तो बरतोमान में यानि की 2021 में कितने केंसासे प्रदेश और वो है तो साथ अठाइस राज्य और नो आठ केंस तो साथियों यहां पर इस टॉपिक में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आगे का जो है नेक्स टॉपिक हम लेने वाले हैं और शुरू करने से पहले नेक्स टॉपिक को सुरू करने से पहले बता दू कि नीचे जो है मैं इसका आगे का जो वीडियो है वो नीचे comment box में मैं दे दूँगा तो कि मैं video जो है यहाँ पर मैं आपको एक तरह से demo की तरह दे रहा हूँ comment box में आपको ये video का link जो link मिल जाएगा आपका पूरा जितना भी course है वो आपको नीचे comment box में मिल जाएगा economy, आपका world geography, Indian geography, Indian economy, Indian quality कुछ भी हो नीचे में comment box में और नीचे description में मैं आपको दे दूँगा बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की video पर आप आनंद लीजिए और आगे next topic की सुरू करने से पहले बता दूँ कि आप जब चैनल पर जाएगे तो आप उसको subscribe तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन वीडियो जो मिल जाएंगे यूजी सी नेट के आपके अठारे वीडियो वर्ल्ल जोगर्फी के आपके वीडियो मिल जाएंगे आपका Indian economy के Indian quality के Indian economy की बात करें तो और यहां पर history की बात करें तो आपको सतानी वीडियो मिल जाएंगे तो इस तरह से मैंने सारा का सारा कोर्स में ने आपर डाल दिया है इससे आप आनंद लीजिए तयारी करते रहिए तो चलिए next topic आपके शुरू करते हैं और शुरू करने पहले में आपको बता दूँ कि यहां पर जो है आप नोट्स जो है खरी सकते हैं नहीं तो आप 900 99 वाला अगर लेना चाहें तो बोले सकते हैं नहीं तो आपको फिरी भी यहां पर मिल जाएगा फिजिक्स आपको देखने को मिल जाएगा आप नीचे क्लिक करना फिजिक्स मिल जाएगा चैमिस्ट्री की बात करने तो कैमिस्ट्री मिल जाएगा उसके बाद वाल लोजी देखे तो इंगलिस और हिंदी दौनों बायलोजी मिल जाएगा इसमें पूरा जीएस है जो कि अगर सारा जोड़ते हैं खरीते हैं जीएस का तो हमें बढ़ेगा दस जार रुपे में जो कि मैं सिर्थ पर यहां पर दो सब नौ सब दे रहा हूं यह है आपका सारा मैंने आपर दे दिया है आप किसी को भी डाउनलोड कर सकते हैं फिर ही और दोनों आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए नेक्स टॉपिक शुरू करते हैं और मुझे उम्मिद है इस वीडियो को देखने के वाद आपको आनंद आया होगा तो चलिए स्चुरू बात करते हैं कि यह जो वीडियो है वो होने वाला इंडियन पॉलिटी का और यह वीडियो जो है पापा वीडियो नहोंकर क्या हो जाएगा ये दादा जी वीडियो हो जाएगा क्योंकि जब आप इस वीडियो को देख लेंगे तब आपको यकीन हो जाएगा कि ये वीडियो जो है किसी वीडियो का पापा नहोंकर क्या है ये दादा जी यानि कि ग्रांड फ quality नहीं पड़ी हो, तो भी आपकी जो है, इस तरह से आपको आनन्द आने वाला है, कि मुझे नहीं लगता कि आपको इस से best तरीका समझ में आएगा, सबसे अच्छी बात ये किया है, कि मुझे या फिर इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा समय देना 12 गंटे का हो सकता वीडियो हो जाए, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुर भी मैं आपको नहीं होने दूँगा, इस बात की भी मैं गारंटी ले ले लेता हूँ, क्योंकि मेरा ले और मेरा तरीका जो थोड़ा सा अलग रहता है, तो उस ले को आप समझ इस वीडियो में हमें क्या जानना है, तो जानने दे पहले तो हलकी सी जानकारी दे दूँँ कि आग ये जो वीडियो है, मैं आपको बाइलोजी इस चैनल पर मैं दे चुका हूँ, वर्ल्ड जुगरिफी के मैं करीब मैं 24-25 गंटे का मैं material दे चुका हूँ, हिस्टी का अगवाग कितने गंटे को होंगे, कम से कम होंगे, 80-90 गंटे के, इसके भारती अर्थिवस्ता जो है कम से कम 80 गंटे के वीडियो टोटल में डाल चुका हूँ, प्लेलिस्ट बना कर और बैसे भी, इसके बाद मैं यहाँ पर history कम्प्लीट करा चुका हूँ, quality जो कराई दू लेकिन मेरा खुद का तयारी करना पड़ता है, वीडियो के लिए मुझे पढ़ना पड़ता है, फिर उसे digital form में तयार करना पड़ता है, टैपिंग करनी पड़ती है, फिर एक best जो है material बना सकूँ, ताकि मैं अपनी coaching center यानि कि जिसको मैं तुकान बोलता हूँ, वहाँ पर बता दूँ कि अगर आप वीडियो पे नए चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करनी लिया करें, क्योंकि मैं चाहता हूँ ठड़ा सब्सक्राइब बगएरा कर लिया करो, और आपको बता दूँ कि मैंने चैनल पे लगवक 300-400 वीडियो डाल रखे हैं, जिस इसमें कम सकम 70-80 वीडियो जो है बायो के आने वाले हैं, जिसमें आपको 10 वीडियो अभी मिल जाएंगे, संपूर्ट भारती राजी ववस्ता के लगवक 20 वीडियो जो है पड़े हुए हैं, इंगलिस स्टीकिंग कोर्स के वीडियो जो है इसमें पड़े हुए हैं, इसमें के यहाँ पर 70-80 वीडियो में डाल दी हैं, वारती अर्थ विवस्ता के वीडियो एक्क्यासी आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि प्लेइलिस्ट में ने बना दी है, 17 वीडियो आपको भारती इत्यास के मिल जाएंगे, और 35 वीडियो आपके PCSJS से जुड़े मिल जाएंगे, और भी कई सारे वीडियो जो हैं आने वाले हैं, तो बो मैं आपको दे दूँगा, और प्ले लिस्ट में भी जाके आप देख लिया करें, तो अब हम मैं आपको शुरू करने पर बता दू कि अगर इस वीडियो की, अगर PDF लेना चाहते हैं, नोट्स वगेर खरीरना चाहते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि आपको इंस्टा मोजो पर जाके क्लिक करना है, क्लिक करने के लिए वहाँ पर जाके मैं नीचे डिस्क्रिप्सिन में, या फिर कमेंट बोक्स में लिंक दिये दूँगा, पहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको यहाँ पर आदुनिक भारत का इत्यास का मिल जाएगा, इंडियन एकॉनमी का लगवाग, असी गंटे का वीडियो भी इसका बना दिया है, भारती भूगोल का मिल जाएगा, विस्तु का गूगोल का मिल जाएगा, आदुनिक भारत के इत्यास का मिल जाएगा, पॉलिटी क मिल जाएगा और भी कई साथ सब्जेक्ट से उनका मिल जाएगा अब इन PDF का paid भी बर्जन है और फिरी वाला भी बर्जन है फिरी वाला भी बर्जन कैसे डाउनलोड करना है तो आईए मैं आपको फिरी वाला बर्जन कैसे डाउनलोड करना उसको में तिखा देता हूँ तरीका में बतारेता हूँ महा लीजी आप देख रहा है वीडियो ज्गरफी का वीडियो देखते हैं आपको चाहिए नोट्स तो नोट्स के लिए क्या करना पड़ेगा आपको पहले यहां देखना पड़ेगा डिसक्रप्शन में अगर लिंक पड़ा हुआ है तो आप डिसक तो इसमें क्या करना है कि हमें फिर ही चाहिए पेड नहीं तो हमें क्या करना पड़ेगा यह इस्टोर में जाएंगे इस्टोर में जाने के लिए आपको 200 लगवाग इसमें बहुत सारी पीडियाप से दिखाएंगे वल्ड दुगर्फी की ब्लेक नवाइट 499 यूजी मिलेगा संपूर आधनी भारत का इत्यास 371 पेज का 199 रुपे में बारती अर्थ व्यवस्ता 860 पेज की 299 में बायो की यहां पर देखने को मिल जागी तो हम आल लीजिए बायो की डाउनलोड करना चाहते हैं बायोग की या फिर इंडियन पॉल एकॉनमी की तो हम यहां पर बायोगी की पी क्लिक करते हैं किस तरह से डाउनलोड करेंगे उसके बारे में बता रहे हैं फिर ही मैं भी ठीक है यहां पर अपना नाम डालेंगे अनुराग मिस्ट्रा ठीक है इमेल अनुराग मिस्ट्रा एलियन एड़ दरेट gmail.com नमबर डालेंगे 63 95 81 49 ठीक है क्लैम फॉर फ्री क्लिक किया हमने ठीक है डाउनलोड पेमेंट सक्सेस्पॉल पेमेंट आईडी फलाने डिम का पेड़ ओन ये डिम का ठीक है और आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड लगा देंगे अब हम आगे चलते हैं कि आपका इस वीडियो में यानि कि इंडियन पॉलिटी के इस वीडियो में क्या पढ़ने पाले हैं और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ कंदे से कंदा मिलाकर को कदम से कदम मिलाकर मेरे साथ चलते रहेंगे और आप मेरा जो है सपोर्ट इसी तरह से करते रहेंगे तो फिर चलिए आईए देखते हैं कि आपके इस वीडियो में हमें क्या-क्या कवर करना है पहले हलका सा स्वर्ट फॉर्म में मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर हमें जो जानना है सबसे पहले होगा संभिधान का विकास संभीदान और बारती संभीदान का नमियाण बारती संभ एवन उसके राज छेतर होग केंसा से प्रजित बारती नागे रिकता मुलिक अदिकार मूलिकरतब्य Parlundi को राज के नीति निदि सी सकत्तव संभीय कारपालिका के बारे में बात करेंगे इस कड़ाद आगे इस में तता केंज राज संबंद आपात उपबंद लोग सिवा के बारे में जानने पाले हैं इसके बाद हम इसमें बात करेंगे इस्थानी सुसासन, निर्बाचन प्रणालीता था भारत में दली विवस्ता, संबेधानिक तता गेर संबेधानिक संस्ता है, और और भी बहुत कुछ इसमें होने वाला है, ठीका, तो आईए और भी क्या है, तो एक नजट डालते हैं, इसमें, चलिए तो और भी देख लेते क्या हमें इसमें पढ़ने वाले हैं, तो भारती राज बवस्ता या इंडियन पॉलिटी, इसमें हम बात करेंगे संबेधानिक विकास के बारे में, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट, 1853 का चार्टर एक्ट, 1858 में भारत में बारत सरसन अधिनियम, भारत परसेद अधिनियम 1861, भारत परसेद अधिनियम 1892, भारत परसेद अधिनियम 1909, भारती परसेद अधिनियम 1919, नहरू समित 1928, भारती सरकार अधिनियम 1919, कैबिनेट मिसन 1946, भारत सुतनता अधिनियम 1947, यह हो जाता एक चोट पिकास के बारे में ठीक है इसके बारे में पढ़ेंगे इसके बाद भारती संविधान सवाव भारती संविधान का निर्माण में हम जानेंगे बारती संविधान की प्रस्तावना भारती संविधान की पिस्यस्ताएं बारती संविधान के देशी तता बिदेशी स्त्रोत संव का पुनरगठन अधिनियम 1956 के भारे में बात करेंगे इसके बाद आगे जो होगा इसमें नागरिक्ता के बारे में बात करेंगे भारती नागरिक्ता का महतु क्या होता है नागरिक्ता के प्रिकार देखेंगे नागरिक्ता का मतलब क्या होता है भारती नागरिक्ता अधिनिय का महत और उसका स्वरूप पिर मुख नीत निजे सकता अत्व मौलिक अधिकार तथा नीत निजे सकता अत्व में संबंध ठीक है नागरिकों के मौलिक अधिकार या फिर नागरिकों के मूल अधिकारों के बारे में पर चर्चा करेंगे मूल अधिकारों का बरगीगर देखे राश्ट्वती के बारे में, राश्ट्वती की अधिकार चता सक्तियां देखेंगे, उपराश्ट्वती के बारे में, उपराश्ट्वती की अधिकार चता सक्तियां देखेंगे, प्रदान मत्ती चता उसकी मंत्री परसद के बारे में देखेंगे, महानियाईबादी के बारे में राज जिपाल के बारे में मुख्यमंत्री के बारे में राज का माधिवक्ता के बारे में चर्चा करने बाले हैं इसके बाद इसी में हम जो आगे बात करेंगे वो हो जाता है इसमें राज की ब्यवस्ताफिका राज की ब्यवस्ताफिका में हम देखेंगे बिधान परसत के बारे में बिधान सवा के बारे में संसत तथा राज बिधान मंडल में अंतर के बारे में बिधाई प्रिक्रिया के बारे में जानेंगे संग्य प्रसासिनिक धाचा के बारे में, अंतराजची सचवाले के बारे में, संगवाद तता केंदराज संबंद के बारे में, भारती संगवाद, संगात्मक लक्षड, एकात्मक लक्षड, केंदराज संबंद, केंदरी राज संबंद और पुर्मक आयुक तता समितियों के बारे में, इसके बाद हम आ के बढ़ जाएंगे इसमें नयाए लोक अदालत के बारे में, गिराम अदालत के बारे में वारे में आपर यह उपबंद के बारे में संवेधाने में आपात का उपबंद राश्ती आपात राश्त्वती सासन बित्ति आपात नेक्ट जीसमें बात करेंगे लोग SIVA के बारे में लोग सेवा का इत्यास, सिविल सेवा से जुड़ोई सम्मिदान में प्राप्धान, संग लोग सेवा आयोग के बारे में, राज लोग सेवा आयोग के बारे में कुछ विसेश वर्गों के लिए कुछ विसेश प्राप्धान देखेंगे जो कि जन्मी को तुनी का 312-370 जब बढ़ जाती है तो उसके सारी प्राद्धन खतम हो जाते हैं संग राज छेत्र अंसूची जाती तथा जन जाती छेत्रों का प्रसासन के बारे में बात करेंगे संग राज छेत्र की सम्मिधानिक इस्टि संगी विदायका में संग राज पंचाती राज से जुड़ियों कुछ सम्मिधियों देखेंगे इस्थानी सुसासन का संविधानिक विकास देखेंगे ग्राम सवा के बारे में ग्राम पंचायत नेतिकूर्स के बारे में छेत्री पंचायत समिधि के बारे में जिला पंचायत याफिर जिला परसत के बारे में. नेक्ठ Ό, इसमें बात करेंगे भारत में दली विभस्ता के बारे में, निरवाचन परनाली, निरवाचन आयोक, चुनाप, तली विभस्ता, हित, अमू तथा, दवाप समू के बारे में जर्चाप करेंगे इसमें, ठीक है? इसके वाद हम आगे इससी में बढ़ कि यानि कि जो संसोतन हुए 2021 में ले मान लिए 104 संसोतन हो गई है कि पूरे इस समय ब्रतमान में है कि यह तक हम देखेंगे संविदानी तद्धा गैर संविदानिक संसाओं के बारे में बात करेंगी जस्में नियंतरा तद्धा माले अधिकरड, योजना आयोग और नीदिया आयोग, राष्टी विकास फरसद के बारे में, बेतन आयोग के बारे में, राष्टी महला आयोग के बारे में, राष्टी मानवादिकार आयोग, केंदरी सतरकता आयोग, राष्टी अलपसंक्या का आयोग, भासाई अलपसंक्या का योग, दूसरा प्रसासिनिक चुदार आयोग और लोग सिकायते हैं, प्रसासिनिक नियाई धिकर्ड, सूचना का अधिकार के बारे में आपर चर्चा करेंगे, ठीक है? इसके बाद हम आगे बात करेंगे, प्रमुक सब्दालियों के बारे में, जैसे कि कौन गोंदी प्रमु क्या होता है, अनपूरक प्रस्ट क्या होता है, तारंकित प्रस्ट क्या है, अतारंकित प्रस्ट क्या है, अलफ सूचना प्रस्ट क्या है, इस्तगन प्रस्टाफ क्या है, कटवाती प्रस्टाफ क्या है, अविस्वास प्रस्टाफ क्या है, विसेसादिकार प्रस्टाफ क्य सच्छेता क्या है गडपूर्ती क्या है फंगु सस्त्र क्या होता है इसके बारे में चल्चा करेंगे ठीक है तो चलिए फिर फिर शुरुवात करते हैं आपका इंडियन quality का पहला chapter। क्यों की है संभिधानिक विकास के बारे में, तो संबिधान की पिकास की सुरुबात करने से पहले जानते हैं कि संबिधान आखिर होता क्या है हम संबिधान का पिकास पढ़ते किसलिए है क्या आखिर होता है संबिधान तो संबिधान कोई पुस्तक नहीं होती है संबिधान कोई दिब पर उसके दारा पिरकट की गई कोई पुस्तक नहीं हुए कि वो जब उपर से आए थे तो नीचे एक भुक लेकर आए थे उसी में जो लिखित में सारी चीज़े लिखी है उसी के आधार पे हमें करना है संबिधान क्या होता है? तो संबिधान किसी भी देश की सर्वोच मौलिक विधियों का क्या होता है? संग्रह होता है यनिक संभिधान किसी भी देश की ऐसी पुस्तक होती है जिसमें उसके प्रमुक क्या लिखे होते हैं कानून नियम काइदे लिखे होते हैं संभिधान एक किताब मात्र नहो कर क्या होती है नीतियों का नियमों का कानूनों का सक्तियों का उत्तरदायतों का एक क्या होता है संब्यधान क्या नहीं है संब्यधान एक पुस्ता कमात नहीं होती है बलकि संब्यधान में किसी भी देश के बारे में प्रमुक नियम कैसे उसका किस तरह से वो कार करेगी किस तरह से उसके लिए सक्तिया होंगी किस चेत्र को कितने पावर दी जाएगी ठीक है उ स्ट्रोथ होता है जो की बिधाय का कार पालिका एवं न्याय पालिका के बीच में क्या होता है अधिकारों एवं सक्तियों का क्या करता है इस पष्ट बिभाजनी भी करता है क्या आपकी एक किताब ताकि उसमें किसी प्रिकार का क्या न हो तकराब न हो यानि कि मैं फिर से बत जो संबिधान किसी के किताब मात्र नहुकर क्या होती है एक मात्र क्या होता है नीती नियमों कानूं सक्तियों उत्तरदायतों का एकमा सित्रोत होता है जिसमें बिधाय का कारिपालिका नियाय पेपालिका की बीच में अधिकारों सक्तियों का क्या किया जाता है इस पस्ट लिए भी इसमें ही नियम काईदे बनाए गए हैं तो ये क्या है एक पुस्तक नहीं वलकि क्या होता है एक सर्वोची मौलिक विदियों का एक संग्रह होता है जिससे किसी भी देश के सारे कारे संपन होते हैं तो यह है एक बैधानिक दस्तावेज होता है क्या संबिधान एक बैधानिक दस्तावेज है जिसमें सासन के उन मूलवू सिधानतों के बारे में जानकारी दी गई होती है जिसके द्वारा किसी भी देश या पिर किसी भी राज के सासन का क्या किया जाता है संचालन किया जाता है मैं फिर सिवजादू यह एक बैधानिक दस्तावेज होता है जिससे क्या होता है उस संबिधान या उस दस्तावेज के मूलवूत सितानतों के आधार पर उस राज या फिर उस देश का क्या किया जाता है सासन को चलाया जाता है किसी भी देश के संबिधान से किसी की देश के संबिधान से सासन के मूलवूत आदर्सों का क्या किया जाता ह मिली जाता है सात ही यह भी इस पर फ़्श्ट हो जाता है कि सरकार के बिवे नंग किस पिरकार से कार करेंगे तथा उनके बीच किस पिरकार का अंतर संबंद वह सक्ति संतलन होगा यानि कि कारपालिका को कितनी सक्ति दी गई होगी नियायपालिका किस तरह से कार करेगी ठीक है और कारपालिका नियायपालिका और विधायका किस तरह से कार करेगी उनके बीच में कौन सी पावर किसको दी गई है कौन सा जो छेतर है अधिक सक्ति दालिए इस तरह कि इसमें स उसकी आपस में जो सक्ति का संतुलन है उसके बारे में भी हमें जानकारी मिल जाती है संभिधान सरकार के साथ जनता के संबंदों का भी क्या करता है निर्धार करता है इसके द्वारा राजनीती विवस्ता का वह बुनियादी धाचा भी निर्धारित करती है जिसके अंतरगत जनता क्या करती है जिसके अंतरगत क्या होती है जनता सासित होती फिर सिर्दादू मैंने क्या है इसके द्वारा किसके द्वारा संबिधान के द्वारा उस देश की राजनितिक विवस्ता की बुनियादी धाचा का क्या हो जाता है निधारड होता है जिस निधार के अंतरगत उस देश की जनता क्या किया आती है या उस नियम काईदे से क्या हो रही होती है जनसा सासित होती है हम कह सकते हैं जनता के उपर क्या करते हैं हम उस पर क्या करते हैं राज करते हैं किस के दौरा इस संबिधान के दौरा तो किसी राष्ट के संबिधान में जो दर्सन दिये गए होते हैं या फे नेहत दर्सन यह दिर्दारित करते हैं कि बहाँ पर किस फिरकार की सरकार होगी सही है संबिधान संबंधित राष्ट के सासन के दर्सन की रूप रेखा तयार करता है संबिधान को देश की आधार भूत बिधी यानि की fundamental law भी कहा जाता है जो जन्ता के विस्वास बहुसकी आकांचाव को क्या करता हो प्रत्विन्बित करता हो संबिधान संबद देश के नागरिकों के लिए कुछ अधिकार भी सुनिक्षित करता है साथ ही उनके करतब्यों को भी परिवास करता है यानि संबिधान जो होता है उस देश के लिए क्या क्या करता है उस देश के जितने भी नागरिक होते हैं उनको कुछ अधिकार भी देता है और अधिकार देने के साथ उन fasten को कुछ करतब भी क्या होता है उस में लिख कर देता है उसके बारे में करतब्यों के बारे में भी जानिकारी मिलती है स्हीधा समतलर कि मैं आप इस चैनल पर पढ़ाता हूँ और पढ़ाने के साथ मेरा जो है चैनल बना लिया आप सब्सक्राइब कर गए हैं सब्सक्राइब करने के बाद या फिर मान लीजी आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मैंने क्या कर दिया मैंने कि मान लीजी आप अधिकार आपका पूरा हो गया में आपका जो अधिकार था कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिय करती कि तो इस तरह से पर्वा करत्ब्रों को भी परिवासित करती है, आपकी यह पुस्तकु चिक, तो चलिए सात्यों बात कर लेते हैं बहाती इतियास, भारती संभिदान की इत्यासिक परस्टोंमी के बारे में और ये पहला topic है और इत्यास की परस्टोंमी को हलका सा इत्यास की तरफ जा सकता है तो आप ये मैं सोचना है हिस्ट्री पढ़ाने लगा कहां ये बीच में टॉपिक गूंज लिया है थोड़ा सा ले जो है आपकी बन जाए और जैसी ले बनेगी बैसे ये पूरा सब्जक्ट जो खतम हो जाएगा आप एक सेकंड के लिए बोर नही संविधान की प्रफ प्रत्हूं ही इसके बिकास की प्रस्टहूं मेशी समझते हैं कि आखिर हमें संविधान की जरूरत कैसे पड़ी क्योंकि हमान लाघ हुई आभ लिए से पहले ने जिछ पपचास को फिर देश कैसे चलता था आखिर बहूत कौंच बहुत कौन से मेल पर थे जिनकी वज़े से मैंसुस होने लगा कि भारत के लिए एक संविधान होना चाहिए तो संविधान जब इस तरह की सोच आई और सोच आने के बाद आखिर वो कौन सी घटनाएं थी जिन घटनाओन हमें या हमारे जो देश को प्रवावित किया इसके काड़ा हमाएं एक भा भारती संविधान का इत्यास के अगर बारें बात करें तो भारती संविधान इसके अंतरगत हम यह जानेंगे कि भारत का बरतुमान का जो संविधान है उसे बनने से पहले ऐसी कौन-कौन सी घटनाएं थी ऐसे कौन-कौन सी लोग थे ऐसे कौन-कौन सी मतलब तक तो थे य किन लोगों का योगदान रहा कैसे इसका किरमित बिकास हुआ और इसे बनाने में कौन-कौन सी घटनाओं ने इसे सबसे अधिक प्रभावित किया तो इसके बारे में बात करेंगे तो यहां पर बात जो आती है सबसे पहले हमारी लोट के आ जाती है महरानी एलिजावेद की अधिकार पत्र या चार्टर प्राप्त करते हैं जिसके तहत अंग्रेजों को यह अधिकार मिल जाता है कि अंग्रेज पूर के जितने भी देश हैं उन पर ब्यापार कर सकते हैं यानि कि अंग्रेजों को या करें बिटिज इस्ट इंडिया कंपनी को एक अधिकार मिल जाता है इस एक अधिकार की बात करें तो इसमें यह पिराप्धान किया गया था कि अंग्रेजों के अलावा अंग्रेज का या इस अधिकारपत्र का या इस इक्रार नामा का ये एक प्रमुक्तत था ठीक है समझवाए ना कि एक अधिकार का क्या मतलब था कि बेटेन में कोई दूसरी कंप्पिनी जो नहीं बनाई जा सकती जो यहां पर इहां पर करना चाहेब अगर कहीं और करनी है तो आप कहीं और करिये बेटेन में करिए आप यूरोप में किसी और देश में करीं लेकिन आप यहां पर नहीं करने आसकते किलेर हो तो ये चोटा सब परचे वोगा क्या होता है मैंने क्या बताया कि इसकी सुरवात कहां से भी मानी जाती है महाराणी एलजावेद के द्वारा 31 December 1600 में Charter प्राप्ट कराने को दान मैंने के बता British East India Company की सुरुवात 31 December 1600 में एक साही अधिकार पत्र जो कि British East India Company को महरानी एल जावेद पिर्थम के द्वारा दिया गया था यानि कि सन 16 समी East India Company ने England की महरानी से England की महरानी एल जावेद पिर्थम से Charter प्राप्ट किया और इसमें एकादिकार प्राप्ट कर लिया कि भारत देश यानि कि Cape and Good Hope के जितने पूर्वी देश हैं उसमें केवल यही ब्यापार कर सकता है तो यह जो company बनती है इस company में क्या था इस company को चलाने वाले जो लोग थे वो कितने थे इस company को चलाने वाले जो लोग थे 25 लोग थे यानि कि एक इसको संस्ता चलाया करती थी यानि कि एक 25 सदस्यों की एक संस्ता तराजी थी जिसको court of director कहते थे किसको कहते थे जो betas East India company को चलाने वाली एक 25 सदस्य की एक संस्ता थे जिसको court of director कहते थे जिसमें एक क्या था एक governor था और 24 क्या थे निदेशा के आने की 24 इसमें क्या थे डारेक्टर थे ठीकर इसका सीधा ता मतलब यह था कि यह जो पूर्वी छेतर है इसमें 25 लोग ही क्या कर सकते थे 25 लोगों का समुहीं ब्यापार कर सकता था इसके अलावा कोई भी नह नहीं कर सकता था क्यलिए भा कौन नहीं कर सकता था कोई और नहीं कर सकता था तो जब भारत में भारत में ब्यापार करने के लिए इसट इंडिया कंपनी के रूप में भारत में आते हैं इन्होंने भारत में ब्यापार करने का एकमात अधिकार महरानी एलिजाविज पर समद्वारा चार्टर एक्स से प्राप्त कर लेता है जो की पंद्रे सालों के लिए बैद था जो चार्टर था वो पंद्रे सालों के लिए था कि पंद्रे सालो में आ जाते हैं और इनके आने से भारत में कौन-कौन सी घटना है गड़ती हैं उनके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर ले तो सबसे पहली घटना जो होती है क्या होती है कि सोले सो पांच में आपकी अकवर की म्रत्यू हो जाती है इसके बाद जहांगीर जो होते हैं गड़ी बेटे हैं तो जहांगीर के काल मेर सन 608 में एक दूत होता है दूत क्या नाम था धूत का जो नाम था वो था आपका कैप्टन जहां तक अंदाज है कैप्टन बिलियम हौकिन्स जो था महारा जो बाधसा होते हैं मुगल बाधसा जहांगीर के दरवार में आगरा में आता है कब आता है 1608 में दरवार में आता है दरवार में आने के लिए किसलिए दरवार में आता है ये आता है कि जो भारत है भारप का जो पस्चिमी छेत्र है यानि कि सूरत वाला छेत्र तो 1608 में भारत में ब्यापारी कोठी यानि की फैक्टरी खोलने की अनुमती प्राप्त करने के लिए जहांगीर के दरवार में आगरा आता है और आगरा आने के बाद वहाँ पर जो जहांगीर होते हैं जहांगीर सोचते हैं के चलो कोई बात नहीं हम अनुमती दे देते हैं लेकिन इधर क्या थ कि पुर्त गालियों का हिंद मासागर वाले चेतर में यानि कि समुदरी चेतर बहुत दबदबा था तो डर की वजए से जहांगीर होते हैं वो क्या करते हैं मना कर देते हैं यानि कि टालमटोल करने लगते हैं लेकिन होता क्या है कि जो जो क्या बोलते हैं 24 अगस 1608 में जब चेतर बीलियम होकेंस जब پहुंचते हैं तो बहाँ पर क्या होते हैं कहते हैं कोई बात नहीं बात बनती है तो जो हमारे जो प्रसण हो जाते हैं तो कैप्टन बिलियम होकेंस को 400 منصب और इंग्लिस खान की उपादी के साथ अपने दरवार में आखें अपने राज में रहने की अनमती देते हैं लेकिन फेक्टरी खोलने की अनमती नहीं देते हैं क्योंकि इस समय प्रोगालियों का इन छेतर में क्या था दवदवा था लेकिन होता क्या है कि 1208 में जब captain walking जो है P Braille आता है आने के बास समय बीचता है foldedbook 112 और घड़ी दे नहीं तो सुरत कe पास में सूरत के पास में सूरत के पास पास में स्वाली के पास पुर्तगाली हो और अंग्रेजों के बीच में क्या हो जाती है जड़प हो जाती है पुर्तगालियों के अंग्रेजी बेड़े में और पुर्तगालियों के बेड़े में क्या हो जाती है जड़प हो जाती है तो इधर क्या होता है अंग्रेज क्या करते है पुर्तगालियों को दोड़ा दोड नहीं है डरना नहीं चाहिए तो इससे क्या होता है मैंने क्या बताया सोले सो बारे में सूरत के पास वाली में पुर्टगाली तथा अंग्रेजी बेड़े में एक क्या होती है छोड़ी सी क्या होता है जड़ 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 ज़समें क्या होता है अंग्रेजी जो वारे में एक फर्मान जारी कर देते हैं इसके तैस क्या होता है आपका शोले सो तेरे में जब पर्मान जारी कर देते हैं तो शोले सो तेरे में अंग्रेज क्या करते हैं पश्चमी तटपर सूरत में पहली फैक्टरी को दें कब 1613 में तो आपको हलका सा हिष्ट्री वाला फीलिंग आ रहा होगा लेकिन ये अथियासिक प्रेश्ट्रूमी जैसे इसको एक घटना किरम बना रहा हूं है आप समझ पाएंगे कि मैं ये आपको कहानी क्यों सुना रहा हूं क्यों मैंने 1608 की बताई क्यों 1613 बताई इसके बाद हम समय है क्योंकि अभी अंग्रेज क्या कर रहा है अभी अंग्रेज यहाँ पर केवल ब्यापार करने हैं अग्रेज अभी कुछ भी नहीं चाते हैं अंग्रेजों के अंदर कोई मात्वा कांचा नहीं है यहाँ पर केवल ब्यापार कर रहा है समझ पा रहा है तो यहाँ पर यानि कि हाथ पकड़ लिया है तो हम इनको बाहों में भी भर लें यानि कि कोई हाथ पकड़ने का मौका दिया तो हम कहे नहीं इनको बाहों बर लें तो अंग्रेज जो थे इनको बाहों में भरने के लिए क्या करते हैं 1615 में अंग्रेज क्या करते हैं जहांगीर के दरवार में बिटेन के समराट जेम्स पिर्थम के एक दूत होते हैं क्या नाम था उनका सर टॉमस रो अंग्रे इच्चों का जो राज बोधा समराट उसका दूद सर टॉमस रो फिर से जहांगीर के दरवार में 1615 में जाता है 1615 में जेम्स पिर्थम के दूद जहांगीर के दरवार में पहुंचते हैं किसलिए पहुंचते हैं कि हमको क्या चाहिए हमको चाहिए क्या पूरे भार पर यानि कि थोड़ा सा मिल जा कि पूरे भारत पर क्या करने के लिए जो मुगल समराज है उस पर फैक्टरी खोलने के लिए उस पर ब्यापार करने का अधिकार मिल जाए इसके बाद क्या होता जैंस जो प्रिथम होता है जैंस प्रिथम का जो दूत होता है वो भारत भारत मे यानिकी सर्ट टॉमस रो जो होता है जहांगीर के दरवार में लगबग 1618 तक लुपता है तो 1618 तक सर्ट टॉमस रो क्या करता है रहता है फिर टॉमस रो मुगल समराज के सभी भागों में ब्यापार करने और फेक्टरियां खोलने का अधिकार देने वाला साही फर्मान प्राप्त करने में सर्ट टॉमस रो क्या हो जाता है सफल हो जाता है तो भारत में क्या होता है जो भी मुगल बास्ता वाला जो चित्रा मुगल समराज चित्र था उसमें सभी चित्रों में करने का इनको क्या मिल जाता है अधिकार मिल जाता है तो इस समय अगर बात की जाए इस समय पुर्तगाली थे पूर्तगाली थे एस टेनिस थे अंग्रेज थे डच थे ढ Netz थे और फ्रांसी थे यह लोग क्या थे भारत में जगते अपनी अपनी दुकाने जो थी लगा रखी थी अपने अपने काम कर रहे थे ठीक है तो भारत में इस समय जो ब्यापारिक कंपणियां थी पुर्तगाली अंग्रेज डच फ्रांसेशी और स्पिन और डैनमार्क वासी इन कंपणियों कार क्या था अभी ब्यापारिक कार्त की सीमिता स बताऊंगा कि आकिर हिम्मत कब पड़ गई अभी घटना नहीं आई अभी यह केवल ब्यापार करना चाहते हैं अपनी एका चूडियां बेचना चाहते हैं सिंदूर बेचना चाहते हैं बिंदिया बेचना चाहते हैं और चोटी मड़ी चीजें बेचना चाहते हैं उससे अ कैंने कуемपिनियों कार सुर्फ बयापारिक कार कि तक ही इसनी ते इन कॉम्पिनियों में अपनी थुकान यानि की फ्रांसी यों सै उने अलग और आपका पुर्थगाली होने अलग डैनिस वासी Mick दे यो अलग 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 दुकान बिटेन की कोई दूसरी company बहरत में काम करने नहीं जाएंगी लेकिन BETAIL का भाग तो नहीं है पुर्टगाल पुर्टगाली का लग देस था इस्पेन बिटेन का भाग तो है नहीं अलग देस है तो बेटेन, पुर्तगाल या फिर किसी अन्य देश को तो रोक नहीं सकती थी समझ पारा ना किसी अन्य देश को नहीं रोक पाती है तो बेटेन से कोई नहीं आ रहा बेटेस इस्ट इंडिया कमपणी को डिश्टाप करना है लेकिन जो पुर्तगाल थे फ्रांसी थे इन में आपस में क्या थी जड़प होती रहती थी ये आपस में नहीं बनती थी मैं फिर से बता दूँ मैंने क्या बता बिटरिशी इस्ट इंडिया कंपपणी को एक आदेकार जरू मिला था लेकिन बयापार कंपणीयों का इंगलें इसका जब यहाँ पर आता था तो इन्हें दिक्कत होती थी किसको अंग्रे जोंकों अंग्रे जी चाते था किया हम ही अकेले यहाँ पर काम करें और ज्यादा से ज्यादा क्या करें आनंद ले सकें इससे क्या था कई सारी लडाईयों होती है जैसे कि डचों के साथ होती है फ्रांसीशियों के साथ होती है और आपका पुर्टगालियों के साथ होती है डैनमार्क से होती है सबसे पहले यहाँ पर अगर हम जगड़ा के बात करें तो डच के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले ले लेते हैं तो डच की अगर बात करें तो डच और बिटेन के बीच में कई सारी लडाई होती है और आखिर में 25 नवंबर 25 नवंबर 1769 में डच और अंग्रेजों के बीच में एक युद्ध होता है जिसको बेदारा का युद्ध या इसको हम चिंसूरा का युद्ध भी कहते हैं तो बेदारा के युद्ध में अंग्रेज और डचों के बीच में क् और डच क्या करते हैं अपनी दुकान सारा सामान वगेरा छोड़ कर क्या करते हैं भारत से चले जाते हैं यानिकि अपने दुकान बंद करके चले जाते हैं तो पहली दुकान किसकी बंद हो गई आपकी डच की दुकान बंद कर दी किन ने अंग्रे जोने कर दी अब दूसरी बारी आती है किसकी फ्रांसीसियों की बीच में भी कई सारे युद्ध लड़े जाते हैं कई सारे जगड़े बगेरा होते हैं और आखिर में फ्रांसीसियों के बीच में भी एक निडाय के उद्ध होता है और वो युद्ध जो होता है चब बेस जनवरी सत्रह सो साथ में बां दुकान लेकर चले जाते हैं और इनकी भी दुकान बंद होती है अब बात आती है पुर्तगालियों की बात करें तो पुर्तगालियों की दुकान कैसे बंद होती है 1661 में क्या होता है 1661 में इंगलेंड की इंगलेंड के राजा चार्स देती होते हैं चार्स देती का विवाज जो होता है पुर्टगाल की महरानी कैथरीन के साथ होता है इसके चलते क्या होता है इसके चलते इन्हें दहेज में पुर्टगाली क्या करते हैं दहेज में पुर्टगाली जो होते हैं क्या देते हैं बंबई जो होता है गिप्ट में मिल जाता है तो पुर्टगाली और बेट प्रृतगाल की महरानी के साथ तो यहां जगडाई खतम हो गया देज में मुंबई और मिल गया समझ पहा रहा है नो तो यह फ्रांसीसियों की दुकान बंद हो गई अब रह जाता है कौन पुर्टगाली तो पुर्टगालियों की दुकान बंद हो गया अब जब तीन दुकान बंद हो गई तो तीस चौथी दुकान जो बसी इस्पेन की इस्पेन तो वही है डर की वज़े सी भाग गया इस्पेन क्या तो क्योंकि Denmark कोई बात सी जो थे बारत देस में ज़्यादा सफल नहीं हो पाई थे इनकी जो कोई खाष इंड़ों ने जंड़े नहीं खाए थे इस पेन ने थोड़ा बहुत कमाया था तो वो भी डर की वज़े से फिर बाद में चला जाता तो मैंने क्या बताया इस पेन डर क कुछ बेच कर किसको अंगरेज़ों को बेच कर चले जाते हैं तो अब कहानी यहां पर सीधा सा मतलब था सारे विकेट गिर जाते हैं पूर्तगाल, फ्रांस, इस्टेनेस यानि और डच और ये सारे जब चले जाते हैं तो अब भारत का करता धरता कौन रह जाता है यानि कि भारत में अब इस समयबास्त्विक रूप से पूरी तरह से एक आदिकार अब हुआ है क्योंकि बाकी सारी कंपनिया क्या थी कि अगर वो समाप्ती नहीं हुए तो एक छोटा मोटा कोना ले लिए माली जिए फ्रांसी सी पूरी तरह समाप्त हो गई थे उसके बाद भी उन्हे क्या था ब्यापर करने के लिए तो मना कर दिया था रहना भी है तो अंगरे जोंकि छत्र-छाया में रहना होगा तो मैंने क्या बता बिट्स-east-india company अब क्या था सांती के साथ ब्यापर कर सकती थे ना तो उसे फ्रांसी सी परिशान कर रहे थे ना ही उनके दिमाग में कोई दूसरा कोई सोच पनप पा रहे थी लेकिन इधर क्या था मुगल समराज की बारे में गर बात करें तो आपको पता होगा कि मुगल समराज की बात करें तो मुगल समराज की नीम रखने वाला जो व्य को बाद उनका लड़का जो होता है अकवर होता है अकवर के बाद जहांगीर होता है जहांगीर के बाद सा जहां होता है फिर औरंगीजेव फिर बहाद दूर सा फिर जहांदार सा फिर फलाना डिमका फरुक्सियर रफीक उद्दौला रफीक उद्दरजात मुहम्मद सा तो तो इस तरह से बहुत सारे क्या होते हैं ये मुगल बास्ता होते हैं तो इस तरह से क्या होता है समय बीचता जाता है बावर से लेकर आपका बावर हमायूं अकवर जांगीर सा जहां औरंगजेव उसके बाद औरंगजेव के बाद आपका जहांदार सा नहीं बादुर सा स्थिक्सियर, फरुक्सिय período मघआ ऐसे, संस्थ का नम होता है मुहम्मास्ता-्रंगिला के समय काल में क्या होता है? आप लोगों को जो सुल्तान होता है वो भारत देश में क्या करता है भारत देश में मुगल बास्ता मुहमसा रंगीला की पिटाई करके चला जाता है यहीं से क्या होती है जब क्या हुआ यहाँ जब पिटाई करके चला जाता है साजहां के द्वारा बनाया गया तकते ताव जब लेग जाते हैं और कतले हम मचा जाते हैं कहां से ईरान से आकर इतनी दूर से कहां पर दिल्ली में आकर मुगल बाधसा के मुहम्मध सा रंगीला के काल में तो इस समय अंग्रेजों के दिमाग में बत्ती जली और उनको समझ में आया कि यार इस्तती ऐसी हो गई है कि हम कहां यार व्यापार व्यापार खेल रहे हैं हम कहां व्यापार व्यापार खेल रहे हैं हम तो खामी खाम में ये सिंदूर बेशते हैं बिंदी बेशते हैं छोटी मोटी चीजे बेशते हैं काहे नहीं हापे आनंद बिया जाए करता धरता काहीं नहीं बन जाए क्योंकि जब कींदरी सक्ता उनको कमजोर होती हुई तो, मैं फिर से बता दूँ कि जब मुहम्मद सारंगीला के काल में 1749 में जब भारत देश पर नाधिरसा का आक्रमड होता है, और नादिर सा जब आक्रमड करता है तो आक्रमड करने के साथ भारत में वो कतले यहां मचा जेड़ा है और बहुत सारा माल जो होता है लूट कर चला जाता है यहां तक किसा जहां की दौरा बनाए गया तक क्या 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 यहां से लेकर चले जाते हैं ठीक है समझ मैं है ना तो मैंने क्या बताया इस कार्ड क्या होता है अंग्रेजों के दिमाग में माता ठनका उनके दिमाग में कीडा आया कि क्या आया कि उनकी उम्मीद की किरड जागी उनने दिखा कि कहां भारत देश में इतनी दूर से एक ब्यक्ति आता है और वो लूट प में हस्थजेब करना शुरू कर देते हैं जिसमें आपका मैसूर सबसे पहले बंगाल में फिर इस तरह से क्या है नईनी घटना किरम करना शुरू कर देते हैं तो बारती राजनीती में भी हस्थजेब करना शुरू कर देते हैं यहीं से ही क्या होते हैं अंग्रेज यहीं से ही अंग्रेज क्या करते हैं यहीं से ही अंग्रेज जो थे कई सारी गटनाएं करते जाते हैं ठीक है कई सारी गटनाएं करते हैं जिसमें से पहली जो गटना होती है वो एक युद्ध होता है एक सड़ेंद के तहित पहला एक युद्ध करवाते हैं यह बंगाल में बंगाल में पहला युद्ध होता है जिसको हम कहते हैं 23 जून 1757 में एक युद्ध होता है जिसको हम कहते हैं प्लासी का युद्ध प्लासी का युद्ध पहला युद्ध जो होता है अंग्रेजों के सडेंद के तहते यानि की पहली राजनेतिक हस्टेचेप के तहते ये एक बड़ा यु जीत जीत जाते है प्लासी के विद में इसके बाद क्या होता है? 23 अक्टूबर 23 अक्टूबर 1664 में 1764 में एक निडाय के विद्ध लड़ा जाता है जिससे अंग्रेज क्या होते है? भारत में पहली बार करता-धरता बनने की इस्तिती में आ जाते हैं और वो अपने आपको इस्थापित कर लेते हैं भारत देश में कब 23 अक्टूबर 1764 में एक युद्ध होता है जिसको क्या नाम दिया जाता है बकसर का युद्ध नाम दिया जाता है इसमें क्या होता है अंग्रे जो ने तीन से चार लोगों की सहिक्त सेना को बहुत नाम मातर की सेना के साथ हरा देते हैं और इसके साथ ही भारत देश में चारों और ये ख़वर पेल जाती है कि भारत देश में नया बोसाइला है उसका नाम जो है क्या है उसका नाम जो है अंग्रेज है अंग्रेज मतलब विटेन है विटेन जो है कहकर लेती है मतलब कहकर खवर लेती है जिसको संदेश बेजे उसको हरा सकती है तो इस तरह से भारत में पहली बार यहाँ पर बंगाल में अंग्रेजों का कब्जा हो जाता है और यहीं से ही जैसे ही बकसर का युद होता है बकसर का युद्ध होते ही अंग्रेज जैसे ही बकसर की युद्ध में जीतते हैं भारत देश की खुलामी की पहली जंजी रिया का है भारत देश की पैरों में बेडियां यहीं से पढ़ जाती है जिसको उन्नीस सो सेटालिस में ही धोया जा सका था ठीक है समझ पाई तो इस युद्ध में क्या होता है इस युद्ध के बाद क्या होता है इस युद्ध में क्या होता है सत्रह सो पैंसट में बंगाल बिहार उडिसा में क्या होता है दीवानी का अधिकार मिल जाता है यानि कि जब ये युद्ध खतम होता है तो इस युद्ध के बाद क्या हो अधिकार अंग्रेजों को पहली बार मिल जाता है समझ पाए ना अंग्रेजों का क्या मिल जाता है कर वसूलने का अधिकार मिल जाता है सीधा सा मतलब अब अंग्रेज यहां पर क्या था ब्यापार के साथ क्या कर रहे थे अब ब्यापार यह पर वो नहीं बीच रहे थे से निडायक युद्वीता इस कार्ड क्या था क्योंकि भारती सक्तियों को सेंक्स येना को जब अंग्रेज हरा देते हैं तो यहाँ पर एक चीज निकल किया जाती है कि भारत में एक नई सक्ति का क्या हो गया है जंडा गड़ चुका है जिसका नाम अंग्रेज है और यहीं प पर क्या होता है अंग्रेज यहाँ पर पूरी तरह से इस्थापित हो जाते हैं और अंग्रेज जब पूरी तरह से इस्थापित हो जाते हैं तो इसके बाद क्या थी कंपिनी ने अंग्रेजों को प्रादेशिक सक्ति की यहाँ पर क्या करते हैं अंग्रेजों की 47 को हुआ यानि कि मैंने क्या बताया कि यहां पर क्या होता है जब अंग्रेज क्या करते हैं संत्रों 65 में जब भारत देश में अपनी क्या करते हैं सक्ति को मनवा लेते हैं और अपनी सक्ति का लोहा जब वो मनवा लेते हैं तो उसके बाद ही एक ख़बर पहुंझाती है मार् फिर होता है सत्रेसो तैत्र का आपका चार्टर आता है मनुनहां रेगुलेटिंग आता है फिर चार चार्ठर आता है् फिर कंपनी का जु सासन होता है वो कब तक रहता है wings 1773 से लेकर 17 68 68 तक रहता है उसके बाद company से अटकर सीधा ये किस के तो में चला जाए जाए बेटिस किराओन यानि की सीधे मारानी के अंडर में भारत जो होता है गुलाम बन जाता है ठीक है तो मैंने क्या बताया सन अठारे सो अठावन में बेटिस ताजने भारत के प्रसासिन की बागदोर्ड खुल अपने हाथों में ले जिसका अंत भारत की स्वतंता के बाद ही हो सका था चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम देखते हैं आगे कि जो भी गटना गिरम होते हुआते रहते हैं उसके सब्सक्राओं करेंगे करेंगे किस तरह से हमारे समीयदान हैं इदर ऋरसे अनुची इसे जो है कई जगे जो है चोरी किये गए हैν बहुत से जो है लगवक 1935 का जो अधिनियम है 1935 का जो अधिनियम है उसमें से तो बहुत से जो प्राभधान इसमे मिलते हैं तो बहारत में नए गरतंति के समीधान का सवारं कौना की च्बवेश जनवरी पढ़ा गया था तता इसी दिन इसे संसद में उपत्य दो सो नवासी सदस्वें दोरा हस्तांतरित कर भारती संविदान के रूप में मानेता दे दी जाती है 26 जनवरी 1950 को इसे अपना लिया जाता है तो भारती संविदान को अपनाने से पहले बिटे सासंद्वारा अने चार्टर और अधिनियम पारित किये गए थे जिन्होंने हमारे भारती संविदान के निर्मदाने में महतपूर गूंड का निवाई क्योंकि हमने बहुत से होने के बाद भारत में 1608 में दूट बेजते हैं आपके जैम्स पिर्थम भारत में बेजते हैं उसके बाद 1613 में बिटे सीष्ट इंडिया कंपनी को पश्चमी भाग में आने की सूरत में पहली फैक्टरी कोलने के अनुवनती मिल जाती है उसके बाद 1615 में पूरे भारत म मुगल सामराज के जो छेतर है उसमें ब्यापार करने का अधिकार मिल जाता है उसके बाद समय बीतने के बाद समय बीतने के बाद अंग्रेज अभी भी ब्यापार कर रहे होते हैं बाकी की जितने भी जो कॉंपिटीटर होते हैं जितनी भी प्रांस होते हैं जो भी होते हैं उ भारत में जब आक्रमड कर दिता तो उसके साथ क्या होता है अंग्रेजों के दिमाग में बत्ती जल जाती है वो देखते हैं यार भारत में यह जो दुकान-दुकान के रहे हैं यह बहुत हुआ बंद करो मतनान तम्हारी जो सोच है बहुत उची होने वाली है इस तरह से उन् कूट नीती का इस्तमाल करती है फिर्थम जो युद्ध करवाते हैं वो था प्लासी का युद्ध प्लासी का युद्ध जो होता है उसमें करवाते हैं प्लासी के युद्ध में क्या होता है आपका 1757 प्लासी का युद्ध होता है और उसके बाद भारत में वो अपना क्या ह होती है करांटी होने के बाद British East India Company से जो प्रसाशन होता है जो भी वागडौर होती है कौन ले लेता है अपने हातों में ले ले देते है उसके बाद समय बीटता जाता है संगर्स होते हैं बहुत सी चीजें होती है उसके बाद हमारे सतंता संगर्स होता है सतंता संगर्थ में पहली बार 1934 में पहली बार संबिधान की मांग रखने वाले जो बेखती थे वो थे एमेन राय उसके बाद 1946 में संबिधान सवा का गठन किया जाता है संबिधान सवा का गठन किया जाता है संविधान सवा का जब खठन किया जाता है उसके बाद हमारा जो है संविधान लिखा जाता है लिखने के बाद 26 नवंबर 1949 को पहली बार ये पढ़ा जाता है अंतिम बार इसको पढ़ा जाता है इसी दिन इसे संसद में उपस्ते दोस्तों नवासी साज़स्यों दोरा अस्थाक्षरित और इसे पारित कर दिया जाता है और 26 जन्मरी 1950 को इसे पूरे देश के दोरा अपना लिया जाता है आई यह तो देखते हैं संविधानिक विकास या कॉंटिटिशनल डेप्लमेंट यहां से शुरू होता है इंडियन पॉल्टिकी बास्तिक सुरूबात यहीं से होती है संविधानिक विकास देखते हैं क्या है यहां यहां पर तो मैं आपको बता चुका था किस तरह से जो है भारत में भारत में अंग्रेज आते हैं अंग्रेज राज करते हैं उसके बाद फिर सीरी महरानी करने लगते हैं आई देखते हैं समझते हैं तो किसी भी देश का संविधान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता बलकि है एक एतियासिक विकास का परड़ाम माना जाता है एतियासिक प्रक्रिया के संपूर ग्यान के अबाब में संबिधान को भली वाती अध्यन नहीं किया जा सकता भारत में संबिधान परंपरा का विकास अंग्रेजियों के आने के साथी सुरू हुआ माना जाता है आदुने राजनीती संस्ताओं का उद्वा में विकास भी इस नी के काल में हुआ था भारती संविदान के एतियासिक विकास का काल 1620 से सुरू होता है इसी बर्स इंग्लेंड में इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी हुई थी सुतंता के बाद भारती संविदान का स्वदेशी स्वरूप सामने आता है इसके निर्माड में उनके विद्वानों ने बहुत अधिक भूनका निवाई बिस्ट के विविन देशों के विद्वानों ने उन प्रापधानों को भारती संविदान में सामिल किया गया जो भारत के सामाजी कार्थिकों राजनीतिक परदोस्तिएं के अनकूल थे तरुमें बेटे सासकों द्वारा एवं सटंता के बाद भारत सरकार के द्वारा सम्बिधान का चड़वद तरीके से क्या किया गया? बिकास किया गया सीधा सा मतलब यहां यह कहना है कि संबिधान कहीं पर बैठके किसी कौने में नहीं लिखा गया था यानि कि यह एथियासिक बिकास का पड़ाम है और इस संबिधान के निर्माड में या कर इस जो बिकास है यानि कि बिकास में महतपुर गून का जो निवाते हैं वो अंग्रेजों के आने से सुरू होता है और अंग्रेजों के जो चार्टर थे जो अधिनियम थे जो उनके नियम काईदे थे उनके आधार पर ही भारतिय संभिधान का क्या है प्रमक रूप से विकास हुआ माना जाता है ये क्या है भारती जो राजनीती थी अंग्रेज जोने उस में किया ठिक तो भारत में संभिधान का विकास कब से सुरू हुआ माने जाता है अंग्रेजों के पिरवेश के साथ ही कब से सोले सो से और सोले सो में क्या हुआ था आपका इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी हुई थी कहां पर लंदन में ठीक है उसके बाद भारत देश क्या हो जाता है सुतंतर हो जाता है सुतंतर जब होता है तो अंग्रेजों की जो नियम काईदे थे उनमें कुछ बदलाव किये गए बदलाव करने के साथ उसका क्या किया गया स्वदेशी कड किया गया यानि कि जो ऐसे लग रहे थे कि जो सिर्फ और सिर्फ अ अधिक बोमिका निवाई ठीक है? और भी विस्व के कुछ प्रमुक संभिधान थे जैसे कि अमेरिका का, जर्मनी का, गच्छिड अफिरीका का, जापान का, उस्टेलिया का, या फिर मा लिए, आईरिलेंड का, ये कुछ संभिधान, देसों के प्रमुक संभिधान थे, उन से हम लोगों ने क्या किया चोरी मतलब मतलब महां से क्या किया हमने उधार लिये कुछ ब्राबदान जो की भारत के लिए क्या भारत के लिए सामाजिक आर्थिक एवं राजनितिक पर जिसके लिए क्या हूं अनकूल हो यानि कि उसे भारती राजनिती में भारती जो सामाजिक ल में समझें तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भारतिय संबिधानिक विकास संबिधानिक विवस्ता का निर्माड किसी निश्ची समय में नहीं हुआ बलकि यह किरमित विकास का पढ़ा माना जाता है जो बिटिस सासन के दोरान दीमी गति से हुआ है माना जाता है और भारत के संवेधाने विकास के इतियास को हम दो भागों में बांट कर पड़ सकते हैं पहला वो जब सिर्फ और सिर्फ किस ने सासन किया था कंपणी ने सासन किया था यानि कि अंग्रेज की जो कंपणी थी बिटिस कि इस विकास को हम क्या कह सकते हैं इस विकास को हम कुछ इस तरह से देख सकते हैं जिसमें आपका 1773 का रेगुलिटिंग अता है उसके बाद आता है चाटर एक्ट पिट्स इंडिया एक्ट आता है इस तरह से कुछ यहां पर देख सकते हैं, इनको हम दो भागों में बाढ़ सकते हैं, दो भाग कौनकों से हैं, तो दो भाग जो हैं, यहां पर सबसे पहला जो आता है, वो है इस इंडिया कंपनी के अंत्रगत, यानि कि भारत में क्या था, मैंने बताया था, कि 31 दिसंबर 1600 में भारत में क्या माने जाता है, संबेदानिक विकास की पिरक्रिया माने जाती है, जिसमें क्या होता है, भारत में अंग्रेज प्रिविस करते हैं, और इसी समय में क्या था, विटेन में भी इस्ट इंडिया कंप सारे आते हैं और आखिन में 1858 तक 57 तक ये भारत में कौन करते हैं आपके बिटेस इस इस इंडिया कंपनी राज करती है उसके बाद बिटेस किरांवन यानि कि सीधे सीधे कौन कर लेता है अंग्रेज के जो मालिक थे यानि कि पहले क्या करने आये थे यहां पर इनके बच्चे यानि कि बच्चे जो महराणी थी उनके बच्चों के क्या नाम थे बेटेस East India Company तो बो यहां राज कर रहे थे फिर सीधे सीधे कौन राज करने लगा था बेटेस किराउन के अंतरगत आ जाता है यानि कि सीधे अब करता-धर करका आता है इस्ट इंडिया कंप्पेनी के ताहित पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में चर्चा करेंगे चार्टर एक्ट 1793 में चार्टर एक्ट 1813 का चार्टर एक्ट अरुज़त 233 कि एच्छार्ट एक्ट 1853 खें उसके बाद बिटिस किराउन के अंतर के अंतर कर बात करें तो बारत शासन अधिनियम 1858, बारत शासन अधिनियम 1868, बारत शासन अधिनियम 1861, बारत शासन अधिनियम 1892, बारत शासन अधिनियम 1929, बारत शासन अधिनियम 1935, बारत शासन अधिनियम 1934, इस तरह दे किलियर यानि कि ये सम्मेधानिक विकास का अलग दौर होता है और ये सम्मेधानिक विकास का अलग दौर होता है के लिए रुगा ना तो चलिए एक एक करके देखते हैं इस्ट इंडिया कंपनी वाला फिर देखेंगे बेटिस किराउन के अंतरगत वाला आईए आए देखते हैं 1773 का रेगूलेटिंग एक्ट ठीक है तो इस एक्ट के द्वारा बेटे संसत का भारत में इस्ट इंडिया कंपेनी के कार्णों पर पहली वार नियंतर बहस्तिचे शुरू हो गया था बंगाल का सासन गवर्नल गवर्नर जर्नल तता चार सदस़्िय परसद में नहत कर इनके निड़े को बहुमत द्यारा दिये जाने की विवस्ता कर दी गई थी मदरास वा मुंबई प्रेसिडेंस को बंबई प्रेसिडेंस के अधीन कर दिया गया था तीन प्रेसिडेंसियों को बंगाल के गवर्नर जर्नल के अधीन कर दिया गया था जिसके तहरत भारत का पिर्थम गवर्नर जो था वो लॉर्ड वारिन हैंस्टिंग बनता है फिर से क्ल बारत में ब्यापार करने के लिए अंग्रेजों को एकादिकार दे देती याने की सीधा तरह यह था कि अंग्रेज की जो कमपणी है बीटरी सीष्ट इंडिया कमपणी जो की पच्छिस लोगों के द्वारा चलाई जाती थी पच्छिस लोगों का एक सदस्य था जिसमें 24 जो में भेजने के बाद 1613 में पर सम फ्यक्ति कोलते हैं उसके बाद 1615 में मतलब बिली मौकिंस के बाद टॉमस रो आता है जांगीर के दरवार में और 1618 में पूरे भारत देश पे क्या होता है मतलब मुगल समराज ज्वाले छेत्र में क्या कर लेते हैं यह व्यापार करने का खाये अधिकार मिल जाते हैं जब अधिकार मिल जाता है तो अंगरेजों के सामने और पर तो रहेते जयसे की आपका फ्रांस था नेको भी अहताना हैं interviews करे आउट करने के वाद दीमे दीमे समय बीच्टा जाता है बीच्ता जाता है और उसके बाद rationalिस आा जाता है आने यह भी पैसा कमाने लगते हैं तो यहां पर बेटेन की महरानी को कवर पाहँची प्रेतान में खवर पॉस्षी वात है सोले सों में इन्हों ने जो कंपनी का बनाया था को भ्यापर करने के लिए बनाया तो ही पाहँ लिकले जसे की वा यो दोता है वो प्लासी का यो दोता है फिर बकसर का यो दोता है बकसर के उद्व में तो अथा धन दौलत मिलती है इनको इलावाद की संदी भी होती है दुएस्थासन की प्रक्रिया भी हो जाती है दीवानी का अधिकार मिल जाता है नहीं कर्वसूली का अधिकार जब इन्ह प्रविए जो की बात संसद में बात हुई कि ऐसी बात है कि वेटेन की जो बिटेस इस्टिया कंपनी है जो कि भारत में क्या कर रही है ब्यापार कर रही है इकादिकार इसको मिला है इसको कुछ कंट्रोल बगएरा लगाया जाए तो सत्रेसो पैसट में जब ये दीवानी पहली बार बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी के कार्विएं पर नियंतरवास्थ चेप करना शूरू किया तो कव किया था सत्रेसो तैत्तर के रागूलेटिंग एक्ट यानि कुछ रेगूलेसन यानि कुछ नियम-काइदे बनाए गए पहरे कोई नियम-काइदे नहीं थे क् गर करने जा रहे है यह अब यान पर क्या देख रहा है यार फे दूसरे देश में जाके वहां पर कभ्जा कर लिए आपने ची राज जीतने लगे आप कहां चूडी सिंदूर बिंदियां यह सब भी से लिएते अब क्या करो आप माल कमा रहे हो सोना चादी की डीले हो रही हैं समझ पा रहे हैं आप इस तरह की तो इन्होंने क्या किया 773 का Regulating Act लेकर आते हैं इसके तहित क्या किया गया था इसके तहित जो बंगाल वाला जो छेतर था बंगाल बंबई मदरास ठिक बंबई यह बंबई वाला छेत यह मदरास वाला छेत तो बंगाल मदरास मदरास और बंबई तो बंगाल का गवर्नर जर्नल ठीक बंगाल का गवर्नर जर्नल चार सदस्य परसद में नेद कर दिया गया था इसके नेड़े को भामत के द्वारा लिया जाना था, यानि कि जो बंगाल का गवर्नल क्या कर दिया था, चार परसद में, चार सदस्यों की एक परसद बना दी गई थी, उसमें सारी सक्तियां नेट कर दी गई थी और नेड़े भामत के द्वारा लिया गए था, मदरास और गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था यानि कि बंगाल बंगाल मुंबई और मदरास को तीनों प्रेसिडेंसियों को किसके अधीन कर दिया गया था बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था इसके तहती बंगाल का पिर्थम गवर्नर जो बनता है वो कौन बन के द्वारा कब कंट्रोल किया गया था 1773 के रेगूलेटिंग एक्ट के द्वारा किया गया था इस एक्ट के अंतरगत यानि की 1773 के रेगूलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में कूलकाता में एक उच्छ नियायले की स्थापना की गई थी, जिसमें एक मुख नियाय अधीस तता तीन अन नियाय अधीस थे, जिसमें सर एलिजा इंपे, इन्हें हम आदे जीवन पर लड़की समझते थे, लेकिन हमें काफी सोध के बाद पता चला कि ये महला नहीं, तो सर एलिजा इंपे पिर्थम मुख्य नयाय अधीस थे कब 1774 में कूल का था उच नयाय अले के पिर्थम मुख्य नयाय अधीस एलिजा इंपे थे ठिक कमपनी अधिकारियों को निजी ब्यापार करने और भारती लोगों से किसी भी प्रकार के उपहार के लेंदेन पर प्रि के लिए कारज कर रहे थे लेकिन कंपनी के करमचारी क्या कर रहे माल लिजे मैं ट्रेंड में मैं टीटी का काम करता हूं टीटी का काम करता हूं ट्रेंड में क्या कर रहा हूं मैं ट्रेंड में क्या कर रहा हूं मैं ट्रेंडी पाई रहा हूं सरकार की तरफ से साथ में क्या कर हूँ टिकटे वागेरा देखना है किसी का कुछ करना है तो ज्यादा बिना टिकट के तो पकड़ने में आते हैं तो क्या कर लिए हमने ऐसे करके ऐसे करके हमने एक थेला ले लिया उसमें थोड़े से घुटका रख ली कमला पसंद बिमल राश्री गोल्ड महौर और थोड़ा करें खरो को बिना टिकट के तो नहीं है कोई पैसी दिककत तो नहीं आ रहे है कोई परिशाणी तो निएह लेकिन हम क्या कर हुए अपना हैंगे इस तरह से ब्यापार पर क्या लगा दिया था इन्हों ने हुआ पर क्या लगा दिया था पहरती लोगों से उपहार लेने पर भी ब्रतबंद लगा दिया था ठीक है चलिए इस एक्ट के द्वारा बिटिस सरकार का court of directors के माध्यम से company पर नेंतर जो था सक्त हो गया इसके इससे बाहरत में राजस नागरिक और सेहन इमामलों की जानकारी बिटिस सरकार को देना क्या कर दिया था आवस्यक कर दिया था किसके तरह 773 के रेगूलेटर एक्ट के तहत भाहरत में जो भी राजस नागरिक और सेहन मामलों की जानकारी बिटिस सरकार को देना आवस्यक कर दिया था ठीक है चलिए 774 का पिट्स इंडिया एक्ट 773 का जो रेगूलेटिंग एक्ट आया था उसमें कुछ कमिया बगयरा थी उसमें सुधार के लिए बनाया गया था तो इस एक्ट के तहत गवर्नर जनर्र की परिसद मद्रास और मुंबई प्रेसीडिएंसियों में क्या कर दी थी इस्तापित कर दी गई थी कमपनी के भारती अधिकरत प्रेसेदों को पहली बार बेटिस अधिकरत भारती प्रदेश कहा गया यानि कि पहले क्या था कमपनी पहले क्या कहा जाता था बेटिस इस्ट इंडिया कमपनी के छेत्र कहा जाता था यानि कि वह ये छेत्र जो बेटिस इस्ट इ 70 के रिग्लेटर क्यूंट की एक गवर्नर्श जनर्र सिग परकश अग्फ सेनापती को दिया जाएगा इसे युद्ध तता संधी राजसेन सक्ती और देशी र्यास्तों के आद के अधिखर की सक्ती पिर्दान कीKO बहारत में अंग्रे जी अधिकरा छेत्र का पूरा अधिकार इस्थापित करने के लिए Board of Control की इस्थापना की गई थी इस प्रकाद द्वेस्थासन की विवस्ता का क्या होता है यहाँ पर सुवारंब हो जाता है ठीक है चलिए तो नियंतरक मंदर देख लेते है Board of Control या नियंतरक में छे सदसी यह थी इसमें चांसलर आफ एक्स शेकर एक राजी सचेप चार सदसी फ्रिवी काउंसिल के इन सभी की नियंतरक मंदल के माद्यम से समराट यह एस्थापिति भारती ओपनिवेस के दो सासक थे पहला कमपनी का निदेशक बौड और दूसरा नियंतरक मंदल के माद्यम से समराट यह स्थिती आठारेसो अठावन तक banी रहती है तो यहाँ पर क्या होता है, दोएस सासन, यहाँ पर कौन-कौन कंट्रोल कर ला है, दो, पहला कंपनी का निदेशक बोर्ड, जिसके मैंने कितने बताये थे, 24 निदेशक थे, और एक क्या था, एक गवर्नर था, दूसरा नियंत्रमंदल के माद्यम से समराट, क्योंकि नियंत् चांसलर ओफ एक्सचेकर, राज सचेब, ठीक है, चार सदस से प्रिवी काउंसिल के, ठीक, प्रिवी काउंसिल के चार सदस, इन सभी की नियुक्ति कोन करते थे, पच्चिविदी का अधिकार किसको था, समराट को, समझ पा रहा न, तो यहाँ पर क्या था, डूएल, बहु देशों की था, चाय के व्यापारवा, बीस साल के लिए एकादिकार बना रहा, इसाई धर्म के पिरसार के लिए मिसनरियों को भारत बेजा गया था, बिटेस व्यापारियों, एवों इंजिनियरों को भारत आने, तता यहाँ बसने की अनुमती प्रदान कर दी गई थी, ल दिभानका, भारत बिटैन में, महारानी या कंपिरी की स्थापना होती है, यह एक चार्टर या कह यथा, एक अधिकार प्रद्पत पिराख करते हैं, जिसमें क्या था, पूर्वी देशों मैं, एका अधिकार प्रदा है, यानि कि बिटैन की, को भी दूसरी कम्पणी, भार में ब्यापार नहीं कर सकती थी बेटिस इस्ट इंडिया कमपनी के अलावा लेकिन इस चारिटर के तकिया था कि इस Чार्टर में वो एका अधिकार समाप्त कर दिया जाता है और केबल दो चीजों पर एकादिकार रखा जाता है पहला तो ये कि चाय का चाय अधिकार था चाय के साथ ब्यापार का 20 वर्सों के लिए एक अधिकार था और चीन के साथ ब्यापार और पूरी देसों के साथ चाय का ब्यापार पर 20 वर्सों के लिए अभी वी एक अधिकार बना था ठिक इसाई मिसनिरियों के प्रिसार के लिए भारत में इसाई धर्म का प मिल जाती है लेकिन उससे क्या करना होगा नियंत्र वो जिस बोर्ड आप कंट्रोल से क्या करना होगा आपको एक लाइसेंस या फिर एक पिर्मार पत्व टैप बनमाना पड़ेगा तब आप यहां पर आ सकते थे नेक्स देखते हैं 1833 का चार्टर एक्ट गवर्नर जर्नल को संपूर भारत का गवर्नर जर्नल गोसित कर दिया गया था इसके साथी लॉर्ड विलियम बेंटिक संपूर भारत का पहला गवर्नर जर्नल बना तथा उसे सेन और असेन सक्तियां प्रधान की गई मैं फिर से बता 73 का जो regulating act आया था उसमें बंगाल का जो गवर्नर था वो क्या कहा जाने लगा था वो जो गवर्नर था वो उसे बंगाल का गवर्नर गवर्नर कहा जाने लगा उसके बाद 1833 के charter act की द्वारा पूरे भारत का पूरे भारत का गवर्नर जर्नल कहा जाने लगा ठीक है इसके साथ लॉड विलियम बेंटिक क्या वनते हैं भारत के पिर्थम गवर्नर जर्नल वनते हैं और इन्हें सक्तियां प्रदान कर दी गई थी देश में दास पिर्था थता थकी पिर्था का जो है अंत कर दिया जाता है यानि कि अवैद गोसित कर दिया जाता है अंत तो नहीं कर पाते ह बहुत लंबी प्रक्रिया थी किसके दौरा आपका लॉड विंटियम बेंटिक के दौरा दास फिरताका क्या कर दिया जाता है अंत करवा दिया जाता है कानूनी रूप से अठारे सो तैस के चार्टर एक्ट के दौरा इस एक्ट के दाए देज में प्रतम विद्यायो की सामिल भी किया गया था बिद्यायो की स्थाफना की गई हो गवर्नेर्स जनरल की परसत में एक बिद्धी सद्थ से यानि की महकालियो को सामिल किया गया था इस एक्ट के दौरा सिविल सेबकों के चैन के लिए पहली बाल खुली परसिश प्रता के आयोजन का प्रहास किया ता यानि कि इससे पहले क्या था कि जो पिर जो परिच्छाएं होती थी उसमें केवल अंग्रे यानि की गूरी चमडी बाले ही भाग लेते थे ठीक है अब पहली वार क्या कर दिया गया था कि पहली वार सभी के लिए खुल दी गई जी interval के लिए लेकिन उसके लिए क्या करना घोगा आपको test देना होता था ठीक है चाहिका ब्यापार था चीन के साथ ब्यापार के साथ जीन के सा साथ ब्यापार करने समंदी company के अधिकार को भी समाप्त कर रिया जाता है जो की 16 सन 16 सो में आपको अंग्रेजों को यह अधिकार दिया जाता कि भारत वारे छेतर में और यह पूर्वी छेतर में अकेला जो है क्या कर सकता था केवल बिटेश इस इंडिया कर सकती थी जिसको 1813 के चार्टर एक्ट के तहत केवल चीन और चाय चीन और चाय के जाथ चीन के साथ एका दिकार और इंचेतरों में पूर्वी देश में चाय के ब्यापार वाले को भी प्रापधान को भी समाप्त कर दिया जाता है चाहिए तें, 1853 का Charter Act, इस Act के दोहरा पहली वार Governor General की परिस्त को विधाई कारिकारी सक्तियों को क्या किया जाता है? अलग-अलग कर दिया जाता है, इससे पहले क्या था? 383 वाले जो चार्टर Act था, उसमें क्या था? Governor General को क्या थी? सारी सक्तियां दे दियाती है, हैं लेकिन एथारे yüzुतिरेपन के चार्टर एक्ट के तह unique की जर्नל की परसद की अध है Principally और कारिकारी सक्तियों को क्या कर दिया जाता है अलए कर दिया जाता है किन्हीं बिधाई सक्तिया अलग कर दे जात Germany शक्तिया अलग कर दि परदन किया गया जिसके अंतरगत गवर्नर्स जननल की six सदस्दिवें चार सदस्दिव को मदरास मंबई बंगाल और आगरा की इस्थानी फ्रांति सरकारों को चुना गया था ठीक है चले बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम उन्नीस 88028 ये पहला था जो कि बातिने कि बीटिस्ट क्रॉण के या भारत सरकार अधिनियम के द्वारे ये पायरत कर आए गया था ठीक है आई देते हैं तो भारत में East India Company का क्या होता है सासन समापत हो जाता है तथा इसके बाद British ताज आने की British Crown का सासन क्या हो जाता है लाग हो जाता है यानि कि इससे पहले क्या था अठारे सो अठामन से पहले क्या था greatest East India Company कि ज़ो सम्राड होते हैं, वो 60将 है, वो चीन लेते हैं, और किसके अंडर में आता है, ündenüne के लिए नियंतर करने के लिए भारत सचिप की नियुक्ति कीए थी तो बारत सचिप की साइथा के लिए 15 इसे बारत पर सद का गठन की ї गए था ठीक? चीरा आई देखते हैं तो भारत में East India Company का सासन तमाब तो जायता था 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 ता बेटेस ता ज्याने की बेटेस किराओन इस पे सासन करता है समराट की समराजी की सुरक्षा के लिए बेटेस संसल्षन ने कई नियम पारित किया जो भारत पर सासन का क्या बनते हैं बारती पर स निदेशब को समाप्त कर दिया जाता है वो समाप्त हो जाती है किलियर हुआ क्योंकि मैं आपको बता दूं यहाँ पर मैंने क्या बताया था जिस तरह से 266 में क्या होती है बारत में आती है व्यापर करने आती है भ्यापर करने के बाद 2174 में यह करता दरता बन जाती ran के साथ लक идет 18んと 537 में एक रांति होती है जिसको अ यह कंड्रों के नाम से जाने जाता है उसके कपार बारत की इस्तिती जी रहर हो जाती है लगग इसे इस इसंडिया कंपिनी के जो भी करता दरता थे उनको बलाते है और कहते हैं कि क्या कर रखा है आपने जो इस एक यह का का रहा है आपका फ़ारानी के लिए पंदर ससती परसद का गठन किया गया जिसे भारत परसद कहा जाने लगा था इसके बाद गवर्णर जर्णर जो थे उनका नाम बदल कर क्या कर दिया जाता है वोई सराय को क्या मतलब होता है किराउन का प्रतिने दी यानि कि वोई सराय जो है किसका प्रतिने मनलब किसक के लिए काम करेंगे आपके समराठ के लिए काम करेंगे और समराठ के लिए कौन काम कर रहा था आपका भारस सचिब काम कर रहे थे तो यह किसको खबर पहुंचाएंगे आपके लौड कहने भारस सचिब को खबर पहुंचाएंगे ठीक है इसके बाद नियंत्रड बोर्ड और निदे सकते और एक ते गबरनर ठीक है यहाँ पर क्या था नियंतरड वो छे सदसी है नियंतरड बोड की स्थाफने की इन दोनों को समाप्त कर दिया चाता है चलिए बात करते हैं अठारे सो एकसट का बारत परसद अधिनियम इसमें क्या होता है वाइसरा को अपनी परसद को बिस्तरित करने के लिए यानि कि उसमें सदस्यों को बढ़ाने के लिए तीन भारतियों को गैर आतिकरत रूप से मनूनित करने की सकती मिल जाती है जिसके तहत इनको एठारे सो बानारस के राजा पटेयाला के महराज और सर्दिनकर राब को क्या कर दिया अपनी परसद में सामिल कर लिया था यानि कि इसका ये मतलब था कि इससे पहले अठारे सो एक सब्सक्राइब को नहीं रखा जाता था लेकिन आपका इस अठारसो एक सटके अधिनियम के चैटाक भारतिओं को भी जग है मिलनी सторोगती गयभ आधिकर जरूप से यानि कि उसमें किवाद सामिल कर लिया जाता था उसमें कोई खास प्राब्धा नहीं था उने कोई खास अधिकार नहीं मिली थे कोई वई आधिकार नहीं ऐसे कर ल लिया ठीक है तो यह वैसे लोग ते यह क्या थे इंग्लिस यह जानते तो थे नहीं यह बुला लिया था कि यह परस्त में जागा विल गई है नहीं लगा बहुत बड़ा वह गया है वहाँ पर जब बीड़ बार होती थी जब मीटिंग बगेरा हो रहे हैं यह सारे उठा देना है तो हां तुठाने का मतलब क्या था कि इन सब मुचा जाएगा कि आपको अच्छा लगा यह सर यह सर करने के लिए रखा गया था और कुछ नहीं उसके बाद मतलब इने एक तरह से मान लीजिए पाल तू होते हैं एकडम पीछे से आवाज आई आई आजी आवाज दिया तॉमी को यह क्या कर दिया कि वहां तुठा दिया को में आई आया यहां तूपर ग Kरो आद तूपर कर दिया त इस तरह सामिल कर लिया देन हो और आनीधिकार पखे रहा नहीं था ठीक है तो यह को unit से बनारस के लाजा पटेळला के मारा जो अससर दिन कर रहा है संथाया सो सतन नौह नौह टवेस्ट championship तर्ट में अठाश सो 616 तर्ट कि पंजाम में में बिधान परस्त की गठन का प्रापधान किया गया था एक जनवरी 1844 को East India company को क्या कर दिया जाता है ठीक है बंगाल आपका दिखा दूं नोर्ट-वेस्ट फ्रम्टेर आपको ये आपका बंगाल दिख जाएगा ये है नौर्ट-वेस्ट वाला ये बंगाल और यहां पर je है पँजाब वाला ठीट ठीक शाण करें बारत परिखेये भारत के कार्यों को बढ़ाते हो बजट पर बैस करने तथा सरकार से पूचने की सकती दे दी जाती है इस अधनीम की दारा सर प्रिधर्म अपरते च्छिबूब से केंद्रिये प्रांतिये बिधान परसद में निर्वाचन की विवस्ता की जाती है यानि कि जो की अठारों से एकसट मस ब्याती बजट पर बैस करने सरकार से पिर स्थन पूचने का क्या किया जाता अधिकार दिया जाता लेकिन वह रहाथ से करना आधिकार को रखकेंगे तो इस तरह से यह नाम मातर की रहता कोई बजट पर बस पूंचा जाता है कि बजट पर बैस करने का अधिकार कम मिलाता हूँ तो अठारे सो बार्णमे में चलिए नेक्स देखते हैं 1909 का मारले मिंटो सुधार अधिनियम ठीक है सर अरुंदिल कमिल्टी की रिपोर्ट के आधर पर फर्वरी 1909 में नया अधिनियम पारत किया गया था जिसे भारत परसद अधिनियम 1909 या मारले मिंटो सुधार के नाम से जाना गया था इसने केंदरी और प्रांतिय विदान परसुदों में काफी विरद्धी की थी केंदरी परसुद में इनकी संक्या सूले से साठ कर दी गई थी पहली बाद प्रिथक निर्बाचन मंडल की विवस्ता की गई थी यानि कि मुसल्मानों को अलग से बोट डलने का अधिकार यानि कि अलग से अपना प्रितनेदी चुनने का अधिकार इसमें दे दिया गया था रिप्रेजेंटेटेटेव या कम्यूनल अवार्ड का त्राधन इस अर्दिनियम की प्रमुख पिसिस्ता थी इसी काल लॉड मिंटो को संपर्दाएक निर्वाचन का जनक यानि की पापा कहा जाता है इसने प्रेसिडेंसी कार्पूरेशन चेंबर आफ कॉमर्स विस्वयाद और जमीदारों के लिए अलग प्रतिनियत्त का प्रायब्धान किया जाता है यानि की सीधा समतलब था सर अरंडेल कमेंटी की रिपोर्ट के आधर पर 1909 का मारले मिंटो सुदार जो था आपका क्या किया जाता है लागू किया जाता है आपर मिंटो जे थे वो इस सराय थे मारले जो थे क्या थे आपके इस समय बरतमान में उस समय क्या थे आपके सचेव थे ठीक है क्या थे सचेव थे तो इसी के नाम पर कभी कभी ने कहा जाता है मारले मिंटो सुदार इस 1909 के अधिनियम में आपका प्रतक निरवाचन मंडल की विवस्ता कर दी जाती है जिसके क क्या होता है संप्रदाक क्या हो जाता है एस ब्र. अधनियम की प्रो की से बीटि लिए आपके लॉरौ को लॉर्ड मिंटो को संप्रदाक भाचन का जाता है जनक या पापा या फादर ऑफ कम्योनल और के चा ब्र. किलिए हुआ ना चलिए भारसरंग का अदर्णियम में इस सौ इन्स देख लेते हैं इसको इस अदिन को मॉन्टैण। चैक्सपोर्स उधार्वी कहा जाता है मॉन्टैण। को भारत के सचे थे जबकि छेम स्पोड भारत के वैसराय थे इस में इस में इस 1929 के अधिनियम के तेरे थे इस में दूसर्दनात्म बिदायका त्मक है यान praising कि दो सदन वाली बिदायका की बिवस्ता की गया थी की इंतरगतह प्रिफम सदन जो कहला ता राज परसा्ट था दूसरा सदन जो कहला हो घ्रेटे के इंद्धरी बिधान सवाल के नाम से जाने जा जाता था सबसे प्रत्रम सब्से पहले यानिके हाँ पर रूप से बिदायका के सदत्स्यों के चुनाप का प्रापधन किया गया था है सेवकों के चैन के लिए केंद्रिय लोक सिवा आयोग का भी कठन किया जाता है चलिए, चलिए, साइमन आयोग के बारे में बात कर लेते हैं, साइमन कमीशन है, साइमन आयोग, तो सर जोन साइमन की अद्यचता वाली साथ सदर से कमीशन का अगटन किया जाता है, आयोग के सबी सदर से जो थे बिटिस जन्तियानी की बिटिस थे, इसलिए इस इसका आपको पता है कि जो अधिनियम लाए जाते थे जैसे 1909 का मान लीजिए, 1919 का मान लीजिए, तो जो अधिनियम होते थे, जो भी नियम काईदे ये जो बनाते थे, उनका हर 10 साल में किया जाता था, समीच्छा की जाती थे, यानि कि उनका क्या होती थी, हर 10 साल में क्या होती थे उनकी समीच्छा होती थे तो होता क्या है कि 1912 जो अधिनियम साथ उसकी 1929 में क्या करने थी उसकी जाच करने थी जाच करने के बाद उसमें मतलब समीच्छा करने थी और उसमें क्या करना था सुधार करने के बाद 1929 का एक अधिनियम आना था लेकिन होता क्या है आपका विट क्या कर दे, दूसरी पार्टी जो है भारत को कहीं आजाद न कर दे Iसलिए क्या किया किया hatIS और भारत में इसको बेजा जाता है, बारत में भीजने के बाद क्या है कि आपका इस कमीशन का बिरोध किया जाता है कमीशन का बिरोध करने का सबसे प्रमुकार्ड ये था कि जितने भी सदस्य सर जो भी कमेटी मनाई जाती है इसमें जितने भी सदस्य वो सारे कौन से थे सब के सब गोरेद लोग थे सिर्फ एक व्यक्ति को छोड़के जिन तो लाला राज पत्राई पर क्या होता है लाठी चार्ज कर दिया जाता है और यहीं पर लाला राज पत्राई की कुछ समय बाद क्या हो जाते है यह मिरत्यू हो जाती है उसके बाद लाला राज पत्राई की मिरत्यू के जब हो जाती है उनकी अत्या एक तरह से कराई जाती है 1935 के पारे में यह है अधिनियम जो था बहुत बड़ा था यह है अधिनियम भारते में पूरड उततरदाई सरकार के गठर में एक मील का पक्तर सावित हुआ था यह है एक लंबा बिस्त्रीड दस्ता बिस्ता इस अधिनियम में 321 धाराय तथा 10 अंसूचियां थी इसके कुछ प्राद्धान देख लेते हैं प्रांतों में 2 सासन की समाप्ति कर दी जाती है प्रांतों में उत्तरदाई सरकार की इस्थापना की जाती है आपका भारत सरकार अधिनियम है, भारत सासन अधिनियम के तहत, अकिल भारती संकी की स्थापना की जाती है, जो कि एक चूचला था, यानि कि इसरे पे एक मूर्त रूप इसको दे नहीं पायते है, बस इसमें प्राध्धन कर दिया था, 1935 के अधिनियम में, तो केंदर है वो चीफ कमिस्टनर प्रांतों में, देशी रियास्तों को मिला कर एक अखिल भारतिय संकी की स्थापना का प्राध्धन किया गया था, लेकिन है ब्यवस्ता कभी अस्थित्म में नहीं आ सकी थी, बर्मा को बारत से अलग कर दिया जाता है, इसके बारे में हम ठोड़ा सा देख में क्या कर दिया गया था, छे सदुनों में दुस अधिनी व्यवस्ता का क्या कर दिया गया था, प्रार्म कर दिया गया था, इंगिलेंड में भारत परस्द की क्या कर दी जाती, समाप्ती कर दी जाती है, भारत सचिव को सलाकार की एक टीम दे दी जाती है, अठार, उन्नी संपरदाईक प्रतुनोधित का बिस्तार किया जाता है जिसमें जलित जाती हूँ, मजदूरों और महलाओं को पहली बर निर्वाचन का अधिकार विवस्ता कर दिया जाता है में लोगEM की स्थाफना की जाती है संग केंद्र में राज्स में राजमों के दे आया का प्राभधान प्राप्धान इसी ए दिनियम के तरह की तरह कि तरह ऊनिस सथ redfish में संगीन एला की इसके पुर्थम मुख्य नय आयदिश जो बनते हैं होते सर मौरिस गिवेयर ठीक है आईए एक एक करके टोड़ा से पॉइंट और देख लेते हैं केलियर करते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935 भारत सरकार अधिनियम के तहित 1935 के भारत सरकार अधिनियम में 321 अनुच्छेन और 10 अंसूचिया थी इस अधिनियम दोरा अखिल भारती संग यानिकी और इंडिया यूनियन का प्राबधान किया गया था जिसमें आपका इस तरह से ये पूरा जो छेतर था आपका पश्ची मंगाल वाल आपका ये पाकिस्तान वालस पूरे छेतर को मिलाकर एक अखिल भारती संग की इस्तापना का प्राबधान किया गया था जो की मूर्ध रूप में नहीं ले सका था इस संग में बिटिस प्रांतों को सामिल करना अनिवार था लेकिन देशी रियास्तों का सामिल होरा के भी सक्तियों का वेवाजन कर दिया गया था वेवे ने विश्यों की तीन सूचियां बना दी गया जिसमें संगी सूची यानि की उनियन लिस्ट प्रांती सूची यानि की स्टेट लिस्ट संबर्ती सूची यानि करनेंट लिस्ट जो थी तीन सूचियां बना दी जाती है 1929 के अधिनियम द्वारा जो दोय सासन प्राइनतों में लागू कर दिया गया था उसे केंदर में अब लागू कर दिया गया था केंदरी सरकार के विस्यों को दो बागों में बाज़ित कर दिया था संदच्छित विस्यों और हस्तानांत्रे विस्यों संद्रचित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्ष था किंद्री ये बिधान सभा निम्न सदन के रूप में जाना जाता था प्रांतों में जोय सासने को समाप्त कर स्वाइट प्रांतिय स्वाइट था यानिकि सेल्फ गवर्नेंस के सिद्धान्त को स्विकार कर लिया गया था प्रांतिय बिधायका को प्रांति सूची था संबर यानी हटा सकता था इस अधिर के तहता आपका जो बर्मा था इस अधिरियम के अधिन बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था और उरिसा तथा सिंद्ध नाम की दो नई प्रांथ बना दिये जाते हैं यानी कि इससे पहले जो म्यामारवाला जो छेतर था ये क्या था पहले भारत में ही सामिल था ये इस तरह से म्यामारवाला जो की बर्मा के नाम से जाना जाता था उस समय तो क्या था भारत में ही सामिल था तो ये क्या था आपका 1935 के अधिनियम कहता है तो आपका बर्मा को भारत से क्या कर दिया जाता है उसके बाद उड़ी सा यहां पर उड़ी सा देखने को मिल जाएगा और सिंध नाम के दो अलग प्रांत बना दिये जाते हैं जिसकी काफी समय से मांग चल रही थी इस अधिनियम को भारत के मिनी समयधान का दर्जा दिया जाता है इस अधिनियम के तहत देश की मुद सेंतिस में संगी नायला की स्थापना की गई थी यानि कि दिल्ली का जो सुप्रीम कोट है उसकी स्थापना का प्रादधान किया गया था ठीक है चिया लिए भारत स्वतंता अधिनियम उनिस सो सेंतालिस के बारे में बात करते हैं ठीक है बारत स्वतंता अधिनियम उनिस सो इसके बाद बिटेस भारत के दो भाग भागों भारत था पाकिस्तान में बेभाजन के लिए वैसरा लाइव लॉर्ड मांट वेटर न यूजना तयार की गई थी कॉंग्रिस था मुस्लिम निग ने इस यूजना को क्या कर लिया था स्विकार कर लिया था इस अधिनियम के तह और सेंदू बलचिस्तान ठिक पशनी पंजाब पूरवी बंगाल ठिक पूरवी यानि वाला जो छेत्र स्विकार पस्विके नाम से जाना गया पेसराज चेतर भारत में मिला दिये गए थे इस अध्नियम ने भारत में बीटेस राज्ट नापत कर दिया था और पंध्रेव्ड नीश्व से oh को इस इसे स्वतंत्र और संफिर्वू राष्ट्र गोसित कर दिया था चौदे और पंद्रे अगस्त की 1947 की मद्रात्री में केंद्री संफिर्वू में इंकलाब का गीत हिंदुस्तान हमारा तता जनगर मन एम सुब्बा लच्मी द्वारा गाया गया था स्वतंता के समय कॉंग्रेस के अध्यच जो थे जेवी क्रपलानी थे यानि कि जब पंद्रे अगस्त तो निए सो सेतालिस को जब भारत देश आज़ाद हो भारती जो संब्धान है कहां कहां से उधार लिया गया चुराना नहीं बोलते हैं कहां कहां से उधार लिया गया है कौन-कौन से प्राब्धान तो उनको देखते हैं जैसे कि भारत देश में जो संब्धान था उसमें कुछ प्राब्धान किये गए थे जैसे कि 1935 का जो तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, अमेरिका के सम्विधान के बारे में, अमेरिका के सम्विधान से क्या-क्या लिया गया है, आएए देखते हैं, भारतिय सम्विधान के इस्तरोत, अमेरिका के सम्विधान से, स्वतंत्र नयाय पालिका, यानि कि नयाय पालिका अपना अपना स्वतंत्र में उसमें कारपाल का हस्टचेप नहीं करेगी उपराश्चपती का पद नियायक पुनरवलोकन क्या होता है आपने कोई फैसला सुना दिया है तो अपने फैसलियों को मालीजी ऐसा लगता है कि कोई त्रोटी हो रही है कोई कमी लग रही है तो उसका फिर स पुनरवलोकन किया जा सकता है यानि कि फिर से उस पे बिचार किया जा सकता है मूल अधिकार अमेरिका से प्रस्तावना के सब्ध हम भारत के लोग ये आपके अमेरिका से सर्वोच नियायलेम उच नियायले के नियाजीसों को पद से हटाए जाने की प्रिक्रिया अमेरिका से लोग जन एाचि का जन हित एाचि का पी आ एल अमेरिका से नियाइक पन और лोकन की परणाली आप का अमेरिका से लिया गया है बेटेन का सम्धान से क्या गया लिया गया है बिदी का सासन एनि कि कानूनी सरवोच हो गा ठीक है एकल नागरिक्ता, जो सर्दनी विवस्ता, बिदी निर्मार प्रिक्रिया और सारवादिक मत के आधर पर चुनाब जीत का निर्ड़ ये आपका विटेन से ही लिया गया है, ठीक है? बिदायका में अद्यच पद की भूमिका आपके विटेन से लिया गया है, संसदिये विशे विशे साधिकार यानि कि जो संसद के सदर से होते हैं, उनको कुछ विशे साधिकार दिया जाते हैं, वो भी प्राबधान आपका विटेन के संविदान से लिया गया है, लेकिए संविदान नहीं हमाँ, फिर भी वहाँ पे परंपराओं के आधर पे चलता है, संसदिये सास सता केंड़ा की सम्धीतान से राज्यों में राज़पाल की नियुक्ति केंदर की द्वारा किया जाना केंड़ा की सम्धान से सक्तियों का आपस्रसकियों का केंदर में नहिट होना केन데ड़ा के संभिधान से। अज़वी संभिधान के और देख लेते हैं अन्य देशों से। जापन के बारे में आइए इहां पर मैंने सारे लिख दिये हैं भारती सम्मेदान के इस तरोथ जापान के जर्मनी के रूस के फिरांस के आईरलेंड के औस्ट्रेलिया के केनेडा के दच्छिड अफिरीका के विटेन के और अमेरिका के सम्मेदान से क्या क्या लिया गया है आई एक एक point clear करते हैं आगे बारती सम्मेदान के देशी या बारती इस तरोध देख लेते हैं कि भारती सम्मेदान ने भारत से भी कुछ लिया गया है कि नहीं वो भी बारत से जो लिया गया है वो भी विदीरसियों कही देन था जैसे कि 1928 की नेरू रिपोर्ट जो पेस की गई थी 1935 का भारतसवसन अध्रियम यह प्रुमख के एक हिज्कों कि भारतस अध्रियम में मोटा मोटा जखे जाएं तो पचास से सेवन्टी फाइप परसेंट आपको भारत अध्रियम से ही लिया गया है बारती शंबेदान में विकास समेंदिक के त्रोध में नियां और सम्विधानिक संसोदन, नियायक पुनारूलों के नियायक निड़ा, सम्विधानिक टीका है और सम्विधानिक बिसीसक्यों के विचारी है, कुछ यह ऐसे प्रवक इस्तरोथ थे, जो कि हमारे भारती सम्विधान में जोड़े गए थे, आईए, नेक्स्ट बात करते हैं, एक सम्विधान में क्या किये गए हैं, कुछ पर आपधान किये गए हैं, सबसे पहले जो है जर्मनी की बात करें, तो भारसासन अधिनियम से क्या लिया गया है, भारसासन अधिनियम 1935 से क्या लिया गया है, तो संगात्मग विवस्ता, नयाय पालिका की सकती, राजनीती की गया है जर्मनी से आपके आपात कालीन उपवंद लिए गए उसको आप पूर सोबिय संग या परतमान में रूस से अगर बात करें तो मूल करता भी लिए गए रूस आपको यह पूरा जो छेतर है रूस वाला देखने को मिल जाएगा रूस से मूल करता पर प्रिस्थाबना है इस देख़े क कि अन्याय जैनाय की संब्धान से अमेरिका कहा है आपको अमेरिका दिखा देते हैं यह है उत्तरी अमेरिका महदिर इंडिट इस्टेट और अमेरिका यहां पर इलास का तक फ्षाल हुआ यह इस तरह से अले गलोर का ठिक मौले कदिकार सरवुच नियायले नियायक पनोबर लोगों में नियायक पालिका की स्वतंता संविधान की सरवुचता राष्टपती परमावियों की प्रिक्रिया उपराष्टपती पद्यम राजिस्वा में पदेंत सवापती का होना उपराष्टपती उच्छ नियायले के नियाय जीसों क लिया गया है ने एक्स एक कहा है आपका यहाँ पर शले जाएंगे यूरो पर महादी calumella यहाँ पर इस तरह से देखेंगे तो यहाँ पर यह बर्टन देखना को मिल जयाएंगा बिदी के समक्ष समान्ता एकल विवस्ता चुनाम् में सरवादिक मत्तं की आदरबर जीत की परक्रिया आपके बिटेंसे लिया गया है किसरेलिबानलाप की और बात करें जया अन्यावाद की अगर बाद करने तो आइरलेंड में थेल아 माधिव तश्चिर पश्वी छेत्र में आपको देखने में मिल लिया है आइरलेंड तो आइरलेंड तो जो लिया गया है राज के नीत निदी सर्थ तत्व राश्पती का निरवाचन मंडला और निरवाचन की पद्धि राश्पती द्वारा राज समास सेवा सायत तिकला में तो जापान से क्या लिया गया है आपका जापान से बिधी दौरा इस्तापित विर्क्रिया आपका यहाँ पर आश्टेलिया मादीप केंद्र के पास सबसेश सक्तियों का हुना संग तता राज के भी सक्तियों का बित्रण राज में राजपाल की नेक्ति का प्राध्धान फ्रांस की अगर बात करें तो यहां पर आपको जूम करने को यहां पर आपको देखने को मिल लाएगा फ्रांस तो फ्रांस जो है आपका गर्ण तंतरात्मक सब्द प्रस्तावना में दिये गए सब्द स्वतंता समानता और बंधुता यह कहां से लिए गए आपके फ्रांस के समिधान से लिए गए तो यह कुछ हो गए देशी और बिदेशी इस्ट्रों चलिए चलिए तो समझते हैं टॉपिक भारती समिधान की प्रस्तावना या प्रियम्बल और इंडियन कॉंस्ट्यूचिशन इसको हम उद्देश का के नाम से भी जानते हैं उद्देश का भी आपको मिल जाएगा कहने कहीं तो उद्देश का या प्रियम्बल या फिर इसको हम कहते ह प्रिस्तावन तो इसमें कुछ हलके से टॉपिक समझ लेते हैं उद्देश प्रिस्ताव जो होता है आने वाले समय में क्या बनता है उद्देश का प्रियम्ब लेया फिर प्रिस्तावन बनता है तो 13 दिसंबर 1946 को नहरुची द्वारा पेस किया गया उद्देश का प्रिवर्तिने भी नहीं है और शक्ति का एकमा श्रोत भी नहीं है। कौन किस बाद में? 1950 में। दूसरा आता है, बेरुबारी मामले में 1960 में ये का जाता है कि मार्घ दर्सकन सिंधान पर संविधान का भाग नहीं है। ठीक है? यहाँ पर भी एक कह दिया जाता है कि ये संव 1973 में केशवानन्द भारती बनाम बाद में ये फैसला दिया जाता है कि संविधान के भाग के रूप में सीकार कर लिया जाता है 1973 में ठीक है एलाइसी मामले में प्रस्तावना संविधान का आंतिर के इस्सा है यानि कि ये बात तैय हो जाती है कि संविधान का भाग है कि नहीं 168 के अधीन संभिधान की प्रस्तावना में भी संसोधन किया जा सकता है पर ऐसा संसोधन मूल भूत ढांचे का उलंगन करने वाला नहीं होगा यानि की जो संसोधन है प्रस्तावना में या फिर उद्देशिका में या फिर प्रियंबल में किया तो जा सकता है लेकिन उसका कुछ बढ़ोतरी की जाती है उसमें सुधार किया जा सकता है उनके गुड़ों में क्या नहीं किया जा सकता है उनके गुड़ों में कमी नहीं लाई जा सकती है यानि कि सीधा सा मतलब यह है कि आप कोई काम माली अब माल लीजिए कि मैंने वीडियो बनाया यूटूब पर डाल दिया और डालने के बाद मैंने क्या किया कि जब दूसरा वीडियो डाला तो जाइसी बात है जो क्वाल्टी है क्वाल्टी जो है यानि कि हम दुबारा से जब उसी वीडियो को डालेंगे संसोधन करके तो उसमें क्या है कि कमी नहीं बढ़ा सकते हैं पहले जितना बढ़ाया था उससे कम नहीं किया जा सकता है बैसे ही उद्देशिका जो है संसोधन तो किया जा सकता है लेकिन संसोधन क्या है कि अच्छा ही जोड़ा जाएगा उसमें कोई कमी नहीं लाई जाएग आपका समाजबाद यानि की socialist पंत निर्पेच पंत निर्पेच यानि सेक्यूलर और अखंडदा यानि की integrity सब्द को जोड़ा जाता है जो तीन जनवरी 1977 को प्रभावीवी हो जाता है महतु के बारे में बात करते हैं प्रस्तावना का महतु थोड़ा सा देख लेते हैं तो यह की ब्याख्या करने के लिए हम प्रस्तावना की साहित्ता ले सकते हैं क्योंकि सम्मेदान के अन सभी उपबंदों को अधनियमित किया जाने के बाद उद्देश सिखा को अलग से पारित किया गया था किसको पारित किया गया था अलग से पारित किया गया था उसके बाद 1973 के केशवान बारती बना बाद में मार्ग दर्सन सिद्धान्त के रूप में प्रस्तावना को सीकार कर लिया जाता है ठीक है चलिए आए प्रस्तावना को थोड़ा सा और देखते हैं प्रस्तावना को थोड़े सी यहाँ पर एक नज़र डाल लेते हैं कि किस तरह से प्रस्तावन कैसे होती है तो सबसे पहले जो शुरू होता है हम भारत के लोग यानि के we the people of India या हमारी यहां से शुरू होती है कि हमारा जो भारती सम्मिधान की केंदर सक्ति याक है केंदर बिंदू क्या है तो भारत के लोगों को केंद्रविंदू माना कया है ठीक है तो आईए देखते हैं तो वी दग पीफल आफ इंडिया है विंग सोलेम्नली रिस्वाल्व तू इंडिया इंटू अ सोबरन सोशलिस्ट एंड शेक्यूलर डेमोक्रेटिव रिपबलिक एंड तू उचूर् आलएड ऑसे जिस्टिस्ट वोह औरूगों मरीग प्लितीप उत्प एंडियू है वालीच प्लीज व्लिएक्ट एंटीं उखाटिशिवियो牛ू एंडियू उ Kiev़च्छ्छ टेस्टिस्ट and of opportunity and to the promoted among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 to hear why the adopt enact and give to the ourselves this constitution onsetto now the authority to make the प्रवुत्र संपन समाजबादी, पंत निर्पेच, लोक, तंतरात्म, गड़राज बनाने के लिए तता उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक और राजनितिक नियाय, बिचार, अव्यक्ति, विस्वास और धर्म और उपासना की स्वतंतरता, प्रितिष्टा और अफ के लिए द्रड संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सवा में आज तारीक 26 नवंबर 1949 मिती मार्ग सीख सुकल पक्षि सब्तिमी संबत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस सम्विधान को अंगीकरत अद नियमित और आत्मारपेद करते हैं, तो ये हमारी हो गई, प्रस्ताव न 13 दिसंबर 1916 को 13 दिसंबर 1946 को पंडे जवाला लहरू के उद्देश प्रस्ताव या उब्जेक्टिव डिजले रेजूलीशन से हमारी प्रस्तावना का क्या हुआ है, निर्माड हुआ है, यही उद्देश प्रस्ताव हमारे बरतमान के संविधान की क्या बनती है, रूफ बेखा बनती है, इस उद्देश प्रस्ताव में कुल आठ अनुच्छे सामिल थे, नेहरू जी के द्वारा उद्देश प्रस्ताव में बारती संविधान के मुख्य लच्छड जैसे की आपके समाजवादी, आर्थिक एवन, राजिनितिक ने आए, अब व्यक्ति की स्वत बिस्वास व उपासना का अधिकार आज सामिल थे, समाज के पिछडे बर्गों में जिसमें आपके अनसूची जनजातियां तरह जातियों और अल्प संक्यों के हितों की रच्छा के लिए गोंसरा भी की गई थी, इसी उद्दिश प्रस्ताव में भारत को संप्रभू भी प्रदान किया गया, नेरू के इस उद्दिश प्रस्ताव को 22 जनवरी 1946 को सर्व सम्मती से क्या कर लिया जाता है, शीकार कर लिया जाता है, और इससे संप्रभू के सरूप को काफी हद तक इसने हमारी जो उद्दिश प्रस्ताव था या फिर अबजेक्टिव की प्रस्तावना के रूप में सामिल कर लिया जाता है, कि इसको उद्देश प्रस्ताव को कुछ सुधार या कर परवर्दन के साथ, ठीक चलिए संब्दान की उद्देश का प्रस्तावना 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 को संब्दान का पत्र कहा है, नहरू जी द्वारा उद्देश संकल्प में जो आदस प्रस्तत किये गए थे, संब्दान की उद्देश का में क्या कर लिया जाते हैं, साम लिख कर लिये जाते हैं और संभिधान के 42 में संसोधन द्वारा 1976 में क्या किया जाता है संभिधान में संसोधन किया जाता है किसमें संभिधान की उद्दे सिकाव में संसोधन किया जाता है जिसके द्वारा संभिधान की उद्दे सिकाव में समाजबादी दर्म निर्वेच और अखंड़िटा सब्द को जोड़ लिया जाता है प्रस्तावना की एक तूस परको बात्वं में अगर देखें तो सम्मिधान की प्रस्तावना को सम्मिधान की कुँजी माना जाता है की की ओफ इंडियन कॉंस्टिशिशन माना जाता है प्रिस्ताबना के अंसा संभिधान के अदीन समस्थ सक्तियों का केंद्र बिंदू तथा इस्तरोत याता है समस्थ सक्तियों का केंद्र बिंदू है सक्तियों का इस्तरोत जो है भारत के लोगों को माना जाता है क्योंकि हमा बना मदन गोपाल 1957 के नेड़े में गोषित किया गया तर प्रिस्तावना में लिखे सब्द हम भारत के लोग इस सम्मिदान के अंगी किरत अधिनियमित और आत्मारपित करते हैं क्योंकि हम सुरुबात हमारे प्रिस्तावना की कहां से होती है हम भारत की लोगों से तो यहां पे किंद्र विंदु हम भारत के लोग यानि कि जितने भारत के लोग उनको मान लिया जाता है उनी के ऊपर ही सारी टिपडियां के हम भारत के लोग के हम भारत के लोग क्या नहीं कर सकते यह नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते तो सब किंद्र विंदु किसको माना गया है आपका भारती लोगों को माना गया है तो मैंने क्या पताया हम भारत के लोग सब्द भारत के लोग जो सब्द है इस संविदान को अंगी किरत करते हैं अधिनियमित करते हैं और आत्मार्पित करते हैं लोगों की सरवोचिस संप्रूद्ता का क्या करते हैं उद्गूस भी करते हैं बेरुबारी यूनियन बाद 1960 में कोट ने ये निड़े लिया कि जहां संभिदान की वासा संदिक्द हो या कर आइसपष्ट हो हमें समझ नहीं आ रही हो बहां प्रस्ताबना बिदित निर्वाचन में क्या करेगी साइटा करेगी फिर से बता दू बेरुबारी मामले में ये क बाए जाता है कि जहां पर संभिदान की वासा कोई है सब्द या फिर कोई सब्द इसपष्ट नहीं हो पा रहा है तो उसके लिए हमें प्रस्ताबना की जरूरत पड़ेगी प्रस्ताबना में दिये गई सब्दों का इस्तमाल करके हम उससे क्या कर सकते हैं उसका निड़ाय कर सकती है किस का करेगी संभिदान का संसोदन कर सकती है तो जब अंग ही नहीं माना तो इसमें क्या नहीं कर सकती ये माना था किस बाद में बता रहा हूं 1960 के बाद में इसके बाद सर्वोच ने आयलने केशवानंद भारती बनाम उसके कुछ समयवा सर्वोच ने आयलने पेरल राज में 1973 के बाद में या मुकदमे में में मूल धांचे का सिद्धान दिया तथा प्रस्तावना को सम्धान का मूल धांचा भी माना गया इसके बाद मूल धांचे के सिदांत में उच्छ नियायल ने कहा कि बिधाय का संविधान में कहीं भी संसोदन कर सकती है लेकिन इसके मूल धांचे में परवेतन नहीं कर सकती यानि कि संविधान संसोदन के मूल धांचे में नकारात्मक संसोदन नहीं कर सकते हैं, सीधे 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 ऐकर सब्दों में समझभैं, तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, कि संसद बैसा कोई संसोजन नहीं करेगी उद्दिशिका में, जिस से संम्फिधान की प्रस्तावना में मूझ द्हांचे का, विस्तार मूझ धांचे का क्या हो रहा हो यानि कि उसमें नकारात्मा का ता रही हो या कि उसके मूल धांचे का विस्तार ना हो कि क्या हो रही हो उसमें कमी आ रही हो तो संविधान ऐसा इसमें प्रदम सोजन कर सकती है जिससे मूल धांचे का विस्तार हो रहा हो और भारती संविधान या कि भारती पेच और राठ की अखंड़ता सब्द जूड़े गई थे हमारी प्रस्ताबना में स्वतंता समानता और बंदुत के आधरसों को फ्रांस की क्रांती से लिया गया था बारती संविधान में रखी गई उद्देशिगा संविधान के निर्माड में महतपूर निर्माड में स्वामी अयर के अंसार संविधान की प्रस्ताबना हमारे दीर कालिक सपनों का क्या है बिचार इन्होंने माना किसने सर अलादी किस्टना स्वामी अयर के द्वारा चले बात करते हैं तो साथियों यहाँ पर इस टॉपिक में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में इतना ही रखते हैं कि और निचे आगे का जो this topic हम लेने वाले हैं और शुरू करने से पहले प्रूरे मेंस पादों कि नीचे जो में इसका आगे का वीडियो है् वो नीचे comment box में मैं दे दूँगा क्योंकि मैं वीडियो यहां पर मैं आ इक ему की तरह से दे दूगा बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की वीडियो उच पर आप को आनन्द लीजिए और आगे नेक्स टॉपिक सुरू करने से पहले बता दू कि आप जब चैनल पर जाएंगे तो आप उसको सब्सक्राइब तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन वीडियो जो मिल जाएंगे यूजी सी नेट के आपके अठारे वीडियो वर्ल्ल जोगर्फी के आपके वीडियो मिल जाएंगे आपका इंडियन एकॉनमी के इंडियन पॉलिटी के इंडियन एकॉनमी की बात करें तो लगवक्त तीन सो बातर वीडियो हैं आपका इंडियन जोगर् तयारी करते रहिए तो चलिए next topic शुरू करते हैं और शुरू करने पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो है आप notes जो है खरी सकते हैं नहीं तो आप 99 वाला अगर लेना चाहें तो बोले सकते हैं नहीं तो आपको फिरी भी यहाँ पर मिल जाएगा physics आपको देखने को physics मिल जाएगा chemistry की बात करें तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो इंग्लिस और हिंदी दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा वर्ल्ड युगर्फी मिल जाएगा दो 99 में वारत का Google आपको 99 में जी बिग्यान आपका 99 में वर्ल्ड का अर्थिवरस्ता जो है आपका 1099 में आदिनुक भारत का इत्यास 1099 में भारती अर्थिवरस्ता व्लेकन वाइट की बात करें तो 2099 में इसके बाद UGC net का जो है paper first जो है आपका फिरी में मिल जाएगा यह आपर देखने को यह 999 में आपका इसमें पूरा GSS जो कि अगर स दोनों आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए next topic सुरू करते हैं और मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आपको आनंद आया होगा तो चलिए शुरू बात करते हैं next topic की यह आपका वायलोजी यानि कि चीप बेग्यान तो चीप बेग्यान का यह वीडि आज यह सभी वीडियो का क्यों है क्योंकि मैंने इसमें आपको पोचीज दिये जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी पहले मैं यह नहीं बोला था मैंने कभी भी आज मैं बोलता हूँ कि आपको यह कहीं और कहीं पर भी नहीं मिलने वाला है फिर यह की बात कर रहा हूँ मै क्योंकि मैं यहाँ पर खत्म करके यहाँ पर रुकने वाला नहीं हूँ मेरे पास तरह नहीं है कि मैं दुकान की तरह चलाओं आप लोगों को एक बार मैं syllabus complete करा दूँगा फिर current रह जाएगा वो मैं किसी को भी उठा के लगा दूँगा वो आप लोगों के लिए current देता रहेगा आप जीवन के आनंद लें खुस रहे हमेशा और इसी तरह से आके बनाते चलिए देखते हैं दादा जी वाला वीडियो यह है आपका वायोलोजी यानि की चीब बिग्यान का वीडियो नंबर वन यानि की part one ठिक अगर यह बड़ा होता है तो इसको ठोड़ा सा रोक दूँगा फिर दूसरे बढ़ाऊंगा तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे तो आई ये देखते हैं इस वीडियो में इसके बाद जीव विग्यान के बारे में इसी में बात करेंगे सजीव और नर्जीव के लच्छड के बारे में बात करेंगे संग ठन के बारे में बात करेंगे कोशिका संद्राचना के बारे में बात करेंगे उपाप चाह के बारे में के बारे में प्रजनन के बारे में कोशिका जीवन की मुल एकाई होते हैं इसके बारे में जानेंगे कोशिकाओं की प्रिकार जानेंगे कोशिका दो प्रिकार की होते हैं इसके बारे में जानेंगे प्रोकेरेटिक कोशिका ठीक है जंत कोशिका के बारे में बात करेंगे पाद जालिका हो गया जल्दी जल्दी बोश दे रहा हूं फिर वीडियो आप लोगो शुरुबात करता हूं ठीक है आप पढ़ लेना मैंने लिख दिया है ठीक है इसके बाद हम इसी में बात करेंगे लवक के बारे में हरित लवक के बारे में बात करेंगे अवर्डी लवक के बार लिए कने बारे में बात करेंगे सब्सक्राइब दार में और इसके बात करेंगे थीवंग का भर कैल ड़ोच्ट 那個 कि क्विजन फैदा करने वाला है तो इस तरह से मैं आप लोग का कि आप लोग का कभी ना हो किसी बुक में जब आप पड़ेंगे तो ऐसे लगेगा जैसे कि आप लस्ती पी रहे हैं लस्ती की तरह आपको मैसुट होगा तो चलिए जीवों का बर्गीकर के बारे में बात करेंग सब्सक्राइब करें बारे ने जबिए सब्सक्राइब करेंगे जीवाडूों कि अर्थिक महत्र के बारे में बात करेंगे और भी जो चीजे होंगे इसकी कोशिका की संदचना कहते होते हैं इस तब की बारे बात करेंगे इसका विसाड़ों के बारे में मिसीम बात करेंगे इसमें प्रक्रति जानेंगे इस तरह की चीज़ें में जानने पाले हैं इसका प्रतिष्टा प्रो टिष्टा क के बारे मात करेंगे प्रो पिष्टा जगत जो है इसमें आपका प्रोटो जोगा के बारे मात करेंगे यूग लेना के बारे में बात करेंगे इसके बारे में इसमें बात करेंगे इसके बारे में इसमें बात करेंगे इसके बारे में इसमें बात करेंगे ठीक है उस जवगत बहुत बड़ा है पादव में बाटा घैनलीम इसके बारे हैं इसके बारे में यह आधी टिकूंग टो एंब्री वागों बाताई वह nas अतरा नमंह रहे हैं में ऐसे बारे यह को आख आणि की है यह सब्दुकावगों ळोगयरा सब क्या हैं से बारे में इसी गत्व को दो भागों में तेलोफाइटा और ใост unit with अगले दूतरा जिसमें वीच होते हैं लेकिन अनावihatवीजी होते हैं इसके बारे में हम सिद्वि razor ओक और अब दूतर क्राइब है कर एक फ्न पत्री और दिविज च्टिक के बारे में इसी में आथने सबसे पहले अरस्तू ने किया था इसने में ठोड़ा से जानेंगे ओने यहां पर लिखाया एक तो सबसів ने माटना भाल दूसरा भाग भाग बना बना लाल राय गया घ्राक है तो लाल खूण वाल जो रखेए शेकों कुसके आधारपए ठिक है यंचे वाखते अंडे देने वाले यानि कि अंडच और दूसरे दे बच्चे देने वाले यानि कि जरायोच ठिक चालिए इसी में बात करेंगे जंतूओं का असली बशेय भर्ग कर किसे शेय को शोमानते हैं तो सबसे शोसे कि किसमेर किया है आपका इस्टोरार और यूनिवेंजर का दोर कि गड़ है उसके द्वारा किया यह थ रखा गया है खायर तो इन लोगों ने यानी की स्टोरार और यूंचे यू लिंजर तबर की गड़ इस तरह से दूसरा जो अप जगत है उसको हम कहते है मेटो जोवा तो मेटो जोवा थे यह बहुत है इन के बारे में बात करेंगे लेकिन यहां पर क्या है जो मैंने आपलों को फिक चीज बताऊँ का सबसे पहले जो हुथ है जगध उसके बाद Ups टो तो इसका कितने संग बने सिर्फ एक ही संग है तो प्र Taylor का संग बनाया है जिसका क्या नम रखआ गया Froto катogva क्वास यह समयते हैं इसके बाद대legen जो थो रखों में सबसे पहला कौन सा है क्रेमिया दूसरा कौन सा एक क्रेमिया इसके बारे में इसी बात करेंगे क्रेमिया को भी दो संगों में रखा गया उप महा संगों में ठिक संग नहीं उप महा संग ठिक इसका एक नेथा ठिक है दूसरा है नेथो इस्टो मेटा नेथो इस्टो मेटा को भी दो भागों में दो महा बर्गों में रखा गया है पहला है टेट्रोपोडा और दूसरा है च्याय लिए इसका म्मोटन जोड़ा के बारे मरैंस्य इसको पॉड़ा है रखा गया यानिकी पेरी तरू प्रूंब्र होने बढन गया एक महावर्ग उसको कितने तहाई रखा गया चार बर्बरों में रखा सुरुबात करते हैं बिख्यान के बारे में बिख्यान क्या होता है बिख्यान जानना बताते हैं लोगा कि science मतलब जानना ठिक तो जानते तो हम history में भी है जोगर्फी में भी जानते है पॉलिटी में भी हम कुछ न कुछ पढ़िया जानते हैं तो ये एक अधूरी परिवासा होती है उसके बाद चरणवद तथा बेवस्तित अध्यन चरणवद और बेवस्तित जानते हैं तो इसका सबको एक मैं परिवासा बनाते हैं कि बिग्यान जो है सिद्धान्टों का सग्राय है चैरणवद और विवस्तित समझ में आ गया तो चलिए समझते हैं बिग्यान क्या होता है साधर जानकाली लेते हैं पहले हलका सा तेह रहेंगे उसके बार डोपकी लगाएंगे और डोपकी एसी लगाएंगे कि हर एक चीज सीधा दिमाग में घुस जाए आइए समझते हैं सबसे पहले देखते हैं बिग्यान के गत्या गमन ठिक तो ये जो किरियाएं होती हैं चिनके अंदर उनको सम्मीलत रूप से हम कह देते हैं भाईया वो जीवित है यहां कहिए इन आधार पर हम क्या करते हैं जीवन का हम Caroline करते हैं उसको परिवासित करते हैं किसके आधर पोस्टट के आधार पर सुषण के आधर प मैं जीवित हूँ, मैंने कहा मैं कोई मालीए यह जीवन है, जीवन के आधार पर किसी सारेंश को या विज्ञान को कितने भागों बाटा गया две भागों में बाटा गया दूसरा जो बिग्यान आता है उसको कहते है नोन लाइफ साइंस यानि की अजीव बिग्यान अजीब बोवाला नहीं रोड पे कोई कुटता जा रहा है तो उसकी स्टाइल ठोड़ी वैसी है अजीव बोवाला अजीव नहीं अजीव का मतलब जिसमें जीवन नहो नोन जीवन के आधारवर बिग्यान को दो वआगों माटा गया एक टो नो लाइफ ऑप साइंस यानि की जीवन जीव बिग्यान दूसरा है नोन लाइफ साइंस यानि अजीव बिग्यान ठीक है आए समझते हैं है कि तो है यहां पर जो बात करने वाग में बाटा जा सकता है कौन कोई से तीन बहुंचे पहरता जा सकता है माइक्रो वैयोलोजी ॥िक ढूझी जिते हैं वनसवती सास्रिया मैंसेबडियान ठीक है तो पॉध़ोंन गचाल प्रय थे विज्विजान चैसे थे उनकी नन्य विजू को मैक्रो वायोलोजी ठीक दूसरी यह जियानि कि बीजन को भी चार ग्यान ऍेशक कॉपर भागों में बाइटा किया है कौन कौन से बाग है क्रसी विग्ञान, चिकिसा विग्ञान, पसु चिकिसा विग्ञान और यो बात में बात में जानेगे नोन राइब साइंस को भी दो वागों में बाता जाता है जिसमें पहला है बहुत तक विग्ञान दूसरा है रसाइन बिग्या जिसको हम इसमें बात नहीं करेंगे इसलिए इसको यहां पर भोल जाए निकाल के ठैकते हैं चालिए दूसरा समझते हैं जानकारी लेते हैं तो शुरुबात कर लेते हैं जीव विज्ञान की तो जीव विज्ञान सुरू करने से पहले थोड़ी सी जानकारी लेते हैं तो जीवन की सबसे छोटी एकाई क मिलाकर एक अंग तंत्र यानि की और्गन सिस्टम बनता है और कई सारे और्गन सिस्टम यानि की और्गन सिस्टम या कर अंग तंत्र को मिलाकर एक जीव बनता है ठीक है या एक शरीर बनता है यहां पर मैं आप लोग दिखा सकता हूं यह आपका जीव यहां पर देख सकते है में बåध सब्सक्राइब पइस उसके बार या लोग को तन से मिलकर उथक उतक से मिलकर अंक संधे से मिलकर क्या बनता एक सरीर अब यह को सिका पैले की थोड़ी सी जानका ले लेते हलका सा, कोशिका से पहले क्या होता है, कोशिका से पहले जो होता है, वो होता है परमाडू, परमाडू, परमाडू क्या होता है, परमाडू, प्रोटॉन, नूट्रॉन और इलेक्ट्रोन से मिलकर बनता है, इसको हम क्या कहते है, परमाडू कहते हैं, फिर से यह एलेक्ट्रोन प्रोटोन तथा न्यूट्रोन से मिलकर बनता है इन तीनों में प्रोटोन ही यानि कि इन तीनों में जो प्रोटोन होता है प्रोटोन ही अकेला अस्टित्व के लिए परियाप्त होता है अगर न्यूट्रोन न भी हो तो भी समझा गया अब बात करते हैं पर प्रमाडू स्वतंत्र अवस्ता में नहीं रह सकता है, जब कि जो अडू होता है, वह स्वतंत्र अवस्ता में रह सकता है, कई सारे प्रमाडू क्या बनते हैं, कई सारे प्रमाडू मिलकर एक अडू का निर्माड करते हैं, और कई सारे अडू मिलकर क्या करते हैं, और कई सारे जहाता है कि दो या दो से अधिक तत्मों से मिलकर यॉगिक बनता है ठीक है यह हो गया जीवन की मूलिकाई कोसिका से पहले की बारे में भी बात कर ली कोसिका से पहले के बारे में किसमें पढ़ेंगे नॉन लाइफ साइंस में पढ़ेंगे ठिक अब आती है बात कोई सिकाज बाद की स्थिति क्या थी हलका से जानकारी ले रहा है समझेंगे बाद में इससे क्या रहेगा कि हमारी बाकी की चीज़ें इससे हमारी connect हो जाएंगी सरीर के बाद क्या बनता है एक जब एक सरीर बण जाता है तो कई सारे सरीर मिलकर एक जनसंक्या का निमार करते हैं कई सारे जनसंक्या जा कर एक पूरे ब्रह्मान्ड का निर्मार करते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा यहां पर सेल के बाद की इस्ति क्या बनती एक सरीर सरीर के बाद का जो सब्जेक्ट है वो मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं उसको हमने क्या बताया था वर्ड जुगर्फी और इंडिय जुगर्फी पढ़ चुके हैं दूसरा मैंने बताया था नो सेल से पहले यानि कोशी का से पहले किस्ति क्या मैंने बताया थे परमाडू फिर अडू फिर तत्व फिर योग यह हम पढ़ेंगे नॉन लाइफ साल्स में यानि की जियोगर्फी और वह सरी फिजिक्स और कैमि आसान तरीके से में आप लोगों पताऊंगा सब्र रखें बरोसा करें भाई की तरह तीचर की तरह न कर पाएं क्योंकि आजकल टीचर लोग कम बरोसा कर पाते हैं क्योंकि जितनी मौटी फीस उतनी अच्छी पढ़ाई लोगों को लगता कि हम जितनी बड़ी कोचिंटर मे जाएंगे उतने अच्छे हैं को इसी बात नहीं है चितना सस्ता कोचिंग उतने कम पैसे उतने ही चोटे टीचर आप लोगों को लगता है कि वो गम पढ़ा पाएंगे ऐसा निवह होता है टीचर से हम बढ़ाने लगते हैं उसकी फीस बढ़ा दी जाती है ठीक है तो फाई समझ के पढ़ें और यकीन करें कि बेडा पार आपका इस वीडियो से हो जाएगा और उम्मीद है शुरूबात करने से फिर फिर एक्वार बता दूँ कि चिन लोगों ने कभी साइंस या वायलोजी पड़ी भी नहीं है कभी सुंगी भी नहीं है कभी देखी भी नहीं है उन कि और यर्थ किलास का बच्चा अगर साइंस पड़ाना चाहता है तो अगär इस व्यीडियो को देखेगा बाएलोजी का तो उसका भी बेडा बार होगा नैंत का अगर बएलोजी आती है या साइंस आती है बो दो कभी बेडा बोगा किस में Central नहीं किया है मैं अपनी नहीं ठैक है चलिए आई रहे देखते हैं तो रायुजाची के बारे मी नहीं समझते हैं व्याइन की वह साका जिसमें चीवधारियों या कहें उस उससे जीवधारियों या उससे सम्मंदित किसी भी चीज या बस्तू का क्या करते हैं हम अध्यान करते हैं उसको हम जीव विज्ञान कहते हैं अध्यान की दरश्टी से यानि कि जो अध्यान की दरश्टी से चीव विज्ञान की बारे में बात की जाए तो अध्यान की दरश् समझ् Assam was अरश्टू को माना जाता है क्योंकि इन्होंने सबसे पहले जो जंत्तू विग्ञान थी उसके बारे में जý waktu अरस्टू को माना जाता लिखा है वनस्वती विज्ञान के बारे में अगर बात की जाए तो वनस्वती विज्ञान का पापा या करें जनक जो है वो आपका जिसको माना जाता है थ्यो फिरेष्ट को माना जाता है इन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया फ्लांटे रम में लगवक पांसो पिरकार क पड़ पौधों के बारे में लिखा है फिर से में बोल दे रहा हूं कि मैंने बता है अधिन की दिरिष्टी से जो आपकी वाय रोजी है उसको दो भागों माटा गया है पहला है जन्तविज्ञान दूसरा है आपका वनस्वदी गियां बनस्वदी बिग्यान को जो पापा है वो आपका थियो फ्रेष्ट को माना जाता है और जन्तविज्ञान की जो पापा है यानि की जनक है वो आपका किसको माना जाता है आपका अरस्तु को माना जाता है इनकी दोनों की पस्तक को बारे मैंने आप लोग को बता दिया चलिए जो सबसे पहले टॉपिक देखते हैं सजीब और निर्जीब यानि कि living and non living के बारे में ठीक है आए देखते हैं सजीब और निर्जीब सजीब के लक्षड देख लेते हैं सजीब जो होते हैं यानि कि जिन्दा बेखती होते हैं जिनमें जीवन होता है वो उनके लक्षड क्या क्या होते हैं आए देख लेते हैं सब में भी रसाइनिक तद तो वही होते हैं अब भाईया कैसे अब माली जीए चीनी है चीनी आपने चम्मस उठाई और खाली भाईया वो क्या है वो निर्जीब है ना लेकिन उसमें क्या है ग्लुकोज होता है समझ्या गया बगल में कोई कोईला है कोईला है ना क्या है उसमें क जीवों तथा निर्जीवों में लगवक एक ही तरह के रसाइनिक तत्व पाए जाते हैं को कि जीवित प्राणी तथा पेड़ पौदों में रसाइनिक रूप से कार्बन डाई वो कारवन हाइड्रोजन ओक्सीजन नैट्रोजन तथा अन्य तत्व मौझूद होते हैं जोकि निर्जीवों में भी होते हैं समझ में आ गया जो कि निर्जीवों में मौझूद होते हैं इसलिए जीवन की एक साधार परिवासा देना कि उसमें ऑक्सीजन की मात्रा होते है तो वो जीवित बेखती होगा या कहें उसमें कारवन की मात्रा होगा तो जीवित होगी तो फिर स उसके आधार पर उन्हें सजीव या निर्जीव की श concurrent मने रखा जाता है। पर में फिर से बता देता हूं आप लोगों को मैंने क्या बता है जीवित प्राणी होता है उनकी कुछ संगठन होता है उसमें कुछ संगठन क्या ठीक है वो बताऊंगा आगे उपाप चाहे पोसड स्वसन ब्रद्य और विकास समेदन सिता जनन अनकूलन जीवन मिरत्वी चक और अनुक्रियता इस तरह के कुछ इन में सजीवों में लच्छड पाए जाते हैं इनके आधार पर हम इन्हें सजीवों की फेड़ी में रखते हैं चलि सबसे पहले बात करते हैं संगठन के बारे में तो आई देख लेते हैं सभी जितने भी जीव होते हैं यान उतकों का निर्मार होता है जिसके बाद जब उतक बन जाते हैं तो उतक से अंग का निर्मार होता है और अंग मिलकर कई सारे अंग मिलकर एक अंग तंत्र का निर्मार करते हैं इस तरह से एक जीव की रचना होती है यह गोड़न निर्जीवों में नहीं होती है फिर से बता कि आए इक साधि एन्हीं के अगैंने एक बच्चा क्या-क्या रणच हुआ मेरा बच्चा ठीक बो मतलब लौंच हुआ मतलब पैदा हुआ वॲा 네가 मेरा और उसमें क्या सांप वाले गड़ हो सकते नहीं सकते वो क्या होता है जो अपने जनक होते हैं अब सांप का बच्चा है तो सांप ही रहेगा सांप वाले गुड़ों होंगे अपने जनक किस से मिले हैं सांप से मिले हैं कौन है उसके पापा सांप है अब मेरी जो बच्चे है वो सांप जैसा तो नहीं हो सकता तो उनका निश् का है कि चोटा था बच्चा चेर का नहीं होता है उसका कभी क्या होता है नहीं आता है न मज़े चलिए आए दूसरा देखते हैं कोशी की संरचना जो की आपका निर्जीम में नहीं होता है जिस तरह से कोई मकान इंट सीमेंट गारा मेटे या अन किसी माल से बना होता है या ठ जीव होता है वह है एक या कई सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है कोशिका किसी जीवित प्राड़ी या पेड़ पौदे की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है कोशिका ही है यानि कि हमारा सरीर किसी का भी सरीर किसे मना हुआ है किसे बना है कई सारी कोशिकाओं मिलकर नहीं पाया जाता है एक पूरा सरीर बन जाता है, यह कोशिका संगटन होता है, जो कि निर्जियों में नहीं पाया जाता, चलिए, तीसरा लचड देखते हैं, तीसरा लचड है, उपाप चाहे, मेटा वॉलिज में जिसको हम कह देते हैं, अंग्रेजों की फासा में, ठीक है, यह सभी, क्या, मेट क्रियाएं का क्या होता है योग होता है कोई भी जीवित प्राणय है उसकी कोजिका पेंदर क्रियां हो रहे हैं उनका योग होता है इन क्रियाओं को या पॉपाप डुपाम करने वाला दूसरा होता है बेगाडने वाला ठिक चलिए देखते हैं उप्चय को देखते हैं उप्चय क्या होता है यह एक रचनात्म या कंस्ट्रक्टिव यानि की निर्मार करने वाले जैसे कि मैं हूं मेरे घर में मेरी मम्मी और में मेरी मम्मी क्या कर रही है मम्मी से मैंन कर रहे हैं किस के द्वारा कर रहे हैं आटा आटे में पानी डाला पानी डालने के उसको गूत के बना के रखा उसके बाद हमने ऐसे करके रोटी बनाई तो वो क्या कर रही है यह रचनात्म किरिया हो रही है उनकी क्या हो रहा है उनका उपचे हो रहा है पूर रोटी बना के क्योंकि इस किरिया के द्वारा जीवद्रब तता अन्य जटल परदारों का निर्मार हो रहा है रचनात्मा करना यह रचना करना किसी का भी ठिक जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो हरे पौदे होते हैं वह क्या करते हैं प्रिसकास संसलेशड के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं उसमें क्या करते हैं पौदे अपना खाना जल कार्वन डायोकसाइड तता आप कुछ अन्य खनीजों के रूप में लेकर उसे सूर के प्रिकास में जब उसको में जब आते हैं तो सूर के प्रिकास में प्रिकास संसलिसट की क्रिया के तोरान वह कार्भो हाइड्रेट में क्या करते हैं संसलिसट करते हैं या परविर्थित करते हैं और उसको एकटा करके रखते हैं किस तरह से मेरी मम्मी के तरह है उन्हें ने आटा मिलाया पानी मिलाया इस तरह से उसको बनाया और रोटी ब का प्रिकास में सामने आए सब को मिला मिलूक क्या कर दिया की द्वारा इन्हों ने अपना कार्वो हाइट्र क्या कर लिया तयार कर लिया यानि कि अपना खाना बना कर तयार कर लिया ठिक चलिए संस्लेसर का की मतलब किया होता है इसको फ़ल्कास जाले से संसलेशर का मतलब होता है कि सरल सं रचना वाले पद आरतों को मिला कर अधेक जटेल वाले योग सिर्णों का र्कना करना संसलेसर कहलाता है फिर संडेला अज्य बता जेता हूं میरी ममीं ने क्या किया पानी लिया कि कि मेरे मम्मीने क्या किया। पानी लिया आटा लिया आटा लिया १् ना कंसर now, आटा सर जानते गयूंस्व बना पानी तो पूरी दुनिया जानती है दोनों को मिलाया क्या है ये दोनों कम कम जटिल है ना दोनों के मिला के रोटी बना दी जटिल हो गया ठिक फिर थोड़ी देर बाद भूंक लगी मैंने कि मम्मी आज रोटी नहीं खानी है मनने कि ये खानी है वाई उनने बताया कि बिटा ऐसा है रोटी नहीं खिचडी बनवाता है खि सब क्या रिवान इतार बहुत सारी चीज़ बनाई है आलू पड़ा टमाटर पड़ा मिर्च पड़ा हल्दी पड़ी धनिया पड़ा नमक पड़ा ये क्या है सरल चीज्जों को मिला हिएpra कर इव प्पत्य देखते हैं अब भया अपच्य क्या हो था ह? उपच्य का भाँ होता है इससे होती आ है और यह उल्टा होता है उपच्य में क्या होता है रच्ना के यह उससे स्व्माल तैया हुटा है वह अन्य लोगों को मिली अब जब मैंने खिचडी खा ली जब खिचडी खा ऑई तो आम मैं दूसरा काम करूंगा यानि कि इसी तरह से मैंने क्या बता है उपचय जो उपचय करिया हुई उससे क्या हुआ जीब दरब्र और अणी क्रिया होती हैं क्योंकि इस क्रिया के दौरान जटिल पदार्थ या पोसर तत्व क्या होते हैं वो तूटते हैं यानि कि मेरी मम्मी ने खिचडी बनाई अब मैं क्या कर रहा हूं जटिल पदार्थ को क्या कर रहा हूं मैं तोड़ ना हूं मैंने उठाया और चंबर से खाया ज्टल क्या हुआ वो टूट गया पेट में जानते ही है कितनी तरह की मसीने लगी है उसको तोड़ तारके उसमें से मैंने क्या किया करके ऊर्जा पिराब्त कर ली नहीं समझ जाया मैंने मेरी मम्मी क्या कर रही है अब अपचे ककर यानि कि जटल पदारतों को जटल में बना कर ये खिच्डी तयार कर ले खिच्डी तयार करने के बाद उसको मैं अपचे करिया के दोरा यानि कि पेट में डाल कर उसको क्या करूंगा मैं खाऊंगा पिऊँगा और उससे क्या करूँगा जब वो तूटेगी तो क्या होगी ऊर्जा पिराप्त होगी चलिए समझते हैं यह किरिया रचनात्मक क्या होता है उल्टा होता है यानि यह नासात्मक किरिया होती है क्योंकि इस किरिया के दोरान जटिल सक पदाट तूटते हैं और इस किरिया से उर्जा प्राप्त होती है या उर्जा की प्राप्ती हमें होती है जैसे कि मा लीजिए जब स्वाशन की किरिया करते हैं तो उसमें कार्वो हाइडरेट बिगटेट होकर बिगटेट होकर उर्जा निकालते हैं जो कि अन्नी कार्वनिक पदार्थ जैसे प्रोटीन ल जीवाडू है और एटिसी में आप जो चाहें बो लगा सकते हैं अपना भोजन भी कारविनिक पदासों से प्राप्त करते हैं लेकिन यह किरिया नर्जीवों में नहीं होती है, क्या कभी सुना है, नर्जीवों ने खिचिणी बनाई हो, और आपको नियता आया हूँ कि बाई साब, इंट पिरसाद चेतरवेदी यानि कि जो पघल में रहते हैं, यह वो निर्जीव हैं, उनके यहां से नियता आया है, य है हर जीव Butari को यह जीवित होता है जीव होता है उसको भोजन की या कद पोषड की आवश्चकता होती है क्योंकि सरीर में हुनेबाली सभी क्रिया CARशी तरह से चलाने के लिए औरus Yan की आवश्चकता होती है दुनिया जानती है बाइक खरीद लिइए आपने भैया बायक के लिए अच्छी उसके सारी क्रिया है हूं, तो उसको क्या चाहिए? उर्जा चाहिए, उसको हम किस रूप में देते हैं? उसको हम पैट्रॉल के रूप में देते हैं, लेकिन सजीवों का यह लच्छड ठोड़ा अलग है, ठीक, तो यह है उर्जा, सभी जीवधारी, बोजन के औक्सी करड़ से हम प्राप्त करते हैं, खाना खाने की किरिया से लेकर, जब हम ऐसे करके, ममी ने खिचिड बनाई थे थोड़ी दिर पहले, अभी रखी है, ठंडी अभी खाई नहीं, मैंने थोड़ी सी खाई है, मैंने खाना ऐसे उठाया, एक चम्मच भरी, और जैसे ही मु में डाली, आपका जो पोसर का जो तरीका था, या करे पोसर की जो प्रक्रिया थी, वो सुरू हो जाती है, जैसे में उन्हों डाला, उसको चबाया, चबाते चबाते ठीड़ा सा हमने उसको निगला, निगलने के बाद हमने उसको पेट में डाला, पेट में पहुचा, प्रिक्रियाब क्या कहते हैं पोसर्ड कहते हैं समझा गया जिसको हम पोसर्ड में जानेंगे ठिक चलिए स्वसंद के बारे में बात कर लेते हैं स्वसंद एक लक्षड के बारे में बात हो रहा है ठिक तो स्वसंद क्या होता है स्वसंद एक अपचय या कैटा वालिज्म के ल होते हैं कि जब oxygen लिया हमने अंदर पहुंचा तो उससे क्या क्या बना उर्जा बनी और भार हमने क्या चोड़ा भार हमने CO2 चोड़ी और जब हम सांस लेते हैं तो कुछ जलकी बूंद हैं बहार आती हैं महसूस करेंगे ऐसे करें आप तो आपको महसूस होगा कि पानी की कुछ भून है या भापसी आपके सी से पर अगर करते हैं या सर्दियों में आपने देखा होगा ऐसे करते हैं तो आपको महसूस होगा ठीक फिर से मूंब देना हूं कि सब्सक्राइब के लिए एक महतपूर किरियां में से एक है इसके तहित मैंने क्या बताया इसके बताया इसके तहब ही जीब अउक्सीजिन लेते हैं जिससे बी औक्सीजिण को खिक करते हैं इससे co2 यानि कि तो यहानिकि u या इसको हम कहतते हैं growth and development तो ये क्या होता है एक सरीवों का प्रमुख लक्चड होता है जो कि नियो जीवों में नहीं पाया जाता है आई ये समझते हैं प्रतियक जीव के जीवन की सुरुवात एक कोशिका या एक युगमिजन या जायोर से होती है इसके बाद इस कोशिका म बीवाज़न के बाद तत्éma इन विवाज़न कोशिकाんだ से अनिय कोशिका बनती है और उससे फूरपूला एक सरीर बन जाता है जिसके काड एक उतक बनता है फिर एक अंग बनता है पिर एक अंग त 안त्र बन जाता है फिर एक पूरा सरीर बन जाता है ठीक है इसी को हम क्या कहते हैं ब्रद्धी कहते हैं जो कि जीवों में भी होती है फिर पॉदों में भी होती है सब इसा जीवों में होती है लेकिन निर्जीवों में नहीं होती है किसमें नहीं होती है निर्जीवों में नहीं होती है समझ में आ गया ठीक है तो यह करिया निर्जियुमा में नहीं होती बैसे निर्जियुमा में ब्रद्धी होती है लेकिन वह ब्रद्धी बहारी कारणों के होती है जैसे कि मान लेजी आप रेकिस्तान होते हैं रेकिस्तान में जाएं तो आप लोगों कभी कभी देखेंगे अगर जाते वहने के रहने वाले गर हैं तो आपको कभी कभी देखेंगा रेट ऩहां में कभी रेत कम हो रह है कि यह क्या होती है सभी बातावराड में होने वाले परवर्तन के प्रती संबेदन, सील है, साधरवासा में समझते हैं, मैं आप लोग के सामने यहां पर बैठा हूँ, इसका काड है, गर्मी लगना, इस तरह से मैं एक टीसरट डालके बैठता हूँ न, इसका काड है गर्मी लगना, क्योंकि जब मैं आप लोग को बोलता हूँ, तो मैं चाहता हूँ तो सिर्फ पढ़ाई वाली बात हो इधर दर की फालतू कि ना आए ना कूलर की ना किसी और की अवाज नहीं आए तो मैं क्या करता हूँ आपने आप में परिवर्तन को बचाने के लिए जरूरत के अंसार अपने आप में या जीव अपने आप में परिवर्तन करने में होता है संच्छम होता है फिर से बोल दे रहा हूं मैं सभी जी बाता बड़ में होने वाले परवर्तन के प्रति क्या होते हैं संबेदन सील होते हैं इसी परवर्तन से अपने आपको बचाने के लिए क्या करते हैं वह जरूरत के अंसार अपने अंदर या जो भी चीज होती है उसमें क्या करते हैं परवर्तन करने में सच्छम होते हैं कौन जो सजीव होते हैं जैसे कि जब सर्दी आती है यह गर्मी होती है तो उसको मैसुल करते हैं तो क्या करते हैं सर्दी आई तो गरम कपड़े पहन लिए गर्मी आई तो टीसर्ट में बैठा हूं समझ में आगे ना वहीं दूसरे तब क्या होता है जैसे कि आप वोगोंने कभी-कभी देखा हो कभी-कभी क्या होता है आप जैसे कहीं पर जा रहे हैं यह दो उने यह मेरे पास मैं इसे उठा लाओंगा, यह मुझे यह नहीं कह का बार तुम फैकते हो हमारी नहीं भी बंड रहे हैं हम जा रहे हैं किसी और गिरा के पास नहीं कहिए घ्लन को चल दें कुछ भी करें ये हमारा पालतू रहेगा हमेशा रहेगा क्योंकि ये निर्जीव है समझ में आ गया ना? चलिए ये निर्जीव में गुड़ नहीं होता next है अनकूलन adaptation क्या होता है? जीवों में बाहरी बातावर्ड के अनसार अपने सरीर की रचना को और सुभाब को बदलने की चमता होती है जीवों में बाहरी बातावर्ड के अनसार अपने सरीर की रचना और सुभाब में बदलने की चमता होती है जैसे कि पानी में मचली जो होती है पानी में मचलीयों का अनकूलन होता है उसके इसाब से उन्होने अपने आपको डाल दिया है, उन के गिल्स है, छो क्लॉम हैं या हम उसको कहते है अंदरा रहे हैं, उससे वो सांस लेती हैं हम लोग नहीं ले सकते हैं, त्टिक है मैड़ा क्या होता है?? पानी में इसके पीछे पंक लगे हुए यह उड़ता है जहाज मतलब इसने आपको वहां के लिए अनकूल बना लिया है यह अपने आपका बहुत सारा पानी रोग लेता है पैर भी इसके गद्दीदार होते हैं जो रेत पे नजले तो इसने क्या किया अपने आपका अनकूलन कर लिया इसके बार रेगिस्तान में पैदा होने वाले जो पेड़ होते हैं वो क्या करती हैं अपने उपर जो पत्तियां होती हैं वो अपने आपकी पत्तियों कम कर लेती हैं और उसके साथ ही जो उनका तनाव अगेरा होता उस पर मौम की परत चड़ा लेती है इससे क्या होता है उ और वह एक चमार लेते हैं ये उनके ऊपर मौती परत होता है ये छीनकूलन भीकति बहूंग dopoड़ पड़कर डालें यह कभी भी अपने गिल्स नहीं पएदा कर सकता ये पांदीमें मैं चाहूंगा तभी इसमें ये बाटर प्रूब बनेगा उससे पहले ये बाटर प्रूब नहीं बनेगा पानी में डाल दिया ये कानी खतम इसके अब क्या है इसमें अंदर ये नहीं है कि अपने आपको इस तरह बना ले कि हम पानी में खराब नहों मेरी कानी खतम नहों तो यानि प्रोडॉक्शान, प्रोडॉक्शान क्या करना है, पिरति एक जीव अपने जैसी संतान उत्पन करने में, ठीक है, क्या होता है सक्षम होता है फिरतियक जीत अपनी जैसी संतान उत्पन करते हैं चाहे वो लेंगेक हो चाहे वो अलेंगेक हो कैसा भी हो लेकिन वो अपने जैसी संतान पैदा करते हैं ये अपनी बंस ब्रद्धी करने की छमता रखते हैं बलकि जो निर्जीब होते हैं इस तरह नहीं रखंते, ये फौन रख्खा है, ये एक रखा है, इसको दो करोर साल तक भी ऐसे रखा रहने दो, तो अभी इसमें न ये बच्चा करेगा, न इसमें कोई जनन होगा, न पिर जनन होगा, कुछ ही नहीं होगा, इसमें कोई feelings नहीं है, ये कुछ नहीं कर पायगा, ये SR क सबर्गराइब करनातां किया च्रलाइब को सब्सक्राइब करती है कि को और कि के इसमें इतरु से मेर आगते लाक। बेचे तकानी है वैसे ही जो निर्जीव होता है उनमें जनन नहीं होता है चलिए नेक देते हैं अनुक्रिया अनुक्रिया क्या होती है सभी जीव उद्धीपन या भाव के प्रति क्या करते है अनुक्रिया सील होते है जैसे कुटा है अपने मालिक को देखकर क्या करता है पूँचलाता है अब क्यों कर रहा है क्यों कि इसे अच्छा लग रहा है क्यों हमने कहा और टॉमी तुमारे क्या है तो उन्हें का बहुत अच्छी है अब उन्हों है घताया कैसे उस्तरह की पोश से पढ़्य होती है कुट्टे की पोच एक प्रण ले न अभी मैं हवें की सिब आताल book पूंच ए Drama का हुआ हमीसां बेड़ा पार रहें मस्त रहें म British कि एक हरामकोर क्या करता है कमेंट करता है मैंने क्या आया गुसा आया मैंने उसके प्रति क्या की क्रिया के प्रति अनक्रिया की ठीक है तो क्या किया हमने उसको तुरंट ब्लॉक कर दिया ऐसा ही करता हूं हमेशा हमेशा क्या कर दिया ब्लॉक कर दिया हमेशा क्याता हूं अग हम एक दूसरे को प्रेम देंगे मैं हमिस्ता कहता हूँ वहाई मालने क्योंकि उससे अलग प्रेम आता है ठीक है भाई वाला चलिए समझ में आ गया तो क्या होते हैं ये निर्जीवों में नहीं होती है ठीक मैं इसे कभी कम चलाऊं या ज्यादा चलाऊं ये मेरे साथ किसी भ पड़ोसी हूँ उससे थोड़ा से ज्यादा बात करूं उससे अच्छे से बात करूं बहुत जारा ग्यान पेलूं उन्हें अच्छा लगेगा और जब भी वो कभी मिलेंगे तो दूर से करेंगा और भाईसाब कैसे हैं क्या हुआ ये एकदम भाव है मेरा उन्होंने किया क आपके सजीवों के लच्छडवों के बारे में ठीक है चलिए चलिए शुरूबात कर लेते हैं कोशिका के बारे में कोशिका क्या होती है क्या कार होते हैं इसके कौन कांसे इसके अंग होते हैं किसने खोज की कब और कितने समय पहले की चलिए देखते हैं कोशिका जीवन की मूल एकाई, sell the fundamental unit of life, देखते हैं, तो साथियो यहाँ पर इस topic में इतना ही रखते हैं, इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, आगे का जो है next topic हम लेने वाले हैं, और शुरू करने से पहले next topic को सुरू करने से पहले बता दू कि नीचे जो है, मैं इसका आगे का जो वीडि वो आपको नीचे comment box में मिल जागा, economy, आपका world geography, Indian geography, Indian economy, Indian quality, कुछ भी हो नीचे में comment box में और नीचे description में मैं आपको दे दूगा, बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की वीडियो पर आपको आनंद लीजिए, और आगे next topic सुरू करने से पहले बता दू कि आप जब चैन economy के, Indian quality के, Indian economy की बात करें तो लगवक्त तीन सो बातर वीडियो हैं, आपका complete journal history की बात करें तो नो वीडियो मिल जाएंगे, आपका Indian geography की बात करें तो एक सो नो वीडियो मिल जाएंगे, जिब बिग्ज्यान की बात करें तो एक सो अठारे वीडियो हैं, quality की बात करें तो 58 वीडियो है ठीक है और यहां पर हिस्टरी की बात करें तो आपको 57 वीडियो मिल जाएंगे तो इस तरह से मैंने सारा का सारा जो है कोर्स में ने आपर डाल दिया है इससे आप आनंद लीजिए तैयारी करते रहिए तो चलिए नेक्स टॉपिक शुरू करते हैं और शुरू क बात करें तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो इंग्लिस और हिंदी दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा वर्ल्ड जोगर्फी मिल जाएगा दो 99 में वारत का भूगल आपको 99 में जी बिग्यान आपका 99 में वर्ल्ड जोगर्फी नेट का जो है paper first जो है आपका free में मिल जाएगा यहां पर देखने को यह 999 में आपका इसमें पूरा gs है जो कि अगर सारा जोड़ते हैं खरीते हैं gs का तो हमें बढ़ेगा 10,000 रुपे में जो कि मैं सिर्थ पर यहां पर 900 99 में दे रहा हूं यह है आपका सारा मैंने आप पर दे दिया है आप किसी को भी download कर सकते हैं फिरी और फिर दोनों आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए next topic सुरू करते हैं और मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आपको आनंद आया होगा तो चलिए सुरू बात करते हैं next topic की जो कि आपका होने बाला है physics का यानि की भौतिक विक्यान का और इसमें मैं आपको बता दूँ आने वाले समय में मैं आपको लगवग तीन जो है सब्जेक्स जो है में सुरू करने वाला हूं ancient history हो जाएगा जिसको हम प्राफिंग भारत का इथियात हो सकते हैं इसको अब medieval हो जाएगा जिसको मद्य का इथियात हो सकते हैं तीनों की classes जो है मैं एक वार में बड़ा video नहीं बनाऊंगा लगवग दौनों का जो खीच के चलेगा तो 45 गंटे की class रहेगी जो कि आप मटा मटी मान सकते हैं तो 15 की आपकी physics की 15 की आपकी मद्यकालिंग की और 15 जो है प्राचीन की होने वाले जो क इस महिने के लार्ट तक जो है तीनों को मैं खत्म कर दूँगा और मैं जो बनाने वाला हूं फॉटकर पुटकर बनाने वाला हूं यहां पर एक वीडियो इसका आपका physics का दे दूँगा फिर आपका प्राचीन का दे दूगा फिर मद्यकालिंग का दे दूगा यह तीनों complete हैं इनको मैं एक महीने दो महीने के अंदर इनको समाप्त कर दूँगा तो सबसे पहले यहां पर हम बात करने वाले हैं वह हैं बहुत है क्यानिकी फिजिक्स के बारे में बारे में शुरू करने पहले मैं लगवगka 1500 वीडियो डाल चुका हूँ जिसमें अगर आप बात की जाए तो यहां पर आपको मिल जाएगा history आपकी complete में करवा चुका हूँ वर्ल्ड जिगर्फी की बात की जाए तो वर्ल्ड जिगर्फी के लगवग साड़े 300 वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में आप चाहकर चेक कर लेना उसके बाद अगर बात की जाए तो इंडियन जिगर्फी के लगवग 120 आपको वीडियो मिल जाएगा बायो की बात की जाए तो लगवग 120 आपका बायो का वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा तो लगवग मौटा मौटी चैनल पर जो आप देखेंगे तो 1500 वीडियो है तो आप वहाँ पर जाएए प्लेलिट से चैक कीजिए वहाँ पर आपको सारा मैटेरियल मिल जाएगा तो शुरू बात करते हैं आपका वहुत एक बिग ज्यान और शुरू करने से पहले बता दूँ कि इसका आपको नोट से या पीडियाप खरीदना चाते ह है मैं डिस्क्रिक्शन में दे दूँगा वहाँ से आप खरीश सकते हैं और शुरू करने से पहले बता दूँ कि लाइक से यह और कमेंट करना ना भूले ताकि जो है इस वीडियो से और लोग भी लाव ले सकें यहाँ पर अगर बात की जाए तो हाँ पर कंटेंट की अगर में बात करूँगा है यहां पर कार सक्ति हैं हो जाके बारे में आपर बात की जाएगे उसके बाद गॉर्तवा करसर बल के बारे में बढगे तो हो जाता है प्रिकास उसके बाद हम बात करेंगे electronics एव मेनो प्रुद्धविकी, electron उससरजन एव विससरजन के बारे में हापर बात होगी, इसके बाद संचार प्रणाली के बारे में हापर बात होगी, इसके बाद हम आगे बढ़ें तो इसी में हम इसको खोल के यानि कि विस्तार से एकर ये मैं वीडियो बना दूँगा जिसमें आपका पूरा फिजिक्स और एक वीडियो में तीन गंटे का बनाऊगा जिसमें आपका फिजिक्स यह कंप्रिट हो रहा होगा मुटा मुटी लेकिन ज्यादा बिस्तार से नहीं होगा ये लगवग हो सकता है 30 गंटे का होजा 40 का मुझे नहीं आइडिया को मैंने शुरू कर दिया है शुरू करने से पहले बता दूँ को पूरे सिलेवस के बारे में के फिजिक्स यानि की बहुत थिक विग्यान में हम क्या-क्या पढ़ने बाले में तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो बहुत थिक इस तरोत के बारे मे सामिल नहीं किया ढ़ता हुगा तो इसमें हम या पर गती के बारे में बात करेंगे परश्य गति ये गति क्या होती है आविकेंद्र बल क्या होता है इसमें हम यहाँ पर समझने बाले इसके बार हम आगे बात करेंगे बल एवं न्यूटन के गति विस्यक नियमों के बारे में जिसमें हम बात करेंगे वल यानिकी फोर्स क्या होता है न्यूटन के गति विस्यक नियमों के बारे में चर्चा होगी संबेग एवं संबेग संदक्षड का सिध्धांत देखेंगे आवेक के बारे में बात करेंगे घरसड घरसड आप जानते होंगी फ्रिक्षन जिसको हम ऐसे अगर बोले तो रगड़ा रगड़ी इस तरह से बोल सकते हैं यह रगड़ा रगड़ी यह यानिकी पावर और उर्जा मतलब एनर्जी क्या होता है उर्जा का उर्जा संदक्षड का नियम हमें इसमें देखने बारे में उसके बारे में जाने हैं उर्जा के कुछ अनिस्वरूप देखेंगे स्वार उर्जा इसके अनुपरियोग देखेंगे इसके बारे में आगे केपलर के गिरहों की गती संबंदी नियम के बारे में इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे गिरहें फिर बात करेंगे पलायन वेग उसके बात करेंगे खगोलिये पिंडों पर बायू मंडल की अनुपस्तिती के बारे में बात करेंगे आगे हम बढ़ जाएंगे तो हम देखेंगे पदार्तों के यांतरी गुड ठीक है पदार्तों के यांतरी गुड के बारे में बात करेंगे जिसमें हम देखेंगे पदार्त या दिरब उसके बाद हम बात करेंगे आडविक बल यंग प्रत्यास्तिता गुडान कदाब के बार के बारे में बात करेंगे जो कि अक्सर इस से प्रस्म पूंचे जाते हैं स्यानता क्या होती है यानि की डेंसिटी क्या होती है इसके बारे में हम बात करेंगे इसके बाद हम आगे जो हम बात करेंगे इस्टॉक्स का नियम एवम सीमान तुबेग के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने बारे हैं इसके बाद हम आगे जो हम बात करेंगे आवर्त गती और तरंगे के बारे में आवर्त गती क्या होती है सरलावर्टकती क्या होती है सरलोला क्या होता है दोला नया कंपन क्या होता है अनुनार क्या होता है तरंग क्या है द्वनी तरंग है द्वनी तरंगों का अपवर्तन बायू इस्तम्भों के कंपन और विज इस्तम्दन के बारे में भी हाँ पर बात करने वाले इसके बाद हम के बढ़ंगे पुवका डॉपलर परिभाव यानि की डॉपलर एफ्ट्ट क्या होता इसके बारे मेंचक्चा करेंगे उसके बाद आगे हम बढ़ंगे इसमें तो हम देखेंगे उसमा इसstawy के बारे में बात करेंगे उस्मा इंजन के बारे में बात करेंगे उस्मा संवचण के बारे में बात करेंगे किर्चौफ का विक्रड नियम थोड़ा सा हम देखेंगे इस्ठीफन का नियम यहां पर बात करेंगे उसके बाद बीन का बिस्थापन नियम क्या होता है न्यूटन का सीतलन नियम हम थोड़ा सा देखेंगे इसके बाद हम आके पढ़ जाएंगे इसमें देखेंगे बैदुत की के बारे में अगर हम इसको अंग्लेजों के बात हम कहें तो इसे में हम बात करेंगे। इसके बात मिसमी प्रभाव के बारे बात करेंगे विज्च छिर्वाय मेंग अब रिद्ध की प्रभाव हम यह पर देखने बाले है। क्या हूता है चुम्ब की है पदार्थ। देखेंगे चुमबकन एवँ चुम्बकन की देबता याणि चुम्बन और चुम्बकन में आप श्चुमबकन में जांद देखने वारे हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ दाएंगे बहुगा प्रिकास, प्रिकास क्या होता है, प्रिकास का परावरतन देखेंगे, अपवरतन देखेंगे, प्रिकास का अपवरतन देखेंगे, पूर आंतरिक परावरतन देखेंगे, लेंस के बारे में देखेंगे, प्रिकास का प्रिके बढ़े दोस्ते देखेंगे इसमें आपका Mahayopiya और मतलब एक निकट दिरस्ती दोस्त होता है एक दूर दिरस्ति होता है जो मुझे है वो निकट दिरस्ती दोस्त है याने कि सीधा समत्राइब उसके बारे में डेटेल में आगी जानेंगे प्रिकासी यंतर देखेंगे उसके बाद प्रिकास का ब्यतिकर्ड क्या होता इसके बारे में चर्चा करेंगे प्रिकास का विबर्तन देखेंगे प्रिकास का ध्रोगर देखेंगे प्रिकास में डॉपलर प्रभाव हम यहां पर देखने पाने इसके व्वारत में electronic का विकास देखाएंगे नैनो प्रतोथिगी के बारे में हम बात करेंगे ठीक है यानी की इसज्व हम कह सकते है नैनो टैक्नोलाजी इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे तो हम देखाएंगे इलेक्ट्रोन उस्टर्जन एवं बिस्टर्जन नली के बारे में जिसमें हम बात करेंगे उस्माइक उस्टर्जन प्रकास बैजुत प्रभाव कैथोर्ड क्रिड़ें धन्क्रिड़ें एवं कैनाल क्रिड़ों के बारे में बात करेंगे प्रतिदीप्त क्या होता है इस फुर को होगा आपका नाव किया बहुती ठीक है नुकलियर के बारे में, संचा प्रणाली के अभी अब देखेंगे, एंटीना या एरियल के बारे में बात करेंगे, अनुलिपी के बारे में बात करेंगे, मोबाइल टेली पॉनी के बारे में बात करेंगे, हैंड ओवर एंड हैंड आफ के बारे में बात करेंगे, सुदू संबेदन के बात करने के प्रमुख भूत थीक जानिहान चाहिक जाने के बारे में पोरें जे लगता है जो मुझे लगता है कि उससे भी किसी परकार आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहा है एक छोटे से कितना भी छोटा वह एक्जाम हो और एक बड़े से बड़े एक्जाम की तरफ अगर हम भाग है तो उसका भी आप आसानी से question है जो है solve कर सकते हैं थोड़ी सी जानकाली लेंगे क्यों कि मैंने आपको बताया था कि video जिसको हम अर्थी भासा में कहें तो मतिकाली नित्यास में इस महीने में complete कर दूँगा चोटे चोटे वीडियो बना कर फिर बात में मैं इमको जोड़ दूँगा तो लोगों को भी दिक्कत नहीं होगी और मुझे भी दिक्कत नहीं होगी तो आपका subject भी complete हो जागा तो य इसकी हम छोटी सी definition यहा हम कहें परिवासा देखने वाले हैं तो बिग्यान का अर्थ है यहा कहें बिग्यान का मतलब क्या होता है तो यहां पर हम देखेंगे बिग्यान का मतलब जो होता है परिवासा की बात करा है तो बिग्यान कहते हैं विसेस ग्यान तो बिसेस ग्यान लेते हैं तो बहाँ पर ही हम क्या करते हैं जानते ही हैं तो इस तरह से अगर परवासा की अगर बात करें तो यहां पर हम देखेंगे कि जानना चाड़ा वद्ध विवस्थित अध्यन, सिध्धानतों पर आधारिक्रम वद्ध अध्यन आपका स्वविश्थ तरीके से ही क्या होता है हमारा क्या कहलाता है, हमारा बिज्ञान या कहई साइंस कहला दाता है अगर अंगरे जो की बासम यहां पर बात करें सीधा सा मतलब है कि प्रक्रती में या कहें जो हम पूरी प्रत्वी पे जो कुछ भी हम देखते हैं प्रत्वी पर उपस्तित बस्तूओं के क्रमबद अध्यन से ग्यान प्राप्त करते हैं और उस ग्यान के आधार पर बस्तूओं की प्रक्रती और बिवहार जैसे ग्यान के आधार पर बस्तूओं के क्रमबद अध्यन से जो ग्यान प्राप्त करते हैं और उस ग्यान के आधार पर बस्तूओं की प्रकरती और बिभार जैसे गुड़ों का हम पता लगाते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं हम क्या कहते हैं बिग्यान कहते हैं यहाँ पर हम अगर और जूम करके देखें तो यहाँ पर हम देख सकते हैं में अब्जर्वेशन, तिंक आफ इन्वेस्टिंग, वह इंट्रेस्टिंग कुश्चिन, फॉर्मूलेट हाइपो थेस, रिफाइन, एल्टर, एक्सपेंड और रिजेक्ट हाइपो थेस, डेवलब टेस्टेवल, हाँ कहा गया है, डेवलब टेस्टेवल, गैदर डेटा दू टेस्ट, प्रेडिक्ट्टन, डेवलब जेन्रल थियूरी, सीधा सा मतलब है, यानि कि विग्ज्ञान में हम क्या करते हैं, कि जो भी प्रकृति पर हमें दिखाई पढ़ रहा है, दो दो सब्दों में ज्यान ले रहा है, ज्यादा हमें कोई हमें प्याट्टि यहां पर नह करते हैं, और उससे जो भी ज्यान पर राप्त होता है, उसको हम क्या करते हैं, उस बक्त बस्तू की प्रकृति और विभार के बारे में हम क्या करते हैं, गुणा का पता लगाते हैं, तो भी ज्यान क्या हो जाता है, जानना, कैसे जानना, चड़वद और विवस्तित, सिध् बिग्यान को अंग्रेजी में या करें, अंग्रेजों की भास हम क्या कहते हैं, साइंस कहते हैं, जो की आपका लेटिन सब्द, यानि की जो एक लेटिन भासा होती है, लेटिन सब्द साइंसिया से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है, क्या होता है, जानना, यानि की बिग्या किसे कहते हैं तो साथियों बिज्ञान सब्द का मतलव याका है बिज्ञान सब्द का अलफ्रा क्या होता है बिशेस ग्यान है और यह ग्यान क्या होता है प्रक्रति में जो कुछ बारे में प्रत्री पर जो कुछ भी हम महसुत करते हैं उसके बारे में क्रम बद्ध अध्यन से प्राप्त किया गया ग्यान ही क्या कहलाता है अध्यन क्या कहलाता है बिग्यान के से कहते हैं तो बिग्यान सब्द का मतलब क्या होता है विसेस ग्यान से है यह ग्यान जो होता है पिकरती में उपस्तित बस्तुओं की किरमबद अध्यन से प्राप्त किया जाता है इसको ही हम क्या कह देते हैं बिग्यान कह देते हैं तो ब जीवन से हम क्या करेंगे उसकी साखाओं क्यों बात करेंगे जीवन से हम जानेंगे कि उसकी साखाओं क्या क्या करेंगे तो यहां पर सबसे पहले बात करेंगे कि जो आपका लाइफ होती है यानि कि जीवन होती है या आपका जीवित जो सजीव होता है वो क्या होता है तो आ यानि कि यह किसके लक्षड होते हैं यह सजीव के लक्षड होते हैं मोटा मोटी देखा जाए यानि कि जीवित प्राड़ी होता है या कहें एक अलायव जो होता है उसमें क्या होती है आपको ग्रोथ देखने को बिल जाएगी बसे ग्रोथ में यह यानि कि मोटा मोटी अगर देखा जाए जीवत प्राणी में लक्षर जो होते हैं आप ग्रोष से ही पता नहीं लगा सकते कि वो जीवत है क्योंकि आपने देखा होगा रेगिस्तान में आपने देखे होंगे टीले जो होते हैं उनका भी तो ग्रोथ हो जाता है यानि कि वह भी मुचे हो जाते हैं कहीं आपने देखा हो माली जीए कोई आप माली जीए कोई पहार है अपने जमाने में वो क्या था छोटा था यानि माली हमाले है तो उसका क्या हो रहा है ग्रोथ हो रहा है तो वो क्या जीवित है नहीं तो इसमें क्या होना चाहिए यानि कि जो लाइफ है या कर लाइफ जो है वो उत्तर दे रहा हो किस तरह से जैसे उत्तर का मतलब वो अपने क्या कर रहा हो जैसे मालीजी यह मतलब response कर रहा हो जैसे आपने की कोई touch किया तो touch किया या फिर आपने किसी को कुछ बताया या फिर उसके बदले में हमें कुछ नो कुछ मिला तो एक तरह से रिस्पॉंट डेख सकते हैं री प्रोडक्ट की बात करेंगे यानि कि वो री प्रोडक्शन कर रहा है यानि कि अपने जैसे ही क्या कर रहा है संतानुत पत्ति कर रहा है cellular, यानि कि वो किसका बना हुआ होना चाहिए, एक तरह से कोई सिकाँ से बना होना चाहिए, यानि कि उसकी एक business प्रकार की क्या होनी चाहिए, धाँचा होना चाहिए, metabolismus की बात करें, तो जिसको हम कैसे कह सकते हैं अपचे, अपचे में उपआपचे, अपचे होता है उस तरह से, तो आईए इसको समझते हैं, एक एक करके किलियर पॉइंट करते हैं, तो किसी जीवित प्राणी में कौन कौन से गुण होने चाहिए, तो वो मैं आपको बता दूँ, तो यहाँ पर मैंने क्या बता हैं, तो जीवित प्राणी में क्या होता है, आपका पूल सड होता है, यानि कि अपने अंदर से कुछ क्या करते हैं, माल छोड़ते हैं, जैसी आपने खाया, पिया, पचाया, तो वो कहां से निकलता है, आप जानते हैं, तो आप उस सर्जन ही करें एक तरह से, जनन नहीं कि माली जीए कि मेरी साधी होती है मैं प्रोड़क्ट लॉंच करूँगा मतलब दो लोगों का जब मिलन होगा तो उसके बाद क्या होगी संतान उत्पत्ति होगी तो रिप्रोड़क्शन भी होगा तो यह क्या ही कि सजीव के गतिया का गमन यानि कि मुवमेंट में करता हूँ च जीव विग्यान को हम दो भागों में बाट कर देख सकते हैं तो life of science यानि की जीव विग्यान यानि कि biology और दूसरा जो हो सकता है वो है non life science यानि कि अजीव विग्यान तो life of science की अगर बात करें तो क्या आजाता है जिसमें आपका पूसर देखने को मिल जाएगा स्वसन आ देखते हैं विग्यान को दो भागों में बाट कर देख सकते हैं तो बोट दो बाग कौन से मैंने बताए तो यहां पर देखने को मिल जाएंगे सबसे पहला जो आ जाता है सबसे पहला जो आ जाता है पो आ जाता है फीजिकल साइंस और दूसरा जो आ जाता है पो आ जाता है सा ανी साइन्स के बारे में बात नहीं कह लिए जाथ है ग्यान के नहीं और यहां पर रहा नहीं कि हमें प्रुपेशर नहीं बनना है विह कहा करना है छोट मोटे exam देने और उसे हमें क्या करना है अपना जीवन का एक आधार सिला जो हे साइस्ट या किस के आधर पर I palełem क्या क्या करते है, science को life की आधर पर केतने भागों माड़ सकते हैं, हम दो भागों माड़ सकते है life science और दूसरा जो है जिसमें आजाता बहुत एक विज्ञान और डूसरा जू आजाता है रसाइन विक्णान् ठीक है केलियर हुआ तो मैंने क्या बताएं नो लाइफ साइंस की अगर बात की जाए तो हम दो वागों वालते हैं दो बात की जाएं तो छींinin किया करते हैं दो वागों में या मैंने बताया कि जो G विग्यान होता है, उसको हम केतने भागों माणते हैं, हैनि भागों माणते हैं, सबसे पहरा जो आ जाता है, वो आ जाता है वेसिक वाईोलोजी, यानि की मलिक जी बिग्यान मलिक जी बिग्यान के अगर बात की जाए तो इसको हम तीन बागों में पांट सकते हैं जिसमें आप का जाता है जिसमें आप का जाता है जन्त बिग्यान पौधों का दिन जिसमें हम करते हैं वाट नी आप का जाता सूच बिग्यान यानि की माइक क्को कह सकते हैं वहार्मे सिलियर हुआ तो यहाँ पर किलियर हुआ कि साइन्स को कितने हम डानी में पता है इसके chemistry और वाइओ तो दो बागों में माट किसके आधर पर जीवन के आधर पर जीवन पहला किस कौन सा था life और दूसरा था non-life life में क्या आ जाता वाइओ जिसमें आपका वाइओ को दो बागों माट सकते हैं विसेक और applied को मैंने केतना बता है चार बागों में और basic को आपका तीन बागों में बाढ़ सकते हैं दूसरा आ जाता है non-life science जिसको हम बहुत एक और science के आधार पर branch सकते हैं जिसमें हम physics के बारे में पर चल्चा करने वाले इसके आके जो हम बढ़ेंगे तो वह जाता है chemistry chemistry के बाद हम पढ़ा देंगे तो उसके बाद आपका पूरा science क्यों है complete हो चलेगा चले के लिए रुआ ना आपको चले आईए मोटा मोटी यहां पर द देख सकते हैं मैंने ऊपर बता दिया था कि non life science और life science के आधर पर physics chemistry दूसरा जो था life में biology यहां पर अगर बात की जाए तो history भी एक science आ जाती है मोटा मोटी जिगर्फी वी astronomy आपका ecology chemistry physics medicine psychology biology computer science और आपका आ जाता है genetics इसके बाद यह है आपका यह में यह दिख रहा है हम ठी है तो यहां पर अगर history की बात करने हैं यहां पर मैंने links रखा है यहां पर zoom करके दिखा जेता हूं history की बात करने हैं तो history में हम किसके बारे में चर्चा करते हैं what happened before us geography की बात करने तो the earth and its people यह प्रत्वी और उसके लोगों के बारे में astronomy की बात करने तो outer space यह जो हमारा जो जो आकास है उसके अंतरिच के उस पार की जो भी चीज़ें होती हैं गिरये उप गिरये ने चातर इस तरह की चीज़े हैं ecology के हमारा जो परियावण होता है इसके बारे में chemistry matter elements and how they interact यानि कि जो पदार्थ और तत्व होते हैं उसके बारे में हम पर क्या करते हैं और उनके ब medicines आप जानते हैं तवा यह तो how to keep our bodies and minds healthy ठीक है psychology our thoughts feelings and emotions यानि कि हमारे पिचार हमारी भावना है और हमारे emotions living biology में बात करें तो living things की बात आज़े genetics की बात करें तो why we looks like our ठीक है computer science computer सब दुनिया जानती है इसके बारे में मिया पर चर्चा करते हैं तो माटा माटी समझ में आ branches यानि की साखान ठीक है तो शुरू करने से थोड़े सी जानकारी ले ले देगे थे थोड़ा सा एक्स्टा क्यान ले ले जो कि उम्मीर है आपको interest भी आएगा आपको थोड़ा सा आनन्द भी आएगा और मुझे लगठा है कि इसके बारे में थोड़ा सा जान लेंगे तो क मैंने बताया कि जीवन की सबसे मूल भूतिकाई या सबसे छोटा एकाई क्या होता है तो कोशिका होता है कि एक पूरे मनुस्त के सरीर में या किसी जनतों के सरीर में जो सारी क्रियां होती है वो एक छोटी सी कोशिका यानि कि सबसे मूल भूतिकाई होती है कोशिका होती है क्या होती है वो स्वासन करती है कोशिका, मनुस्वी स्वासन करता है, उस सर्जन भी करता है, कोशिका जनन करता है, आपका मनुस्वी जनन करता है, कोशिका क्या करता है, गती करता है, मनुस्वी गती करता है, उस सर्जन, ये सारी क्रियां क्या होती है, एक छोटे से अंग या होती है इकाई यानि की मूल भूत इकाई क्या होती है कोशिका होती है जिसमें ये सारी क्रियां होती है तो मैंने क्या बताया कि मैंने क्या बताया कि क्या है एक छूट सबसे छोटी इकाई होती है जीवन की यानि की जीवन की सुरुवाद किसके भी मानी जाती है आपका कोशि यानि कि एक अंग बनाते हैं, बहुत सारे अंग यानि कि अंग मिलाकर क्या करते हैं, एक अंग तंत्र बनाते हैं, यानि कि औरगन सिस्टम बनाते हैं, और बहुत सारे अंग तंत्र मिलाकर क्या करते हैं, एक हमारा सरीर तयार हो जाता है, अपर आपको देखने को मिल जाएग आपका organ system बन जाते हैं जैसे कि आपका एक अंगतंतर की बहुत सारे अंगतंतर की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यह पूरा organ system है इस तरह से ठीक है यहाँ पर पड़ा देख रहा होगा जिसको हम लंग कहते हैं किलियर हुआ न तो अगर cell से cell बनने से तो सबसे छोटा जो आजाता है वो आजाता है पर्माड़ यह जिसको हम कहते है एटम तो cell उतक यानि कि कोशिका उतक अंग और अंगतंतर की तो आपना जो है वायलोजी में अध्धनिसका करते हैं अब आताती है यह से बनने से पहले की क्रिया यानि कि जो एक कोशिका होती है पर्माड़ किस से मिलकर बना होता है एक पर्माड़ में क्या होता है प्रोटोन न्यूट्रोन और इलेक्ट्रोन से मिलकर क्या बनता है हमारा पर्माड़ बनता है मैं फिर से बता दू पर्माड़ की बात करने तो एक इलेक्ट्रोन यानि कि इस पे माइनस होता है प्रोट तीनों में से अगर बात की जाए, neutron, proton, electron की अगर बात की जाए, तो तीनों में आपका proton ही किसी भी परमाडू की अस्तित्व के लिए क्या होता है, परयाप्त होता है, अगर neutron की बात करें, neutron ना भी हो, तो भी आपका क्या होता है, आपका परमाडू का क्या हो, अस्तित्व होग परमाडू की एगर बात की जाए तो परमाडू क्या होता है स्वतंत्र नहीं रह सकता वहीं क्या होता है परमाडू क्या होता है स्वतंत्र नहीं रह सकता चलिए यहाँ पर अडू की एगर बात करें तो अडू जो होते हैं अडू जो होता है आपका स्वतंत्र रह सकता है लेक का एक योगिक बन जाता है यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यानिकि तत्यो बन जाते हैं और बहुत सारी तत्यो मिलकर क्या बन जाते हैं सब कर दो कि अजला एक ने थीक है तो यहान पर रॉसरा जो है माली यह आक्सीजन यहां पर दूसरा जो है elements ठीक है, यह है आपका nitrogen और यह है आपका carbon dioxide, ठीक, carbon dioxide, तो carbon इस में है और oxide है, ठीक, इसमें यह मिलकर क्या बन जाता है, आपका यह यानि कि आपका जो हवा होती है उसमें क्या मिल जाएगा मिक्सर यानि कि मिक्सर क्या है यानि कि मिस्रड किसका है यह हवा आपका मॉल्यक्युल्स यानि कि कार्बन डाई ऑक्साइड नाइट्रोजन और औक्सिजन क्लियर हुआ या क्लियर हो रहा है ना मिक्सर ठीक है यानि कि आपका तत्व ठीक है योगिक और मिक्सर यानि कि मिस्रड के लिए रहा ज्यादा हमें जानना नहीं है क्यमिश्टी की तरह बढ़ेंगे तब हम वहाँ पर देखेंगे तो समझ में आ गया ना कि मूझ जीवन की मूलबूत काई कौन सी है आपका कौन सी सिस्टम या कह सकते हैं अंगतंत्र वह सारे अंगतंत्र मिला कर क्या करते हैं एक हमारे सरीर का निर्मार करते हैं से छोटे की बात करें तो बहुत सारी से यो होती है मिलकर क्या बनाती है बहुत सारी से अगर बात पहले की बानने की अगर बात करें तो सब से चोटा हो जाता आपका मिक्षर या का मिस्ट्रड बनने चाहता है किलियर हुआ ना तो ये समझ में आ गया उम्मीद है आपको किलियर हुआ होगा तो मैंने आपको बता दिया कि मैंने क्या बताया कि आपका सेल सेल सबसे मूलूते काई है सेल मूलूते काई है सेल मिलाकर आपका उतक बहुत सा अंग्री तंद्र को मिला कर क्या बन जाता एक सरीर मिलकर तयार हो जाता है और सरीर बनने से पहले की पर क्या बने क्या बता है आपका सेल से अगर पहले की अगर हम आएं तो वहाँ पर आपका वजाता है परमाडू परमाडू जो होता है आपका इलेक्ट्रोन न्यूट्रोन प्रूटॉन से मिलकर बना होता है बहुत सारे परवादू मिलकर क्या बना लेते हैं अडू अडू से मिलकर आपका तत्व से मिलकर आपका यौगिक यौगिक से मिलकर आपका बनता है क्या आपका एक मिस्रव ठाय तो जो और इक तत्व वगेरा यह है आपका क्यमिश्ट्री का भाग इसमें आपका नियुति commit की का भूग साहई यह के बात कि अगर बात कर तो जनसंक्या बहुत सारे सरीर मिलकर क्या बन जाते हैं एक जनसंक्या का निर्माड करते हैं यानि कि मेरा सरीर उनका सरीर इनका सरीर यानि कि बहुत सारे सरीर मिलकर क्या करते हैं एक जनसंक्या निर्माड करते हैं बहुत सारी जनसंक्या मिलकर करते है एक society याक है, समाज का निर्माड हो जाता है, बहुत सारे समाज मिलकर क्या करते हैं, एक राष्ट याक है, एक देश का निर्माड करते हैं, बहुत सारे देश मिलकर याक है, बहुत सारे राष्ट मिलकर क्या करते हैं, एक बिस्व याक है, एक गिरह का निर्माड करते हैं, बह सारे सौर मंडल मिलकर क्या करते हैं एक आकास गंगा कर दिमार करते हैं और बहुत सारी आकास गंगा मिलकर क्या करते हैं हमारा एक ब्रहमांड का दिमार करते हैं तो आपको किलियर हुआ होगा कि सबसे छोटा अगर बात करें सबसे छोटा यहां पर पूरे ब्रहमांड में सब बहुत सारे तत्रों को मिलाकर योगी को मिलाकर आपका क्या मिस्याता मिस्रड मिस्रड के बाद अगर बात करें तो कुशिक आ जाती है जीवित में उसके बाद आपका उतक उतक के बाद अंग तंत्र अंग तंत्र के बाद आपका सरीर सरीरों को बात करें तो जंसंग क्या जं मांड का निर्मार करती हैं जो कि सबसे छोटे से लेकर सबसे बड़े की और आपका इसारा करता है किलियर हुआ बहुत सारी सरी में कर आपका किलियर हुआ न तो इस तरह से ये हो गया एक छोटा सा विज्ञान के बारे में कि विज्ञान यानि कि साइंस क्या है तो उम्मीद ह आपको ये जो टॉपिक है आपको पसंद आया होगा यहां पर बात करते हैं बहुत टेक विज्ञान क्या है यानि की what is physics ठीक है जानते हैं physics एक विज्ञान है यानि की science है कैसे है उसको थोड़ा सा समझते हैं आये बात करते हैं तो हम पहले तो बात करते हैं कि इसकी परिवासा बहुतिक बिज्ञान की परिवासा या फिर टेफिनेशन ओफ आपका फिजिक्स ठीक है तो बिज्ञान की वह साका जिसमें प्रकृति में उपस्तित बस्तूओं के बहुतिक गुड़ों और प्राकृतिक उर्जाओं का बिवस्तित अध्यन किया जाता है उसको यह हम बहुति विज्ञान कहते हैं किताबी भी समझिये दो सब्दों बाली भी बता दूंगा वो लिख लेना बाकी का गली में फैक देना तो दूसरी परिवासा देखते हैं बिज्ञान की वह साका जिसमें प्रकृति तथा प्राक अपने के प्रयास किये जाते हैं इसलिए बहुत की को मापन का विज्ञान भी कहते हैं मतलब छोटी सी छोटी यानि कि परमाणों की तरजिया तक का आए जब हम क्या करते हैं माप करते हैं और बड़े से बड़े यानि कि आकास गंगा की हम बारे में माप करते हैं तो यहां प सारी फर्वासाओं को बूलने के बाद हम दो सब्दों में याद रखें तो कहेंगे कि उर्जा उर्जा और उर्जा तथा बस्तू या कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कि उर्जा बस्तू कह सकते हैं या पदाफ्त कह सकते हैं या मैटेरियल कह सकते हैं उर्जा तथा पदार्थ के पदार्थ के बीच क्या संबंद है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना या फिर माली ये उर्जा है और ये पदार्थ है दोनों के बीच में जो संबंद होता है उसके संबंद के बारे में ज्यान प्राप्त करना है या फिर पजार्थ और उर्जा के बीच क्या संबंद ह उसका क्या करते हैं, हम अध्यन करते हैं, तो उसको ही हम क्या कह सकते हैं, फीजिक्स कह सकते हैं, तो आईए देखते हैं, तो मैंने क्या बताया, इन सारी परिवासाओं को क्या करते हैं, महले की गली में कहीं पर भी जाकर फैक दें, तो दो सब्दों में अगर हमें आद रखे तो अगर हमसे पूछा जाए कि what is physics तो पदार तथा उर्जा के बीच संबंद के बारे में अध्यन करना ही क्या कहलाता है या बहुत तिक ही कहलाता है अगर दूसरे सब्दों में कहें तो कहेंगे कि बहुत तिक बिज्ञान में हम पदार्थ पदार्थ तथा उर्जा के बीच संबंदों के बारे में क्या करते हैं संबंदों के बारे में क्या करते हैं जैसे कि एक महला और पुरुस के बीच जो संबंद होते हैं वो संबंद कैसे होते हैं अवैज संबंद तो इसी तरह के जो संबंद होते हैं किस के बीच में पदार्थ और उर्जा के बीच में जो सं ताकि आपको भी अच्छा लगे कि अंग्रेजों की भासा भी मैं थोड़ी सी जानता हूं जाद आपने को नहीं आती है लेकिन उतनी आती है जितनी कि आपको आनंद आजाए तो यहां पर देखते हैं वाट इस फिजिक्स तो फिजिक्स इज द इस्टडी ओफ मैटर एंड ए फिजिक्स कहलाता है फिजिक्स है जि मैनी सब केटेगरी फिजिक्स की जो है कई उप साखाएं हैं यहां कहें हम उस कह सकते हैं कि उसको कई सारे भागों में बांट कर यहां पर देख सकते हैं पहला तो जो है वो है आपका क्या कह सकते हैं इसको हम कह सकते हैं मैकेनिक्स मैक देखते हैं dynamics dynamics जीतों हम कहते हैं गती जुभिज्यां इसमें होता है study of cause of motion चो गती होती है उसके कारड क्या है यानि कि इतों होती है study of motion यानि कि motion में loose motion इस्तमाल नहीं करते हैं इसमें सामिल नहीं किया जाता है वो आप अलग करेंगे उसके बारे में कहीं और से पढ़ ले ना मैं इसमें लूज मुरसन पढ़ाने वाला नहीं हूँ तो फिर से बता दूँ मैंने बताया आप फिजिक्स क्या है फिजिक्स इस ड़ इस्टडी ऑफ मैटर सॉरी एंड एनरजी यानि कि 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 किसका अध्यन करते हैं उर्जा और पदार्थ के अध्यन ही क्या कहलाता है फिजिक्स कहलाता है फिजिक्स मैं मैंने बताया यानि कि जो बहत की है इसकी कई सारी उफ साखाएं हैं जिसमें मैंने पहला बताया पहला जो है बो है आपका मेकेनिक्स जिसको हम कह सकते हैं या बताया कि study of cause of motion यानि कि गती किन कारड़ों से हो रही है यानि कि गती का कारड़ क्या है उसके कारड़ के बारे में चर्चा करते हैं तूसरा तीसरा जो इसमें मतलब category है यानि कि सब category जो तीसरी है physics में ही यानि बहुत ही विग्ञान में ही इसको कहते है thermodynamics यानि कि heat behaviors यानि कि जो heat मतलब जो उसमा होती है उसके बारे में चर्चा करते हैं next जो इसमें आ जाता है वो आ जाता है waves sounds and lights and optics उसके बार next जो आ जाता है जिसमें sunland के बारे मैंने बताया था ठीक है दूसरा जो है relativity यानि कि जो प्रेम होता है नहीं relation जो संबंद होता है उसके बारे में ठीक है astrophysics भी इसी में रखा जाता है और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती है तो physics is a science अगर बात करें कि physics में क्या द्यान की जाता है study of matter and energy तो यहाँ पर अगर बात करें physics is a science तो physics की अगर बात करें physics is a science फीजिक्स क्या है एक बिज्ञान है तो यहाँ पर अगर बिज्ञान के बारे में बात करें एक बिज्ञान की तरह अगर हम बात करें तो कहेंगे यानि कि जो काम करती हैं कैसे करती हैं कैसे और क्यों करती हैं तो उसके बारे में हम देखेंगे तो physics क्या है physics from a Greek term meaning nature is historically the term to designated the study of nature phenomena also nature philosophy till early in the 19th century सीधा सा मतलब है जो physics है वो क्या है एक Greek सब्द है Greek सब्द है जिसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है नेचर जिसका सीधा सा मतलब क्या होता है प्रकृति तो historically the term to designated the study of natural phenomena यानि कि प्रकृति से जुड़ी जो घटना है उसके बारे में अध्यन करना ही क्या कहलाता है पु पुराने जमाने से चलागा था प्रकृति की जो घटना है तो also natural also natural philosophy till early in 19th century goal of physics to understand the predict how nature works जो जो प्रकृति है वो किस तरह से कारिकर्टी जिसको अंग्रेजों की बासा में आ बता जे रहा हूं हिंदी में मैं भारती बासा में नीचे और किलिए कर दुगा everything is nature always the law of physics everything we will also always the law of physics ठीक है clear हुआ तो आईए समझते हैं इसको और clear करते हैं फड़ा सा बिस्तार से कोल देते हैं तो उम्मीद है आपको यह clear हो गया होगा तो समझ में क्या आया कि what is physics पदार्थ तता उर्जा के बीच कि जो सम्मंद के बारे में जानकारी जिसमें हम करते हैं उसमें उसको क् आपरे में चर्चा करते हैं तो physics the study of the interactions between matter and energy सीधा समझतलब क्या है study of the interactions between matter and energy आईए और इसको ठड़ा सा डीप में देखते हैं तो बहुत एक सब्द की उत्पत्ति मेंने पीछे बताया था तो प्राथीन काल में बहुत एक सब्द का प्रियोग बेदों में किया जाता था जिसका मतलव या कहें जिसका आर्थ जो होता था प्रक्रति या प्रा होता था जिसका मतलव क्या हुआ करता था प्रक्रति होता है तो आदनिक समय के अगर बात करें तो आदनिक समय में बहुत की के पिता यानि की पापा या कहें जनक किसको माना जाता है तो हमारे आई जैक न्यूटन साहब को हमारा क्या कहा जाता है आदनिक बहुत की के पिता कहे जाते हैं तो आदिनिक बहुतकी की पिता किसको कहा जाता है हमारे न्यूटन साब को कहा जाता है कि बहुते भी ज्यांकिया के साखाओं की बारे मैं अगर बात करें तो बहुते भी ज्यांकिया की साखाओं की अगर बात करें तो हमारे चार ओर हमारे चार ओर क्या है साधन क्या करते हैं बहुत की पर काम करते हैं जैसे की मान लीजिए मैं मेरा ये माइक है ये बहुत की के आधर पर कार करता है मान लीजिए कोई गाड़ी है स्कूटर है वो बहुत की के सिद्धान पर ही कार करती है कैसे होती है आपका मान लीजिए ये जो है माइक जो हमारा आवाज आप तक पहुँच पा रहा है तो यह electricity है वो किसमे कर रहा है sound waves में क्या कर रहा है मेरी जो sound waves है मैं बोल पा रहा हूं यह catch कर रहा है मनले जह हमारा laptop है यह क्या कर रहा है हमारा electric power को किसमे कर रहा है यह आपका visual यहां पर आप देख पा रहा है तो मैंने क्या बताया हमारे चार करेंगे किस तरह काम करती हैं तो आद में प्रियोग होने वाले जो धहन सबसे पहली जो चिर्ष संमत बहुत्टीकी, ठीक, दूसरा जो हो जाता है आदशनिक बहुत्टीकी जिसको हम आगे बात करनें पाले हिएं, तो आईए, तो मैंने आभी क्या पस्षिया, कि भूत तिक बिज्ञान में द्रव्द तथा ऊर्जा के बीच संबंदों के बारे में क्या की जाती है चर्चा की जाती है तो यहां पर बहुत दिक विज्ञान को सुरू करने पहले मैंने बताया कि क्या द्रब और पदार्थ के बारे में दोनों की संबंद के बारे में तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो द्रब्व है या कि जो पदार्थ है या कि मेंटर जो है वो क्या होता है और जो उर्जा यानि कि एनर्जी जो होती है वो क्या होती है तो इसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे यहां पर जो है हलका सा मैं बेस बना देता हूँ, तो मैंने क्या बताया, मैंने अभी आपको बताया कि बहुत देकि विज्ञान में क्या करते हैं, बहुत देकि विज्ञान में आपका दिरब्य तथा पदार्त के बीच संबंदों के बारे में चर्चा करते हैं, यानि कि मैंने आपको बताया था, फिजिक्स क्या होता है और अगर सादर सब्दों में बात की जाए तो आपको हमें ये भी कह सकते हैं कि हम जिस जगें बैठे हुए हैं हम जिस जगें बैठे हुए हैं माली जी मैं जिस जगें खड़ा हुआ हूँ और मैं अपने चारोर इस तरह से निगा मार हूँ तो यहां पर ये दो चीज होगा या फिर क्या होगा एनर्जी होगा या कहें मैटर होगा या फिर एनर्जी होगा फिर से बता दू मैंने क्या बताया कि साधार बासा में बात करें तो आप या कहें मैं जिस जगे बैठे हुए हैं और हम अपने आसपा जो कुछ भी देख पाते हैं या फिर जो कुछ भी महसूस कर पाते हैं वो या तो क्या है उर्जा है या फिर द्रब्य यानि की पदार्थ है तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि पूरी प्रत्रीवी पर या पूरे ब्रहमांड में या कह सकते हैं पूरे सौर मंडल में य या फिर हम कहें तो इस पूरे ब्रह्मांड में किसी भी कोने में चले जाईए या फिर वहाँ पर दो ही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी या तो वो क्या होगी या तो वहाँ पर क्या होगा पदार्थ होगा या फिर क्या होगा उर्जा होगा एक वार मैं फिर से इसको र आदार्थ होगा या फिर उर्जा यानि की एनर्जी होगा तो हम ऐसे इसको भी ऐसे भी कह सकते हैं कि हम इसको क्या कह सकते हैं कि हमारी पूरी प्रत्वी पर देखें हम अपने पूरे सौर मंडल में देखें हम पूरे अपनी आकास गंगाओं में देखें हम पूरे किसी कौने में चले जाए ए इस इस हर जगह कहीं पर भी चली जाए वहाँ पर क्या मिलेगा आपको हर जगह क्या मिलेगा या तो पदार्थ होगा या फिर क्या होगा ऊर्जा होगी जिसको हम आगे देखेंगे पहले पदार्थ के बारे में और उसके बाद हम चर्चा करेंगे उर्जा के बारे में तो आपको यहां पर किलियर हो गया होगा कि फिजिक्स यानि की बहुतिक विज्ञान क्या होता है तो साथियो यहां पर इस टॉपिक में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आगे का जो है नेक्स टॉपिक हम लेने वाले हैं और शु कुरा जितना भी कोर्स है वह आपको कमेंट में मिल जायगा economy आपका world जगार्फी, Indian जोगार्फी, India अनु में wow में और नीचे कर्में आपको देगा वहां पर आजयицे क maniac करिए और लीजिए और आगे नेक्ट टॉपिक सुरू करने से पहले बता दू कि आप जब चैनल पर जाएंगे तो आप उसको सब्सक्राइब तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन वीडियो जो मिल जाएंगे यूजी सी नेट के आपके अठारे वीडियो वर्ल्ड कि की बात करें तो एक्सों नो वीडियो मिल जाएंगे जि बिग्जयान की बात करें तो एक्सों टॉपिक सुरू करते हैं और शुरू करने पहले मैं आपको बता दून कि यहांपर जो है आप नोट्स जो है खरी सकते हैं नहीं तो आप 999 वाला अगर लेना चाहें तो बोले सकते हैं नहीं तो आपको फिरी भी यहां पर मिल जाएगा physics आपको देखने को मिल जाएगा आप नीचे किलिक करना physics मिल जाएगा chemistry की बात करने तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो इंग्लिस और हिंदी दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा world geography मिल जाएगा 299 में वारत का भूगोल आपको 99 में जी बिग्यान आपका 99 में world geography जो है color वाला 199 में आपका भारत का अर्थवरस्ता जो है आपका 1099 में आदिनुक भारत का इतियास 1099 में भारती अर्थवरस्ता व्लेकन वाइट की बात करें तो 299 में इसके बाद UGC net का जो है paper first जो है आपका फिरी में मिल जाएगा यह आपर देखने को यह 999 में आपका इसमें पूरा नेक नट की तो आदिनुक भारत का इतियास complete package है इस वीडियो में हमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं एक नजर हम पहले डाल लेते हैं उसके बाद हम सुरुवात करेंगे जो उसके साथ हो सुरुवात करने से पहले मैं आपको हलकी सी चीज़ें और बता दूँ कि इस वीड का बता देता हूं वो आपको क्या करना है सुने से पहले और जागने के बाद आपको लेना पड़ेगा लेने के लिए क्या करना है जब आप इस वीडियो को देखने बैठ हैं तो बैठने से पहले आपको एक notebook और एक pen ले लेना है और यह से क्या करना है जो मैं पोलता जा र आउं वो आप notebook में note करते जाएंगे ताकि एक आपका best जो note है आधनिक भारत का इतियास का वो आपका बन सके ठीक है तो जब आपका आधनिक भारत का इतियास का best note हो जाएगा तो इस बाद की भी guarantee 100% हो जाएगी कि आपका उससे जुड़ा हुआ परसन नहीं छोटेगा अब आप हमारे ऊपर case करने आए कि नहीं आपने सर जी हमने बताया तक हमारा 100% आपने guarantee ली थी कि आज के बाद हमारा कोई सा परसन नहीं छोटेगा लेकिन हमने क्या हम जब महां पहुंचे तो हम एक भी question हम solve नहीं कर पाए तो भाया वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा हवाई जाज बनाने से कुछ नहीं होगा क्योंकि हम छोटे थे तो हम कुछ नहीं हम इस्कूल में जाएं और कुछ notebook में notebook ले जाएं वहां हम क्या करें note करें नहीं तो कहां से पढ़ लेंगे तो notebook में note करना बहुत ही जरूरी है अति आवस्यक है यदि पैसा नहीं करते हैं, तो आप अपने आपको बेब कूब बना रहे हैं, हम अपने आपको बेब कूब बनाने के साथ सानमाता पिता को बेब कूब बना रहे हैं, और सब किसी को बेब कूब बनाने तो सीधा सा सिंपल सा फॉर्मूला, एक नोट बोक और एक पैल ले लें, और इस बात की गारंटी 100% हो जाती है कि आज की बात इंडियन हिस्टिरी से कोई भी परसन नहीं छोटेगा तो चलिए फिर सुरुबात करते हैं टालते हैं एक नजर कि इस वीडियो में हम क्या क्या पढ़ने पाले हैं तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो जो शुरुबात करेंगे इसको हो जाता है उत्तर मुगल काल यानि की मुगल सामराजी का पतन इसको हम क्या सकते हैं डिकलाइंग ओफ मुगल एफ़ाय ठीक है जिसमें हम कुछ चीजों को हम किलियर करेंगे जैसी कि आपका हो जाता है जैसी कि आपका हो जाता है बहादुर साक्रिथम 707 से लेकर 7012 जहांदार सा के बारे में थोड़ी सी चानकारी फरुक सियर के बारे में सेयद बंदूओं के बारे में रफीक उद्दर्जाब के बारे में रफीक उद्दौला के बारे में मुहस मुहम्मद सा के बारे में निजाम अलमुल्क के बारे में आसफ जाही वंस के बारे में बारे भी देखेंगे उसके बाद सहा आलम दितिये के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेंगे फिर मीर कासिंद कौन था इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेंगे अकवर दितिये के बारे में बात करेंगे इनसे जुड़ेवे तथ्यों के बारे में बात करेंगे नादिर सा एमर सा अबदाली के कुछ प्रमक आक्रमड थे भारत में किस तरह से ये loot part मचाते हैं इसके बारे में जानेगे हम ये भी जानेगे किस तरह से उत्तर मुगर काल की कहां से सुर्वात होती है उसको किस तरह से एक pillar के रूप में आक है एक मजबूत नीव रखते हैं ह उसके बाद औरंग जैब जैसे होते हैं जो कि एक बहुत बड़ा सामराज बनाते हैं और इसी एक ऐसी आ जाती है कि सामराज बतन की पिरक्रिया भी शुरू हो जाती है यह नहीं एक समय ऐसा था कि जो मुगल सामराज था यानि कि मुगल जो एंपायर था वो क्या हो रहा था लेकिन जब औरंग जेव की मिरत्यों हो जाती है, उन्मिरत्यों होने के बाद क्या होता है, नीचे की यूराते हैं, यानि कि डिकलाइन याक है, उनका पतन होना शुरू हो जाता है, तो इस घटना को समझेंगे, और हम ये भी जानेंगे, कि उत्तरमगलकाल याक है, आदनिक भारत की शुरुवार्ट किन कारणों से और कहां से शुरू ही मानी चाती है समझे आ गया तो इनके बारे में हम थोड़ा सा किलियर करेंगे किस तरह से हमारा औरंग जय था उसका खौब था और एक बहुत बड़ा एंपायर यानि की बहुत बड़ा समराज्जी बनाता है ठीक करते हैं और किस तरह से बारत देश में यूरोपी कंपनियों का आगमन होता है वो किस तरह से यहां पर आते हैं और किस तरह से वो हमारे देश पर कबजा कर लेते हैं यानि कि वो यहां पर ब्यापारी के रूप में आते हैं और किस तरह से जो औरंग जय का समयकाल होता है उत्तर मुगलकाल का जो समयकाल होता है उसके बाद करते हैं कुछ समय तक ब्यापार करते हैं कुछ समय का ब्यापार करने के बार क्या करते यह आपस में भारती राजाओं को क्या करते हैं आपस में लड़वाते हैं और लड़वाने के साथ यह क्या करते हैं खुद ही सत्ता में आ जाते हैं और आखर में क्या कर लेते हैं यूरोपी जो कंपीनियां होती है यानि की मटा मोटी जाना है तो बेटेन होती है भारत पर क् सफता वो अपने आपको इस्थापित कह लेते हो और भारत का एक लूट खसूर्ट का जो दोर होता है वो सुरू होता है और किस तरह की यह घटना होती है उसके बारे में हाँ पर मौटा मौटी जानेगे ठीक है तो भारत में यह बारे जी कंपेनियों का आगमन पंदरमी पृतगी या पृतगाली जो किसमें दी गई तो हैं पर जाते हैं अन्ग्रेज आ जाते हैं रूटगा बारे से हम चोड़ा सा जाने के किस तरह सी पृतगाली आते हैं यह घटरे इलब्रेज यह वोसदा पृतगा ली था स्रांसिज डी अलमीडा, अलफांसु डी अलवुकर, यूसुप अदिल सा के बारे में जानेंगे, जो कि पुर्टगालियों से जुड़ा था, नीनू डी कुनहा किस तरह से जुड़ा हुआ था, इसके बारे में जानेंगे, कार्टा आर्मेडा काफिला पतिती क्या थी, इसक के बारे में भी हम जानेंगे, गोर्थिक, इस्थापतिक कला का पिर्चलन किसके द्वारा कराया था, तो पुर्टगालियों के द्वारा ही कराया था, इसके बारे में में जानेंगे, तंबाकु की खेती से भारतबासियों को किसने अविकत करवाया था, यानि कि किसने जान के बारे में यानि क्योंकि Holland बार्ट से हुआ करते थे उनको Dutch के नाम से जानना करते थे जिसमें आपका सच यात्री होता सै जिसका काृमनीorian outman. Live , इसके बारे में हम जानेंगे इसके बाद आ जाती है बात जमीदार आइसके बारे में देखने हैं पुलिकर्ट chce कुछ सोराम हूं सो दस में किए गया थाा् DAVID किया वंबाई कलकता और मदराथ सथा दिल्ली का संस्थापक में चिन सुराम कांट आप के संस्था पर कौन थे कलकता के संस्था पर कौन थे बंबई के संस्था पर कौन थे नेक्स्ट आ जाता है डच के बाद हम बात करेंगे अंग्रेजों के बारे में जो कि यहां पर सबसे जम्हें बाद में तो नहीं आई तरह एक तरह से मोटा मोटी समझें तो सबसे यहां पर कड़ हो जाती है और भारत की सबसे ज्यादा लूट का सुट आपके अंग्रेज ही करते हैं और बहुत बुरी तरह से हमारा खुंचूचते हैं और हमें एक चुस्वे हुए आंग की तरह यह छोड़ जाते हैं तो इनके बारे में हमें आपका जानने हैं बाले हैं जिसमें फ़ड़ा सा जानकारी लेंगे महरानी एलिजावेथ के बारे में ठीक है उसके बाद हम आगे अंगरेज वो पर ही हम बढ़ेंगे तो देखेंगे कि यूरोपिय कंपनियों का भारत में आगे जानेंगे जिसमें हम आ आज आते हैं राजा जैंप्रिथम के बारे में भारत की दूसरी कंपनी इस्थापित की थी इसके बारे में हम पर जानेंगे इसके बारे में बात करेंगे इसके बारे में बात करेंगे राज कुमारी कैथरीन व्रेगंजा के बारे में बात करेंगे राजा चार्स जितिया के बारे में बात करेंगे विलियम हैजेज के बारे करना है इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे अंग्रेजिए के बाद आपके आ जाते हैं प्रांस ची कि तो इनके बारे में थोड़ी जानकारी लेगे जिस्में आपका लुई चौध में महराज होते हैं और उनके एक मंत्री ति जिनका नामता मंत्री क्या नामता हूं का कॉलवर्ट इनके बारे में जानकारी लेंगे इनके बारे में जानकारी लेंगे उसके बारे में जानकारी लेंगे उसके बारे में जानकारी लेंगे कोचीन में जो की केल वाली छेटर पड़ता था फंद्रेशॉ सो तीन में अपनी फैक्ट कि न्युट दुट द देच में मसूली पत्रम यानि की आनि का उर्पेजिस fans वाले में फैक्टर्रि kalo होगी जो कि आपके fzessbuildie कोणिंक के बारेंते के बारे कने बारां में लिमखनेगे हाँ क्यों चुछ बाते हैं के बारें यूशे से कडर से यूद यानिकी कार्णाटे की विस्तारस चर्चा करेंगे इसके उनके बारे में रिएपर पारे बात्ती के बारे में थोड़ी सा जानकारी यहानने जो आपको पता तो आपको आपको आजाद गोशित कर लीते हैं तो इस तरह की यहाँ पर हम बात करने बाले हैं चक्र क्या मैं पंखा कर देता हूं बंदर क्या आजाए कि अब बनाओंगा तो अब आज आई इस ते करूं और मैं अलग रहता हूं घर से तो एसी की बात मतभनी पाईए समझा करो feeling को कि मैं काम नहीं रोकना चाता हूँ गर्मी बहुत है तो कहां पर था मैं हां तो किस तरसी अपने आपको आज़ाद करने रखने हैं तो यहां पर हम कुछ नभीन सुवाइत राज्जियों के बारे में बात करेंगे जैसे हैदराबाद हो गया अबद हो गया हो गया राजपूत राज हो गया रुएल खंड हो गया बरतपुर हो गया मैसूर हो गया पंजाब हो गया बंगाल हो गया इनके बारे में हम बात करेंगे ठीक है इसमें सबसे पहले जो आ जाता है वह आ जाता है हैदराबाद इसके बारे में बहुत बिस्तार से देखेंगे जिसमें आपका पूरा नाम था बुरान उल्मुल्क इनके बारे में बात करेंगे, सब्दर जंग अबुलमसूर खान इसका अबात्व के नाम था, सुजा उद्दौला अवद का नवाब ये बनता है, वाजिद अलिसा ये आखिरी नवाब होते हैं आपके इनके बारे में यह बात करेंगे, नेक्स जो आजएता है, important जो आपका आजएता है, मैसूर राजिए, तो मैसूर के का है प्रितिक होता है यह कप्रतिक के बारे में बत्रें सीरी रंगप्र की संधी हो तरjä हम नहीं ईए नहीं, इंग्रेज मैसूर पर क्या करते हैं आधर में कपज आ कर ही लेते हैं और यहाँ पर वैजः उता है वैज़े वैजा लिए इन्हें जब मैसूर के साम सब्सक्राइब निलाह्यों को पूरा करना है तो व्हारत पर अंजाव राज्य में हम देखेंगे किस तरह से आपके गुरू गुरु बारे में बात करेंगे, बंदा बहदुर, जो गुरु गुरु अभीन सिंग ते, किसके समयकाल में थे, यानि कि बाहदुर साफ परतमिया देती ये कि समयकाल के थे, इसके आप बंदा सारे शिखों को एकटा किया था उसके बारे में बात करेंगे फरिक स्वियर द्वारा बंदा वाधुर की हत्या करवा दी गई थी तो मुगलों के और शिखों के संबंद किस तरह के थे इसके बारे में यहां पर हम बात करेंगे इसके बाद करपूर सिंग के नेतरत में सन सत्र सो अड़तारिस में दल खालसा की क्या की जाती है स्थापना की जाती है इसके बारे में हम थोड़ा सा बिस्तार से यहां पर देखेंगे इसके बाद जसा सिंग अहलू वालिया के बारे में बात करेंगे दल खालसा क्या था भंगी मिसल क्या थी सुकर चक्रिया मिसल क्या थी आ तो आज ये आयन के बारें बात करेंगे रंजी सिंग की मिरत्यु के वाद उनके उत्रा दिकारियों का किरम भी यहां पर हम थोड़ा से देखेंगे जैसे यह आपका हो गया खड़क सिंग नौल हाल सिंग सिर सिंग दिलेप सिंग क्योंकि जो मजबूत जो महान पंजाब अ는 डाड़ी और आखिर में पंजाब राज़िसी होता है अंडवेजों के कितमे धाता है क्यों में होचाता है आगे हम इसमें बात करेंगे वह कहीं आपका नवीन सॉयत राजज में ही आगे हम आ तेकिंगे राज पूर्त नाराज जैसी की राजपूर सासक सवाई राजय सवाइ जैसिंगे बारा में बात करेंगे निकि खेतिया किते होते निकि एक जाती थी धिका नाम था तो भरत चूना मल और बदन सींगे त्वारा की गई थी सूरज मिल के बारे में थोड़ी सी जनकारी लेंगे अफलातुन किसको का जाता था इनको हम भी हम नहां पर देखेंगे इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे वो हो जाता है अपका बंगाल राजिस में बंगाल के नवाव के बारे में सबसे पहले हम आपर देखेंगे जैसी आपका मुर्सित कुली खान हो गए सुजाव दिन हो गए सर्फराज खान हो गए अली वर्दी खान हो गए सिराज उद्वाला प्रिथम हो गए मीर जाफर हो गए मीर कासिम हो गए मीर जाफर आंगे दुबारा से बनता है न होगे क्या संबंध होता है जो कि मोगल वादस्टा होता है इसके बारे में हम थोड़ी सी बात करेंगे तिम्लच चायांतराब से दौला ते अलमकीथ दितिया का क्या संबंध होता है जो की मोगल वासा होता है मीर आगे बात करेंगिए अंग्रेज साथ कीर्श बंगा से बंगातमाया गया बनाया अमक्रणा के इस के बारे में यहां पर बात करें गया मीर जांतराव कोरें यipper होता गढ़ानाना आपने खेल तहरे घाउघह लगे लागे लगे हो तो बहुत सारे और ग önदा सार्ट्वी मुझे लॉपाटे यह हले ह। नबाब ने कासिम नें बंगाल को चोड़कर अवद के नबाब सुजव द लाकि यहां सब्ली थी मीर कासिम जो था आयोग तो लेकर ये भी एक तरह से कटपुदली नवाब था और ये अंग्रेजियों से क्या होना चाहता था और इसी के जड़प में क्या क्या गटना होती है उसके बारे में हम बात करने हैं नेच़ चमें ने आपर बात करेंगे बकसर का युद बाइस सक्टूबर सत्रह स्रसाथ उसके पर यह होता है इसके बाद किया जात है दोड़ा दोड़ा कर इनको मारती है दोड़ा दोड़ा को मारने के बाद क्या होती है इन से क्या किया जाता है इनके साथ है यानि कि इन तीनों के साथ क्या किया जाते है इलाबाद की संधी की जाती है तो इलाबाद की संधी होती है प्रिथम इलाबाद की संधी हो देती है इ साथट ईशाशन का पापा यानिकी की जई आता है आपका अथारह सो सत्तावन का विद् Bringing तरह बिद्रो के केंदर के दमन कैसे किया गया था इसके बाबरें बात करेंगे द्रो की असफलता की कारड़ देखेंगे विद्रोों के ऐन के परbol परड़ाम कि ट्राम ह 돼स होती है उसके बाद सामाजी के बारे में सुधार अंदोलन की तरफ बढ़ेंगे, सबसे पहले हमें बात करेंगे ब्रह्म समाज के बारे में, इसके बात करेंगे प्रार्थन समाज के बारे में, आर समाज के बारे में, राम फिस्न मिसन के बारे में, ठियो सोफिकल सुसाइटी के बार बार में अंधियं आंधोंन देव बंद्ध आंधोलन के बार में पारसी सुधारً तरहां के बार में थैंधोमस happily 59 सबसे पहला चरण होता है समयकाल की तो निस्फॉ प amdraa का इस समयकाल था जिसमें आपका कुछ military rise वा का, हुद्वब기िन के भारती क्षिरपना देखेंगे कांग्रेस के नेत्रवत माहराष्टी आंदोलन के चरड देखेंगे उदारवारी चरड देखेंगे उक्रुबादी चरड देखेंगे बंगाल विभाजन के बारे मात करेंगे सूरत विभाजन के बारे मात करेंगे किरांती कारी आंदोलन के बारे में आपर बात करने वालें किरांती कारी जो अंदर ह करेंगे तो दूसरे इस च्रडर में हम क्या क्या बात करने वाले हैं, उसको हम थोड़ा सा यहां पर देखेंगे तो इसका समय काल की अब बात की जाता है जिसमें आपका सुरुबाद जो होती है प्रत्थम बिस्तुद बैवन भारत के बारे में आपर पात करेंगे। लगनो अदमेसन हो जाता है। और भी कुछ चीज़ें हैं यहापर लिखी नहीं है। वह सी चीज़ें आपको क्लिक करांगा। बाले है उसके बाद राश्ट्री आंदोलन का तीसरा च्रह देखेंगे जो कि 1935 से लेकर 1947 तक का समयकाल होता है यानिकि 1935 से लेकर जब भारत इस आजा दो जादा उसके बाद तक का ये समयकाल है तो आपर 1935 का एक्ट और 35 सरकारों के बारे मात करेंगे दूसरा विस्वेट आपका सरजोंसर हो गया और पर देखेंगे वाले हैं लौड कलाइब हो गया वारी नेश्टिंग हो गया लौड कार्निवालिस हो गया आपका सर जोंसर हो गया वेलेजली हो गया मिन्टो प्रिथम हो गया हेस्टिंग हो गया एमस्ट हो गया विलियम बेंटे हो गया डलोह जी कैनिंग जॉन लॉरेंस लिटन जिपन डफरंट कार्जन मिन्टो दितिया और इंग दितिया चैंस फोर्ड रीडिंग एरविन विलिंग टन लिंडिसको वे करेंगे ठीक है बिटेस काल की प्रिसासनी के आर्थिक नीतियों के बारे में बात करेंगे अपनिवेसिक आर्थिक नीतियों का पिरभाव क्या पड़ता है इसको हम थोड़ा सा यहां पर जानने वाले नेक्स हम बात करेंगे जन जाती जन जाती आंदोलन के बारे में इसमें आपकी जन जाती विद्रों के काड़ देखेंगे पूरी भारत के प्रमुक विद्रों देखेंगे अनकुछ प्रमुक विद्रों हो जाते हैं जैसे कि मजदूर आंदोलन हो गया भारती मजदूर आंद सबसे पहले बात करेंगे मुगल सामराजी का पतन की बात करेंगे तो आइए बात करेंगे सबसे पहले बात करेंगे औरंग जेव की मरत्यू से . तो 1707 में औरंग जेव की मिरत्यू के बाद भारती इत्यास में एक नए युक्ता क्या होता है, शुरूबात होती है, जिसे उत्तर मुगलकाल कहा जाता है, क्या कहा जाता है, उत्तर मुगलकाल के इसकी मिरत्यू के बाद, औरंग जेव की मिरत्यू के बाद, 1707 में जवाब की औरंग जेब की मिरत्यु हो जाती है उस मिरत्यु के बाद जो भारत का जो इत्यास का काल होता है उसको उत्तर मुगल काल कहा जाता है ठीक है औरंग जेब की मिरत्यु के बाद मुगल सामराजी का पतन और भारती इत्यास की एक महत्पूर गटना थी इस गटना इस गटना ने मद्निकाल का अंत कर दिया और आधुनिक भारत के इत्यास की क्या रखी आधुनिक भारत की क्या रख्याय नीब रख्य थी ठीक है ओरंग जेब की मृत्तिक बाज उनके पुत्र मौँजम मुहम्मद आजम और मुहम्मद कामबक्स के बीच में उत्रा दिकारी के लिए यूद होता है जिसमें मुहम्मद मुहज्जम जो होते हैं वह सफल हो जाते हैं ठीक है? यानि कि औरंग जेब के चार पुत्र होते हैं उन में चार की जुरूत नहीं है उनमें में तीन की बात करूँगा मुझ्यम, मुहमर आजम और मुहम्मद कामबक्स जो होते हैं आपके इन लोगों के बीच में उत्रा दिखारी का युद्ध होता है और इस युद्ध में आपके मुहम्मद, मुझ्यम जो होते हैं वो जीत जाते हैं में आगे ना तो मौझ्यम जो होते हैं वो जीत जाते हैं जो कि सबसे बड़े थे और इनकी उम्र की बात की जाए मौझ्यम की इस समय इनकी उम्र 65 बर सुगा करती थी आप अंदार लगा सकते हैं कि कहां पर ये औरंग जेव ने इतना बड़ा सामराज बना लिया था और इस स सुरू आत हो जाती है मौझल काल की या मौझल सामराज के पतन की प्रिक्रिया आपके औरंग जेव की मिरत्यू के बाद सुरू हो जाती है ठीक है तो जब मौझ्यम और इन लोगों के वीच मुत्रा दिकारी के उता है तो आपका मौम्मद मौझ्यम जो होते हैं वह जीत जा तो 1707 से लेकर 1770 तक का इनका समयकाल है ठीक है तो मौज़म जो है बहादुर सार प्रिथम की उपादी के साथ 65 बर्स की आयू में मोगल समराट बनता है इसने मराठों और राजपूतों के प्रति मेत्री पूर नीती अपनाई यानि की उनसे मित्रता पूरवक नीत अपनाते ह हैं इसके बाद आपके जो बहादुर सार प्रिथम होते हैं मराठा जो नेता होते हैं साहू जी जो होते हैं साहू जी महाराज जो होते हैं जिनने की आपके औरंग जेब के समय में कैद कर लिया गया था और उनसे जो आपके औरंग जेब के समय काल में आपके मराठों से कैसे रखते हैं मित्रता पूरुवक संबंद रखते हैं ठीक है इसी मित्रता पूरुवक संबंद मनाने के लिए आपके जो साहुजी महाराज को जो की संभाजी के पुत्रते इन्हें आपके कैद कर रखा था इनको आपके बहाद्र सा पिर्थम क्या करते हैं रिया कर देते हैं ठीक है इनने सत्रेसो छै इसवी में मुगल जो आपके मुगल जो होते हैं बाथसा उन्होंने कैद कर रखा था ठीक है मुगल जो कौन बाधसा थे 176 के समय में आपके औरंग ये बाधसा थे तो इन्होंने इनको कैद कर रखा था किसको साहु जी को ठीक है इसके बाद जोसुआ कैटेलार के नेतरक में एक डर्च प्रतिनित मंडल बहादूर सा के दरवार में आता है ठीक है बाधसा को आपके इत्यास कर खफी खाने इन्हें साहे बेखवर का यानि साहे बेखवर किसको का था बाधसा प्रतिन को किसके दौरा कहा गया था खफी का के दौरा कहा गया था चलिए आई तो जहांदार सा के बारे में हम बात कर लेते हैं यहां पर देखते हैं जहांदार सा तो जहांदार सा जो थे जुल्फिकार खान की मदद से सिंगासन पर बैटते हैं और इन्हें यानि की जहांदार सा जुल्फिकार खान को क्या निक्त करते हैं बजीर निक्त करते हैं इसके बाद आमेर के राजा जैसिंग को आपके जहांद जाया की उपादी देने के साथ थी गुजरात वाला जो छेतर था यानि कि यह आप गुजरात देख सकते हैं गुजरात वाले छेतर का क्या कर देते हैं ने सूवेदार बना देते हैं समझ में आ गया गया ना गुजरात का सूवेदार बना देते हैं इसके बाद इसी में हम ब फर्वरी उनीस सो से जो बंदू है अजी मुसान के पुत्र क्या नाम था आपके फरुक्सियर था तो फरुक्सियर ने से बंदू की मदद से ग्यारे फर्वरी उनीस सो सत्रे सो तेरे को जहांदार सा की क्या करवाते थे हैं हत्या करवा दी थी ठीक है जहांदार सा को लोग ल ने लंपट मूर्ग कहते थे यानि कि लंपट मूर्ग मतलब ला परवा होना ठीक है अब हम बात करते हैं आपके फरुक्सियर के बारे में जो कि जहांदार साह की हत्या करके आपके महराजा बनते है या बास्सा बनते है ठीक है तो फरुक्सियर को फरुक्सियर को सैयद बंद इसके काल में यानि की फरुक सियर के काल में सिख नेता जो थे बंदा वहादुर को फांसी की सजा दे दी जाती है इसका यह मतलब था सिखों से संबंध जो इनके थे वह अच्छे नहीं थे इसके बाद आपके जान सारे मन जान सारे मन के नेतरत में इस्ट इंडिया जो कंपन का एक दल कंपनी का एक दल सत्रे सो सत्रे में भारत आता है ठीक है इसी के बाद हम इसमें समझते हैं फरुक सियर ने सत्रे सो सत्रे में इस्ट इंडिया कंपनी के लिए ब्यापारिक लाब का साही परवान जारी किया था किसके द्वारा किया गया था फरुक सियर के द्वार में समझते हैं फरुक्सियर सेयद बंदूं से मुक्त होना चाहता था यानि की जो आपके जो सेयद बंदू थे वो एक आपकी ऐसे जहरीले पंजे की तरह थे जो की जिसको राजा बनाते थे उसको अपने इसाफ से चलाने की भी कोशी करते थे इस कार्ड से जो फरुक्सियर थे बो आपके जो आपके सेयद बंदूं से क्या होना चाहते थे मुक्त होना चाहते थे लेकिन आपके जो सेयद बंदू होते हैं वो बालाजी विस्वनात जो की पेशवा थे बालाजी विस्वनात से मिल जाते हैं और बालाजी विस्वनात से दिल्ली की संदी करके मेराथ की साहिता से फरुक सियर को आखें निकल वाकर अंदा कर देते हैं और फिर उसकी हत्या कर देते हैं ये आप खोद ये अंदा लगा सकते हैं कि मुगल बास्ता ने एक लंबा चोड़ा भारत देश का एक लंबा चोड़ा सामराज बनाया था और इस्तिति अब ये आ गई है कि उनके बास्ताओं की हत्या कर दी जा रही थी ये बहुत दुरभागी की बात थी मुगल सामराज या का है मुगल सासन के लिए इसका एर्थी था कि मुगल जो सामराज है मुगल जो जो बंच था उसका पतन अब सुरू हो चुका था कब से सुरू हो जाता है जब और अरंग साہ के बारे में बात कर लेते हैं, मुहमingo stos का समय कार है 1719 से लेकर 1748 तक, ठीक है, मुहमick साह ने 1720 में जजिया जो कर था, अंतिम रूप से समाप्त कर दिया था, मुहमेद जो साथे इनकी जो करम थै या कर ए इनकी जो हरकत थी वो थोड़े रंगीली प्रक्रfoundedगी या थी फोड़े अ काड़ से मुहमेद सा और अ сохранal कि न ला कहा जाता था ठीक है इसके राजिए जो आपके मुहमेद सा ने निजाम उलमुल्क की करवा दिया था क्योंकि इन्नोंने बहूत आतंग को मचा रखा था ठीक है इसके बाद आपके जो निजाम-ül-मुल्क ने चिंकिलिज खान ने है तरावाद के सुतंत अशफ जाही वनसकी क्या करते हैं ये नीव रखते हैं याई नजाम उल्मलक जो ठे आपके हैदरावाद में हैदरावाद इरापका…… य हो देख सकते हैं यहाँ पर है तो है एदराबाद में आसफ जाही बंस की क्या करते हैं ये आसफ जाही बंस की नीव रखते हैं ठीक है अब इसी के काल में अबद के जो नवाब होते हैं साधत खान बंगाल के मुर्सित कुली खान ठीक है बहरतपुर मत्रा में बदन सिंग गंगा यमना दुआब में रुहेल सत्ता की स्थापना कर देते हैं यानि कि मैं फिर से बता देता हूं यह है आपका यहां पर है रुवेल खंड रुवेल खंड को स्वतंत कर लेते हैं अबद को स्वतंत कर लेते हैं बंगाल को स्वतंत कर लेते हैं और आपका हैदराबाद तो पहले ही स्वतंतर हो जाता समझ पर जाटों ने भी कर लिया था और फरकावाद में बंगस पठानों ने अपने आपको क्या कर लिया था स्वतंत्र गोसिर रुहेलखंड जाट अवद और ये है आपका बंगाल वाला चेतर समझ में आ गया ना तो आएए यहाँ पर आप देख भी सकते हैं चले अब आगे बढ़ते हैं अब हम बात कर लेते हैं मुहम्मद साह के बारे में ही चल रहे हैं मुहम्मद साह के बारे में ठोड़ा से देख लेते हैं जो 1749 में नादिर साथ जो की फारस का याक है इरान का जो था मैं फारस आपको देखा द रहता था पुराने जमाने में तो 1749 में नादिरसा जो की फारस का साथ साथ था इसने भारत पर आक्रमड किया था और आप सभी लोग जब मैं आप लोगों को ये डिटेल में पढ़ा भी चुका हूं जब आपका नादिरसा जब भारत को लूटने आता है तो दिल्ली में आप का भारत नादिरसा कई सब्तों तक कतले आम करता रहता है जो दिल्ली की नालियां होती है वो खून से वहने लगती है यानि की दिल्लीयों के नालियों में चार और खून ही खून था है क्योंकि इतनी बुरी तरह से इन्होंने कतले आम मत्चा दिया था क्योंकि आपके था यानि मुहम्मद साज जो थे रंगीले स्ववाब के ते इस काड़ से इन्हें बिल्कुल भी सासन की बिल्कुल परवार नहीं थी समराज की किसी भी तरह की परवार नहीं थी इसलिए जो नादरसा है लूटने चला आता है यानि कि इतनी दूर से आप यहां पर देख सकते यहां से लेकर यहां पर दिल्ली तक चलाता है उसके बाद भी यह अपने रंगीले स्ववाब के काड़ केवल मौज मस्ती में ही बनी रहते हैं और जो आपका नादरसा होता कतल या मचा का लूट के चला जाता है ठीक है 13 फरवरी 1949 को करनाल के उद्वे नादरसा ने मुहम् किया गया था कि इसको नादरसा को और नादरसा का खौफ इतना था कि अगर नादरसा चुटकी बजा दे तो मूत देता था आदमी यानि कि पिसाब निकल जाता था इतना खौफ था तो नादरसा जब इन्होंने क्या था नादरसा को बलाए था क्या पैसा करें आप यहां और मैं ऐसे से करके इतना इतना पैसा दिलवाइब आखाता है जेहर खाकर आत्मत्या कर लेता है, ठीक है? फिद से बोल देता हूँ, अवज के नवाग सादत खान के अक्साने पर यह जो नादिरसा था भारत आता है, जब इस साथत खान से दन्मागा यानी कि उससे कहा कि तुमने तो इतने की बात कहीं ती में लेकिन मिला तो कम तो सादत कहा ने लाचार होकर अपने आपको खत्म कर लिया यह वे सखाकर आत्म अत्या कर लेता है ठीक है इसके बाद हम आरके बात करते हैं एमस सा के बारे में 748 से लेकर 754 तक का इसका समयकाल था ठीक है इसने अवद के सूविदार सब्दर जंग को अपना क्या बनाया था अपना बजीर न्युक्त किया था किसने के दौरा किया गया था एमस सा के दौरा सब्दर जंग जो की अवद का नवाफ था इसको बजीर न्युक्त करता है ठीक है अमस सा के सासनकाल में अमस सा अबदाली ने जिसे दौरे दौरानी या युक का मूती भी कहा जाता है इसने भारत पर आक्रमड किया था ठीक है ये भी उसी का उत्तरा दिका ली था इसका नादिर सा का ये उत्तरा दिका ली था इसने भी भारत को बहुत बुरी तरह से लूटा था समझ में आ गया ना तो एमस सा के समय अबदाली ने पांच वार आक्रमड किया था और यदि एमस सा अबदाली के अकरमड की बात की जा कुल आक्रमड की था भारत पर आक्रमर करने का मकसद क्या था भारत पर आक्रमर करने का एक ही मकसद था वह था भारत से धन पराप्ति करना है भारत को लूट ना ठीक है आलमगीर देती है के बारे में हम बात कर ले थे हैं सत्रे सो चौन से लेकर सत्रे सो उनसर तक का इनका समय काल होता है यह आ तो तो होता है अजीम उसान जो की आलमगीर की उपादी के साथ मुगल बासा बनता है इनके बारे में इतना ही अब हम आगे बात करते हैं ये एक नज़र डाल लेते हैं सहा अलम देती है पानी पत की तीसरी लड़ाई एमसा अबदाली सदा सिबराव बाव और बिस्वास में 1761 में पानी पत की तीरती लड़ाई होती है मराठों और एमसा अबदाली की बीच में जो की 14 जनवरी 1761 को इस युद्ध में मराठा सेना का प्रतिनित्र चो कर रहे थे सदा सिबराव भाव कर रहे थे जवकि विस्वास राव जो थे नाम मात्र के इसमें सेना पती होते हैं समझया गया ना तो आपका जो पानी पत का जो युद्ध होता है वो इतना रडायक होता है इतना दर्जनाप होता है कि इससे मराठों की जो सक्ति होती है मैं पूरी तरह से समाप्त हो जाती है और बहुत बुरी हार होती है और उसमें मराठों को बहुत जादा नुक्सा होता है इसके बारे में मैं बहुत डेटेल से बता चुका हूँ सहालम के काल में यह दिबात की जाए तो सहालम दिती है के काल में ही बकसर का जो यूद होता है 1764 में होता है जिसे अंग्रेजों ने हेक्टर मुन्रो के नेतरत में मुगल सेना अबद के नवाब सुजा उद्दौला की सेना और बंगाल के अबदस्त नवाब मीर कासिम की सेंग तो सेनाओं को क्या कर दिया था परास्त कर दिया था हरा दिया था फिर से मैं बतार दे रहा हूं कि आपका जो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहरे तो मैं बकसर दिखा दू कहाँ पर पड़ता है यहाँ पर इस्तिता यह है बकसर ठीक है यहाँ पर इस्तिता है बकसर ठीक अब हम आके बात कर लेते हैं इसमें बात करेंगे सालमदितिया मीर कासिम और रोबर्ट कलायब के बारे में चर्चा होगी बस्ता में इसकी मिरत्यू हो जाती है यानि कि इसका मिरत्यू का कारण पता नहीं चलता है समझे आ गया ना इसके बाद इस पराजा के साथ सहालम देतियों को बंगाल के गवर्नर रोवर्ट कलाइब के साथ इलावाद की संदी करनी पड़ती यानि कि आपका जो बकसर कायोद होता है उसके बाद जब हार जाते हैं उसके बाद रॉबर्ट कलाइब जो होता है उसके साथ आपके सहा अलम दितियों को इलावाद की संदी करनी पड़ती है ठीक है? इसके तहित यानि कि इस संदीके तायत मुगल जो समराठ से 1765 नेकर 1722 तक अंग्रेज़ों कि समरेच्षड में इलावाद में रहते हैं ठीक है? अब हम आगे बाद कर लेते हैं इसके बाद किया होता है? मराठा जो सरदार होते हैं जब ये आपके साहलम दिती होते हैं आपके अंग्रेज को राजधानी दिली के मुगल सिंगासन पर बैठाया ताया यानि कि ये आपके इलहाबाद में रह रहे होते हैं आपके जो साहा अलम दिती है और बहुत इस ते खराब होती है क्योंकि ये आप ये जो आपके साहा अलम दिती है कि इसके दया पर असरत हो जाते हैं आपके अगर असली नाम की बात की जा तो सहा अलम देतिये का नाम अली गौर था अली गौर जो थे अली गौर के समय जर्णल लेक ने दौलता राफ सिंदिया को पराजित कर दिया था यानि कि सालम दितिये के काल में ही जो दौलता राव सिंदिया थे उनको जो जर्नल लेक था उसने पराजित कर दिया था कब कर दिया था अठारे सो तीन में जर्नल लेक ने आपके दौलता राव सिंदिया को हरा दिया था और दिली पर फिर से कब जा कर लिया था ठीक है नहीं राजारा राम्मोहन्राय को राजा की उपादी दी ती और अकबर वंचली 10 पर आसरुत हो जाते हैं तो पैंसरत हो जाते हैं आते आपकर दी तैंशे के तो अकबर देती है कि किसी कार्ड से पैंसन नहीं आती है तो इस के लिए के पैंसन जो मिल रही थी नहीं या फिर जो पैसा देते थे आपके अंग्रेज उन से इनका गुजारा नहीं उपारा था इस गुजारे के लिए या कहें इस पैंसन को बढ़ाने के लिए क्या करना था आपके राजा रामोन राय को राजा की उपादी दे कर इंगलेंड बेजा जाता है जहाँ पर राजा रामोन राय की क्या होती है इंगलेंड में ही इनकी मिरत्यू हो जाती है ठीक है अब हम आगे बात करते हैं बाहदुरसा और 1857 का विद्रो इनी के समयकाल में होता है बाहद जो जुखर के नाम से क्या लिखते थे कविताएं लिखा करते थे बाधूरसा के समय 1857 के बिद्रों में 1857 के बिद्रों का साथ देने के कार्ड अंग्रेज जी सरकार ने इन्हें गिरपतार कर लिया और रंगून में बेज देते हैं किया पर रंगून पढ़ता है यहां पर भारत और भारत के यहां पर यह पूर में है क्या पढ़ता है यहां पर पढ़ता है यहां पर पढ़ता है जफर होते हैं, उनकी मिरत्यों हो जाती है, ठीक है, यह मुगल समराजी का अंतिम सासक्सित होता है, और इनकी मिरत्यों के साथ ही, मुगल जो समराज होता है, उसका पतन हो जाता है, या कहा है, वह समात होता है, यानि कि उत्तर मुगल काल कहां से सुरू होता है, आपके साथ दितिये के नाम से ही आपका उत्तरमुगलकाल का जो था क्या होता है समाप्त हो जाता है तो यह हो गया आपका उत्तरमुगलकाल के बारे में जो भी जानकारी थैज ऄ स runt अबात कर लेते हैं यूरोप्य कंपनीयों का भारत में अहगवन ठीक है यानि कि यूरोपी जो company थी जो भारत में व्यापात करने आने थी उनके बारे में हम तोड़ा से आ जान लेते हैं तो भारत में यूरोपी company जो थी वाड़ जी company हो का आगमन पंदर्मी सताब्दी के उत्तराद में हुआ था ठीक है ये जो थी उनमें से इनमें आगमन क करम देखा जाए यानि उनका बहरत में आने का करम देखा जाते हो company और उसका आगमन का करम साब से पहले जो आई थी आपकी पुर्समिक य्यूदि हो थी आपके अंग्रेच आप सब aslında कि जानते लोग घ्रेट बेंवाला चीछ चेतर नंबर दो पे आप देख सकते हैं, डच की बात की जाए, डच कब आई थे, 1602 में आई थे, कहां पर आप देख सकते हैं, डच की अगर बात की जाए, तो यहां पर आप देख सकते हैं, यह है डेनिस, यह है डच वाला चेतर, ठीक है, इसके बात की जाए, डेनिस की, तो 1616 में आई थे ये 1616 में आई थे Dennis यानि की ये है आपका Denmark वाले चेतर में ठीक है इसके बाद फ्रांसीसियों की बात की जाए तो आपके 1664 में आई थे जो कि ये आप फ्रांस देख सकते हैं इसका students यानि की student की बात की जाए तो 1731 में आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है स्वीडन तो बता दूँ ये स्वीडन ये ग्रेट बेटन ये है डेनमार्क वाला चेतर ये है आपका फ्रांस और ये है पुर्टकाल चलिए तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले बात करते हैं पुर्टकालियों के बारे में कि पुर्टकालियों का भारत में आना और कंपनी की स्थापना करना और कंपनी की स्थापना करने के बाद आपका उसका कारकिरम अपना पूरा करना तो ये सकंड में तोड़ा पैन का कलर जो है वो तोड़ा सुन्दर कर लूँ या कहें अच्छा लगना चाहिए जो साब देखे आजा बेटा किदा रहे हैं आजा आगया तो परतम जो पुर्टगाली था वो बास बासको डीगामा केप और गुड़ोप को पार करके 20 मई उन 1498 को काली कट केरल बंदरगा पर उतरता है बहां पर हिंदू सासक जम चलते चलते यह ऐसे पहुंचते हैं और केप अप गुड़ोप यहां पर रुकते हैं केप अप गुड़ोप होते हुए ते फिर इस तरह से यह आपके जाते जाते यहां पर पहुंचते हैं काली कट है वरतमान में इसको हम कोजी कोड के नाम से भी जानते हैं काली कट को क्य पने अर्वी अर्वियान वाला जो छेत्रा आप देख सकते हैं तो अरब के बयापारियों वहाद ने यहां पर इन लोगों का बिरुष्ट किया यानि जो आइना के पुर्त करने के बाब जूदरह के वाशने गामा का किया किया गुया है हैं किनके विरूत के बाब जूद भी आपके आपके जो वहां के मुस्लिम लोग थे उनके विरूत के बाब जूद जो आपके इसके बाद जो आपके बासकोड़ी गामा होते हैं वहां से सामान बगरा जो भी मसाले बगरा वहां से ले जाते हैं और अपने पुर्तगाल में प पंद्रह को 31 दिसंबर पंद्रह सो में भारत आया था फ्रांसिस डी अलमीडा इसके बाद फ्रांसिस डी अलमीडा जो था पेट्रो अलविरेज कैबराल ठीक है ये दूसरा पुर्तगाली था जो की भारत में प्रिविस करता है इसके बाद बात की जाए फ्रांसिस डी अल्फान्सो डी अलगुकर्क तो दूसरा गवर्णर बंकर आता है भारत में किसके तरफ से आता है पुर्तगालिों की तरफ से और भारत में पुर्तगाली सकतिका यह बास्ति वक स्थाफ़व्य करत क्योंकि company भले इस्तावित कर दियो लेकिन इसने अपना एक बड़ा समराज्जिसा इस्तावित कर लिया था नहीं काफी यह सक्तिसाली सावित होता है ठीक है इसके बाद आगे बाद करते हैं बीजापुर के सासक जो होते हैं यानि की सासक जो होते हैं यूसुफ आदिल सा ने 1530 में पुर्टगाली गवर्नर नीनू डी कुनहा बनकर आता है और कोचीन की जगे गोहा को अपनी राजधानी बनाता है यानि कि यहां पर यह कोचीन है कोचीन की जगे आपके गोहा वाले जो छेतर में अपनी राजधानी क्या करता है इस्तावित करता है मैं आपको दिख किसा देता हूँ आपको यहाँ पर है आपका यहाँ पर देख सकते हैं को चीन कोचिन से आपका कहां पर पहुंचाता था है गोगा वाले छेत्र में यह अपनी राजधानी इस्थाफित करता है ठीक है अल्बुकर को जो था उसने सती प्रता का का किया था बिरूत किया था बिरूत करने वाला यह पर आप देख सके हैं मैंने क्या बताया पंद्रेसो चौंतिस में आपका दीव को जीत लिया था ठीक है इसके ब्हारत में प्रत्रम समदाएक वयाफारिक केंदर की एक्रबात की जए तो पुर्तगालियों कि जाता हैं नसीड़ किसम तरीम कुछ से जाता है पुर्तुगालियों के द्वारा गोवा में इस्ताफित किया गया था चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद हम बात करते हैं पुर्तुगालियों के अन्य चीज़ों के बारे हैं इन्होंने कार्टज आर मेडा काफिला फदिती पर जाहाजों के अरफ सागर में प्रेस पर प् कि ये एक कार्टर जो था एक आप ऐसे मालने एक उसकी तरह था पर्मिट की तरह था इसको अगर आप रखते हैं तो आपको आसानी रहे कि समधर मैं चलने फिर ने की ठीक है इनों ने गो थे की जो इस्थाफ़ित कराओं का पडिशिलन कर वाई था क्यों लोगों ने पुर्टगालियों नो गॉथिक इस्थापतिक अलागा प्रचलन करवाय था गॉथिक आप समझते हैं जो नौकदार जो बनी होते हैं जैसे की चर्च वगएरा जो बनी होते हैं इस तरह की जो ऊपर की जो नौकदार जो चीज़ा बनी होते हैं यानिकी जो इस तरह की आपनी होती है, आपने देखे होंगे, इस तरह की जो अलकीन होती है, या काईे हिसा तारह के, जो होती है, वह लुघक स्थाप्त कमाedor बारिय dwelling devotion में, गौर्थिक संप्नी होती है, तुन मे u पहले दुर्ग और दुर्ग मतलब किला और पंद्रेसो पांच में कनूर में सबसे पहले कोचीन में उसके बाद पंद्रेसो पांच में कनूर में यानि कि केरल में दूसरा फैक्टरी इस्थापित करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले मैंने कहां बताया था में आपकी दूसरी फैक्टृ लगाते है ठीक है इन्होंने तंबाखू खिती खिती पर भारत्वात हाय समझ में आ गया कोन आते हैं सब्से पहले सब्से पहले के परत्गाली आते हैं और जाते भी वो सबसे बाद में है समझे आगया इसके बाद बात करते हैं डच यानि कि हॉलन्ड वाचिसियों के बारे में तो होता क्या है डच संसद द्वारा शोले सो दो में डच इस्ट इंडिया कंपनी की इस्थापना कर देती है इसको कारनेलियन हाउट में पहला डच जो यातरी होता है आता है जो कि 1596 में भारत पहुंचता है डच नोसिना नाइग बादे रहेग ने 605 में मसूली पत्तनम में प्रतम डच कारकाना तथा पेस्टो पोली यानि कि नाग पत्तनम में दूसरा कारकाना इस्तावित किया था यानि कि पहला कारकाना मसूली पत्तनम में है है चलिए अब हम बात करने भारत में यूरूपी बयापारी कंपणियों के आग्मन Your πά isto है तो नहीं है लोग जान ली कि कौनसे पहले आई ते जन से सबसे पहले आपके वाजास को डिजाम apple आये थे फैसी वाण्सि सी आते हैं ठीक है हिसके Bond आपके अंग्रेज आते हैं इसके बाद आपके डेन आते हैं इसके बाद फ्रांसी सी आते हैं ठीक है इसके बाद भारत में आने का प्रिथम यूरूपी यात्री की बात किया है तो वो था बासकोडी गामा और दूसरा यात्री कौन था पुर्तगाली यात्री पैट्रो अलव पुर्थम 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 कि बात कर ली जाए तो आपके थे जौब चौरनाक मदरास की बात कर ली जाए तो आपके थे फ्रांसिस डे और दिल्ली की बात कर ली जाए तो आपके थे एल्विन लुटियंस क्या नाम था एल्विन लुटियंस ने आपका क्या किया था एल्विन लुटियंस ने इन चेत्र पर सरफोर का किया था संस्ताफक माने आते हो उसके बाद ये आपका है कहा पर बंबै बाला चेत्र है इसके बाद इसके इससे दा इत is तो यह अगर जमीदार बात की जाए तो वो था बर्दवान का जमीदार जिन्होंने अंग्रेजों का पहला विद्रो किया था अंग्रेजों के लिए पहला विद्रो किया था किसके नेतरत में किया गया था सोवा सिंग के कोची में zwischen आपका 63 में किया गया था में यहां पर एक डलबा दियता हूं यह है आपका आपने कौचीन ठीक है और यह कैद पर कराइकल और और आपका यहां पर ही पड़ता है चिनशूरा यह है आपका किनशूरा ठीक है यह है आपका मैंने क्या बता है यहां पर है कोचीन यह है चिंसूरा यह है आपका कराईकल ठीक है तो यहां पर इन्हों ने अपनी अपनी फैक्टरी लगाई थी आगे बढ़ते हैं चैब अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि जो पुलिक्रीट बाला चेत था उसमें जो डेचर दोरा जो कार खाना लगाय गया था उसे गेल्डियाड का किला का गया था यानि कि आप देख सकते हैं अब सिर्फ इसकी अफसेस रह गए यानि कि यह खत्म हो चुका है इसके बाद चु यह चिंसूरा है आपका एक तो सेकंड लगेंगी आजा बेटा यह चिंसूरा तो चिंसूरा में जो कार खाना था उसको गुस्तामबुल फोर्ट कहा यानि कि पुली कट में जो कार खाना इस्थापता उसे गेल्डिया का किला कहा और चिंसूरा में जो कार खाना था उसे गु स्वड के उघ़ा उपची का जाता है सकूच के लेकिन उसे काहने के रान्सवर कर दिया गिया था बाला सोर में डान्सवर कर दिया गया में आपके जो अंग्रेज होते हैं अंग्रेजों ने डच को क्या कर दिया पराजित कर दिया यहां उनको समात कर दिया और भारत में डचों की गत्विदियां जो थी वह पूरी तरह से समाप्त हो जाती हैं चलिए आगे बात करते हैं इसके बाद अंग्रेजों के बारे में हम दि गवर्णर एंड कम्पनी ओफ मर्चेंट और लंडन ट्रेडिंग इंटू दा इस्ट इन डिज नामक एक कंपनी की क्या करते हैं? इसताफना करते हैं पंद्रेसो निन्याने फिर से एक वाब बोल देता हूँ दी गवर्नर एंड दा कंपनी ओफ मर्चेंट ओफ लंडन ट्रेडिंग इंटू दा इस्ट इंडीच तो इस्ट इंडीच वाला कौन सा छेत परता यह इसको हम उस समय बोला करते था इस्ट इंडीच ठीक है चलिए इ यानि जो एलिजावेट जो थी महाराणी एलिजावेट ने सोले सो में कंपनी को पूर के यानि कंपनी को पूर के कंपनी पूर का मतलब पूर मतलब जो बेटेन था उसके पूर में यानि की बेटेन का यह है पश्चम यह है पूर तो कंपनी का पूर बाला छेत कौन सा हो ज इसके बाद इंगिलेंट के जो जार राजा थे जैम्स प्रिसम के दूद के रूप में कैप्टन होकेंस जो थे हैक्टर नामक जहाज से भारत आते हैं जहांगीर के दरवार में जहांगीर के दरवार में आते हैं कहां पर मिलते हैं आके आगरा में मिलते हैं ठीक है आगरा कहा होकिंस एक्टर नामक जहाज में जहांगीर के दरवार में आगरा में पहुंचते हैं वहाँ पर ये बासा से जो थे फारसी बासा में क्या करते हैं बाचीत करते हैं जिससे आपके बासा जहांगीर होते हैं परसन हो जाते हैं कियते हैं वल्ला वल्ला क्या तरी फारसी है इस त पार्सी होती है उससे फिरस्न होकर ठीक है इसके बाद अंग्रेजों ने 1613 में जहांगीर की अनुथी सी सूरत मैं पश्च्मी भारत पश्मी भारत की पहली और भारत की दूसरी कमपणी स्थापिती कि यानिकी भारत की कि यानिकी जहांगीर की अनुटी से 55 बारत की पेहली समझ में रहा ना या मैं आपको दिखा देता हूँ यह है पूरब यह है पश्चिम तो मैंने क्या बताया अंग्रे जन है 1613 में जहांगीर की अनुटी से 55 बारत की पहली और भारत की दूसरी कंपविनी स्थाफित करते हैं यानि कि 1613 से पहले ये कंपनी इस्थापित हो ची थी लेकिन पश्चिमी वाले छेतर में पहली कंपनी इस्थापित की गई थी जहांगीर के नित साहिता से ठीक है तो कि इस समय बास्ता तो जहांगी थी थे अगर आप उनकी याजस से नहीं लगाएंगे तो दोड़ा प्राइब बेदे हैं और डस जन्मरी सूले सो सूले में अजमेर के दर्वार में ये उपस्थित होते हैं अंग्रेज उने पूरी तटपर अपना कार खाना जो कि 1633 में बाला सोर और हरिपुरा में यानि पूरी तटपाला ये वाला चीतर था यहांपर बाला सोर और इस थाफित करते हैं मैंने क्या बताया यहां पर मैं आपको दिखा दिता हूं यह मैं आपके यह मेंने क्या बतायाوب मदरास में यह पर पढ़ता है यहां पर मंदरास में यहां पर पढ़ता चंदर giri कि राजा से यह नों ढुते हैं वह मंदरास से कुछ भूमी पते पर लेते हैं और मंदरास 69 से लेकर 1660 तक मुंबई का जो गवर्नर बनता है वो गेराल्ड ओंगिया को बनाया जाता है और मुंबई का इन्हें संस्तापक माना जाता है गेराल्ड ओंगिया को ठीक है मुंबई वाला छेतर आप लोग जानते हैं बंबे वाला छेतर इसका गेराल्ड ओंगिया को क्या ब बंगाल का प्रथम अंग्रेजी गुवर्नर बनाया जाता है ठीक है इसकी बाद जॉब जो चारनाक होते हैं बंगाल में तीन गाओँ ले ले लेते हैं कालीकाथ उससमय कालीकाथ बॉला जाता था गौविंध पर तता सूतानीक तुझे हो बाद में यहाँ कहें कालिकाता आपका गौविंध पर सूतानीक को मिलाकर आदुने कौलकाता की नीव रक्की जाती है तता फोर्ट बीलियम का निर्मार धी यहीं पर किया जाता है जिसका पहला प्रेसिडेंट सर चार्ल्स आयर को बनाया जाता है किसको बनाया जाता है सर चार्ल्स आयर को बनाया जाता है चलिए आगे बात कर लेते हैं चलिए अब एक नजर हम ढाल लेते हैं कि सबसे पहले फैक्टरी यूरोपियों ने कहां पर बनाई थी और किस सन में बनाई थी तो आईये डालते हैं नजर पूर्टगाल उन्हों कोचीन में पहली फेक्ट्री खोली थी, कोचीन कहाँ पर है आपका ये कीरल वाली छेत्र में यहां पर है कोचीन, उसके बाद आपके अंग्रेजों की बात की जाए अंग्रेजों के बारे में यह दिबात की जाए तो अंगेरे जोने यानि दूसरे नंबर पर कितने फैक्टरी खोली थी डेचोने कहा पर खोली अंग्रिफfeld में अपनी फैक्ट्री कौली थी इसके बाद आपकी डैनिस की बात के जाए तो 1620 में खोली थी जो कि आपका तंजोर वाला चित्र यानि 23 कोर में आपकी 1620 में खोली थी इनका फ्रांसीस यो ने सूरत में गुजरात में 1678 में यानि कि 1668 में फैक्टरी खोली थी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चलिए अब हम बात कर लेते हैं फ्रांसीसियों के बारे में फ्रांसीसियों के बारे में बारत कर लेते हैं तो फ्रांस के समराट लूई लोईङ चौद में के मंत्री का क्या नाम था कॉलवट्ट मंत्री कॉलवट्ट त्वारा 1664 में French East India Company की इस्थापना हुई इसे company days Indesay Orientalis कहा गया था याएन कि मंत्री लोईचिया जो आपके समराठ थे, France के के लोईचिया कॉस्ट में मंत्री कॉलवर्ट ने आपके इनके सईयोग से 1664 में मैं कंपनी डेस इंडेस इंडसे औरियंटिलेस खोली थी या कहें इस्ट इंडिया कंपनी घो ली ती जिसका नाम क्या रखा गया था इए ठीक है इसका फ्रैंसिस केरो ने 1668 में सूरत में अपनी पहली व्यापारिक कंप एक गाह प्राप्त किया था जो आगे चल कर क्या बनता है पांड चेरी के नाम से जाना जाता है डचों ने फांड चेरी को छीन लिया था लेकिन रिजविज की संदी के बाद पांड चेरी को फिर से फ्रांसिस्टियों को मिल जाता है ठीक है चलिए यह है Dutch यह है Francis का और जो मैंने character बताए थे वो आपके Francis Guero Francis Guero और Francis Martin चलिए आखे बात करते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं आपके जो बंगाल के जो नवाब सास्ता खान तो बंगाल के नवाब से जो जमीन ले ले लेते हैं और अपनी एक मुख फेक्टरी बनाते हैं चेंद्र में चेंद्रनगर कहां पर रही बंगाल बंगाल में यहां पर इस्टे थे चंद्रनगर ठीक है फ्रांसीजियों ने 1731 में 1424 में मालावार में इस्थित आपका माहे जो की आपका पुदोच्यरी का एक चिला है ठीक है और माहे तथा 1749 में कराईकल पर क्या कर लिया था अधिकार कर लिया था ठीक है कराईकल कहां पर इस्थित है यहां पर इस्थित है कराईकल यह माहे और यहाँ पर यह स्थित्त है कराइकल ठीक कराइकल पर क्या कर लिया था अधिकार कर लिया था गवर्नर बनता है यह भारत में फ्रांसीशी सम्राज क्या इस्तापित करना चाहता था इसके बाद 20 जन्वरी 1760 को लड़े गए वांडिवास की उद्व में फ्रांसीसी सेना परास्त होती है और इनका जो बर्चस होता है भारस से समाप्ट हो जाता है यानि कि इनकी जो भी इनका जो भी ब्यापार बगएर था वो समाप्त हो जाता या जो भी गत्रिदियां होती है वो इनकी समाप्त हो जाती है तो करणाटी कि इद्धियाों के बारे में हम जान लेते हैं किन-किन बीच की लड़ा गया था कब-कब लड़ा गया था तो पर तरह हम कर नाटी जो इद्धा Trac Higher Sacヤा से ले कर 1748 अजा गया था इसमें संदि होती है एसलासावल की संदि з Guillcem Amen होते हैं ठीक है इसके बाद दिती करनाटे की युद्ध की बात कि जाता है इसको साथ वर्सी युद्ध भी कहा जाता है इसे क्या है यहां पर हाँ इसे आपका यह है आपका सट्रेसो चपन से लेकर सत्रेसो त्रेसर तक ही चलता है पेरिस की संदी के तहत यह आपका सत्रेसो त्रेसर में समाप हो जाता है बांड दिवास की यानि की तिर्थी युद्ध को क्या का जाता है तिर्थी करनाटे की युद्ध को बांड दिवास का युद्ध ठीक है तो बांड दिवास की और इस Means फ्रांसिति यूहोते हैं युद्र हार जाते हैं और यहाई से फ्रांसिती अपनी दुकान लेकर कह छले जाते हैं थीक है यहां पर करते रहते हैं ठीक है ठीक है तो आईए नवीन सुआइत राजियों के बारे में हम बात कर लेते हैं तो इस में जो सबसे पहले बात करेंगे भो है है धरवाद राजिके बारे में है धर वाद में आपके निजाम अलमुल्क या चिन किलिच खान जो थे निजाम उल्मुल्क को दक्कन का पाइसराई भी का जाता था आपके जो चिन के लिए खांज़े आका है निजाम उल्मुल्क जो थे इन इन्होंने आपके मुहमद साह के साथ मिलकर सेयद बंदूं का दमन करने में प्रमुक भूम का निवाई थी चलिए अब हम बात करते हैं अबद प्रांत के बारे में अबद के बारे में जान लेते हैं कुछ प्रमुक तत्य तो अबद जो था अबद जो है अंग्रेजी और मराठा राज्यों के बीच में आने की मराठा राज्य कहां फिर पढ़ता है ये और अंग्रेजी राज्य कौन सा पढ़ता था ये वाला शेतर जो पढ़ता था अंग्रेजी राज़वाला तो अंग्रेजी और मराथा राज्यों के बीच में अबद को होने के गाड़ इसको बफर राज्य कहा जाता था सहाधत खान यहाक हैं बुर्हान अबद को उन्यूस्ट सत्रे सो बत्र सम्ञे में स्वातंतर को बि jurisdiction कर लिया ता आपके साधत खान है साधत खान के वाद सब्दर जंग जो होता है सब्दर जंग जो होता है अबु मुमन्सूर खान इसका मूला होता है तो सब्दर जंग अबद का नवाब बनता है फिर इसका पुत्र सुजा उद्दॉला अबद का नवाब बनता है सुजा उद्दॉला जो था सुजा उद्दॉला ने वारेन हेंटिंग के साथ 773 में बनारस की संदी की थी इसके बाद आखरी नवाब की बात की जाए अवद के तो आखरी जो नवाब सावित होते हैं वो हैं बाजिद अलीसा तो बाजिद अलीसा अवद का अंतिम नवाब था इसी के सासन काल में असम अवद को कुसासन का आरूप लगा कर आपका अवद को कुसासन का आरूप लगा था ठीक है तो यह हो गया अवद आईए मैसूर राज के बारे में अब हम बात कर ले थे हैं मैसूर राज के बारे में जो प्रमुक जानकारी उसके बारे में तो सुरू में आपके मैसूर राज में सुरू में वाडियार वंस का सासन था वाडियार के जो आपके किसन वाडियार देती थे यानि कि 1766 में वाडियार वंस के अंतिम सासा किसन राज देती है कि सासन काल में संपूर सत्ता दो भाईयों के हाथ में थी यानि कि नंजराज बाड़ियार और देवराज बाड़ियार के हाथों में इसके बाद हैदर अली को आपके जो नंजराज और देवराज होते हैं नंजराज ने 1799 में हैदर अली को सेना कादिकारी बना दिया था और 1761 में आपका जो मैसूर था मैसूर पर आपके हैदर अली क गबजा कर लेते हैं ठीक है है हैदर अली एक सेने के रूप में भरती होते हैं और बाद में अपने पिरभाब के काड़ ये एक अधिकारी बन जाते हैं और बाद में पूरे उस्सासन का क्या बन जाते हैं करता धरता बन जाते हैं किसका है मैसूर राजी के करता धरता बन जात यह है आपका डिंडी गुल ठीक है क्या है डिंडी गुल तो डिंडी यह पको नएब दिख लाए बबारा मेरा थोड़ा लैपटप की परिशानी है कम ताकत पर है इसलिए थोड़ा ताइम ले लिता है तो ये जो टिंडी गुल था यहाँ पर आपका हैदर अली ने तोप खाना खुलवाए था ठीक है हैदर अली ने पिर्थम आंगल मैसुर युद में अंग्रेजों को हरा दिया था ठीक है इसको अधिती आंगल मैसी रुद में जर्नल आयर कूट ने यानि कि जर्नल जो आयर कूट होते हैं पोटा नोवा के युद में 1782 के युद में यानि कि पोटा नोवा के युद में जोकि 1782 में होता है इस युद में हैदर अली को परास कर दिया जाता है और आखिर में हैदर काफी चोटें लगने के काब हैदर अली की मिरत्यों हो जाती है 1782 में पोर्टा नोवा के युद्में किसके नितरत में लड़ा जा रहा थे पोर्टा नोवा कुर्दे दूसरी तरफ जर्ननल आयरगूट कैशिक है इसक बाद हैदर अली की मिरत्यों को बाद उनका बेटा टीपू सुल्तान गद्धी पर बैठता है ठीक है टीपू सुल्तान आपके अर्वी फार्सी उर्दू कन्नड अन कई भासाओं के ग्यान था इन्होंने नई मुद्रा माप तौल की इकाईयां और नए संबद का पिर्चलन करवाया था किसके द्वारा करवाया ग तो आपका यह स्री रंगप्रणम इस्ते था ठीक है तो स्री रंगप्रणम को राजधानी बनाते हैं और मैसूर और फ्रांस की दोस्ती का के रूप में एक स्वतनता बिर्च लगाते हैं तिरती आंगल मैसु रियुद्ध में कैप्टन मिडोज या आप अंकल देख रहा है कैप्टन मिडोज ने टीपू को परास्त कर दिया था या टीपू को हरा दिया था और टीपू को स्री रंगप्रणम की संदी करने को मजबूर किया जाता है इसकुए चातोरत आंगल मैसु रियुद्ध में टीपू जो थे भे मारे जाते हैं यानि कि तरचेर जो आंगल मैस कर लेते हैं अंग्रेजों ने बाडियार बंस के सासन किस्ना किस्न राज को मैसूर की गद्दी पर फिर से बैठा दिया थे जैसे टीपो सुल्तान जो होते हैं उनकी मिरत्ती हो जाती है मैसूर उद्द में और उसके बाद जो जैसा सासन था उसी तरह से फिर से बसा दिया जाता है किस्न राज को फिर से राजा बना दिया जाता है कहां पर मैसूर का मैसूर जीतने की खुसी में लॉर्ड वेलेजली को मार्क विस्की उपादी मिले थी किसकी उपादी मिले थी मार अंग्रेज इसमें पर पराजित हो जाते है उसके बाद दिती आंग्ल मैसी रुद्ध में इसके बाद तरती आंग्ल मैसी रुद्ध में 1790 से लेकर 1792 तक लड़ा जाता है टीपु सल्थान जो होते हैं इसका नितरत करते हैं और अंग्रोजों की तरफ से जो आपका वो था गवर्नर करता वो लौड कारण वालिस था सी रंगपटनम की संधी करने को मजबूर किया जाता है और टीपु सल्थान इसमें हार जाते हैं टीपू सुल्तान फिर से उठकड़े होते हैं और चतुरत आंगल मेसुर उद होता है 1794 में और टीपू सुल्तान आखिर में लोड इसमे नेतरत लोड बेलेजली करते हैं और सायक संदी करने पर मजबूर करते हैं और टीपू सुल्तान की यहां पर क्या होती है मिरत्यू हो ज के बारे में बात कर लेते हैं तो पंजाब राज जी जो था आपका गुरू गौऑिन सिंग्गी मिरत्यूं को बाद उस ने इनका क्या नाम था बन्दा बहादुर ने सिखों का नितुरत किया था बन्दा बहादुर सिखों के पहले राजनेटिक नेता हुए जिन्हों ने प्रतम सिख राज्जी की इस्ताफना की थी इसके बाद सत्रे सुसूले में फरुक सियर द्वारा बंदा बहादुर की हत्या करवा दिया थी या कहें फरुक सियर ने आपके बंदा बहादुर को क्या करवा द दिया था जिसमें आपकी भंगी मिसल जो थी सबसे सक्सिताली मिसल में से एक थी या कहा है सबसे सक्सिताली मिसल थी ठीक है सुकर्चकिया मिसल को आदुने पंजाब निर्मार का सिरे दिया जाता है और आपके जो चरस सिंग थे यानि कि चरस सिंग जो थे सुकर्चकिया मिसल को पिरमुक की स्थान दिल्वाया था, यह काफी तेज तर्लाट बेगती थी इस कार से सुकर्चकिया, जो मिसल थी, उसको एक अलग इस्थान दिल्वाया, यह सबसे पिरमुक की स्थान दिल्वाया तो जो रंजी सिंग थे 2 कोई नूर हीरा बेहट किया था, फौज ए आयन रंजी सिंग्की स्थाई सेथी इनकी द्वाराई इसकी इस्थापना किया गयी थी रंजी सिंग्की सरकार सरकार एक खाल सा कहलाती थी ठीक है यह है लाहर भाला छिोधर यहाँ पर है आपका पंझअ बाला छित्र ठीक है इन्हों नानक साहि सिक्टे चलवाई थे किसे दोरा है रंजी सिंग्की दोरा से वाद बनते हैं और सेर्शिंग के बाद बनते हैं आपके दिलीब सिंग ठीक है यह फौज ए आई फौजए खास और यह आपका कोईणी रूह रही यह साज तो जा ठीक है आए आगे बढ़ते हैं आए राजपूता ना राज़ के बारे में हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं यानि कि राजपूत राज़ के बारे में तो अठार्मी सती सदीका सबसे स्रेश्ट यदि राजपूत सासक की बात की जाए तो वो थे सवाई राजा जैसिंग ठीक है तो जैसिंग ने जाटों से जो छेतर था वो जाटों से कुछ छेतर चीन लेते हैं और वहाँ पर जैपुर की स्थापना करते हैं और जैपुर को बिग्यान और कला का महान केंदर बना दिया जाता है सवाई जैसिंग जो थे या कहें सवाई राजा जैसिंग या जैसिंग देती है एक महान खगोल सास्त्री भी थे ठीक है यह आपका आधुनिक जैपूर इसके बात करते हैं आईए जाट राज के बारे में थोड़े बात कर लेते हैं तो किसानों की एक जात होती है यहां कहें खेतीरों की एक जात थी जिनको हम जाट कहते थे जाटों के जाट दिल्ली मतरवा आगरा के आसपास के इलाकों में रहते थे मतरवा के आसपास के किसानों ने 1669-1668 अपने जाट जमीदारों के नेतरत में क्या कर दिया था बिद्रो कर दिया था बरतपुर में जाट राजियों की स्थापना चूडा मल और बदन सिंग ने की थी सूरज मल ने किया कि सूरज मल ने 1756 से 1773 तक जाट सत्ता पर सासन किया था सूरज मल के राज जी में आगरा मेरट मत्रा और अलीगर था ठीक है इसके बाद अलीगर जैसे जिले इसमें सामिल था सूरज मल को जाटों का अफलातून भी कहते थे सूरज मल की मिरत्यूश 1763 में हो जाती है चलिए अब हम बात करते हैं आके जो की है आपका बंगाल वाला राज तो बंगाल राज के बारे में प्रमुक जानकारी देख लेते हैं सूतंत्र बंगाल की इस्ताफना 1770 में मुर्सिद कुली खान के दौरा की गई थी यानि कि बिटे मुगल सासन से आपके जो मुर्सिद कुली खान होते हैं सुतंत्र करा लेते हैं बंगाल लाज को इसकोड़ा 1740 में अरी वर्दी खान यानि की अरी वर्दी खान जो होते हैं नवाब बनते हैं बंगाल के और इनकी मुर्ट्यू के बाद सिराज उद्दौला बंगाल के नवाब बनते हैं ठीक है तो एक नज़र डाल लेते हैं बंगाल के बारे में कि कौन कौन से प्रमुक जो नवाब थे ब लेकर सतरस चालिस तक इसके बाद अली वर्दी खान के बारे में बात की जाए सतरस चालिस से लेकर सतरस चालिस तक सिराज जुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धु बात की जाए तो इनका समयकाल था सत्रे सत्र स्न से लेकर सत्रे सो तैहतर था ठीक है तो आएए अब हम अलएग अलाग इन को देख लेते हैं सबसे थे पहले बात करते है सिराज उध्वudejm速 वाघए noodleya के कि मर्जी के बिना ये अंग्रेज यहां पर ब्यापर बगेरा करने लगेते हैं और वहां पर इसके बाद कुछ लोग को जब बच जाते हैं तो बीस जून इस गटना क्या होता है कि जब अंग्रेज जो बच जाते हैं उनको पकड़ लिया जाता है और एक चोटा सा कमरा होता है उसमें लोगों को बंद कर लिया जाता है उसमें 146 लोग होते हैं उसमें जिगह बहुत कमती सांस वगयरा नहीं आप इस काड़ से यह कहा जाता है कि उन इंग्रेज वहाँ पर कलकत्ता फे फिर से कब्जा कर लेते हैं ठीक है उन्नों जून सत्रह सो चपन को अंग्रेज़ों और नवाबों के बीच अलीपूर की संदी होती है या नवाब की बीच अलीपूर की संदी होती है इसके बाद है यह प्लासी के युद्ध के बारे में थ है प्लासी के युद्ध के समयए आपके जो नवाब थे वो थे आर्ल आलम गीर दिती है ठाले जो मॉगल वास्ता the be उत प्लासी के युद्ध के समय चलिए आगे बात करते है फ्लासी का समयर हम देख लेते हैं जून 17 그래도 price जुद्धुला की सीना का नेतुरत आपके मीर जाफर यार लतीफ खान और राय दुरलब कर रहे थे ठीक है और आखिर में जो मीर जाफर थे मीर जाफर जो थे आपके यानि कि जुमीर जाफर थे उसके पुत्र मीरन के सारे पर मुहम्मद भीग ने इसरा जुद्धुला की हत कर रहे थे मेर च्ऺो funzर का व went to Carland लड़े विना एक Hagam गर पर भाचते खेते हैं के हम लोग हां रहे हैं किसे बताते हैं सर्जुद्वला को बताते रहें कहते हैं हम इन सनभाल लेंगे जब स्राज दोला बागता है तो स्राज दोला की क्या करते हैं ये मेर जाफर का पूत्तर मीरं कि इसारे पर मुःम्मद बिग क्या करता है गरतन काड़ देता है और इनकी अंगरagd का में मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया यह अंग्रेजियों द्वारा बनाया गया बंगाल का पहला नवाब था यानि की यह अंग्रेजियों द्वारा बनाया गया इस बंगाल का प्रिथम कटपुतली नवाब था कून था मीर जाफर ठीक है यह एक अयोग सा सकता और अं मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्सिदावाद से कहां पर बनाता है ये है आपका मुर्सिदावाद मुर्सिदावाद से ये कहां पर ले जाता है ये है कोलकाता कोलकाता यहां चिंसूरा ये है आपका मुर्सिदावाद मुर्सिदावाद से कहां पर बनाता है मुर्सिदा वाद ये है मुर्सिदावाद से मुंगेर ले जाता क्योंकि यह ज्यादा उंगली कर रहेते हैं ज्यादा हस्टिचेप कर रहे तो अंग्रेजों के हस्टिचेप कर रहे तो मीर कासिम ने अपनी राजदानी मुर्सिदावाद से मुंगेर ले गए मीर कासिम ने बंगाल में द से नवाब बना देते हैं यानि कि मीर कासिम को हटा देते हैं और फिर से मीर जाफर को नवाब बना देते हैं क्योंकि इन्हें कैसा लगा था कि इन्हें ऐसा लगा कि जो मीर जाफर को उतार कर आपके अंग्रेज जो थे मीर कासिम को नवाब बना देते हैं लेकिन देखा कि यार मीर कासिम जो है वो ज्यादा खुराफात कर रहा है या काई मीर कासिम जो है हम अंग्रेजों से बचने की कोशी कर रहा है इसलिए अपनी जो राजधानी होती है के सारे पर चले लेकिन मीर कासिम ने चलने से मना कर दिया इस कारड क्या किया आपके मीर जाफर को फिर से नवाब बना दिते हैं अंग्रेजों ने इसे मैंने क्या बताया विच्छी तारदिकार जब संजा तो मीर जाफर को फिर से नवाब बना दिया मीर कासिम ने बंगाल को छोड़ कर अवद के नवाब सुजाओ दौला के यहां सरड लेता है जब इसे अपदस्त कर दिया जाता है मीर कासिम को तो आपके जो मीर कासिम होते हैं बंगाल के जो नवाब अपदस्त नवाब जो मीर कासिम होत यानि कि इन्हें भी निर्वासित कर दिया गया था और ये भी कहां पर होते हैं इस टाइम पर सहा अलम दितिया भी अवद में मिल जाते हैं जब तीनों लोग मिल जाते हैं तो बहां पर बैट चीट के बात चीट होती है मीर कासिम सुजावद दौला और साहा लंदितिया के बारे में आपस में सोचते हैं यार का बड़ा तंग कर रखा अंग्रेज़ों ने यह वाद भुवा तमाम चीज़ें जो बाते होती है अपने उस तरह की बाते हैं हो रही थी ठीक है तो आई यह बकसर के उद्ध के बारे में हम बात कर लेते हैं सब्सक्राइश च्योंसट में तो बकसर का उद्ध जो होता है मीर कासिम अबद के नवाब सुजावद दौला और मुगल बासा साहा लंदितिया की सेना के मद्द लड़ा गया था यानि एक तरफ जो थी मीर कासिम की सेना युनों की सेना को क्या करते हैं हरा देते हैं और इसके बाद अंग्रेज़ों के पास बास्तिविक सस्ता आजाते हैं यानि कि जो आपका बकसर का उद्ध हुआ था वो बास्तिविक उद्ध नहीं था बस एक सड्यंत के तहट वो यद्द लड़ा गया था उसमें होती है अपनी सीना का लोहा मनवा देते हैं ठीक है इसमें समझ में आगे ना तो इस युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बास्टिक सीना या कहें बस तो सता उनके पास आ लाती है और बारेंगा गस्त सत्रेसों पैसड़ को क्लाइव ने श्हाह अलम देती है के साथ युदर हैvialावाद कीба संधी करते हैं ञार्य है इसके इसके बाद 1765 बंगाल में 1765 में इलावाद की संदी के बाद तुरंत आपका इलावाद की संदी के तुरंत बाद बंगाल में द्वैद सासन लागू कर दिया जाता है द्वैद सासन के बारे में अगर बात की जाए तो लियो कार्टस जो है आपके लियो कार्टस को द्वैद स नियुक्त किया था एक और फिर से बता दे जाओं मैंने क्या बताया कि आपका जो बंगाल वाला जो छेतर था यहां नी मैंने क्या बताया कि अंग्रेजों ने अपनी जो दीवानी प्राप्त कर ली थी यानि की सत्रे सो चोंसट में जब सत्रे सो पेंसट में संदी होती है उस के तहट अब दीवानी का अधिकार मतलब कर बसूल करने का अधिकार आ जाता है अब यहां से राजस बसूल कर सकते थे अंग्रेज तो राजस बसूली करने के लिए आपके अंग्रेज जोने बिहार वाले छेत्र में जो नियुक्ति की थी वो थी राजा सिताब राओ की स spend节 करते हैं जिसका नाम होता है इल्हाद की दितिय संदि ठीक है इल्हाद की प्रतम संदिक सकी दारा की जाती है अंगरिजियों के और सहा आलम दितिय के ममद योकी मगलबास साथ burner और दिति संदी किसके दौरा की जाती है किसके तहि exploring की होती है सोले अगस्त सत्रह सो पैंसट में आपके सुजा उद्दौला और अंग्रिजों के मत आईए हम थोड़ा नजर डाल लेते हैं भारती अर्थ विवस्ता पर ब्रिटिस प्रिभाव क्या पड़ता है यानि कि क्या नीतिया रहती है भारतियों के लिए और उनका किस तरह स से लेके सद्सक्राइब सब्सक्राइब कर दिया और नवाब याले की इसारे ब्राजित विवस्ता पावच की लिए इजार Надारी प्रिता की शुरूबात की थी वा रिन हैंटिंग ने कलकथ्था में सरवोच इन्यालें की तथा जिला इस तरह पर दीवानी वा फौजदारी नियायलों की नियायलों की स्थापना की थी ठीक है इसके काल में पिर्थम और देती आंगल मेस्वी रियुद्वा था जिसके बारे में हम पीछे पढ़ चुके हैं ठीक है अब हम बात करते हैं बेटे सासन की भूर आजे सनीतियों कौन कौन सी थी उनको एक राज़ा डाल लेते हैं तो लेंड रिवेन्यू पॉलिसी और वेटेस गवर्मेंट ठीक है तो सबसे पहली जो है इस्थाई बंदोबस्त के बारे में बात क लड कारणेवालिस दौरह बंगाल बिहार और उरिसावाले छेतर में लागो की गई ठीक है किसानों के भूमी संबन्दी अधिकार समाप्त कर दी गए ते और जमीदारों को भूमी का मालिक माल लिया गया ता इस इसताई बंदोबस्त के तहई ठीक है तो जमीदारों को भूराजस की दर्व को तै करने की छूट मिली हुई थी इसके बारे में बहुत रिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा आप लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं ठीक है अब हम बात करते हैं दूसरे इसताई तथा कैप्टन रीड माने जाते हैं ठीक है यह ब्यवस्ता मदरास और बंबई बाले चेत्रों में लागू किये थी यानि मदरास और बंबई बाले चेत्रों में लागू किये थी यानि एक दो चेत्रों में क्या व्यवस्ता लागू किये थी रहियत बाड़ी ब्यवस्ता लागू किया गया था और इस्ताई बंदोबस्त कहां किया गया था बंगाल बिहार औरीसा वाले चेतरों में राइयत बाड़ी व्यवस्ता यानि कि राइयत बाड़ी व्यवस्ता और इन दो चेतरों में राइयत बाड़ी व्यवस्ता को लागू किया गया था इसके अंतरगत पिर्तियेक जमीन के धारख को भून स्वामी मान लिया जा गया यानि कि इस रहीत वाड़ी व्यवस्ता के तहट रहीत मतलब होता है किसान रहीत वाड़ी व्यवस्ता के तहट आपको किसान को ही मालिक मान लिया गया था और किसान के साथ लगान की सरतें के तैह करना था ठीक ह तो इस विवस्ता के तहट इस विवस्ता के जन्मजाता माने जाते हैं या किस में शुरुवात की थी तो हाल मैकेंजी या हाल्ट मैकेंजी को माना जाता है यानि कि महलवाड़ी विवस्ता को या महलवाड़ी बंदवस्त को शुरू करने का सिरे किसको जाता है हाल्ट और पंजाब के कुछ जिले इसमें सामिल किये गए थे यानि कि आप लोगों को मैं बता चुका हूँ दरहियत वाड़ी विवस्ता कहां का लागू की गए थी मदराथ में और बंबई में आपकी इस्थाई बंदोबस्त कहां का लागू किया गया था आपका बंगाल बिहार औ रोड़ी सामें और आपका महालवारी विवस्ता कहां कन लागू किया गए था दक्कन वाला जो छेतर था यहां के कुछ छेत्रों में ठीक है यानि कि इनको भूल जाओ इनको यानि कि महालवारी जो वेवस्ता की गई थी वो दक्कन के कुछ भागों में ठीक है सैंक्त परांत यानि कि यूपी वाले कुछ भागों में अवद के कुछ भागों में यूपी के कौन दे कुछ भागों में आगरा अवद और मद्परांत मतला एंपी वाला और पंजाब के क कुछ भागों में इस महालवारि विवस्ता को लागू किया गえー ten प्रती एक महालय आखें जमीदार रियाखें गाँ के यानि कि प्रति एक महाल के ऐनसार अंग्रे जोने राज़त्य कर दिया निश्चित कर दिया था यानि कि एक महालया एक गाव होगा हलका सा याका एक जागिर होगी उसमें जितने लोग होगे उन सभी से एक निश्चित अनपात में क्या कर दिया था पैसा लेने के लिए याख है भूराजस्त्व लेने के लिए विवस्ता बना दी गई थी ठीक है तो यह हो गई आपके बेटे सासन की भूराजत सो नीतियों के बारे में तो साथियो यहां पर इस टॉपिक में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आगे का जो है नेक्स टॉपिक हम लेने वाले हैं और शुरू करने से पहले नेक्स टॉपिक को सुरू करने से पहले बता दूँ कि नीचे जो है मैं इसका आगे का जो वीडियो है वो नीचे comment box में मैं दे दूँगा क्योंकि मैं वीडियो जो है यहाँ पर मैं आपको इस तरह से demo की तरह दे रहा हूं comment box में आपको यह video का link जो link मिल जाएगा आपका पूरा जितना भी course वो आपको नीचे comment box में मिल जाएगा economy आपका next topic पर शुरू करने से पहले बता दो कि आप जब चैनल पर जाएगे तो आप उसको subscribe तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन वीडियो जो मिल जाएंगे यूजी सी नेट के आपके अथारे वीडियो वर्ल्ड जोगर्फी के आपके वीडियो मिल जाएंगे आपका केमिस्ट्री की बात करें तो आपको सतानी वीडियो मिल जाएंगे तो इस तरह से मैंने सारा का सारा जो है कोर्स में ने आपर डाल दिया है इससे आप आनंद लीजिए तैयारी करते रहिए तो चलिए next topic शुरू करते हैं और शुरू करने पहले मैं आपको बता दूं कि यह यहाँ पर जो है आप नोट्स यह खरी सकते हैं नहीं तो आप 999 वाला अगर लेना चाहें तो बोले सकते हैं नहीं तो आपको फिरी भी यहाँ पर मिल जाएगा physics आपको देखने को मिल जाएगा आप नीचे किलिक करना physics मिल जाएगा chemistry की बात करने तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो English और Hindi दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा वर्ल्ड जोगर्फी मिल जाएगा दो 99 में वारत का भूगल आपको 99 में जी बिग्यान आपका 99 में वर्ल्ड जोगर्फी जो है color वाला 199 में आपका भारत का अर्थिवस्ता जो है आपका 1099 में आदिनुक भारत का इत्यास 1099 में भारती अर्थिवस्ता व्लेकन वाइट की बात करें तो 2099 में इसके बाद UGC net का जो है paper first जो है आपका फिरी में मिल जाएगा यह आपर देखने को यह 9009 में आपका इसमें पूरा GSS जो कि अगर सारा जोड़ते हैं ख चलिए next topic सुरू करते हैं और मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आपको आनन्द आया होगा तो चलिए सुरू बात करते हैं next topic की और बता दू कि इस वीडियो से आपका यानि की मर्द कालिन भारत के इत्यास से जोड़ा हुआ आपका कोई भी प्रस्मों चाहें किसी भी एक्जाम की तरहरी करना चोटे से छोटा हो और बड़े से बड़ा हो आपका बेड़ा पार हो जाएगा इस बात की कालिन पिक लिता है तो यहां पर हिस्ट्री के लगबख आपको 200 वीडियो देखने को मिल जाएंगे पॉलिटी की बात करें तो हमें 100 वीडियो देखने को मिल जाएंगे आप ले लिश्ट में जाकी चेक कर लेना बायो की भी बात की जाए तो लगबख 400 वीडियो आपको देखने को मिल तो मैंने बता दिया कि आपका किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहा है आपका बेडा पार हो जागा चोटा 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 और बड़े से बड़ा आप यहां पर एक्जाम देने जा रहा है तो आप एक बार वीडियो देख लेना मैं कसम खाता हूं कि आपका जो है आपका प्रसुन नहीं चूटेगा तो आई एक नजग डालते हैं कि हमें आपर जो मर्दिकालीन भारत है उसमें हम क्या-क्या नजग डालने वाले है तो यहां पर पहले मैंने हलका सा मैंने आपको सौट में बता दिया है कि उत्तर भारत जो थे तीन राज्यों का काल उसमें हम देखने बाले हैं जिसमें चोल के बारे में बात करेंगे दिल्ली सल्तनत में प्रसासनिक राजनेतिक कुछ है मतलब प्रसासनिक राजनेतिक के बारे में चर्चा करेंगे, बारत में सांस्क्रियति विकास के बारे में चर्चा करेंगे, मुगल सामराज के बारे में, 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 मराटा का उदै और विदेशी यातरा के कुछ बितान थे उनक आपको मतलब खोल के मतलब ठोड़ा सा विस्तार से में आपको दिखा देते हैं कि हम इसमें क्या-क्या पढ़ने बाले हैं तो आई नजर डालते हैं कि मद्यकालीन भारत का इतियास या हिस्ट्री ओव मिडियेवल इंडिया आई ये नजर डालते हैं कि मद्यकालीन भारत की इतियास से संब्द्री एक्जाम की दृष्ट्री है जो हम पर इच्छा देने जाते हैं उसकी दृष्ट्री तो कुछ प्रमुक महित को टॉपिक है जिसके बारे में आपर चर्चा करने पाले हैं तो कौन-कौन से वो टॉपिक होने पाले हैं तो आई ये नजर डालते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे मार्त मत्यकालीन भारती इतियास के जानने के कुछ प्रमुकिस त्रोथ है उनके बारे में थोड़ा से जामिकारी देगी उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे उ अरभों का आक्रम्र देखेंगे राजपूत राजी देखेंगे तवाई की लड़ाई देखेंगे दिल्ली सल्तन तो बढ़ जाएंगे जिसमें हम गुलाम बंस देखेंगे कोतब बुदी नैवक आराम साब तुतिमेस रुकुविद्दीन फिरोसा रजिया मुहिद्दीन बैराम सा, अलाउदेीन मसूसा, और नसरीं मह्मूद, बलवन, क्यकुबाद और क्यूमर्स के बारे में. इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे खिलजी के बारे में, तो हमें आपर देखेंगे खिलजी बंस में, अलाउद्दीन का समरज बिस्तार, अलाउद्दीन का बाजा, नेंतरन, किरस्टी, संबंदी, मीतियों, तुकलग बंस के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें आपका सामाजीक जीवन के बारे में उद्धियोग ब्यापार और व्यापारी के बारे में राजी का स्वरुप देखेंगे बिजयनेगर और बहिमनी सामराज का बिभाजन यहां पर देखने पाले हैं ठीक है यह कुछ इसमें प्रमुक टॉपिक हो जाएंगे इसके बाद हम आगे ब करने हैं सूर्य बनसी, गजपती, राजबंस के बारे में चाच्चा करेंगे पश्मी भारत जिसमें आपका गुजराद, मालबा, और मिंडवाड हो जाता है पूर्वी और उत्तरी भारत की बात करें तो जιहन पूर और कस्मीर हो जाता है बार्द में सांस्क्रति विकास के बारे में बात करें जिसमें आपका इस्तापत्य हो जाता है जिसको आर्खिटेक्चर भी कह सकते हैं सूपी सिल्सला के बारे में चेस्टी संपर्दाय, सोरा बर्दी संपर्दाय, फिर दोसिया संपर्दाय, कादिरिया संपर्दाय, नक्सबंदी संपर्दाय, सत्तारिया संपर्दाय, भक्ति आंदुलन, अलवार नय नार, वैस्वडम आंदुलन, महराष्ट सहर्म, सायत्यम ल इस्तार देखेंगे, पिरसासन देखेंगे, मनसबदारी पदिती और सेना देखेंगे, इस्तानी सरकार का संग्ठन देखेंगे, राजपूतों का संबंद देखेंगे, रांगी, सा जहां, और अंग्रेजों के बारे में आपर चप्चा करेंगे, उसके बाद हम आगे बात कर के बारे में बात करेंगे वाड़ी जी ब्यापार का संग्ठन देखेंगे मुगल सामराज के बारे में सांस करता है कि धार्मिक गत्विदियों के बारे में चर्चा करेंगे इस्तापति चित्रकला भासा एवसाहित के बारे में बात करेंगे मराठों का उद्यों देखंगे तो यह एता रहे है włas में जांगे पर और अगतै के UP, आलने वाले विडियो, आप उस याइन ड्यों पर उसके लिए तैयार रहा है तो साथियो यहाँ पर इस topic में इतना ही रखते हैं इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं आगे का जो है next topic हम लेने वाले हैं और शुरू करने से पहले next topic को शुरू करने से पहले बता दू कि नीचे जो है मैं इसका आगे का जो वीडियो है वो नीचे comment box में मैं दे दूँग comment box में और नीचे description में मैं आपको दे दूँगा बहाँ पर आप किलिक करिए और आगे की वीडियो उच पर आप आनंद लीजिए और आगे next topic सुरू करने से पहले बता दू कि आप जब चैनल पर जाएंगे तो आप उसको subscribe तो साथ में कर लीजिए उसके बाद आपको अन मिल जाएंगे आपका इंडियन जिगर्फी की बात करें तो सब्सक्राइब आप कर दो आपको सतान्य वीडियो मिल जाएंगे तो इससे आप आनंद लीजिए तैयारी करते रहे तो चलिए next topic सुरू करते हैं और पहले भी यहां पर मिल जाएगा physics आपको देखने को मिल जाएगा आप नीचे किलिक करना physics मिल जाएगा chemistry की बात करें तो chemistry मिल जाएगा उसके बाद biology देखें तो English और Hindi दोनों biology मिल जाएगा color and black and white दोनों में आपको देखने को मिल जाएगा world geography मिल जाएगा दो 99 में वारत का Google आपको 99 जी बिग्याना आपका 99 में world geography जो है color वाला 109 में आपका भारत का अर्थ वस्ता में आदिनुक भारत का इतियास 109 में भारती अर्थ वस्ता व्लेक कि बात करें तो मैं इसके बाद e ropes link matter थे और आपका सारह मैंने आपर दे दिया है आप किसी को भी ID कर सकते हैं फिरी और दोनों आपको आनंद आया होगा तो चलिए शुरूबात करते हैं नेफ टॉट की ठीक है इसमें हम जो बात करने वाले हैं वो हम बात करेंगे एक पूरा यहां पर सलेवस में हलका सा बता दूँगा और बता दूँगा और बता दूँ कि यदि ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक सेयर समय और कमेंट करना ना भूलें और आपको बता दूँ कि आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हूं चोटे से छोटा हो और बड़े से बड़ा हो आप उसमें इसका इस्तमाल कर सकते हैं आप इस वीडियो को देखने के बाद प्राकिम भारत के इत्यास से जुड़ा बाला है यह दादाजी होने वाला है यानि कि grandfather of all videos क्यों होगा जब आप इसको देख लिह गे तब आप आप कहेंगे कि वीडियो जीfund का क्या है पापन होकर क्या होने वाला है, दादा जी होने वाला है, दादा जी इसलिए हो जाएगा, कि इसमें जो material है, वो मैंने कम से कम साथ से आठ महीने में मैंने आपको तयार करके दे पाया है, तो आप इसकी आउकात और इसकी condition आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि जितना समय लगता है, उसमें quality में, तो हम समझ सकते हैं, मैंने इसको पढ़ा है, इसको बनाया है, और आपके लिए इस तरह से बनाया है, कि आप किसी भी एक्जा में जाकर चले जाना, आपका बेड़ापाल हो जाएगा, तो एक हलका हलका मोटा मोटी यहां पर हम थोड़ा सा base बना देते हैं और उसके बाद हम देखेंगे, कि इस पूरे लगबग के यह जो होने बाला वीडियो लगबग 20 या 22 घंटे का हो जाएगा, इस 20 वाई घंटे में क्या क्या पढ़ने बाले, उसको बता दूँ, और बताने से पहले हलकी सी यह जानकारी देदू, कि चैनल पे आपको हिस्ट और उन वीडियो का आनंद लिए, यानि कि मैंने हिस्ट्री, जिगरफी, पॉलिटी, एकॉनिमिक्स अच्छे से कंप्लीट करा दिये, लगबग अगर एकॉनिक्स की बात करें, तो 60 से 70 घंटे की क्लासिस मैं आपको दे चुका हूँ, एकॉनिक्स की, जिसमें आपका नोट सकते हैं, डेमो भी आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आप जा के डेमो ले सकते हैं, और पेड़ वाला लेना चाहते हैं, तो पेड़ वाला भी ले सकते हैं, तो आई एक मोटा मोटी बेस BENAS बनाते हैं, प्राचीन वारत के इतियास के लिए, और हम इसको शुरू करने से पहल कौन सा आपका प्राचिन वाला. उसके बाद दूसरा अगर देखें तो आद एथया सिकल. तीस तरा जो आजा था एथया सिकल. तो प्रेग एथया सिक एगर बात की जाएं चैज उसमें क्या है, अभी तक क्या है, किसी भी तरह का लिखित यहां पर साठ छिन नहीं देखने को मिलता है इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है पुरातात्ति खुदाई से जो प्राप्त हमें होता है उसके आधार पर ही हम क्या करते हैं वही एक इसका प्रमुक्त क्या होता है इस त्रोत होता है जिसके आधार पर इसकी हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो स दूसरा हो जाता है आद यहाद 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 सारी प्रे motivations काल, इसमें आपका लिकित प्रमाण मिलता है, आपका खुदाहिस सेप्राप्ति, जितनु प्राकार के इस्त्रोत होते हैं, वो सारे के सारे में आपको देखने सारे entrepreneurs के सारे प्रेह बढ़ पासार काल्ते हैं, तो 8000 इसा सुरूबा से यानि की जवद से इत्यास की अगर बात करा है मानव उत्ति से लेकर 8000 इसा पूरुग तक का समयकाल आपका पुरा पासाड काल माना जाता है 8000 इसा पूरुग से लेकर 4000 इसा पूरुग तक का आपका मद्ध पासाड काल माना जाता है और चार जार इसा पूर्व से लेकर धाई जार इसा पूर्व से लेकर धाई जार इसा पूर्व तक क्या माना जाता है आपका क्या माना जाता है नवपासाड काल माना जाता है और प्रेगातियसिक काल में क्या है आपका किसी भी तरह का लिखित प्रमार नहीं मिलता है बलकि क जहासे काल की, इसके बारे में हम डेटेल में आगे जानेंगे, तो इसमें क्या होता है, लिखित प्रमाण मिलता तो है, यानि कि लिखित मिल जाता है, चाहे मान लेजिए किसी दीबार पर कुछ लिखा हुआ है, चाहे फिर आकरती के आदार पर लिखित प्रमाण मिलता है, मि यहां पर देख सकते हैं, दूसरा जो आ जाता है वो हो जाता है आपका बैदिक सब्विता, बैदिक सब्विता की अगर हम बात करें तो यहां पर पंद्रेसो इसा पूर से लेकर छे सो इसा पूर तक का समय आपका बैदिक सब्विता में देखने को मिल जाता है, जिसमें बैदिक काल और दूसरा जो आ जाता है उत्तर बैदिक काल अमाना जाता है तो कलियर करेंगे इसके बार थियस की अगर बात की जाएं तो प्राचीन वारत का इतियास हम देखेंगे जिसमें 600 इसा पूर लेकर 1200 इसा पूर से तक का इसमें स्थिक्ने को मिल जाता है जिसमेश सब सरह के प्रमान देखने को मिलते हैं । इसमें सब सुबiskतरा अगर तो इसको तीन में यांपर पढ़ने बाले है पुरा पासाड काल मतिपासाड काल और नपासाड काल आदि की अगर बात करें तो शेसो इसा पूर से लेकर बारह सो शास्वी तक का समय माना जा सकता है मतिकालिन के अगर बात करें तो साथ सो बारा एसी से लेकर सत्रे सो साथ आने कि औरंग जेव की मिरत्यू तक का ये समयकाल माना जाता है तो आई ये नजर डालते हैं कि हम इस तरह का जो हम इत्यास हैं क्या-क्या इसमें पढ़ने बाले हैं करा क्या प्राचिन भारत में जो देखें कि यहाता है एधियासिक इस्त्रोध की अगर बात की जाए तो हम इत्यास को किनンタीने इस्त्रोधे काौनपार scrott рं और बिदेसी अधिक करके प्रस्तर होती है उसके सारे पत्थर से होते हैं वो पत्थर की गुफाओं में रहता था, पत्थर के वजार इस्तमाल करता था, आग भी पत्थर से जलाता था, सिकार भी पत्थर से करता था, तो उसकी हर एक गत्विती, हर एक क्रिया जोती है, पत्थर से जुड़ी भी मानी जाती है, तो उस स अमेकाल को हम क्या कहते हैं, प्रस्तर योग या कहते हैं, पासाड योग कहते हैं, तो पासाड योग को हम तीन बागों में यहां पर पढ़ने बाले हैं, ठीक है, तो उसमें हम बात करेंगे मानव की उत्पत्ति और विकास के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम आगे बात करेंगे पुरा पासाड यूग, इसके बाद हम बात करेंगे मद्द पासाड यूग, उसके बाद हम बात करेंगे नब पासाड यूग के बारे में, इसके बाद हम आगे बात करेंगे तामर पासाड यूग, यानि कि तामर, तामर मतलब तामा और पासाड मतलब पत्थर, यान कि तामर पासाड किर्सक संस्कृतियों के बारे में भी यहां पर हम बात करने बाले हैं इसके बाद हम आप यह बात करेंगे तामर पासाड यूग की बस्तियों के बारे में तामर पासाड अवस्ता का महतु क्या था दच्छड भारत के बारे में भी हम बात करेंगे जिसमें आ एक ऐसा समय काल था जहां पर क्या होता है जब किसी की मिरप्ति हो जाती थी तो उसको क्या करते थे बड़े बड़े पत्थरों से क्या करते थे हम उन्हें सबों को क्या करते थे दबा देते थे और आदा हिस्सा क्या करते थे छोड़ देते थे खुला हुआ और बाद में क्या दिया करते थे इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा इससे देखेंगे सबाधान विदियों के बारे में सबाधान मतलब सब को गाड़ने काया करें सब जो होता है उसको समाप्त करने की विदियों के बारे में बात करेंगे इसके बाद हम आके बढ़ जाएंगे बो जाता है हरप तक आते आते जो होता है मनुष्य जो होता है कांसी का कांसी मतलब कांसे का इस्तुमाल करना शुरू कर देता है कांसी का आपको पता होगा किस तरह से पंदर परसंट जो होती है तिन और आपका तावे को मिला कर क्या बना लेते थे आपका तावे को मिला कर क्या बना लेते थे कांसा बना लेते इसके बाद हम इसी में बात करेंगे हरपा संस्कृति में भागोलिक विस्तार के बारे में यानि कि जो हरपा होता है काल निजार के बारे में कि किस तरह से अलग अलग लोगों के बारे में इसके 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 बारे में ये बात हो रही है इसके बाद हम बात करेंगे मिरद भांड मिरद भांड क्या होता है मिरद मतलब मिटी और भांड मतलब होता है बरतन तो मिटी के जो बरतन मिले तो उनके बारे में थोड़ी से चर्चा करेंगे उसके बाद हम आगे बात करेंगे महरों के बारे में फिर प्रितिमाओं के बारे में म्रण मूर्तियां यानि कि म्रण मत्रमतायद, म्रण यानि कि मिटियां, मिटियों की जो बनीवी मूर्तियां मिटियां उनके बारे में बात करेंगे, इसके बाद हमागे बात करेंगे इसी में अंतिम संस्कार के बारे में किस तरह सी ये अंतिम इसके बाद हमागे बात करेंगे वो होगा अड़ापा संस्क्रति की नगरी नगरी कोतर अवस्ता ठीक है इसके बारे में प्रिस्ताफ से आपर चर्चा करने वाले हैं इसके बाद हमागे आ जाएंगे वो हो जाएता रिक बैदिक का रिक बैदिक में हमने आपको बताया था ब कभीला और पर्वाइर बात करेंगे सामाजिक बरगीकड के बारे में रिक्षन邂र लृप देवताएं के बारे भाये इसके बाद अमनुए अगे बात करेंगे उत्तर बैदीकाल राज और बढ़ वीवस्ता की और ने से ये राज की और और बड़े वबस्ता की और बढ़ने लगते हैं उत्तर बैदिक काल में आर्यों का विस्तार देखेंगे बेदांग सूतर देखेंगे उत्तर बैदिक आर्तिवस्ता के बारे में बात करेंगे राजनेतिक संग्ठन सामाजिक संग्ठन दाजपरता सतीपरता कबीला और परिवार सामाजिक परगीकर रिख बैदिक देवता आसरम विबस्ता देवता अनुस्ठान एवं दर्सन के बारे में बात यहां पर करने बाले हैं बादमा के बात करेंगे वो हो जाता है आपका जहने बहुत धर्म के बारें जिसमें आपका उद्वब के काड़े यानि कि जहन दर्म या बहुत धर्म का उद्वब यानि कि उसका विकास या उत्थान क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों सी जरूते आन पड़ी थी इसके बादमान महावीर और जहन संप्रदाय के बारे में बात करेंगे जहन धर्म के सिधान्त देखेंगे जहन धर्म का योगदान देखेंगे गौतम बुद्ध और बहुत धर्म के बारे में बात करेंगे बहुत धर्म के सिधान्त देखेंगे बहुत धर्म के हरास के काड़े यानकी उसका समाथ हो जाता है बहुत धर्मिया उसमें किस तरे कीन कारणों से प्यक्ति कराद के बारें बात करेंगे इसके बाद हम को बंस के बारे में बात करेंगे, सुसुनाग बंस के बारे में बात करेंगे, नंद बंस के बारे में बात करेंगे, मगद की सफलता के काड़ देखेंगे, कि किस काड़ जो होता है, आपका एक प्रमुक जो होता है, महाजान पहुत होता है, मगद, उसका सफलता के कौन कौन स के बारे में पिर्सासनि संग्टन के बारे में बिंदुसार के बारे में असोग के बारे में असोग के अविलेक मौर सासन का महत्व मौर पिर्सासन मुद्रा प्रणाली बास्त कला असोग इस्तंब लोक कला बहुत एक संस्क्रिति का विस्तार एम राज पतेती के बारे मौर सम सम्राज का यह हो जाता है पता नहीं कि डिकलाइन यह हो जाता है पूरी तरह से उसके बारे में आपका चर्चा करेंगे मद्देशिया से संपर्क और उनके पढ़ाम देखेंगे कि जब मद्देशिया से हमारा संपर्क होता है उसके क्या-क्या पढ़ाम निकल कराते हैं उसमे विवस्ता देखेंगे, धार्मिक विकास देखेंगे, बहुत महायन संपरताय का उद्वव देखेंगे, कला की गांदार अमत्रा सेली देखेंगे, साइट तेवं बिद्या देखेंगे, बिग्यान वे प्रदोक्रिकी के बारें बात करेंगे, ठीक है, इसका मुर्योतर समय कालकि, तीन आरंबे की राजएंगे, जिसमें आपका पांड़ाजवशु पांड राजवंस, चोल राजवंस और चेर राजवंस के बारे में चर्चा करेंगे इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे बो हो जाता है सामाजिक बरगों का होद है आगे बढ़ जाएंगे इसमें देखेंगे गुप्त सामराज के बारे में जिसमें आपका हो जाता सिरी ग जातर गुप्त गटोचकच गुप्त चंद्र गुपट प्रथम समोध्र chewing properly, चंद्र कुप्त के उत्तरादिकारी गुपट समराज का पतन Сп इर्शासनिक पत्तियां समाजी कती बागवज संपरदाय का उदबाव और विकास साहित विग्ज्यान और प्रजुकिव के बारे हां पर बात करने हैं इसके बाद हम आगे बात करेंगे हर्स और उसका सामराज पुस्तिभूतिवन्स पिरवाकरवन धर बर्धन राज बर्धन अर्स बर्धन फिरसासन बौध धर्म और नालंदा दक्कन और दच्छिड भारत के राज देखेंगे बाकटक राजवन्स कल्याडी क पर बात करेंगे बात करेंगे और लाष्ट में जो हर्स समराज होता है या हर्स बर्धन के काल तक पड़ेंगे यानि कि कब तक आपका सत्रह भारे तक यहां पर पड़ेंगे क्योंकि हर्स होते हैं इनकी मिरति हो जाती हैं अर्केश घंट हाई होगा आप किसी तरह सीयोग बनाए रक्कें यह आपका खरीद अचाते हैं तो आप इसको खरीद लीए मुझे उम्मीद है कि किसी भी टॉपिक को या फिर किसी भी के लिए कहीं पर ही वह टेक नहींगी आप से चेकना भी पड़ेगी तो अक्लिए वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार चेहिंद और पंदें बात रहें